सूर्य भेदी कुम्भक, बलपूर्वक सूर्य नारी अर्थात दाहिने नासिका पुट से धीरे धीरे आवाज के साथ पूरक करें प्राण वायू को पूर्टया कोस्ट में भरकर नक से शिखा परियंत फैला कर बल पूरवक जब तक वायू को रोग सकें कुम्भक करें इसके पस्चात चंद्रनाडी अर्थात वाम नासिका पुट से धैर्य के साथ आवाज करते हुए वेग पूरवक रेचक करें यह एक प्राणायाम हुआ आरंभ में इस प्रकार पांच प्राणायाम करें सनई है शनई है शक्त के अनुशार संख्या बढ़ाते जाएं इस प्राणायाम में पुनह पुनह केवल सूर्य नाडी से ही पूरक और वाम नाडी से ही रेचक किया जाए सूर्य भेदी प्राणायाम से शरीर में उष्णता तथा पित्त की व्रद्धे होती है बात और कफ से उत्पन्न होने वाले रोग, रक्त दोश, तचा दोश, उदर क्रिम आद नस्ट होते हैं जठराग निबढ़ती है और कुंडलनी शक्त के जागरन करने में सहायता मिलती है इस प्राणायाम का अभ्यास गर्मी के दिनों में तथा पित्त प्रधान प्रकृतिवाले पुरिशों के लिए हितकर नहीं है चंद्रभेदी प्राणायाम सूर्य भेदी प्राणायाम से बिलकुल उल्टा अर्थात चंद्रस्वर बाये नासिका पुट से पूरक और सूर्य स्वर दाहिने नासिका पुट से रेचक करने से चंद्रभेदी प्राणायाम होता है इससे ठकावत और शरीर की उश्रता दूर होती है उज्जाई कुम्भक मुख को किसी कदर जुखा कर कंठ से हिर्दै परियंत शब्द करते हुए दोनों नासिका पुट से अत्मा दाहिनी नासिका पुट से शनई हशनई हपूरक करें कुछ देर तक कुम्भक करने के पस्चाथ बाए नासिका पुट से इसी प्रकार रेचक करें यह एक प्राणायाम हुआ इस प्राणायाम में कुम्भक, पूरक, रेचक, स्वल्प परिणाम में किये जाते हैं कुम्भक में वायू, खरदय से नीचे नहीं जाना चाहिए रेचक में जितना हो सके शनई हसनई ह, वायू को विरेचन करना चाहिए इसमें पूरक में नासिका छिद्र दारा वायू को बाहर खीच कर मुख में, मुख से कंठ में, और कंठ से ले जाकर हृदय में धार्ण किया जाता है फिर यथा क्रम रेचक में हृदय से कंठ में कंठ से मुख में और मुख से वायू को बाहर निकाला जाता है पांच से आरंभ करके शनईह सनईह यथा शक्त संख्या बढ़ाते जाएं फल कफ प्रकोप उदर रोग आमवात, मंदाग्मी प्लीहा आद का दूर होना अगन का प्रदिप्त होना एवन कंठ, मुख और फेफडे की स्वक्षता दीर्ग सूत्री उज्जाई इसमें कंठ की सहायता से लंबी, दीर्ग और हलकी आवाज उत्पन करते हुए मन की एक आगरता के लिए केवल पूरक रेचक किया जाता है शीतली कुम्भक काक के चोंच की आक्रति में जिहुआ को ओस्थ से बाहर निकाल कर वाईव को शनई सनई पूरक करे धीरे धीरे पेट को वाईव से पूर करके सूर्य भेदी प्राणायाम के सद्रिश कुछ देर कुम्भक करने के पश्चात दोनों नासिका पुट से रेचक करे पुनह पुनह इसी प्रकार करे फल, अजेर्ण, पित से उत्पन होने वाले रोग रक्त पित, रक्त विकार, पेचिश, अम्लपित, प्लीहा, त्रिशा आद रोग इससे दूर होते हैं बल और सौंदर्य की बृद्धी होती है कफ प्रकृति वाले मनुस्यों के लिए तथा शीत काल में इस प्राणायाम का अभ्धास हितकर नहीं है निम्नलिखित प्राणायामों को शीतली के अंतरगत समझना चाहिए इनकी बिधि तथा फल भी लगबग उसी के समान है शरीर में ठंड पहुँचाने और च्छय थाइसिस राज यक्षमा आद रोगों के नाश करने में अतिउपयोगी होते हैं शीतकारी जिहुआ को ओस्ठों से बाहर निकाल कर और उसका बिलकुल अलग भाग दोनों दातों की पंग्त और ओस्ठों से साधारन हलका दबा कर छिद्रों से वायु को शीतकार पूर्वक अर्थात शीतकार की आवाज उत्पन करते हुए पूरक करें अन्य सब विधि शीतली के समान हैं काकी प्राणायाम इससे ओस्ठों को सिकोड कर काक की चोँच के समान बना कर वायु को शनई हशनई हपूरक किया जाता है अन्य सब विधि शीतली के समान कवी प्राणायाम दोनों दातों की पंक्ति को दबाकर उनके छिद्रों द्वारा वायु को शनई हसनई ह पूरक करे अन्य सब विधि पूरबवत वाड़ी का मीठा और कंठ का सुरीला होना यह इसमें विशेस्ता है भुजंगी प्राणायाम भुजंग के सद्रिश मुख को खोल कर वायु को पूरक करें अन्य सब विधि पूरबवत इन प्राणायामों में कहीं कहीं पांच बार केवल पूरक रेचक करने के पश्चात छटी बार कुम्भक करना बतलाया है भृस्तिका कुम्भक भृस्तिका प्राणायाम कई प्रकार से किया जाता है इसके मुख्य चार भेद हैं मध्यम भस्त्रिका वाम भस्त्रिका दक्षन भस्त्रिका और अनलोंग विलोंग भस्त्रिका मध्यम भस्त्रिका जैसे लुहार की धौकनी से वायु भरी जाती है इसी प्रकार दोनों नासिका पुट से वायु को आवाज के साथ धीमे धीमे लंबा दीर्ग और वेग पूरवक मूला धार तक पूरक करे बिना कुम्भक किये इसी प्रकार दोनों नासिका पुट से रेचक करे इस प्रकार बिना आभ्यांतर और बाह कुम्भक के आठ बार पूरक रेचक करके नवी बार पूरक करके यथा शक्त कुम्भक करके दस्मी बार उसी प्रकार धीमे धीमे दोनों नासिका पुट से रेचक करे यह एक प्राणायाम हुआ इस प्रकार तीन प्राणायाम करे वाम भस्त्र का दक्षिन नासा पुट को बंद करके उप्रयुक्त रीति से वाम नासिका पुट से मूला धार तक आठ बार पूरक करे रेचक करके नवी बार पूरक करके यथा शक्त कुम्भक करे तत पश्चात उपर्युक्त विध्य अनुसार दक्षिन नासिका पुट से धीमे धीमे रेचक कर दे यह एक प्राणायाम हुआ दक्षिन भस्रिका वाम नासिका पुट बंद करके दक्षिन नासिका पुट से आठ बार बिना आभ्यांतर और बाहे कुम्भक के उपर्युक्त विध्य अनुसार पूरक रेचक करने के पश्चात नवी बार पूरक करके यथा शक्त कुम्भक करे तप पश्चात वाम नासिक पुट से रेचक करे यह एक प्राणायाम हुआ वाम भस्रिका और दक्षिन भस्रिका को मिला करने की विधि पहले वाम भस्रिका का एक प्राणायाम करे फिर दक्षिन भस्रिका का एक प्राणायाम तत पस्चाद वाम भस्रिका का एक प्राणायाम इस प्रकार इन तीन जाती है इसी प्रकार बाये नासिका पुट से वायु को आवाज के साथ धीमे धीमे लंबा दीर्ग और वेग पूर्वक मूलाधार तक पूरक करें बिना कुम्भक किये इसी प्रकार दक्षिन नासिका पुट से रेचक करें बिना बाहे कुम्भक के उसी नासिका पुट से प पूरक रेचक करते हुए नमी बार बाम नासिका पुट से पूरक करके यधा शक्त कुम्भग करें तक पश्चात दस्वी बार दक्षिन नासिका पुट से रेचक करें यह दस प्राणायाम का पहला प्राणायाम हुआ अब दक्षिन नासिका पुट से आरंब करके नमी बार कुम्भग के पश्चात दस्वी बार वाम नासिका पुट से रेचक करें यह दूसरा प्राणायाम हुआ अब पहले प्राणायाम की भात तीसरा प्राणायाम करें इन विधियों में पूरक की समाप्ति पर मूला धार च ध्यान के पश्चात पूरक करें कुंभक के समय ना भिस्थान मड़िपूरक चक्ष पर ध्यान लगावें यह प्राणायाम तीन बार ही करें अर्थात तीन से अधिक बार कुंभक बढ़ाने का यत्न नह करें किन्तु तीनों प्राणायामों की संख्या दस से ऊपर सनई सनई है यथा शक्त चार चार बार बढ़ाते हुए 14, 18, 22 इत्याद करते हुए चले जाएं पूरक, रेचक और कुम्भक का समय भी यथा शक्त बढ़ाते जाएं अब धासी गण यदिचाहें और उनके पास समय अधिक हो तो प्राणायाम से त्रिधात विक्रत से उत्पन्न हुए सब रोग नस्ट हो जाते हैं आरोग्यता बढ़ती है जटराग में प्रदिप्त होती है गर्मी सर्दी सब रित्मों में किया जा सकता है कुम्भक बढ़ाने मन के स्थिर करने और कुंडलनी जागरत करने में अति उप की कम बतलाई गई है अभ्यासी गण यदि चाहें तो आप भ्यंतर कुंभक के समय से आधा अत्मा बराबर रख सकते हैं बलहीन असक्त साधकों को साधारन वेग पूरवक स्वस्थ शक्तिसाली साधकों को लंबा दीर्ग वेग पूरवक और अभ्यस्त साधकों को करना चाहिए रेचक में पूरक से अधिक समय देना चाहिए इसलिए पूरक और कुंभक में उतना ही समय देना चाहिए जिससे रेचक करने के लिए काफी दम बना रहे निम्नलिखित दो प्राणायामों को भस्त्रिका के अंतरगत समझना चाहिए अंतरमन प्राणायाम सिध पश्चात पूरक करते हुए सीधा हो जाना इस प्रकार रेचक पूरक करते हुए दस्मी बार पूरक करके जालंधर बंध के साथ सिर्को घुटने पर रखकर यथा शक्त कुम्भक करना तत्पश्चात जालंधर बंध कोल कर सीधे हो जाना फिर रेचक करके तीनों बंधों के साथ सिर को घुटने पर रखकर यथा शक्त बाह्यकुम्भक करना इसी प्रकार दक्षिन की योर करें सिद्ध अथ्वा पदमासन में बैठकर वामनासिका पुट से पूरक करें फिर जालंधर बंध लगाकर दोनों हाथों की अंगुलियों को आपस में साथ कर उनको उल्टा क करके सिर को दबाते हुए यथा शक्त कुम्भक करें और ऐसी भावना करें कि प्राण ब्रह्मरंद्र में चड़ रहा है तब पश्चात दोनों हाथों को सिर पर से हटाकर और जालंधर बंध खोल कर दक्षिन नासिका पुट से रेचक करें इसी प्रकार कई बार करें भ्रा और रेचक भ्रिंगी भावरी के सद्रिश मंद मंद शब्द से युक्त होता है रेचक का महत्व अधिक है इसलिए इसका नाम भ्रामरी रखा गया है नेत्र बंद करके ब्रूमध्य में ध्यान करते हुए दोनों नासिका पुट से भ्रिंग अर्थात भावरे के सद्रिश ध्वनि करते हुए कंठ से रेचक करें आवाज मीठी सुरीली और एक तान की होनी चाहिए इसके साथ साथ मूल और उड्यान बंद लगाते जाना चाहिए कहीं कहीं साधारन रीति से वेग पूर्वक पूरक करके दिनता पूर्वक जालंधर बंद लगाकर कंठ से सुने का अभ्यास करना बतलाया गया है इस प्रकार पहले जींगुर भौरे और पक्षियों के चहचहाने जैसे शब्द सुनाई देते हैं फिर क्रमशह घुंगरू शंक घंटा ताल भेरी म्रदंग नफीरी और नगाडे के सद्रिश शब्द सुनाई देते हैं इस प्रकार उन शब्दों को सुनते हुए ओंग शब्द का स्रमण होने लगता है अनुलोम विलोम भ्रामरी प्राडायाम उप्रयुक्त विधियनुसार वाम नासिका पुट से पूरक करके कुछ देर कुम्भक के पस्चात दक्षिन नासिका पुट से उसी प्रकार रेचक फिर दक्ष एवन मज्जा तंतूं का शुद्ध होना और मन का एकाग्र होना है धन्यात्मक प्राणायाम इस प्राणायाम को भी भ्रामरी के अंतरगत समझना चाहिए विधियह है कि दोनों नासिका पुट से पूरक करके किंचित मुख को खोल कर जिहुआ और कंठ के सहारे ओं का मीठी सुरीली लगातार एक ध्वन के साथ उच्चारन करो आवाज के साथ साथ मूल और उड्यान बंद लगाते जाना चाहिए और रेचक करते जाना चाहिए इसे प्रणवा नुसंधान भी कहते हैं फल ध्रामरी प्राणायाम के सद्रिश मूर्चा कुंभक शडमुखी सर्वद इस प्राणायाम में पूरक, रेचक, भ्रामरी प्राणायाम के सद्रिश किया जाता है उसमें केवल इतनी विशेस्ता है कि यह दोनों कान, नेत्र, नासिका और मुह पर, क्रमशह, दोनों हाथों के अंगुस्थ, तर्जनी, मध्यमा और अनामिका तथा क्निस्ठिका को शाथ नासिका पुट को मध्यमा से दबाकर कुम्भक किया जाता है। कुम्भक की समाप्ति पर फिर नासिका पुट से मध्यमा को शिथिल करके रेचक किया जाता है। यह प्राणायाम अनुलोम विलोम रीति से भी उपर्युक्त विधियनुसार किया जा सकता है। फल इससे मन मूर्चित और शान्त होता है अतह इसका नाम मूर्चा है प्लावनी कुम्भक यथा विधियासन में बैठ कर दोनों नासिका पुट से पूरक करे नाभिपर मन को एकाग्र कर सब शरीर मात्र की वायू को उदर में भरकर पेट को चारो ओर से मसक या रबड के गोल सद्रिश फुलाकर ऐसी भावना करे कि सारे शरीर का वायू पेट में एकत्र हो गया है और शरीर के किसी अंग प्रत्यंग में वायू नहीं रहा है यथा शक्ति इस इस्थति में कुम्भक करके दोनों नासिका से शनई हसनई हरेचक कर दें फल प्राण वायू पर पूर्ट था रक्त की शुद्ध जल में सुख पूर्वक तैरना इत्याद केवल कुम्भक केवल कुम्भक बिना पूरक रेचक किये हुए एकदम स्वास प्रस्वास की गति को जहां का तहां रोक देने से होता है अपाने जुहवति प्राणम प्राणों पानम तथा परे प्राणा प ध्यांतर कुम्भक करते हैं कोई प्राण में अपान वायु को होमते हैं रेचक सहित अत्मा कुम्भक करते हैं कोई प्राण अपान दोनों की गति को रोक कर केवल कुम्भक प्राणायाम करते हैं सहित कुम्भक के निरंतर अध्यास से केवल कुम्भक होने लगता है केवल तीन बंधों के साथ प्राण को हिदय से नीचे ले जाकर और अपान को मुलाधार से उपर उठाकर समान वायू के साथ नाभिपर दोनों को टक्कर देकर मिलाने से हठ योग विधि से केवल कुम्भक किया जाता है। पर इसमेहान पहुचने की संभावना है और राज योगियों के लिए अधिक हितकर नहीं है। उनके लिए सबसे उत्तम प्रकार निम्नलिखित है। साधारन स्वस्थ अवस्था में मनुस्त के स्वांस की गत्य एक दिन रात में 21,600 बार बतलाई जाती है। इस स्वाभाविक स्वांस की गत्य की संख्या गायन, भोजन करने, चलने, निद्रा, मैथुन, जायाम आदि में कमसः बढ़ जाती है। जिस प्रकार साधारन घटनाओं को छोड़ कर एक घड़ी अथवा अन्ययंत्रों की आयू, उसके काम करने की शक्ति पर निश्चत की जाती है। इसी प्रकार मनुस्त की आयू, उनके स्वांस प्रस्वांस की गत्य की संख्या, जिस परिमार से बढ़ती जाएगी। उसी परिमार से आयू का च्छय और जिस परिमार से घटती जाएगी उसी परिमार से आयू की बृध्धी होती जाएगी केवल कुम्भक में स्वास प्रस्वास की गति का निरोध होता है प्राण और मन का घनिष्ट संबंध है इसलिए प्राण के रुकने से मन का भी निरोध हो जाता है जो योग का अंतिम धेय है केवल कुम्भक की विधि राजयोग द्वारा स्वास प्रस्वास की गति में प्रणव उपासना की भावना करे अर्थात हर समय यह भावना रहे कि स्वास में ओ और प्रस्वास में अम रूप से प्रतेक स्वास प्रस्वास में ओम का जाप हो रहा है इस ओम के अजपा जाप क केवल कुम्भक में परिणत करने की विधियह है कि ओ से स्वास लेकर जितनी देर शांति पूर्वक रोक सकें रोकें उसके पश्चात अम से छोड़ दें क्रमसह कुम्भक का अभ्यास बढ़ता रहे इसका अभ्यास नासिका अग्रभाग भिकुटी ब्रह्मरंद्र आधिस्थ स्थानों पर गुरु आज्या नुशार करना चाहिए ओ और अम के उच्चारण की आवशक्ता नहीं है केवल अपने नियत स्थान पर स्वास प्रस्वास की गति पर इस भावना से ध्यान देना होता है इसको 51 सूत्र में बतलाए हुए चोथे प्राणायाम के अंतर गत ही सम नियता लाव के स्थान पर हान पहुचने की संभावना है नियमित आहार आदि तथा बतलाए हुए नियमों का पालन करना भी अति आवशक है यद्यपिसभी प्राणायाम स्वास्थ निरोगता जठरागनी दीरगाय। नाडी तथा रक्त शोधन और मन की स्थिरता के लिए अति उपयोगी हैं और सब की जानकारी आवश्चिक है पर सबके अभ्यास के लिए परियाप्त समय मिलना कठिन है इसलिए राज-योग के साधकों के लिए चतुर्थ प्राणायाम का अभ्यास ही हिद्कर हो सकता है निम्न तीन प्राणायामों को चोथे प्राणायाम और ध् नासिका पुट से एकदम बाहर सांस फेंकें, फिर उसी नासिका पुट से बाहर से वायु को खीच कर बिना रोके हुए, एकदम दूसरे दाहिने नतुने से बाहर फेंक दें, पुनह दाहिने से वायु को खीच कर बायें से फेंकें, इस तकार कई बार करें, रेचक पूरक मे नासिका पुट को बतलाए हुए नियमा नुसार निश्चत अंगुलियों से खोलते और बंद करते रहें कपाल भाती जिसकी विधि पूर्व में बतलाई है अनुलोम विलोम भस्त्र का प्राणायाम इसकी विधि आठ कुम्बकों में पाचों प्राणायामों में बतलाई है संगत चोथे प्राणायाम का लक्षन बताते हैं बाहया भ्यंतर विशया पेक्षी चतुर्थः बाहर अंदर के विशय को फेकने वाला अर्थात आलोचना करने वाला चोथा प्राणायाम है व्याख्या व्यास भास से देशकाल और सांख से परिद्रिष्ट जो बाहय विशय नासा द्वाद शानताद बाहय प्रदेश हैं उसके अपेक्षा पूरवक, आलोचना पूरवक, ज्यान पूरवक, विशय पूरवक, विचार पूरवक, ऐसे ही देशकाल और संख्या से परिद्रिष्ट जो आभ्ध्यांतर विशय, हृदय, नाभिचक्राद, आभ्ध्यांतर प्रदेश हैं उसके अपेक्षा पूरवक, दीर्ग और सूष्म दोनों प्रकार से उत्तरोत्तर क्रम से भूमियों के जय के पश्चाद, जो स्वांस और प्रस्वांस इन दोनों की गति का अभाव है, वह चौथा प्राणायाम है तीसरा प्राणायाम तो बाह्य और आभ्ध्यांतर विशे के आलोचन बिना ही स्वांस प्रस्वांस की गति के अभाव से होता है, वह एकदम ही आरंभ होकर देशकाल और संख्या से परिद्रिष्ट, दीर्ग और सूष्म हो जाता है चौथे प्राणायाम में यह विशेस्ता है कि यह स्वांस प्रस्वांस के आभ्ध्यांतर और बाह्य विशे को अवधार्ण करके उन दोनों विशेयों के आक्षेप पूरवक, क्रमा नुसार भूमियों में जैसे स्वांस प्रस्वांस की गति के अभाव से होता है व्यास भासिका भावार्थ पिछले सूत्र में प्राणायाम के तीन भेद रेचक, पूरक और कुम्भक बतलाए हैं रेचक प्राणायाम से जब स्वास को अंदर खींच कर उसकी गतिका अभाव किया जाए अर्थात उसको बाहर ही रोक दिया जाए तब वह रेचक सहित कुम्भक अथवा बाह कुम्भक कहलाता है पूरक प्राणायाम से जब स्वास को अंदर खीच कर उसकी गतिका अभाव किया जाए अर्थात उसको अंदर ही रोक दिया जाए तब वह पूरक सहित कुमभक अथवां आपध्यानतर कुमभक कहलाता है जब प्राणवाई को जहां का तहां एकदम बिना रेचक पूरक के केवल विधारन प्रयत्न से रोक कर स्वास प्रस्वास की गति का अभाव किया जाए तब वह केवल कुमभक कहलाता है चोथा प्राणायाम बाहय तठा आपध्यांतर कुंभक के बिना केवल रेचक, पूरक द्वारा, बाहय तठा आपध्यांतर विशय प्रदेश के केवल आलोचन पूरवक, स्वयंग ही स्वांस प्रस्वांस की गति के निरोध से होता है इस तीसरे प्राणायाम से यह विशेस्ता है कि जहां तीसरा प्राणायाम रेचक पूरक के बिना एकदम दोनों स्वास प्रस्वास की गत के विशे अभाव से होता है वहाँ चोथा प्राणायाम रेचक पूरक द्वारा बाहे तथा आभ्ध्यांतर प्रदेश के आलोचना पूरवक उत्तरोत्तर भूमियों के जय के क्रम से स्वैंग ही स्वास प्रस्वास का गति के अभाव से होता है उदाहडार्थ उसकी चार विधियां बतलाए देते हैं पहली विधि केवल रेचक द्वारा जहां तक जा सके स्वास को बाहर ले जाए बिना रोके हुए वहां से पूरक द्वारा जहां तक जा सके अंदर ले जाए यह एक प्राणायाम हुआ इस प्रकार एक ग्यारह पंदरह बीस इत्याद की संख्या में बिना कुम्भक किये हुए केवल रेचक पूरक देर तक करते रहने से स्वायंग दीर्ग और सूच्म होकर दोनों स्वास पस्वासों की गतियों का स्वायंग ही अभाव हो जाता है दूसरी विधि ओंग के मानसिक जाप के साथ यह भावना करें कि ओसे स्वास अंदर आ रहा है और अम से बाहर निकल रहा है इस क्रम से स्वास पस्वास द्वारा ओंग का मानसिक जाप करते रहें अरफात बाहिय प्रदेश और आपध्यांतर प्रदेश हिरदय ना भी आदि तक जहां तक स्वास जाए वहाँ तक उसकी गति को आलोचन पूरवक दीर्ग काल तक ओंग का इस विधि से जाप करें तो स्वेंग स्वास पस्वास दीर्ग और सूक्ष्म होते होते निरुद् नासिका, अग्रभाग, भरिकुटी, ब्रह्मरंद्र, अत्व माण्य किसी चक्र पर इस भावना से ओं का मानसिक जाब करें कि ओसे उसी प्रधेश में स्वांस अंदर आ रहा है और अंसे बाहर निकल रहा है। इस प्रकार उस विशेश स्थान को स्वास प्रस्वास का केंद्र बनाए हुए जाप के निरंतर अध्यास से स्वास प्रस्वास की गत्य दीर्ग और सोख्ष्म होते हुए स्वयंग दिर्द्ध हो जाती है। चौथी विधि ब्रह्मरंद्र में ध्यान करते हुए स्वास प्रस्वास की गति में ऐसी भावना करना कि ओसे स्वास मेरुदंड के भीतर सुसुमणा नाडी में होता हुआ मूलाधार तक जा रहा है और अम के साथ वहां से ब्रह्मरंद्र तक लोट रहा है। चक्र भेधन में इस प्राडायां का अभ्यास इसी प्रकार निचले चक्रों मूलाधार, स्वाधिस्थान, मडिपूरक इत्यादि में ध्यान करते हुए ओसे श्वास और अमसे प्रस्वास की गतिकी भावना करते हुए उसको ऊपर के चक्रों में आलोचन करने से किया जात विशेश्र, वक्तव्य सूत्र 51 इस सुत्र के अर्थ भिन भिन टीकाकारों ने भिन भिन किये हैं, आक्षेप के अर्थ थेकने के हैं इससे किसी ने उलांगने त्यागने हटाने से अभिप्राय लिया है और और किसी ने विशय करने जानने आलोचन से अभिप्राय लिया है। यहां सूत्र के दूसरे आलोचन अर्थ किये गए हैं। सूत्र के आशय को अधिक स्पस्ट करने के उद्देश से मूल व्यास भास उसके शब्दार्थ भावार्थ तथा चतुर्थ प्राणायाम के चार उदाहर्ण भी दे दिये हैं। चोथे प्राणायाम के विधियां राज योग के उत्तम अधिकारी के लिए हैं तथा गोपनिय और गुरुगम्य हैं। आक्छेपी के अर्थ उलांगने अर्थात त्याग करने से सूत्र का अर्थ इस प्रकार होगा। बाहर और अंदर के विशय के अर्थात रेचक और पूरक को त्यागने वाला चोथा प्राणायाम है। उसकी विधि निम्न प्रकार होगी। पांचमी विधि, मूला धार, आज्या, ब्रह्मरंद्र, आदि किसी चक्र अथमा, नासिका अग्रभाग, आदि किसी स्थान को बिना रेचक पूरक के स्वास प्रस्वास की गति बनाते हुए अर्थात ऐसी भावना करते हुए कि ओ से उसी विशेश स्थान पर स्वास आ र रोध हो जाता है, इस विधि को सबसे प्रथम स्थान देना चाहिए, चक्र भेदन में इस विधि से शीघ सफलता प्राप्त हो सकती है, यदि उपर्युक्त रीति से जाप करने में कठनाई प्रतीत हो, तो उस विशेश स्थान पर केवल मानसिक ओम का जाप करें, अथमा ऐ ऐसी भावना करें कि वहां ओम का जाप हो रहा है, या ओम शब्द को सुन रहे हैं, मुख्य बात यह है कि उस विशेश धे स्थान पर मन ठहरा रहे, संगति प्राणायाम का फल बताते हैं, ततह चीयते प्रकाशा वरणम, उससे प्रकास का आवरण विवेक ज्यान का परदा छीड हो जाता है, विवेक ज्यान रूपी प्रकाश तम तथा रजोगुन के कारण अविद्याद इकलेशों के मल से धका हुआ है, प्राणायाम के अभ्यास से जब यह आवरण छीड हो जाता है, तब वह प्रकाश प्रकट होने लगता है, जैसे पंच शिखाचार्य ने कह प्राणायाम से बढ़कर कोई तप नहीं है, उससे मल धुल जाते हैं और ज्यान का प्रकाश होता है, इसी प्रकार भगवान मनुका श्लोक है, दह्यंते ध्यायमानानाम धातू नाम ही यथा मलाह तथेंद्रियाणाम दह्यंते दोशाह प्राणस्य निग्रहात जैसे अग्न से धौके हुए स्वणड आद धातूओं के मल नस्ट हो जाते हैं, इसी प्रकार प्राणायाम के करने से इंद्रियों के मल नस्ट हो जाते हैं, संगत प्राणायाम का दूसरा फल बतलाते हैं धारणासुच योग्यतामन सह प्राणायाम से मन इस्थिर होता है, जैसे की प्रच्छरदन विधाराणाभ्याम वाप्राणस्य पाद एक सूत्र चौतिस में बतलाया है, और उसमें धारणा की जिसका वड़न अगले पाद में किया जाएगा, योग्यता प्राप्त हो जात संगति प्रत्याहार का लक्षन बताते हैं, स्वविशया संप्रयोगे चित तस्य श्वरूपानुकार इवे इंद्रियानाँ प्रत्याहार इंद्रियों का अपने विशय के साथ संबंध ना होने पर चित के स्वरूप का अनुकरण नकल जैसा करना प्रत्याहार है व्याख्या प्रत्याहार का अर्थ है पीछे हटना, उल्टा होना, विशेयों से विमुख होना, इसमें इंद्रियां अपने बहरमुख विशे से पीछे हटकर अंतरमुख होती हैं, इस कारण इसको प्रत्याहार कहा गया है, जिस प्रकार मधुबनाने वाली मख्यां रानी मुखी के उढ़ने पर उढ़ने लगती हैं और बैठने पर बैठ जाती हैं इसी प्रकार इंद्रियां चित के अधीन होकर काम करती है जब चित का बाहर के विश्यों से उपराग होता है तभी उनको गरहन करती है यम नियम प्राणायामाद के कभाव से चित जब बाहर की विश्यों से विरक्त होकर समाहित होने लगता है तब इंद्रियां भी अंतर मुख होकर उस जैसा अनुकरण करने लगती हैं और चित के निरुद्ध होने पर स्वैंग भी निरुद्ध हो जाती हैं यही उनका प्रत्याहार है इस अवस्था में चित तो बाहर विश्यों से विमुख होकर आत्मतत्त के अभिमुख होता है पर इंद्रियां केवल बाहर विश्यों से विमुख होती हैं चित के सद्रिश आत्मतत्त के अभिमुख नहीं होती हैं इसलिए अनुकार इव अर्थात नकल जैसा कहा गया है इस प्रकार चित के निरुद पर इंद्रियों के जीतने के लिए अन्य किसी उपाय की अपेक्षा नहीं रहती। स्वयंग भूने इंद्रियों के छेदों को बाहर की ओर छेदा है। अर्थात इंद्रियों को बहिर मुख बनाया है। इस कारण मनुष से बाहर देखता है। अपने अंदर नहीं देखता कोई बिरला धीर पुरुष अम्रत को चाहता हुआ आखों अर्थात इंद्रियों को बंद करके अंतर मुख होकर प्रत्याहार द्वारा अंतर आत्मा को देखता है संगत प्रत्याहार का फल बतलाते हैं ततह पर्मा वश्यते इंद्रियानाम उस प्रत्याहार से इंद्रियों का उतक्रिष्ट वश्यकार होता है व्याख्या सूत्र में प्रत्याहार से इंद्रियों की परवश्यता बतलाई है यह परवश्यता किसी अपरम वश्यता की अपेक्षा से इसको व्यास भास्य में इस प्रकार बतलाया है कोई कहते हैं कि शब्द आद विश्यों में आसक्त न होना अर्थात विश्यों के अधीन न होकर उनको अपने अधीन रखना इंद्रीय वश्यता अर्थात इंद्रीय जय है दूसरे कहते हैं कि वेद शास्त से अविरुद्ध विश्यों का सेवन और उनसे विरुद्ध विश्यों का परित्याग इंद्रीय जय है चौथे कहते हैं कि राग देश के अभाव पूर्वक्त सुख दुख से शून्य शब्दाद विशय का ज्यान होना इंद्रीय जय है इन सब उपर्युक्त इंद्रीय जय के लक्षणों में विशयों का संबंध बना ही रहता है जिससे गिरने की आशंका दूर नहीं हो सकती इसलिए यह इंद्रीयों की परमवश्चता ही नहीं वरन अपरमवश्चता है भगवान जय गिशब्य का मत है कि चित्त की एक आगरता के कारण इंद्रीयों की विशय में प्रवित्ति नौ होना इंद्रीय जय है उस एक आगरता से चित्त के निरुद्ध होने पर इंद्रियों का सर्वता निरोध हो जाता है और अन्य किसी इंद्रीय जय के उपाय में प्रयत्न करने की आवशक्ता नहीं रहती इसलिए यही इंद्रियों की परम वश्चता है जो सूत्रकार को अभिमत है साधना पाद का उपसंधार पूर्वोक्त प्रकार से कारण फलों को कहकर कर्मों के भी भेद कारण स्वरूप और फल को कहकर विपाक के कारण और स्वरूप को कहा फिर क्लेशों के त्याज्य होने से क्लेशों को बिना जाने त्याग ना कर सकने से क्लेश ज्यान को शास्त्रा धीन होने से शास्त को हेय यहेत हान हान उपाय के बोधन द्वारा चतुर व्यूह को अपने अपने कारण सहित कहकर मुक्ति के साधन विवेक ज्यान के कारण जो अंतरंग बहिरंग भाव से इस्थित यम नियमादी हैं उनके फलसहित स्वरूप को कहकर आसन से लेकर प्रत्याहार तक जो परस्पर उपकार्यों पकारक भाव से इस्थित हैं उनका नाम लेकर प्रत्येक का लक्षन और कारण पूर्वक फल कहा है इस उपसंगहार में व्याख्याता के अपने विशेश वक्तव्य, विशेश विचार, टिपड़ी, इत्यादी अर्थात, प्रतं सूत्र में तपका वास्तवित स्वरूप, युक्ताहार, युक्त विहार, युक्त स्वप्न, युक्त बोध, उपवास आद के नियम, गायत इत्री मंत्र की विशेश व्याख्या, विदेह तथा, प्रकृतिलयों के संबंध में, संकीन और अयुक्त विचारों का युक्तियों, व्यास भास, और भोजवृत द्वारा निराकरण, अविद्या के उत्पति स्थान का निरदेश, सत्व चित्तों में, लेश मातर तम, प्रधान करमाशय, नियत विपाक, अनियत विपाक, अनियत विपाक की तीन गतियं, آवा गमन के संबंध में विकास वादियों की शंखाओं का समाधान, आवा गमन द्वारा इश्वर की दया तथा न्याय, सर्वशक्तिमत्ता, कल्याण कारिता और आवा गमन का मनुस्त के विकास के लिए अनिवार्य होना व्यास भास्य का तथा योग वार्तिक का भाशार्थ, यमो का योगियों के अभिमत स्वरूप, यमो का सार्ब भौन स्वरूप, तथा संसार में फैली हुई अशान्ति को मिटाने का एक मात्र उपाय, केवल उनका यथार्थ रूप से पालन महा भारत कर्ण पर्व के इस लोक जिनमें स्रीकृष्ण जी महराज ने रास्ट की सारी परिस्थितियों को द्रिष्टकून में रखते हुए सत्य का स्वरूप बताया है नियमों का विस्तार पूर्वक वड़न, हठ योग की छहुं क्रियाओं द्वारा शरीर शोधन, और शधियों, प्राकृतिक नियमों, सम्मोहन शक्ति, संकल्प शक्ति द्वारा निरोगता, पास्चात देश की आधुनिक विद्याएं, हैपनोटिजम, मिस्मेरिजम, क्ले मुख्य मुद्राएं, बंध और आसन, उनके फल सहित, आठ प्रकार के प्राणायाम, उनके आवांतर भेद सहित, चोथे प्राणायाम की पाँच विधियां इत्याद भी उपसंग्रित कर लेना चाहिए, इस प्रकार यह योग यम नियमों के बीजभाव को प्राप्त इस प्रकार पातंजल योग प्रदीप में साधन पाद वाले दूसरे पाद की व्याख्या समाप्त हुई, इत्य पातंजल योग प्रदीपे साधन पादो दुतियह परिशिष्ट साधन पाद सूत्र 32 के विशेस वक्तव्य में बतलाते हुए शरीर सोधन के चार साधनों में से चौथा साधन औशध यहां परिसिस्ट रूप से दिया जाता है औशध द्वारा शरीर शोधन आरोगिता शरीर का शोधन औशध द्वारा भी होता है आज का लगवग 99 प्रतिशत मनुस्यों को कोष्ट बद्ध अर्थात पूर्तया मल त्याग नो होने का विकार रहता है जिससे भजन अर्थात मन की एक आगरता में नाना प्रकार के बिग्न उपस्थित होते हैं उनके निवार्णार्थ चिकिसक के अभाव में कब्ज तथा अन्यसाधारन रोगों के शांत करने के लिए अभ्यासियों को उपयोगी कुछ अनुभूत तथा अनुभवी सन्यासियों, वैद्यों, डाक्तरों और हकीमों से प्राप्त हुई औसधियां लिख देते हैं कोश्ट बद्ध दूर करने के कुछ रेचक औसधियां एक त्रिफला हड बहेडा आउला समभाग दो मासों से छे मासों तक अथ्मा केवल बड़ी हड़का चूण दो मासे से छे मासों तक अथ्मा इतरी फल जामनी एक तोले से दो तोले तक रात में सोते समय दूध अथ्म पूरे वर्ष के लिए माग और फालगुन दूसरा गुलाब के फूल का एक तोला सेना नमक एक तोला बड़ी हडका बँकल एक तोला सोंफ एक तोला सनाय की पत्ती चार तोला इनका चून दो मासे से छह मासे तक रात को सोते समय पानी के साथ अथमा दिन में आवशक्ता नुसार सनाय की फली छह चार घंटे तक थोड़े से आधी छटाक पानी में भिगो कर फली निकाल कर पानी को पीना रबुस सूस एक तोला बंस लोचन एक तोला एलूवा दो तोला रेवन चीनी दो तोला रूमी मस्थगी एक तोला सबका चून खरल करके थोड़ा सा पानी डाल कर चने के बराबर गोली बनावें एक गोली सोते समय दूध्यया पानी के साथ ले रूमी मस्तगी असार रेवेंद एलुआ सुरंजान शीरी बराबर बराबर लेकर चून करके चने के बराबर गोलियां बनावें एक गोली सोते समय पानी या दूद के साथ लें खील सुहागा छह मां से एलुआ छह मां से निसौत तीन मां से बड़ी हड का बकल दो तोला सनाय की पत्ती दो तोला सकमोनिया विलायती एक माशा सब को घी कुमार के रस में खरल करके चने के बराबर गोलियां बनावें सोते समय एक गोली दूद्या पानी के साथ लें सकमोनिया विलायती का एक तोला जुलाफा हड एक तोला एलुआ एक तोला रेवेंद असार एक तोला रूमी मस्तगी एक तोला सोथ छह मां से भर्मू की छह मां से सब को पानी में खरल करके चने के बराबर गोली बनावें सोते समय एक गोली दूधया पानी के साथ वात विकार नाशक तथा रेचक रेवन्द चीनी, रेवनी चीनी, सोड़ा खाने का सोठ बराबर बराबर लेकर चूण कर लें, सोते समय एक मासे से चार मासे तक दूध या पानी के साथ लें त्रिकुटा अर्थात पीपल, काली मिर्च, सोठ बराबर बराबर लेकर चून कर लें, सोते समय तीन मासे से छे मासे तक दूद के साथ लें, कप तथा वात नाशक एलवा, तिर्वी सफेद, निसोत, सुरंजान मीठा, सब संभाग, उनके चून को घी कुमार के गूदे में खरल करके चने बराबर गोली बनावें, एक या दो गोली, रात को सोते समय दूद या ताजे पानी के साथ खाएं, रेचक, पाचक, वात दिकार, दर्द आद, बड़ी हरड की बकुली तीन तोला, काली मिर्ज चार तोला, पीपल छोटी दो तोला, चहवह एक तोला, तालीस पत्र एक तोला, नाग केसर छे मासे, पीपला मूल दो तोला, पत्रज डेढ़ माशे, छोटी इलाची तीन मासे, दारा चीनी तीन माशे, निलो फर के फूल तीन मासे इन सब का चून बनामें, इन सब की चार गुणी मिस्त्री की चासनी बनाकर उसमें उस चून को मिलामें, तीन मासे से एक तोला तक सोते समय दूध के साथ या दोपहर को खाने के बाद लें। बिगडे हुए जुकाम, खांसी, सिर का भारी रहना, सिर तथा आधे सिर का दर्द या हर प्रकार के मस्तिस्क तथा पेट के विकारों के लिए अत्युत्तम रेचक अनुभूत औशद है। आयारुज फिकरा, युनानी दवा, कई औसधियों का चूण, एक मासे से तीन मासे तक इतरी फल, कश नीजी, एक तोले से दो तोले में मिलाकर प्रातह सायंग, दूध के साथ खा सकते हैं। आयारुज फिकरा का नुखसा, बाल छड, सलीफा, दारचीनी, असारवन, जाफरान, उदब लसान, हुबब लसान, रूमी मस्तगी एक एक तोला, इलुआ एक पाव, इन सब का चूण। आयारुज फिराक का दूसरा नुस्खा, जो स्वैंग बनवाना होगा, अत्तारों के पास न मिल सकेगा। बांदर जबोया तीन तोला, पोदीना दो तोला, पोस्त तुरंज दो तोला, वग गाव जमा दो तोला, इन सब के चूण से दुगना शहद मिलाकर, चालीस दिन के पस्चाद, तीन मासे से एक तोले तक खुराक, हर प्रकार के बिगड़े हुए जुकाम, दिमागी खराव या हाजमे के लिए नहायत अनुभूत मुजर्रब नुस्खा, लॉम एक तोला, पत्रच दो तोला, बड़ी इलाइची का दाना तीन तोला, अकर करा चार तोला, दारचीनी पांच तोला, पीपला मूल छे तोला, पीपल छोटी साथ तोला, काली मिर्च आठ तोला, सोट न तोला, लाल चंदन का चूण, दस तोला, इस मात्रा में इनका चूण होना चाहिए, इसलिए इन सब के चूण का अलग अलग नाप लें, सब को एक करके सुबह और शाम चार रत्ती से एक माशा तक शहद के साथ खाएं, जुकाम का बंद होना, सिर का दर्द और खांसी एव खील सुहागा एक रत्ती, साधारन जुकाम के लिए, गुल्बन फशा, छह माशे, तुख्म खत्मी, खत्मी के बीज, अत्मा खत्मी का गुदा, चार माशे, उस्त खुदूस, चार माशे, मुलहटी चार माशे, गाव जमा, चार माशे, बड़ी हड़ छह माशे, उन नाव सीजों को आवशक्ता नुसार नियून अधिक कर सकते हैं भजन प्राणायाम ध्याना दिक्रिया से उत्पन्न होने वाली खुश्की के लिए मीठे बादाम की गिरी 11-15 तक काली मिर्च 11 दाने सौंप 4 माशे गुलाब के फूल 4 माशे कासनी 4 माशे गुल्बन फशा फूल 4 इलाइची के दाने दो मा से इन सब को पीस चान कर मिस्त्री या बूरा एक छटाक डाल कर पीएं सर्द मौसम में इनको घी में चौंक कर पीएं इन चीजों को आवशक्ता नुसार नियून अधिक कर सकते हैं इलाइची के दाने जीरा बदाम की गिरी मुनक्का गुल्बन फ खशा मिस्त्री को आवशक्ता नुसार मात्रा में पीस कर चाटें रूमी मस्तगी इलाइची के दाने बंश लोचन सम मात्रा इससे दुगनी मिस्त्री सब का चूण एक मा से घी या मक्षन में खूब खरल करके सोते समय दूध या बिना दूध के खाएं आउं का रोग एवंग पेचिश के लिए सौफ आधी भुनी हुई और आधी कच्ची पीस कर उसमें मिस्त्री या चीनी मिलाकर दिन में कई बार दो तीन चुटकी लें सौफ सोट बड़ी हड के बककल सब बराबर बराबर लेकर सोट एवंग हड को किसी कदर घी में भून कर सब को कूट क कर चीनी मिलाकर सोते समय चार मासे से चेह मासे तक पानी या दूध के साथ खाएं यह रेचक भी है इसक गोल का सत्थ अर्थात उसकी भूसी चेह मासे दूध में घोल कर पीना गर्मी से आउं पेचिश एवंग दस्त के लिए गोद कतीरा एक तोला बिलगिरी दो तोला इस बालंगू के बीज तीन मासे गुलाब का अर्क एक पाव रोगन बादाम एक मासा सरबत शहतूत दो तोला सब को पकाकर रात को खिलामें और उस रात खाने को कुछ न दें साधारन ज़र के पस्चाद निरवलता दूर करने के लिए दार चेनी तीन मासे छोटी इलाइची क दाने छे मासे पीपल छोटी एक तोला वन्श लोचन दो तोला गिलोए का सत दो तोला मिस्त्री आठ तोला इनका चूण एक माशा कुछ घी में चिकना करके शहद मिलाकर खाना खाशी खुश के आतर गोंद बबूल छे मासे कतीरा छे मासे बहेडा छे मासे मुलहटी एक तोला काकरा सींगी तीन मासे रबुस सूम मुलहटी का सत छे मासे नमक काला एक तोला भुने हुए लाल इलाची के दाने एक तोला उट छान कर चने के बराबर गोलियां बनावें एक गोली मुह में डाल कर रस चूसें रबुस सूम एक तोला मुलहटी चार तोला ककरा सिंगी दो तोला सोट एक तोला काली मिर्च एक तोला पीपल एक तोला बही दाना एक तोला मगज बदाम बदाम की गिरी एक तोला पीसकर शहद में चने के बराबर गोलियां बनावें एक या दो गोली सोते समय मुह में डाले रखें खांसी के वक्त भी मुख में रख कर चूसते रहें अनार का छिलका जला हुआ चार रत्ती पानी के साथ सांस दमा खांसी आद के लिए पारा शुद्ध, गंधक शुद्ध, मीठा तेलिया शुद्ध, त्रिकुटा, सोंठ, पीपली काली मिर्च, सुहागा की खेल, काली मिर्च समभाग लेकर सबका चून बनाकर अदरक के रस में खरल करें, एक रत्ती अदरक के रस के साथ लें दमा के अनुभूत नुस्खे, स्थाई रूप से रोग को जड़ से हटाने के लिए निम्नलिखित आउसदियां अनुभूत सिद्ध होई हैं प्रातह काल एक छटाक अदरक का रस शहद के साथ, रात्र में एक समय, एक तोला सोट, भारंगी और बड़ी हरड का चून समभाग पानी के साथ यदि फिर भी कुछ कफ नजले आद की शिकायत रहे, तो एक या आधा शुद्ध किया हुआ, भिलावा गाय के दूद में उटा कर पीवें अथमा आधी या एक रत्ती शुद्ध कुचला के चून को चार रत्ती त्रिकुटा के चून में मिलाकर सोते समय गाय के दूद के साथ सेवन करें दमे में स्थाई रूप से ताकत के लिए स्वास कुठार, अभ्रक भस्म, लोह भस्म, प्रातह एवन सायंकाल शहत के साथ लें किन्तु दौरे की अवस्था में इसको न लें कफ के सूख जाने से हानी पहुँचने की संभावना हो सकती है जरित हिंगुल, चंदरोदय, सोमनाथी तामर भस्म, मल्ल चांदरोदय और मल्ल सिंदूर भी लावदायक सिद्ध हुए हैं किन्तु दौरे तथा गर्म रितु में इनका सेवन न किया जाए अन्य साधारन औसधियां, नौसादर धतुरे के रस में उड़ाया हुआ दो रत्ती पानी या दूद के साथ लें इसके अभाव में शुद्ध अत्मा साधारन नौसादर भी लावदायक है उड़ाये हुए नौसादर के साथ भस्म फिटकिरी एवन खील सुहागा मिलाना अधिक लावदायक रहेगा चने के छिलकों का पाताल यंत से निकाला हुआ तेल एक भूंद बतासे के साथ पीली कौडी तीन दिन पानी में नमक मिला कर रखें फिर गरम पानी से धो कर एक उपले पर कौडियों को रखकर दस उपले उपर से रखकर जलावें जब कौडियां जल जाएं तब आख के दूद में खरल कर टिक्की बना कर एक मिट्टी के बरतन में रखकर भीगी मिट्टी लगे हुए कपड़े से लपेट कर जलाएं उसको पीस कर आख के दूद में फिर पकावें तीन बार ऐसा ही करें फिर इसको पीस कर एक रत्ती शहद के साथ प्रातह सायन खाएं उपर से गाय का दूद पीएं लोहे की कडाही में चार तोले कमली शोरा रखकर उसके उपर और चारो और एक छटाक भलावा पहलाकर किसी बरतन से ढख दें एक अनीठी में कोईले जलाकर उसको ऐसी जगह पर रख दें जहां किसी को धूआ न लगे जब जलकर जम जाए तो खुरच कर शीशी में डाल लें खुराक दो रती बतासे में परहेज खटाई लाल मिर्च इत्याद मदार धतूरा वसूटी का खार उड़ाए हुए नौसादर के साथ अथमा अलग अलग चार रती तक उपर्युक्त विधि के अनुसार कड़वे तंबाकू के पत्ते एक पाव मिट्टी के बरतन में डाल कर मदार के दूध से खूब भिगो दें सूख जाने पर बरतन को संपुट करके उपलों में भस्म कर लें एक अरत्ती भस्म प्रातह काल उवाले हुए चने के पानी के साथ घी दूध का सेवन करें दवा क की मात्रा धीमे धीमे बढ़ाते जाए निम्नलिखित औसदियां दमा के लिए अत्यंत उपयोगी और अनुभूत बतलाई गई हैं यह अत्यंत गोपनिय थी हमने प्राप्त तो कर लिया है किन्तु कभी उसको बनवाने तथा प्रयोग करवाने का औसर नहीं मिला पाठकों क सज्जी एक तोला सबको पीसकर आक के एक सेर दूध में भिगोकर कोरे बरतन में रखकर उसे संपुट करके 24 घंते तक आच दें दो तीन बार इसी प्रकार आक के दूध में भिगोकर आच दें यदि जलते हुए कोईले पर रखने से धुआ दे तो कच्ची समझना चाहिए प्रयोग विध तीन रत्ती निहार मुह धाई तोले शुद्ध मक्षन में मिला कर खाएं दो पहर को मूं की दाल फुलका खाएं दाल में पकते समय दो तोला शुद्ध घी डालें और सजी सेवन के पांच घंते अंदर तक ठंधा जल न पीवें गर्म पीवें रात को एक त खशा उबाल कर दूद खाण डाल कर पीएं रात्र का भोजन बंद रखें सब तकार के नशे तंबाकू सिग्रेट खटाई तेल आद का परहेद यदि कब जहो तो धाई तोले गुलकंद रात को दूद के साथ खाएं भांग के पत्ते देड़ तोला धतूरे के पत्ते कर उसमें मिलाकर धूप में सुखा लें एक माशा यूके लिप्टस आयल मिलाकर रखें इनका सिग्रेट बनाकर पिलावें धूआ कुछ देर रोक कर छोड़ दें तुरंत दमा का दौरा रुक जाएगा लाल फिटकरी की भस्न एक छटाक संख्या दो आने भर को कागजी न पाने के बराबर गोली बनावें गोली मुह में रखकर चूसें एक छटाक चना एक पाव पानी में उबालना चाहिए जब आधा पाव पानी रह जाए तब उस पानी के साथ एक रत्ती भस्न लेना चाहिए परहेज गुड तेल खटाई चाय लाल मिर्च बदहजमी दस्त ए तोला काप्पूर एक तोला अजवाइन का सत एक तोला दारचीनी में चाहिव लौंग 있나 छोटी इलाइची में चिच्ट सब को मिलाकर एक शीशी में रख लें दो बूद पानी अथमा बतासे में लें संजीवनी वटी जो वैद्यों के पास बनी हुई मिलती है अदरक या सोठ के रस के साथ लें संजीवनी वटी का नुकसा वाय बिडंग, सोठ, पीपल, काली मिर्च, बड़ी हड, आमला बहेडा, बच्छ, गिलोय, भलावा शुद्ध, मीठा तेलिया शुद्ध, सब सम भाग, इनका प्चूण, साथ दिन तक गोमुत्र में खरल कर गोलियां बनावें भलावे की शोधन विध, बिना ब्याही गाय, बच्छेरी के गोबर के साथ पकामें, और कच्छी इंट के चूण में डाल कर उसके नोक, काटें और गरम पानी में धोवें, इसके शोधन में सावधान रहें, धूएं से बचें, मीठा तेलिया दूध में पकामें, जब सीं उसमें गड़ने लगे, तब समझना चाहिए कि वह पक गया है, संजीवनी बटी को अजीड रोग में, अदरक के रस के साथ एक गोली, हैजे में दो, साप के काटने में तीन, सन्निपात अर्थात, सरसाम में चार, और खांसी में सोट के साथ लेना बतलाया गया है, अजीड बदहजमी के लिए, अस्तक गोली, सोट, काली मिर्च, पीपल, जीरा काला एवन सफेद, अजमोद, प्रतेक एक एक तोला, हींग घी में भूनी हुई, छेह मासे, नमक काला डेढ तोला, गंधक शुद्ध दो तोला, सब को पीस कर, कागजी निबू के रस में खरल करके चने के बराबर गोली बनावें, खाने के बाद एक या दो गोली लें, भूना हुआ सुहागा, पीपल बड़ी, खरका बककल, हिंगुल, अर्थात, सिंग फर शुद्ध, एक एक तोला, सब को कागजी निबू के रस में खरल करके, मतर के बराबर गोली बनावें, घीं सफेद जीरा और काला, मिर्च सफेद दक्षिनी, सेधा नमक पीपल, प्रतेक धाई तोला, निबू का सत छेह तोला, मिस्त्री छेह तोला, सब का चून, खुराक चार मासे, अजेंड, पेट का फूलना, वायु विकार, खांसी स्वासाद, सब विकारों को हटाकर, निबढ़ाने वाली अनुभूत दवा, आनंद भैरो रस, हिंगुल अर्थात, सिंगरफ सुद्ध दो तोला, गंधक आवले सार, शुद्ध एक तोला, मीठा तेलिया शुद्ध एक तोला, खील सुहागा एक तोला, सोट एक तोला, पीपल एक तोला, काली मिर्च एक तोला धतूरे के बीज एक तोला अदरक के रस में खरल करके काली मिर्च के बराबर गोली बनावें एक या दो गोली प्रातः और सायंकाल दूध या पानी के साथ सोठ एक तोला काली मिर्च एक तोला पीपल छोटी एक तोला काला जीरा एक तोला सफेद जीरा एक तोला अजवायन एक तोला सेंधा नमक एक तोला हीन एक तोला टाटरी तीन मासा राई एक तोला आक मंदार के फूल सूखे एक तोला सब को कूट चान कर लगबग छेह नीव कागजी के रस में खरल करके चने के बराबर गोली बनावें एक गोली भोजन के पश्चात पानी के साथ संग्रहणी, बड़ी हड, मोचरस, पठानी लोद, धावे के फूल, बेलगीरी, इंद्र जौ, अफीम, पाराशुद्ध, गंधक आवले सार, सब समभाग, गंधक और पारे की कजली करके अन्य सब दवाओं का चून मिलाकर खरल करें तीन रत्ती प्रातह काल, गौ के छाच के साथ, तीन रत्ती सायं काल, बकरी के दूध अथमा, खसखस के दूध के साथ, भोजन चावल मूं की खिचड़ी दही के साथ, एक तोला शुद्ध गंधक, आवले सार को एक मासे, त्रिकुटे के साथ, खूब बारीक पीस कर, तीन भाग बनमावे, तीन मल्मल के तुकड़ों पर, एक एक भाग रख कर, तीन बटियां बनमावे, एक बटि को तिल के तेल में घीगोकर जलावे, तीन बूध एक पान में टपका कर, उसमें दो रत्ती शुद पारा डाल कर खिलावे, तीन दिन तक ऐसा करें, खुराख चावल हैजा मदार का गूदा तीन तोले बारीक पीसकर दो तोले अदरक के रस में खरल करके चने के बराबर गोली बनावें गुलाब के अरक या ताजा पानी के साथ एक गोली खिलावें अमलपित से हाजमा ठीक न रहना अवी पत्तिकर चूड, सोट, काली मिर्च, पीपल, हड, बहेडा, आवला, वाय बिढंग, नागर मोथा, पत्रज, छोटी इलाची के दाने, बिढ नमक, एक एक तोला, लौंग एक ग्यारह तोला, नितवस चौवालिस तोला, मिस्री चाछट तोला, इन सब का कपड़ चन च चूण घी में चिकना कर, शहद मिलाकर रख लें, तीन मासे से एक तोला तक, रात को सोते समय, दूध के साथ, या दिन में भोजन के बाद, ताजे पानी के साथ लें, यह रेचक भी है, वात बिकार के लिए रेचक, वातार गूगल, गूगल शुद्ध, गंधक शुद्ध हड बहेडा, आमला का चूण, सब बराबर वजन में लेकर, कैस्टर आयल, अरंडी का तेल में, छह छह मासे की गोली बनावें, सोते समय एक गोली, दूध के साथ लें, यह रेचक भी है, वायू के दर्द दूर करता है, वात ब्याधि के लिए अरंडी पाक, यह रेचक है, शीत काल में अधिक लामदायक है, त्रिकुटा, डेढ तोला, लोंग तीन माशे, बड़ी इलाइची के दाने छह माशे, दारचीनी छह माशे, पत्रज छह माशे, नाग केसर छह माशे, असगंध एक तोला, सौंप एक तोला, सनाय एक तोला, पीपला मूल छह माशे, माले क बीज निरगुंडी 6 मां से, सतावर 6 मां से, बिसक परा, पुनर नवा सफेद की जड़का बककल 6 मां से, खस 6 मां से, जायफल 4 मां से, जावित्री 4 मां से, इन सब का चूण करे, दस तोले अरंडी के बीज की गिरी, बारीक पीस कर एक सेर गाय के दूध में मावा बनावे, उसको दो चटाक गाय के घी में भुने, फिर दवाओं का चूण और एक सेर बूरा मिलाकर छेह छेह तोला के लड्डू बनावे, खुराक एक लड्डू गाय के दूध के साथ अत् दूद के फ्रातह काल एवन सायं काल खाए यह रेचक भी है गठिया और प्रतेक वात दिकार के लिए एक छटाक अरंडी के बीज रेत में या भाड में भुना कर चबाएं और उसके उपर आधा सेर या जितना पिया जा सके गायक का दूद पिलामें इससे दस्त आएंगे साथ दिन तक ऐसा करें खुराक दाल मूंग और चावल की पतली खिचडी हवा से बचाए रखें वात विकार के लिए असगंध चोब चीनी आवला समभाग चूण छे माशे सोते समय दूध्या पानी के साथ वात के रोग की अत्यंत पीड़ा में चरस सुलफा आधी रत्ती खिलाकर गाय का दूध गाय की घी के साथ मिलावें आधे सिर्का दर्द नतनों का बंद होना सिर्का भारी होना बन फशे के फूल उस्त खदूस बर्ग सिब्बत बराबर वजन में लेकर कपड़ छन चूण बनावें उंगली से नतों के अंदर लगावें नौसादर एक त पीस कर माथे पर लेप करें और सुभाएं जमाल गोटा शुद्ध यद शुद्ध न मिल सके तो अशुद्ध पानी में पीस लिया जाए एक सीख से भवों की ऊपर मस्तिस्क पर बिंदी लगावें फौरन दर्द दूर हो जाएगा उसी वक्त कपड़े से पोच कर घी या म खन लगावें नारंगी के छिलके का रस दर्द से दूसरी ओर वाले नतने में डालना रीठे का छिलका पानी में भिगो कर जिस कनपटी में दर्द हो उसके दूसरे ओर वाले नतने में डालना कपडचन रिठे का चून भी नाक में लगाने से सिर का दर्द दूर होता है नौसादर उड़ाया हुआ या शुद्ध किया हुआ फिटकिरी की भस्म गर्म दूद या पानी के साथ सेवन ये सब और शदियां अनुभूत हैं प्रमेह पेशाब में शक्कर आना सप्न द देवदारू, दारू हल्दी, अतीस, चब्ज गज पीपल, सोना मक्खी भस्म, सज्जी खार, काला नमक, कचूर, पीपला मूल, चीता की छाल, धनिया, हड, वहेडा, आवला, बाय विडंग, त्रिकुटा, जवार खार, सेधा नमक, बिड नमक, प्रतेक चार चार मासे, न देशोत, तेजपात, छोटी इलाइची के दाने, गौदंती, दार्चीनी, वन्ष लोचन, प्रतेक एक तोला, चार मासे, लोह भस्म दो तोला, आठ मासे, मिस्री पांच तोला, चार मासे, शिलाजीत शुद्ध दस तोला, आठ मासे, गूगल शुद्ध दस तोला, आठ मा अथमा प्रातह काल दूध के साथ एक गोली लें। चव्य, पदमाक, खुरासानी अजवायन, पीपल, काली मिर्च, निसोत, जमाल गोटा शुद्ध, कचूर, सोट, पोकर मूल, जीरा सफेद, देवदारू, तमाल पत्र, कुडाकी छाल, रासना, दमासा, गिलोय, निसोत तालस पत्र, तीनो नमक, सेनहा काला और कचिया, धनिय अजमोद, सौंप, सुवर्ड माक्षिक, सोना मक्खी भस्म, जायफल, वन्ष लोचन, असगंध, अनारकी छाल, कनकोल, नेत्रबाला, दोनो क्छार यानी सज्जी और जवाखार, प्रतेक चार-चार तोला, शुद्ध शिलाजीत बत्तीस तोला, गूगल शुद्ध बत्ती बनाकर मिस्त्री चोंसट तोला, गाय का घी सोलह तोला, शहद बत्तीस तोला मिलाकर चीनी के बरतन में रखें, अथवा गोलियां बना में, खुराक एक माशा से चार माशे तक प्रातह अथवा सायंग दूध के साथ, सूर्य प्रभा वटी, डाइविटीज, पेशाब में शक्कर आना इस रोग के लिए अतिलावदायक सिद्ध होई है, चंद्रप्रभा और सूर्य प्रभा सब मौसम और सब अवस्था में, सब प्रकार के रोगों में अनुभूत औसध है, इनसे सब प्रकार के प्रमेह, मुत्र कृक्ष, पेशाब में शक्कर आना इत्याद, सब प्रकार की वात व्याधि, उदर रोग, गोला, पांड, संग्रहडी, हरदय रोग, शूल, खाशी, भगंदर, पथरी, रक्त पित, विशम ज्वर, तथा वात जन्य पित, जन्य रोग दूर होकर शरीर स्वस्थत और जठरागने प्रदिप्त होती है, अब भ्यासियों के ल पान अथमा शहद के साथ प्रमेह के लिए, हरी गिलोय का रस चार तोला, शहद छह माशे के साथ सुबह को प्रमेह के लिए पिएं, सत बढ़ चार रत्ती गाय के दूद के साथ सिर्फ एक सप्ताह तक लें, बढ़का सत बनानी की बिध, बढ़की कोपलें, दस सेर बारी का कर चालीस सेर पानी में पकावें, जब पत्ते गल जाएं, तब मल छान कर लोहे की कढ़ाई में पका कर खोवा बना लें, फिर दस तोला बहु फली का चूड मिला कर चार चार रती की गोली बनावें, एक गोली को पानी में घोल कर उस पानी को दूद में मिला कर दूद को ज तो बड़ की कोपल दो तोला को छोटे छोटे टुकडे कर एक पाव पानी में पकावें जब पानी एक छटाक रह जाए तो उसको चान कर आधा सेर गाय के दूध में मिलाकर पकावें फिर इसब गोल की भूसी और बूरा मिलाकर सिर्फ साथ दिन तक पियें बिना इसब गोल की भूसी के भी ले सकते हैं यह वीरि को गाढ़ा करके सपन दोश इत्याद सब प्रकार के वीरिपात को रोकता है अनुभूत साधूं की गुप्त औशद है यह औशद पॉस्टिक है इसलिए कब्ज ना होने दें ब्राम्ही घृत ब्राम्ही के पंचांग का रस दो सेर निकालें ब्राम्ही के पंचांग का रस निकालने की विधी यदि ब्राम्ही हरी हो तो दो सेर रस पूट कर निकालें सूखी हो तो दो सेर को आठ सेर पानी में पकावें जब दो सेर रह जाए तो छान लें आवने का छिलका, हल्दी, कठमटी, कुष्ट शीरी, निसौत, तिर्वी, बड़ी हड़का छिलक, पीपल छोटी, मिस्त्री, प्रतेक दोदो तोला, बच, सेना नमक, छहचे माशे, सब को दो सेर पानी में पकावें जब आधा सेर रह जाए, तब मल छान कर, ब्राम्ही का रस निकाल कर, लोहे की करहाई, या कलई के वरतन में रखकर, आग पर चढ़ावें, और आध सेर शुद्ध गौ का घृत, उसमें डाल कर, हल्की आँच से पकावें, जब घृत बाकी रह जाए, तब उतार कर छान लें, और साफ वरतन में रख लें, खुराक छे मासे से तीन तोले तक, गौ के दूध में प्रातह एवंग सोते समय, लाभ, वीर्य के सब प्रकार के रोगों के निवर्यत्य, वीर्य शुद्ध, इस्मृत्य एवंग मस्तिस्क की शक्त को बढ़ाने के लिए, बुद्ध को करने, कंठ को साफ करने, बवासीर, प्रमेह, खासी आदे रोगों के लिए अतिलावदायक है, वीर्य दोश से जिन पुरिशों, अथमा इस्त्रियों के संतान, उत्पन्द नो हों, उनके लिए अतिलावदायक है, ब्राम्ही घृत की दूसरी विधि, हरी ब्राम्ही हो तो पांच सेर, सूखी हो तो दो सेर, संख पुष्पी एक पाव, आउला एक पाव, त्रिफला एक पाव, घुडवच्च एक छटार, वाय विडंग, पीपल, धनिया, निसोत की जड, लौंग, छोटी इलाइची, अग्न में खूब पकामें, जब छे सेर रस के लायक पानी रह जाए, तो मलकर छान लेवें, इस रस को लोहे की कडाही या कलई के बरतन में चड़ाकर, धाई सेर शुद्ध गौ का धृत डालकर पकामें, अग्न धीमी धीमी, आठ दस घंटे तक देते रहें, जब पानी का भाग जल जाए, और रस का सब भाग इकठा हो जाए, तब उतार कर कपड़े में च्छान लें, खुराक देड़ तोले से धाई तोले तक आवशक्ता अनुसार, गाय के दूद के साथ, प्रातह काल सायं काल, प्रमेह के लिए बबूल की कोपलें सुखा कर उसका चून कर ले साथ दिन तक बढ़ के दूद में भिगो कर फिर सुखा कर चून कर लें, यह चून दो तोला, मुसली सफेद एक तोला, बड़ी इलाइची के दाने दो तोले, अंबा हल्दी दो तोला, वंग भस्म दो तोला, शतावर चार तोले, असगंध चार तोले, कच्ची खान पांस तोले, इन सब को मिला कर रखें, सवा माशा, दवाई गाय के दूद के साथ देवें, मुसली काली पांस तोला, खेर का गोद कत्था पांस तोला, छोटी इलाइची के दाने छे मासे, छुहारे साथ, बडाम गिरी साथ, मिस्री दो तोले, गूलर का दूद दो तोले, सब को मिलाकर फूब कूट कर रखें खुराक एक तोला गाय के दूद के साथ 21 दिन तक सोते समय पेशाब निकल जाना आउले का गुदा, काला जीरा, संभाग शहद मिलाकर पेशाब के साथ शक्कर आना गुडमार दो तोले, जामुन की गुठरी दो तोले वन्ष लोचन छह माशे, इलायची छह माशे, गिलोय का सत एक तोला पीपल की चाल तीन माशे, मंडूर भस्म एक माशा, चादी भस्म चार रत्ती शिला जीत शुद्ध तीन माशे, सबका चूण करके चार माशे, प्रातह एवन सायंकाल, गाय अत्मा बकरी के दूद के साथ गुडमार, बबूल या गूलर की जड़की अंतरचाल, जामुन की गुठली, सोठ सम भाग कूट छान कर छह मासे से नौ माशे तक गरम पानी के साथ गिलोई सब्ज का रस निकाल कर उसमें पशान भेद और शहद मिलाकर पिलावें सूर्य प्रभावटी इस रोग में आश्चर्य जनक लावदायक सिद्ध हुई है बहुमूत्र, चत्रक की लकड़ी, एक तोले कूट कर पाव भर पानी में मिट्टी के बरतन में रात को भिगो दें, सुबह को पकावें, जब दो तोले रह जाए तब मल चान कर पीवें, पंदरह दिन तक पीना चाहिए फरीद बूटी साए में सुखाई हुई एक तोला, मुसली सफेद एक तोला, घोट कर साथ दिन तक पिलावें अजवाएन देशी छेह माशे, नागर मोथा छेह माशे, कंदर छेह माशे, काले तिल एक तोला, सब को बारीक पीस कर दो तोले गुड में मिलावें खुराख छेह माशे प्रातह एवन सायंकाल, पीली हरड का चिलका और अनार का चिलका, समभाग कूट चान कर चार माशे प्रातह एवन सायंकाल पानी के साथ बढ़िया किस्म के बड़े अच्छे गूदेदार चुहारे, दिन में खाने के पस्चात, रात को दूध से पहले हर प्रकार के बुखार के लिए तुख्म कासनी दो तोला, गुल नेलो फर च्छेह माशे, बर्गगा वजबां च्छेह माशे, तुख्म खरबूजा च्छेह माशे, तुख्म खीरा च्छेह माशे, गुल्बन फसा च्छेह माशे, नागर मोथा च्छेह माशे, सब्ज गिल पानी में जोस दें, फिर गुलकंद मिलावें, ठंडा होने पर कई बार पियें, बलगमी बुखार के लिए, गुलबन फसा छे मां से, नीलोपर छे मां से, गाव जवां छे मां से, कासनी छे मां से, मुनक्का पाँच अदद, छोटी इलाइची पाँच अदद नागर मोधा छह मासे अंजीर पाँच अदद गिलोए एक तोला इन सब को पानी में भिगो दें सुबह को जोश देकर मिस्री के साथ मिलाकर रख लें थंधा होने पर थोड़ा थोड़ा पिलावें बुखार के लिए हर प्रकार के अमलपित गुर्दज आद रोगों में गिलोए धनिया लालचंदन पदमाक नीम की छाल इन सब को बराबर वजन में लेकर चूण बनावें शाम को आध सेर पानी में धाई तोला भिगो दें सुबह को जोस दें जब छटाक भर रह जाए तब पिलावें पित जर सफाई खून के लिए मुनक्का अमलतास उटकी पित पापड़ा बड़ी हरड का बककल नागर मोथा सब बराबर वजन में लेकर उपर वाले नुस्खे की तरह धाई तोला लेकर तयार करके पिएं बुखार के लिए कुछ और अनुभूत नकसे मगज करंजवा करंजुए की गिरी दो तोला सेना नमक दो तोला इनका चूण बना लें चार रत्ती सुबह और शाम ताजे पानी के साथ चड़े बुखार में भी दिया जा सकता है कंजरुए के पत्ते तवे पर किंचित आँच दे कर चूण बनाया जाए चार रत्ती दिन में तीन दफा ताजे पानी के साथ पिलावें फिटकरी लाल एक पाव पीस कर आँख के दूध में भिवोवें जब आँख का दूध सूख जाए तब मिट्टी के बरतन में रखकर संपुट कर पाँच से दस उपलों की आँच में जलावें ठंधा हो जाने पर इस दवा को निकाल कर पीस लें खुराक एक रत्ती गाय के दूध के साथ खासी दमा बुखार तपेदिक आदि के लिए लावदायक है गेर दो तोला फिटकरी भुनी हुई दो तोला शकर शु जरफ दो तोला गंधक आवले सार मीठा तेलिया शुद्ध खील सुहागा सोट पीपल काली मिर्च एक एक तोला कागजी निबू के रस में खरल करके काली मिर्च के बराबर गोली बनावें एक गोली ताजा पानी के साथ तीसरे दिन का बुखार प्रातह काल और बुखार आने से एक घंटा पहले लाल फिटकरी की भस्म चार रती से एक माशा तक अरक गुलाब के साथ चौथिया बुखार के लिए संखिया और संगर्प बराबर करेले के रस में घोट कर काली मिर्च के बराबर गोली बनावें पारी वाले दिन बुखार से एक घंटा पहले या प्रातहकाल एक गोली पान के साथ देवें, खुराक, दूद, चावल, घी बुखार के समय बीतने के पश्चात, तीसरे एवंग चौथे दिन के दोनों बुखारों के लिए अनुभूत बतलाई गई है। प्रतेक दिन दूध दो तोला बढ़ाते जाएं, एक सेर तक भलावे की शोधन विधि संजीवनी बटी के नुस्के में देखें। दुखने पानी में उबालें, फिर मल छान कर उस पानी को पकावें, जब गाढ़ा हो जावें तो चने के बराबर गोली बनावें, प्रात हुआ सायंकाल एक या दो गोली ठंदे पानी के साथ खिलावें। पायरिया के लिए दांत का मंजन, लाहोरी नमक, तेजबल, फिटकरी भूनी हुई, तंबाकू के पत्ते भूने हुए, गेरू, काली मिर्च, सोंठ, सब एक एक तोला लेकर चूण बनावें, दांतों में मलकर पानी निकलने दें। नमक एवंग सरसो का तेल मिलाकर दांतों पर मलें, दाताउन से दांत साफ करें, लाहोरी नमक और सरसो का तेल पका कर रख लें, दांतों पर लगाकर सोंए, मिट्टी के तेल के गरारे करने से भी पायरिया दूर होता है। दाढ़ का दर्द, छेह साथ मां से कुचला दरदरा करके पानी में उटाकर गरारे करना, मदार आख का पेंड की लकडी जलाकर दुखती दाढ़ से दबाकर राल निकालते रहना, पेट की सफाई तथा उपर्युक्त किसी रेचक, वात नाशक औसध का सेवन लाबदायक है दातों के सब रोग नाशक, कुचला एक तोला, देसी नीला थोथा तीन तोला, इनको संपुट करके जलावें, जब राख हो जाए, तब माजू फल का चूड एक तोला, फिटकरी सफेद छेहमा से, सब को बारीक पीस कर बढ़की दाढ़ी की दातों से लगावें, फल मसू पासन चार माँ से, नरक चूर चार माँ से, फिटकरी चार माँ से, अफीम चार रत्ती, इनकी दो पोटली बनाना, एक पोटली दुखते दात, अथमा दाढ़ में दबाए रखना, दो घंटे में आराम हो जाएगा, गोस्त फुर्दा और पीब आने वाले दातों की दवा, मुस्क कापकूर तीन भाग, बोरिक एसिड एक भाग मिलाकर, शीसी में रखलें, रूई की फुरेरी से लगावें, दातों को साफ और चमकीला बनाने के लिए, समंदर जाग एक तोला, फिटकरी भुनी हुई छे माशे, माजू फल छे माशे, चूना बुजा हुआ छे मारीक कपडचान करके दातों पर मलें, बॉल सिरी की छाल का चूर दातों पर मलना और लकड़ी से दातों करना अतिलाब दायक है, दातों एवं मसूनों के सब प्रकार के रोग दूर करने के लिए सेंधे नमक को पानी में खूब उटा कर रख लें, उसके कई बार एवं सोत समय गरारे करें, यह मरहम फोडे फुनसी एवं घाव आद के लिए अतिलाब दायक है, खुजली के लिए हल्दी की लुगदी और आख के पत्तों का पानी सरसों के तेल में पकावें, जब लुगदी रह जाए तब लगावें, फिटकिरी दो मात्रा, बोरिक एसिड तीन मात्रा, गंधक चा इनका चून साथ माशे, आधे छटाक मक्षन मिलाकर, खुजली तथा दाद वाले स्थान पर मलें, सफाई फून के लिए सत्या नाशी, अर्थात कटईया की जड़ नौ मासे, काली मिर्च नौ दाने, पीस घोट कर पिलावें, खाने के लिए मूं की दाल और खिचडी दें सब प्रकार के रक्त विकार, कोड, खुजली आध के लिए सत्या नाशी का खीचा हुआ, अर्क पीना और इसके बीजों का तेल लगाना अतिलाव दायक है, घृत अधिक खामें, चिरायता, गिलोय, पित पापड़ा, नीम के अंदर की छाल, ब्रम्ह दंडी, मुंडी, प्रातह एवन सायं काल, पानी अत्मा गौ के दूध के साथ आवशक्ता नुसार लें, सफेद कोड की दवा, चीते की छाल दो भाग, सफेद घुगची एक भाग, वावची तीन भाग, अंजीर जंगली एक भाग, सब मिलाकर गोमूत्र में खरल करके कोड पर लगामें, च चाल कूट कर जब मवाद निकल जाए, तब नीम के तेल का मरहम लगावें, चाजन, लाहौरी फोड़े, बगदादी फोड़े, तथा अन्य घाव वाले दादों के लिए अनुभूत औशद हैं, एलो वेसलिन जिंकॉक्साइड को मिलाकर रख लें, दाद अत्मा जखम को नीम के पानी से धोकर मरहम का पोया लगाकर पट्टी बाद लें, उससे जखम का मवाद निकलता रहेगा और जखम भरता रहेगा, आँखों तथा पलकों के जखमों के लिए भी प्रियोग करें, सूखे दाद के लिए बादाम के छिलकों, शीसम की लकडी, नारियल के जट पड़े अथमा गेहूं का तेल दाद पर लगावें, यह भी अति उत्तम अनुभूत औशद है, गेहूं के तेल निकालने की विद्ध, एक मिट्टी की हारी में एक कटोरा रखें, उस हारी पर तली में सुराख की हुई एक दूसरी हारी रखें, सुराख में कुछ सीकें, इस प्रकार रखें की कटोरे में गिरे, उस हारी को मोटे गेहूं से भरकर उपर धक्कन रख दें, कपड़े को चिकनी मिट्टी में सान कर दोनों हारीयों पर लपेट दें, फिर एक गड़ा खोद कर दोनों हारीयों को इस प्रकार रखें की नीचे वाली हारी मिट्टी में दबी रहे, उपर वाली हाडी के चारो तरफ वन्य उपले रखकर आच दें, इस तरह उसका तेल कटोरे में आवेगा, ठंधा होने पर निकाल लें, बादाम के छिलकों का तेल निकालने की सबसे आसान तरकीब यह है, कि एक चोड़े मुह वाली हारी में बादाम के छिलके के भर कर उसमें एक कटोरा रख दें हारी के मुह पर एक तसला रख कर आटे और मिट्टी से मुह बंद करके उसको चूले पर रख दें तसले में पानी भर दें पानी बदलते रहें अधिक गर्म ना होने पावे कटोरे में टिंचर की शकल का पानी भर जाएगा यह न केवल दाद एवन एक जमा के लिए अकसीर है अपितु जहरीले जानवरों के काटने पर भी लाभदायक है इसके अतिरिक्त सारी बातों में टिंचर का काम देता है जंगली गोभी के पत्तों को सरसो के तेल में जलावें और इसको पीस कर रख लें दाद पर इसे लगावें इस मरहम के अभाव में जंगली गोभी के पत्तों को दाद पर खुजलाने से भी बड़ा लाभ होता है टेरिन एसिट को मिलाकर शीशी में रखलें फुरेरी से लगावें यदि पानी निकले तो वैसलिन लगावें भौसिया दाद अर्थात काले दाद के लिए मूंग अथमा मूंग की दाल छिलके सहित बारीक पीस कर लगावें छाजन का नुस्खा सीसा एक छटाक लोहे के चम्मच में पिगलाकर उसमें तीन तोला पारा डालकर किसी वरतन में डाल दें जब ठंडा हो जाए तब एक छटाक गंधक के साथ बारीक पीस लें इसके चून को सरसों के तेल में मिलाकर लगावें जहरीला पानी देने वाले छाजन आदि पर गूलर को दही के पानी में बारीक पीस कर उसका लेप करें जब सूख कर छूट जाए तब फिर लेप करें कस्ट को सहन कर लें घवराएं नहीं चंबल की दवा पुनर नवा अर्थात साथे की जड़ आद बाव सरसों के तेल में मिलाकर पीस कर एक छटाक सिंदूर मिलाकर मरहम तयार करें नासूर भगंदर आद के लिए पारा और रसकपूर दोनों को खरल करें फिर मुर्दा संख प्रवाल की जड़ सुपारी का फूल कत्था राल सिंदूर सब एक एक तोला वन्श लोचन छोटी इलाइची देढ़ माशा खरल करें फिर 101 बार धुले हुए 15 तोला मक्षन में म लगावें नौजमान आदमी की खोपड़ी की भस्म नासूर और भगंदर में लगावें कमर के अंदर का फोड़ा अरंडी की गिरी को पीस कर मोटा प्लास्टर लगावें कपड़े के किनारे को सेजने की गेद से बंद कर दें जब यह पीब से भर जाए तो इस तरह दूस मिट्टी लपेट कर भूबल में पकावें मिट्टी सूख जाने पर निकालें लगभग एक अंगुल मोटी टिकिया बनाकर लगावें भगंदर तथा गुदा के सब प्रकार के रोगों के लिए अनुभूत औशद है बोरिक एसिड एक ड्राम अथमा चार मासा जिंक आकसा दो माशा, आइडो फोर्म, पांच रत्ती, एसिट कारबोलिक, एक मासा या पंदरह बूद, सरसों तथा तिल का तेल, धाई तोला, पानी धाई तोला, इन सब को मिलाकर रूई या कपड़े का फोया गुदा में लगाया जाए एक सेर गाय के दूध में एक छटाक भंग डाल कर उसकी भाप गुदा में पहुँचाना, फिर उपर वाले मरहम की बत्ती गुदा में रख कर इस भंग को गुदा में लंगोट जैसे पट्टी से बाध देना अधिक लावदायक होगा भगंदर, नासूर और पुराने फोड़े के लिए अनुभूत, फिटकरी पांच तोला, संग जराहत पांच तोला, सिंदूर एक तोला, पिसी हुई फिटकरी तवे पर जलावें, पिसा हुआ संग जराहत एक एक चुटकी उसमें डालते जाएं और हिलाते जाएं, फिर सि किये हुए गाय के दूध में थोड़ी थोड़ी डालते जाएं और पिलाते जाएं एक एक सप्ताह के पश्चात एक एक दिन नागा करते जाएं 21 दिन तक अर्श बवासीर एक तोला संखिया को दस रीठे के तीन पाव पानी में खरल करें जब सब पानी उसमें खप जाए पेदा तास्तकारी घिसकर लगाएं एक अनुभवी सन्यासी से प्राप्त किया हुआ नुस्खा किन्तु अपना अनुभूत नहीं है बवासीर के मस्सों का जड़ से उखाड़ना इरकशा, सिंदूर, नील थोथा, संभाग मिलाकर चूंड करें मस्से को फिटकिरी से आलका मरहम लगावें यह औसद एक अनुभवी फकीर से प्राप्त हुई है परन्त अपनी अनुभूत नहीं है रिठे की गिरी निकाल कर उसके छिलके का चूंड आधपाव रौसत एक छटाक के साथ खूब खरल करें फिर दो छटाक पुराने से पुराना गुड उसमें ड कराबर गोली बनावें प्रातह एवन सायंकाल एक एक गोली दूद के साथ निगल लें खटाई लाल मिर्च तेल और कब्ज करने वाली चीजों से परहेज कुछला मिट्टी के तेल में घिसकर मस्सों पर लेप करें सोते समय मस्से सूख जाएंगे छह मासे बोतल पर लगान सौंथ किश्मिष भंग दक्षिनी मिर्च इलाइची सफेद समभाग इन सब के बराबर मिस्री मिलाकर चार रत्ती से अपनी आवशक्ता अनुसार सेवन करें रूमी मस्तगी एक तोला सफेद इलाइची के दाने छह मासे मिलाकर दही के साथ खाने से खुनी बवासीर बंद होती है जड़बेरी के पत्ते एक तोला तीन काली मिर्च के साथ भोट कर पीएं रीठे का छिलका आठ तोला तूत अथवां अरंड के पत्ते एक तोला दोनों को मिलाकर इतना कूटे की मौम जैसे हो जाएं यद चिमिटने लगें तो घी लगा लें आठ टिकिया बना लें एक गढ़ा खोद कर उसमें कोईले जलाकर चिलम रख दें उसके सुराक द्वारा गुदा को धूआ दें आठ दिन तक इसी प्रकार करें करेल अर्थात करेट जो एक प्रसिद जारदार विक्ष है उसकी ताजी जड़का पाताल यंत्र से तेल निकालें दिन में दो तीन ब चिर्चिते की छार एक रत्ती लें उसके उपर छह मासे चिर्चिते के बीज एक ग्यारह काली मिर्च एक सप्ताह तक घोट कर पीएं गेहूं की रोटी या दलिया घी के साथ खाएं जंगली गोभी के तीन पत्ते और तीन काली मिर्च घोट कर पीएं भंग को पीसकर घी मे पकाकर टिक्की बाध हैं खूनी बवासीर के लिए मुसा करनी बूटी दो रत्ती प्रातह काल दो छटाक दही के साथ लाल मिर्ची वादी और गर्म चीजों से परहेज खूनी बवासीर के लिए रसाओत एलुआ नीम की निबौली मगज बकायन बराबर सब को पीस कर चने के बराबर गोली बनावें प्रातह एवं सायं काल एक गोली पानी के साथ खूनी बवासीर के लिए पुराने टाट की राख छह मासे पानी के साथ लंगूर की सूखी हुई बीट को जलाकर उसके उपर सुराह की हुई हाणी रखकर गुदा को धूआ दें जंगली कबूतर और मोर की बीट बराबर लेकर गोली बनावें गोली को घिसकर मस्सों पर लगावें तिल्ली अजमाईन देशी को आख के दूध में भिगोकर छाया में सुखावें फिर कागजी निबू के रस में खरल करके आधिरत्ती की गोली बनावें एक एक गोली प्रातह सायंकाल बासी पानी के साथ खाएं नौसादर कल्मी शोरा सुहागा सफेद लौंग रेवंद चीनी सब एक एक तोला जवा खार सज्जी खार सूचल नमक, नौनो मासा घिकवार के रस में खरल करके गोली बनाएं प्रातह सायंकाल एक एक गोली खाएं बादी और खटी चीजों से परहेज दर्द गुर्दा, संग यूद पत्थर का बेर को दूध में उवाल कर, साफ कर उट कर साथ दिन मूली के रस में खरल कर, टिक्की बनाकर मिट्टी के बरतन में रखकर उसको संपुट करके आग में रखकर भस्म बनाएं चार रत्ती शर्बत निलोफर के साथ खिलावें खरबूजे के बीज नौ माशे हजरू लयहूद पत्थर का बेर साड़े तीन माशे खार खुश्क साथ माशे तुख्म खया रैन नौ माशे राई छे माशे पानी में घोट कर चान कर पिलावें पोदीना सूखा हुआ धतूरे के पत्ते सूखे हुए दस-दस माशे पीपल के पीड का दूद सोलह बूद में मिलाकर तंबाकू की तरह चीलम में रखकर पिलावें उसी वक्त आराम होगा जोडों का दर्द बड़ी हरड का गूदा काली हरड बादियान पीपल दार फिलफिल काला जीरा करंजुआ का गूदा एक-एक तोला बारीक करके पांच तोला मुनक्के में पीस कर चने बराबर गोली बनावें एक मासा से तीन मासे तक पानी के साथ बंद पेशाब का खोलना गोखुरू इंदरजव सोय के बीज एक-एक तोला पाशान भेद दो तोला सब को कूट कर एक सेर पानी में उटा लो दिन में दो-तीन बार दो रत्ती पत्थर देर की भस्म दो रत्ती जवाखार के साथ पीमें कलमी शोरा एक तोला तुख्म खिया रैन चार मासे छोटी इलाईची के दाने दो मासे दक्षणी मिर्च दो मासे सीतल चीनी चार मासे सब को पीस कर एक सेर पानी में चान कर, दो छटाक सफेद खान डाल कर, कई बार पिलावें, पेशाब जोर के साथ आएगा, टेसू के फूल उबाल कर, पेडू पर लेप करें, राई कलमी शोरा, मिसरी, संभाग पीस कर, पानी के साथ, दिन में दो बार दें, पेडू पर कलमी शोरे का करें, रुक रुक कर पेशाब आना, बड़ी हड का गूदा, गोखुरू, अमल तास का गूदा, पाशान भेद, दमासा, धनिया, इनका काड़ा पिलावें, वायु गोला, एलुआ, खील सुहागा, काली मिर्च, हींग, काला नमक, सब को घी गुवार के गूदे में खरल कर चना बरावर गोली बनावें, एक गोली पानी के साथ, पेट के कीडे, अरंड ककडी के बीज, पाँच या साथ ताजा पानी के साथ, खिलाने से सब कीडे मर जाते हैं, पाँच दिन में आराम हो जाता है, आडू, अनार और नीम के पत्तों को पीस कर, अथवा, अकेले आड के पत्तों को पीस कर, खिलाने से पेट के कीडे मर जाते हैं, बिडंग चूर, आधा तोला शहत के साथ, दिमाग के कीडे, इस रोग का कष्ट देखने वाले को भी असह हो जाता है, उसका एक अनुभूत नुकसा, खरगोस की मैगनी को गुड में लपेट कर निगलवाएं, उपर से चादर मुह तक ओड़कर धूप में बैठावें, कीडे स्वेंग थोड़ी देर में निकलना आरंभ हो जाएंगे, जब इनका निकलना बंद हो जाएं, तब उठ जाएं, एक दिन छोड़कर फिर तीसरे दिन इसी तरह खिलावें, जब कीडे निकलना बंद हो तब इसे खिलाना बंद कर दें, फीलपा, गजपा, पुरी आदि स्थानों में अधिक होता है, एक सदा सुहागन, दू राम गट्टो, तीन अमर बेल, चार दही को मट्टो, पांच जमीन को धकान, छेह घर को राख गजचर्म को यही उपाए, एक हल्दी, दो आउला, ती तीन आकाश बेल, चार छाच मठा, पांच चिर्चिरा, छेह चूले, आदि के उपर की छट में जमा हुआ धूआ, सब समभाग लेकर, चूड कर, मठे में मिलाकर, नीम गर्म करके लेप करें, गजचर्म के लिए अनुभूत दवा, गठिया का नुस्खा, सोठ एक तोला, पीपल छोटी एक तोला, मदार के पेण का गूदा एक तोला, कुचला शुद्ध दो तोले, इन सब को सेजने के पत्ते के रस में, खरल करके मठर बराबर गोली बनाएं, प्रातह सायंकाल, एक एक गोली, गव के दूध के साथ खाएं, धतूरे का फल, तीन तोला, अजवा खायन, सोट, छोटी पीपल, कायफल, कडवी तंबाकू, वचनाक, अफीम, जायफल, सब एक एक तोला, केसर खालिस छह मां से, सब को कूट कर दो सेर पानी में पकावें, जब आध सेर रह जाए, तब मल छान कर, एक सेर सरसों के तेल में मिलाकर, फिर पकावें, जब खान कर, बोतल में रखकर, एक तोला, मुश्क का फूर मिलावें, दिन में दो बार मालिश करें, शिंग रफ रूमी एक तोला, भंग की लुगदी में रखकर, उपर से धागा बांध कर, कड़ाई में अलसी के तेल में पकावें, जब भंग जलकर राक हो जावें, तब नि खुल एक तोला, खसखस के डोडे एक तोला, दोनों को पीज कर एक तोला, रोगन गुल खालिश और कुछ पानी डाल कर पकावें, दर्द वाले स्थान पर बांध दें, आँख के रोग, कल्वी शोरा दो तोला, नमक शीसा दो तोले, पहले सोरे को बारीक कर कटोरे में बि चाएं, हलकी आँच पर कटोरे को रख दें, जब नमक काला हो जाए, तब उतार कर खरल करके शीसी में रख लें, सलाई से लगाएं, आँख की धुंद, खुजली, रताओध, पानी आना, सुर्खी, दुखने आद के लिए लाबदायक है, भलावा भुना हुआ दो तोले, फिटकरी भुनी हुई, एक तोला, खरल करके रख लें, आँख के जाले, एवन फूल के लिए लगाएं, काले गधे की दाड गुलाब के अरक में घिसकर, फूले और जाले हटाने के लिए लगाएं, आँख के फूले के लिए, आँख के दूद के साथ, जलाई हुई, नील समभाग, एक खोखले बेल में बंद करके, खूब अच्छी प्रकार डांट लगाकर बंद कर दें, उसको खूब हिलाते रहें, चालिस दिन के पश्चाद, इसको निकाल कर, खूब खरल करके, सोने या चादी की सिराई से आँखों में लगाएं, रतौध, पीपल गोमूत् इसकर आँखों में लगाएं, मोतिया बिंद, तंबाकू और नील के बीज समभाग पीस कर लगाएं, आँख के पलक के अंदर का बाल, पुराना गुड और सिंदूर समभाग मिलाएं, बाल उखाड कर तीन चार बार लगाएं, नीम की कोपलों को गाय के घी में भून कर मरह बनाकर लगाएं, आँख दुखने और लाली के लिए अफीम, फिटकिरी, रसाओत और गोद का प्लास्टर दुखती आँख की कनपटी पर लगाएं, खटे अनार का रस एक तोला, मिस्त्री तीन माशे मिलाकर दो दो बूद, दोनों समय आँख में डालें, सरस के बीज एक तोला, मिस्त्री एक तोला पीस कर तीन माशे सहद मिलाकर चाटें, रसाओत और छोटी हड घिसकर लगाएं, आँखों के रोहे, चाकस को उबालकर अंदर का बीज निकालकर बारीक पीस कर आँखों में लगाएं, आँख और दिमाग की कमजोरी दूर करने के लिए त्रिफ त्रिफला पाक, त्रिफला आधा सेर, शुद्ध शिला जीत छहमा से, केसर छहमा से, सौट, काली मिर्च, पीपल, गोखरू, छोटी इलाइची, मोथा, तज, पत्रज, पोखर मूल, चित्रक, एक-एक तोला, धनिया छिला हुआ, धाई तोला, विधि, त्रिफले को कूट कर, कपड चान करके, आधा सेर, पानी में भिगो देना चाहिए, जब त्रिफला पानी में भीग कर, भली प्रकार फूल जाए, तब पाव भर गाय के घी में, मंदी मंदी आच पर, कढ़ाई में भून लिया जाए, कढ़ाई को नीचे उतार कर, रख लिया जाए, एक सेर, म मिलाने के पश्चाद, डाल कर, भली प्रकार मिला ली जाए, जब अच्छी तरह मिल जाए, तब पाव भर शहद मिला दिया जाए, बस त्रिफला पाक तयार हो गया, एक एक तोला सुबह और शाम, या अपनी अपनी शक्ति अनुसार, केवल एक ही समय, एक तोला गर्म किये हुए दूद के साथ सेवन करें, यह त्रिफला पाक नेत्र की जोत और दिमाग की कमजोरी और प्रमेह के लिए लाभप्रद है, आवला पाक, आवला चून चालीस तोला, मिस्त्री चार सेर, सोट चार तोला, पीपल चार तोला, सफेद जीरा चार तोला, धनिया दो तोला, छोटी इलाइची दो तोला, तेजपात दो तोला, काली मिर्च दो तोला, दालचीनी दो तोला, चादी के वर्क पचीस नग, विधि, आधा सेर आवले का चून, कपड़ चान करके, पांच सेर गाय के शुद्ध दूध में भिगो दे, फिर भली प्रकार फूल जाने पर, उस आवले मिले हुए दूध का कलईदार बरतन या कड़ावी में मावा बना लिया जाए, फिर कड़ाई नीचे उतार कर, उसमें चार सेर मिस्त्री की कुछ धीली बनी हुई चाशनी मिला दो, इसके प्रश्चात सोट से दालचीनी तक की चीजें कूट छान कर कड़ाई मे जादा गर्म चाशनी में नहीं मिलना चाहिए, बस आवला पाक तयार हो गया, एक तोला सुवह और एक तोला शाम को सेवन करें, आखों की जोती बढ़ाने के लिए तामेश्वरी सुर्मा शुद्ध ताबा दो तोला लेकर उसकी बारीक पत्ती करके बहुत छोटे छोटे टुकडे जैसे सुनार ताके के करते हैं, करके एक छटाक फिटकेरी को पीस कर, कागजी मीबू का रस एक पाव सबको एक बोतल में डाल दे, बोतल को आधा खाली रखे और चालिस दिन तक होश्यारी से उची ताक आधि पर रखे, प्रतिदिन प्रातह केवल एक बार पोतल से निकालकर खरल में घुटाई करें, जब सुर में बारीक हो जाएं, तो उस लुगदी को लोहे की कड़ाई में बहुत हलकी आज पर रखकर घुटाई करें, जब बिलकुल सुर में की तरह हो जाएं, तो बारीक कपड़े में छान लें, जो कुछ छानने से बचे उस से फेंक दें रात को सोते समय चांदी या जस्ते की सलाई में थोड़ा सा लेकर आंख में लगाकर सो जाएं आंख की जोति बढ़ाने तथा सब प्रकार के विकारों को दूर करने के लिए साधूं का एक गुप्त अति उत्तम अनुभूत सूर्मा भीम सेनी कपूर दो तोला र अन्य दो बरतन कलई के लें उनमें से एक में मिस्री की दरदरी कर उसके अंदर रसकपूर और भीम सेनी सूर्मा दरदरा पीस कर रख दें उसके अंदर दूसरा भगोना रख कर दोनों के जोड़े को खूब अच्छी तरह से कपड़े और मुलतानी मिट्टी से संपुट कर दें एक छोटा सा चुल्हा बनाकर उसके अंदर एक बड़ी मिट्टी के दीपक में सरसों का तेल डालकर खूब मोटी बत्ती जलावें चुल्हे के ऊपर संपुट किये हुए भगोने को इस प्रकार रखें कि नीचे के भगोने के तले में उस दीपक की आच्छी तरह लग जाते रहें जिससे दीपक की आच भली प्रकार अपना कारे कर सके इस प्रकार सत्रह गंटे आच देते रहें उसके पश्चात उतार कर ठंधे होने पर उपर के भगोने में जो रस कपूर और भीमसेनी कपूर उड़कर जम गया हो उसको खुरच कर एक साफ शिसी में रख ल मलाई या मकषन के साथ खाना बहुत लाहदायक है कान का दर्ड लहसन का रस धाई तोला अफीम दो रति दस तोले सरसों या तिल के तेल को पकाकर चान कर कान में डालें गेंदे के फूल का रस कान में डालें अथमा गोमुत्र कान में डालें, मुह के छाले, तर्बूज के छिलके जलाकर लगावें, दिल की धड़कन के लिए भस्म मूगा सेवती के गुलकंद या मुरब्बा सेव के साथ, पागलपन या उनमाद की अनुभूत दवा, धवल बरुवा जिसको स्वेत बरुवा तथा सर्प ग कारी के लिए, दूसरे में उसके साधन, मध्यमा धिकारी के लिए वड़न करके, अब तीसरे में उसका प्थल, विभूतियां, असरद्धालों को स्रद्धा पूर्वक उसमें प्रवित्त करने के लिए दिखाते हैं, साधन पाद में योग के पांच बहिरंग साधन, यम, नियम, आसन, प्राणायाम, प्रत्याहार बतलाए थे, इस पाद में उसके अंतरंग, धारणा, ध्यान, समाधिका निरूपन करते हैं, इन तीनों को मिलाकर सन्यम कहा जाता है, इनका विन्योग इस पाद में बताई हुई विभूतियों के साथ है, इसी कारण इसको इस द्यान विशेश में बाधना, धारणा कहलाता है, व्याख्या चित बाहर के विशेओं को इंद्रियों द्वारा बृत्यमात्र से ग्रहन करता है, ध्याना वस्था में जब टत्याहार द्वारा इंद्रियां अंतर मुख हो जाती हैं, तब भी वह अपने धेय विशे को बृ पाशित करने लगती है, देश जिस स्थान पर बृत्य को ठहराया जाए, वह नाभी हरदय कमल, नासिका का अग्रभाग, भिकुटी, ब्रम्हरंद्र, आदि आध्यात्मिक देश रूप विशे हो, अथ्वा, चंद्र, ध्रूव, आदि कोई बाह्य देश रूप विशे हो, इसी को धेय कहते हैं, अर्थात जिसमें ध्यान लगाया जाए, बंध, अन्य विशेयों से हटाकर, चित को एक ही धेय विशे पर बृत्य मात्र से ठहराना, इस प्रकार आशन, प्राणायाम, प्रत्याहार, आदि द्वारा, जब चित इस्थिर हो जाए, तब उसको अन्य व ध्यानम, उसमें वृत्य का एक सा घटोयम घटोयम आदि बना रहना ध्यान है, तत्र उस प्रदेश अर्थात धेय विशे में, जिसमें चित को वृत्य मात्र से ठहराया है, धेय की आलोचना करने वाली वृत्य अर्थात वह वृत्य जो धारणा में धेय के तदाकार होकर उसके स्वरूप से भास्ती है। एक तानता एक सा बना रहना अर्थात। उस धेय आलंबन वाली वृत्ति का समान प्रवाह से लगातार उद्य होते रहना। और किसी अन्य वृत्ति का बीच में न आना। धारणा में चित जिस वृत्ति मात्र से धेय में लगता है। जब वह वृत्ति इस प्रकार समान प्रवाह से लगातार उदय होती रहे कि दूसरी कोई और वृत्ति बीच में ना आए तब उसको ध्यान कहते हैं तदेवार्थ मात्र निर्भासं स्वरूप सुन्यमिव समाधि वह ध्यान ही समाधि कहलाता है जब उसमें केवल धेय अर्थ मात्र से भासता है और उसका ध्यान का स्वरूप शून जैसा हो जाता है व्याख्या पूर्वोक्त धेय विशेक ध्यान ही अभ्यास के बल से जब अपने ध्याना कार रूप से रहित जैसा होकर केवल धेय स्वरूप मात्र से अवस्थित होकर तकाशित होने लगे तब वह समाधि कहलाता है ध्याना वस्था में जो धेय आलंबन वाली विशेक समान प्रवाह से उदय होती रहती है वह ध्यात्री ध्यान और धेय तीनों से मिस्रत रहती है अर्थात वह तीनों में तदाकार होती हुई धेय के स्वरूप से भासने वाली होती है इसी कारण उसमें ध्यात्री और ध्यान दोनों बने रहते हैं। इन दोनों के बने रहने से धेयाकार वृत्ति अपनी धेय विशय को संपूरता से नहीं प्रकाशित करती। जितना ध्यान बढ़ता जाता है उतनी ही उस वृत्ति में धेय स्वरूप कारता बढ़ती जाती और ध्यात्र तथा ध्यान उसके प्रकाशन करने में अपने स्वरूप से शून्य जैसे होते जाते हैं। जब ध्यान इतना प्रबल हो जाए कि ध्यात्री और ध्यान अपने स्वरूप से सर्वता शून्य जैसे होकर धेय स्वरूप मात्र से भासने लगें तब धेय का स्वरूप ध्यात्री और ध्यान से अभिन्य होकर धेयाकार वृत्ति में संपूरता से भासने लगें तो ध्यान की इस अवस्था को समाधि कहते हैं अर्थमात्र निर्भासम में मात्र पद से यह बात बतलाई है कि ध्यान में धेय का भान होता है धेय मात्र का नहीं किन्तु समाधि में ध्यान धेय मात्र से भासता है और इस शंका को मिटाने के लिए कि ध्यान के अधीन ही धेय का भान होता है समाध्य में यदि ध्यान स्वरूप से शून्य हो जाता है तो धेय का भान किस प्रकार हो सकता है स्वरूप शून्यम इवपद दिया है अर्थात समाध्य की अवस्था में ध्यान का सर्वता अभाव नहीं होता किन्त धेय से अभिन रूप होकर भासने के कारण स्वरूप स शून जैसा हो जाता है न की वास्तों में स्वरूप शून हो जाता है स्रीभोज महराज समाधि का अर्थ इस प्रकार करते हैं सम्यगा धीयते एकाग्री क्रीयते विक्षेपान परिहृत्य मनो यत्रस समाधि ही जिसमें मन विक्षेपूं को हटाकर यथार्थता से धार्ण कि जाता है अर्थात एकाग्र किया जाता है वह समाधि है विशेश वक्तव्य सूत्र तीन योग के अंतिम तीन अंगों धार्णा ध्यान और समाधि में समाधि अंगी है और धार्णा ध्यान उसके अंग हैं जब किसी विशय में चित्त को ठाहराया जाता है तब चित्त की वह विशयाकार वृत्त त्रिपुटी सहित होती है तीन आकारों के समाहार अर्थात इकठा होने का नाम त्रिपुटी है वह त्रिपुटी ध्यात्री ध्यान और धेय रूप है ध्यात्र ध्यान करने वाला आत्मा से प्रकाशित चित्त है चित्त की वह वृत्ति जिसके द्वारा विशय का ध्यान होता है ध्यान है और ध्यान का विशय धेय है किसी विशय में चित्त को थाराते समय उस विशयाकार वृत्ति में त्रिपुटी का इस प्रकार अलग-अलग भान होता है कि मैं ध्यान कर रहा हूं यह ध्यान है इस विशय का ध्यान हो रहा है धारणा जब तक त्रिपुटी से भान होने वाली इस विशयाकार वृत्ति का सम प्रवाह से बहना आरंभ नहों किन्तु व्यवधान सहित विच्छिन हो अर्थात इस वृत्ति के बीच बीच अन्य वृत्तियां भी आती रहें तब तक वह धारणा कहलाएगी ध्यान जब यह त्रिपुटी से भान होने वाली विशयाकार वृत्ति व्यवधान रहित हो अर्थात अन्य विजाती वृत्तियां बीच बीच में ना आवें किन्त सदृष वृत्तियों का प्रवाह बना रहे तब तक वह ध्यान कहलाता है समाध्य जब इस ध्यान अर्थात व्यवधान रहित त्रिपुटी से भासने वाली विशयाकार वृत्य में त्रिपुटी का भान जाता रहे और ध्यात्र तथा ध्यान भी विशयाकार होकर अपने स्वरूप से शून जैसे भासने लगे अर्थात जब यह भान न रहे कि मैं ध्यान कर रहा हूं यह ध्यान की अवस्था है किन्तु केवल ध्य विशय के स्वरूप का ही भान होता रहे तब यह समाध कहलाती है पहले पाद से इस त्रिपुटी को सवितर्क और निर्वितर्क समापत्य में ध्य विशयक शब्द अर्थ और ज्यान से बतलाया गया है शब्दार्थ ग्यान विकल्पै संकिर्णा सवितर्क समापत्य ही शब्द अर्थ और ज्यान के विकल्पों से सन्युक्त सवितर्क समापत्य कहलाती है इसमृति से परिशुद्ध होने पर स्वरूप से शून जैसे केवल अर्थ मात्र धेय मात्र से भासने वाली निर्वितरक समात्ति कहलाती है इसलिए सवितर्क समापति को ध्यान की ही एक अवस्था और निर्वितर्क समापति को समाधि की अवस्था समजनी चाहिए यह संप्रज्यात योग अथमा सबीज समाधि है क्योंकि यद्यप इसमें त्रिपुटी का अभाव हो जाता है तथा पि संसार का बीज विशे के धेयाकार वृत्य रूप से विद्यमान रहता है जब इस धेयाकार वृत्य का भी अभाव हो जाए तब सब वृत्यों के निरोध हो जाने पर असम प्रग्यात योग अथमा निर्वीज समाध होती है संगत पूर्बोक्त धारणादी तीनो योगांग का एक शब्द से व्यवहार करने के लिए अपने शास्त्र में पारिभाशकी संग्या करने को यह सूत्र है तरयमेकत्त सं्यमह तीनों धारणा-ध्यान और समाध का एक विशे में होना संयम कहलाता है व्याख्या समाध्य अंगी है और धारणा ध्यान उसके अंग हैं धारणा और ध्यान समाध्य की ही प्रथम अवस्था है विभूति आदि में इन तीनों की ही आवशक्ता होती है इसलिए योग शास्त्र की परिभाशा में इन तीनों के समुदाय को सन्यम कहा जाता है जब धारणा ध्यान और समाध्य एक ही विशय में करनी हो तब उसकी सन्यम संग्या होती है हर्थात उसको सन्यम शब्द से कहते हैं संगत सन्यम के अभ्यास का फल बतलाती है जब सन्यम अरथात धारणा ध्यान समादी को एक विशय पर उपर बतलाये हुए प्रकार से लगाने का अभ्ध्यास परिपक्व हो जाए तब समाधि प्रग्या उत्पन्न होती है जिससे धेय का ज्यान यथार्थ रूप से होने लगता है और नाना प्रकार की विभूतियां सिद्ध होने लगती है अंत में विवेक ख्याति का साक्षात होने लगता है संगत सन्यम का उपयोग तस्य भूमिश विनियोग उस सन्यम का भूमियों में विनियोग करना चाहिए व्याख्या भूमि से अभिप्राय चित भूमि से है और विनियोग के अर्थ लगाने के हैं अर्थात उस सन्यम का स्थूल सूख्ष्म आलंबन भेद से रहती हुई चित की वृत्तियों में विनियोग करना चाहिए चित की स्थूल वृत्तिवाली भूमि जो नीची भूमि है प्रथम उसको विजय करना चाहिए फिर उससे उची सूख्ष्म वृत्तिवाली भूमि म सन्यम करना चाहिए नीची भूमियों के जीते बिना उपर की भूमियों में सन्यम करने वाला विवेक ज्यान रूपी फल को नहीं प्राप्त होता जैसे धनुर्धारी लोग पहले इस्थूल लक्ष का वेधन करके फिर सूख्ष्म का वेधन करते हैं वैसे ही योगी को कि क्रम से पहले वितर्क अनुगत फिर विचार अनुगत फिर आनंद अनुगत और फिर अस्मिता अनुगत अत्मा पहले ग्राहे फिर ग्रहंड फिर ग्रहित्र के त्यादि प्रकार से पहली पहली भूमियों को जीत कर उची भूमियों में सन्यम करे इस प्रकार विवेक ज ग्यान रूपी फल प्राप्त होता है, यद इस्वर के अनुग्रह से योगी का चित पूर्व ही उत्तर भूमियों में लगने योग हो गया हो, तो पूर्व भूमियों में लगाने की आवशक्ता नहीं है, चित किस योगिता का है, इसका ग्यान योगी को स्वेंग योग द्वारा हो जाता है जैसा की कहा है योगे न योगो जातव्यो योगो योगात प्रवर्तते योग अप्रमतस्तु योगे नस योगे रमते चिरम पहले योग से उत्तर योग जानने में आता है और पहले योग से उत्तर योग प्रवर्तत होता है इसलिए प्रमाद से गहित जो यतनशील अभ्यासी हैं वह पहले योग से उत्तर योग में चिर परयंत रमन करता है विशेस वक्तव विसूत्र छे वास्तों में धारणा ध्या और समाध तीनों एक ही सन्यम रूप क्रिया के भाग हैं अर्थात किसी विशय में चित्त को ठहराने का नाम धारणा है जब देर तक लगातार चित्त इसमें ठहरा रहे तब वही ध्यान कहलाएगा और जब वही ध्यान इतना सूख्ष्म और तल्लीनता के साथ हो जाए कि ध्य करने वाले को धेय विशय के अतरिक्त और कुछ भी सुद्ध न रहे तब वही ध्यान की अवस्था समाध कहलाएगी यह सन्यम की क्रिया चित्त के वशीकरण और आत्मोनति अर्थात सारी आध्यात्मिक भूमियों के विजय पर्यंत विवेक ख्याति द्वारा असंप्रज् समाध अर्थात स्वरूपा वस्थित के लाभार्थ है किन्तु इसके दुरुपयोग द्वारा अधोगति तथा आत्म आउनति की संभावना भी हो सकती है क्योंकि सारी बातें प्रयोग पर ही निर्भर होती है एक उत्तम से उत्तम बस्तु भी हानिकारक हो सकती है यदि उस का प्रयोग उचित रूप से न किया जाए साधारन मनुस्यों द्वारा बहुत सी आश्चर्य जनक बातें जिनके समझने में बुद्ध चक्रा जाती है इसी सन्यम की सहायता से की जाती है यद्यप करने वाले और देखने वाले दोनों इस बात से अनभिग्य होते हैं प्रत किनी ही उसकी शक्ति में भी व्रिद्ध होती जाती है उदाहणार्थ और शदियों के इस थूल रूप की अपेक्छा उनके सक्तों में कई गुना बल बढ़ जाता है धातुएं अग्मिद्वारा भस्म होकर अपने सूख्ष्म परमाडु रूप में कितनी प्रभावशाली बन जाती हैं सूख्ष्म भूतों के सूख्ष्म परमाडुओं में जिस अदभुद शक्ति का प्राचीन भारती दर्शनकारों ने वड़न किया है उसका ज्यान अब पाश्चात्य देशवालों को भी होता जा रहा है इनके सदुपयोग से संसार की अधिक से अधिक उन्नत और प्राडी मात्र का कल्यान हो सकता है किन्तु इनके दुरुपयोग का रोमांचक उधारन भी हमारे समक्ष है केवल गंधक पारा फौलाद तथा रेडियम आधिके सूख्म परमाडुओं से बने हुए परमाडु बम द्वारा सारे अंतर्रास्टी नियमों को उलंगन करत हुए हिरोशिमा और नागा साकी नामक जापान के नगरों पर अमेरिका ने जो उत्पांत उत्पन किया है और युद्ध से सर्वथा असंबंधित लाकों इस्तरी पुरिश बालक व्रिद्ध निरपराधी नागरिकों सथा करोणों प्राण धारियों का जो प्राण हरन किय है और जो अकतनी पीड़ा पहुंचाई है उसका उदाहरन सारे भूमंडल के इतिहास में धूड़े न मिल सकेगा इन अमानुस राक्षसी कारियों द्वारा देश भक्त स्वतंतता प्रेमी मृत्य से सर्वथा निर्भै वीर जापानियों को अपनी अध्विती निर्भैता वीरता और युद्ध कला कोशल को दिखलाए बिना शस्त डाल देने पर विवश कर देने से अमेरिका अपने को सफल और कृतकृत्य भले ही समझ ले किन्तु भविस्द में भूमंडल के निस्पक्ष और तटस्थ इतिहास लेखकों के लिए यह चरित्र अमेरिका के शक्तियां हैं कई स्थानों में इस बात को बतला आये हैं कि इस थूल भूतों की अपेक्षा सूख्ष्म भूत सूख्ष्मतर हैं उनकी अपेक्षा तनमात्राएं और इंद्रियां हैं और उनकी अपेक्षा अहंकार सूख्ष्मतर है अहंकार की अपेक्षा चित चित जो ग के कारण सब में प्रविस्ट होकर उनमें यतोचित परिणाम कर सकता है सन्यम में चित का ही सारा खेल होता है इसलिए बिभूतिपाद में बतलाई हुई सारी सिध्यां तथा अन्य सब प्रकार के अधभुच् lakes मतकार सन्यम द्वारा किये जा सकते हैं हैपनोटिजम, मेस्मेरिजम, आध में एक प्रकार से सन्यम ही का प्रयोग होता है कई साधूं के संबंध में कहा जाता है कि वे बिना टिकट रेल में सफर करते हैं मांगने पर बहुत से टिकट दिखा देते हैं और कोई कोई ट्रेन को भी रोक देता है और कई अगोरी मनुस्यों का मांस खाते हुए द्रिष्टिगोचर होने पर मांस को कलाकंद के रूप में दिखला देते हैं इनमें भी द्रिष्टिबंध, साइटिजम, संबंधी तथा इंजिन की गति में एक प्रकार से सन्यम ही काम करता है यद्यपिवे इस बात से सर्वता अनभिग्य होते हैं सन्यम में सबसे पहला और सबसे कठिन काम धारणा है साधारण परमित ग्यान और अल्प बुद्धिवाले मनुस्यों को बेसिर पैर और बेतुके मंत्रों यथा कांगरू देश कामाक्षा देवी जहां बसे अजैपाल योगी अजैपाल योगी ने कुत्ते पाले चार हरा पीला काला लाल इन कुत्तों का दसा नमरे जोगी अजयपाल की आन तथा अपरचित भ्यानक शब्द यथा हिलिंग इत्याज अधिक प्रभावित करते हैं। इस अंध विश्वास द्वारा वे उस विशेश विशे संबंधी धारणा में योग्यता प्राप्त कर लेते हैं। इस प्रकार असब्य जंगली जातियों के कई परिवारों में विशेश मंत्रों के द्वारा विशेश धारणाएं परंपरा से गुप्त चली आ रही हैं। और वे उस कार्य को उस मंत्र का ही परिणाम समस्ते चले आते हैं। उदाहडार्थ एक बाजीगर तमाशा करने वाला कहता है। आकाश में राक्षसों और देवताओं में युद्ध हो रहा है। मैं देवताओं की सहायता के लिए जाता हूँ। इस बीच में आप मेरे परिवार और सामान की रक्षा करने की कृपा करें। वह एक रस्ती उपर आकाश में फेंक कर उसके द्वारा उपर चढ़ता हुआ द्रिस्ट से ओजल हो जाता है। थोड़ी देर में क्रम से उसके हाथ, पैर, धड़ और सिर उपर से प्रिथवी पर गिरते हैं। उसकी इस्त्री उसको लेकर सती हो जाती है। उसके कुछ समय ही पश्चाद वह बाजीगर नीचे उतरता है। राक्षसों पर विजय के शुभ समाचार सुनाकर इस्त्री को तालाश करता है। और दर्शकों में से मुख्य व्यक्त की कुरसी के नीचे से निकाल लाता है। इस सारे खेल की जब एक फोटो ली जाती है तब वह बाजीगर आसन लगाये हुए अपने परंपरा से प्राप्त किये हुए एक विशेश मंत्र का जब करता हुआ पाया गया। जिसमें इस सारे दृष्टिबंध संबंधी विशे के सन्यम की धारणा थी। एक समय एक जगह योग संबंधी साताथ डाख्यान लेक्चर देने थे। एक सन्यासी महात्मा उनसे प्रभावित होकर यह समझने लगे कि मैंने कभी पिशाच सिद्धी की होगी। अत्वा मुझे पिशाच सिद्धी की किशी विशेश क्रिया का ग्यान है। वे बड़ी स्रद्धा और नम्रता पूर्वक उसकी दिख्षा के लिए एक आंत में मुझसे प्रार्थना करने लगे। बार-बार मना करने पर भी मेरी इस प्रकार की बातों से उपेक्षा वृत्ति का उन्हें विश्वास नहीं होता था। उन्हीं के हितार्थ उस दिन यह सन्यम की विवेचना की गई थी। पिशाच सिद्ध और भूत सिद्ध के अभिलाशी कई प्रकार की हिंसा करते हैं। मरगटाद बहधीत तामसी स्थानों में तामसी भावना वाले बेतुके मंत्रों से भूत पिशाच की भावना में धारणा करते हैं। ये सारी बातें अपने तामसी प्रभाव से चित को शीघ्रतम भूत पिशाचा कार में पढ़नत करने के उद्देश से की जाती है। इस तामसी भूत पिशाचा के आकार में दिन्ह इस्थित होने के पस्चाथ इस प्रकार के सन्यम की धारणा द्वारा कभी-कभी उनसे प्रयूत सारी बातों को परमान उबं के सद्रिश सन्यम का दुरुपयोग समझना चाहिए। इस प्रकार की बातों को योग, सिध्ध, अथमा चमतकार और उनके करने वाले को योगी, सिध्ध और चमतकारी पुरुष समझना भी अत्यंत भूल है। प्रत्युत इन चमतकार का स्तेय चोरी है और मांस भच्छन स्वैंग हिंसा रूपी पाप है चोरी की पुष्ट करने वाली और हिंसा को छिपाने वाली कोई भी क्रिया योग सिद्ध अथमा चमतकार नहीं हो सकती और नौ उनका करने वाला योगी सिद्ध अथमा चमतकारी पुरुष इसी प अधोगति को प्राप्त होना है स्रीमत भगवत गीता में इस विशे को कितने सुन्दर शब्दों में वड़न किया गया है यजनते सात्पिका देवान यक्छरक्छांसि राजसाह प्रेतान भूत गडांस चान्य यजनते ताम साजनाह अशास्त्र विहितं घोरं तप्यनते येत पोजनाह दंभाहंकार सन्युकताह कामराग बलानमिताह करशयंत शरीरस्थम भूत ग्राम चेतसह माम चैवानत शरीरस्थम तान्मिबद्धाय शुर निश्चयान सात्तिक पुरुष देवताओं को पूजते हैं राजस पुरुष यक्ष और राक्षसों को और तामस पुरुष भूत और पेतों को पूजते हैं जो लोग दंभ और अहंकार से युक्त होकर कामना आसक्ति और बल के अभिमान पर शास्त्र विरुद्ध गोर तप तपते हैं तथा जो मूर्ख शरीर रूप से इस्थित भूत समुदाय को अर्थात शरीर इंद्रीय और मन आदि के रूपों में पंड़त हुए पांचों पृत्वी जल आदि स्थूल भूतों को और अंतह करण में इस्थित मुझ अंतर आत्मा को भी जर्थकस्त देते हैं उन अज्यानियों को आशुरी स्वभाव वाला जान यान्ति देव ब्रता देवान पित्रिन यान्ति पित्रि ब्रताह भूतान यान्ति भूतेज्या यान्ति मद्या जीनों पिमाम देवताओं को पूझने वाले देवताओं को प्राप्त होते हैं, अर्थात उनका चित देवताओं के स्वरूप को धार्न करता है, पितरों तथा यक्ष राक्षस को पूझने वाले पितरों तथा यक्ष राक्षसों को प्राप्त होते हैं, अर्थात उनका चित पितर और यक च्छ राक्षसों के तदाकार हो जाता है। भूतों को पूजने वाले भूतों और प्रेतों को प्राप्त होते हैं। अर्थात उनका चित भूतों प्रेतों जैसे तामसी सुभाव में पर्णत हो जाता है और शुद्ध पर ब्रम्ह परमात्मा के उपासक उसको प्राप्त होते हैं। संगत शंका योग के आठ अंगों में से केवल पहले पाँच अंगों का साधन पाद में वड़न किया गया। धारणा, ध्यान और समाधि का क्यों नहीं किया। उत्तर, पहले पाँच अंग समाधि के साक्षात साधन नहीं, बहिरंग साधन हैं। धारणा, ध्यान, समाधि अंतरंग साधन हैं। इसलिए इनका विभूति पाद में लक्षन किया। इसी को अगले सूत्र में बतलाते प्रयमंतरंग पूर्वे भ्यह पहले की अपेक्षा से तीनों धारणा, ध्यान और समाधि अंतरंग हैं। व्याख्या पहले पाद में बताए हुए यम, नियम, आसन, प्राणायाम और पत्याहार की अपेक्षा से ये तीनों धारणा, ध्यान और समाधि संप्रग्यात समाधि का जो विशय है वही धारणाद का विशय है इसलिए समान विशय होने से ये धारणाद तीनों संप्रग्यात समाध के अंतरंग हैं और यम नियमाद पांचों यद्यपि चित्त को निर्मल बनाकर चित्त के उपयोगी बनाते हैं तथा पिसमान विशय ना होने से वही रंग है इसलिए इन पाँचों को साधन पाद में और धारणाद तीनों को विभूति पाद में वड़न किया संगत ये धारणाद तीनों में भी निरवीज समाधि की अपेक्छा से बहिरंग हैं यह अगले सूत्र में बतलाते हैं तदब बहिरंग निर्वीजस्य वह धारणा ध्यान समाधि भी असंप्रज्यात समाधि का बाहर का अंग है व्याख्या ये धारणा ध्यान समाधि सम्प्रज्यात समाधि के अर्थात सबीज समाधि के अंतरंग हैं पर असंप्रज्यात निर्वीज समाध के ये भी बहिरंग साधन हैं। उसका साक्षात साधन पर वईराग्य है। अर्थात जो साधन साध्य के समान विशयवाला होता है। अथ्वा जिस साधं के दिन होने के अनंतर साध्य की सिद्ध अवस्य ही हो वह अंतरंग होता है। धारना धानाद सालंबन किसी को आलंबन सहारा धेय बनाकर धेय रूप समान विशय वाले होते हैं। और उनके दिन होने पर संप्रग्यात योग सिद्ध होता है। इसलिए वे संप्रग्यात समाध्य के अंतरंग हैं। किन्तु असंप्रग्यात समाध्य निरालंबन बिना आलंबन सहारा धेय के निर्विशय होती है। और धारणाद स्तन्यम के द्रिण होने पर असम प्रज्यात योग अवस्य ही सिद्ध हो जाए। ऐसा भी कोई निश्चत नियम नहीं है। इसलिए निर्वीज समाधि के प्रति धारणाद तीनों बहिरंग हैं। इसका अंतरंग पर वैराग है जो निर्वीज समाधि के सद्र निरालंब और निर्विशय है और जिसके द्रिण होने पर असंप्रग्यात समाध्य अवस्य ही सिद्ध होती है संगत अब यह शंका होती है कि गुण की वृत्ति चलायमान है अर्थात वह एक छण भी बिना परिणाम नहीं रहती चित्त त्रगुनात्मक है निर्वीज समाध में जब चित्त निरुद्ध हो जाता है तब उसका परिणाम कैसा होता है इसी शंका की निवृत्ति में अगले चार सूत्र हैं परिणामों का वड़न तेरहमें सूत्र में है पर जब तक परिणामों को ठीक ठीक न जांच लिया जाए उसके समझने में कठिनाई आएगी इ ये तीन परिणाम तीनों गुणों से उत्पन हुए सब द्रब्यों में पाए जाते हैं जिसमें ये परिणाम होते हैं उन्हें धर्मी कहते हैं और वे परिणाम धर्म कहलाते हैं निरपेक्ष धर्मी केवल कारण रूप प्रकृति है अन्य उसके सब विकार महत्त्त्त से ल यहां मिट्टी द्रब्य धर्मी है, उसमें नाना प्रकार के बर्तन के आकार जो क्रम के बदलने से हो गए हैं, धर्म हैं, इनमें से एक धर्म का दबना, दूसरे धर्म का प्रकत होना, मिट्टी धर्मी का धर्म परिणाम कहलाता है लक्षन परिणाम उपर बतलाए हुए धर्म परिणाम में बरतन मिट्टी का एक नया आकार है यह आकार उसमें छिपा हुआ था अब प्रकट हो गया ये बरतन के आकार मिट्टी के ही धर्म है जो उसमें चिपे रहते हैं उस चिपे हुए धर्म आकार का प्रकट होना अर्थात भविष्च से वर्तमान में आना लक्षन परिणाम है लक्षन परिणाम काल भेद से होता है बरतन का आकार प्रकट होने से पहले धर्मी मिट्टी में चिपा हुआ था जब तक प्रकट नहीं मिल गया तब भूत लक्षन वाला हो गया बरतन तीनों काल में मिट्टी में वर्तमान है भूत भविष्च में छिपे हुए रूप से बरतमान में प्रकट रूप से इस प्रकार काल भेद से धर्मी के तीन लक्षन परडाम होते हैं अनागत भविष्च लक्षन परडाम बरतम लक्षन परिणाम है यह बरतन ज्यों का ज्यों पुराना होता जाता है त्यों त्यों जीन होता चला जाता है यहां तक की एक समय इतना जीन हो जाता है कि हाथ लगाने से तूटने लगता है यह जीन होने की अवस्था पतिछन होती रहती है इस कारण उसको अवस्था परिणा प्रिनाम कहते हैं। इन परिणाम में धर्म और लक्षं परिणाम बस्तु की उत्पत्ली समय में होता है।מה और अवस्था परिणाम उसके अंत होने तक रहता है। अन्य कई दर्शनों में गुण और गुणी को धर्म और धर्मी कहा गया है, परन्तु योग दर्शन में धर्म, धर्मी, शब्द, कार्य कार्ण अर्थ में लाए गए हैं। व्युत्थान निरोध संसकार योरिभी भव प्रादुर भावव निरोधक्षन चित्तान वयो निरोध परिणामह व्युत्थान के संसकार का दबना और निरोध के संसकार का प्रकट होना यह जो निरोध काल में होने वाले चित्त का दोनू संसकारों में अनुगत होना है यह निरोध परिणाम कहा जाता है ग्याक्या दुख्थान च्षिप्त मोड़ विक्षिप्त इन तीन पूरवोक्त भूमियों को दुख्थान कहते हैं यह एक आगरता संप्रग्यात समाध की अपेक्शा से दुख्थान है निरोध असंप्रग्यात समाध की अपेक्छा से एक आगरता संप्रग्यात समाध भी व्युत्थान रूप ही है इसलिए व्युत्थान पद का अर्थ यहां एक आगरता संप्रग्यात समाध जानना चाहिए निरोध व्याकरण की रीति से यदिनी पूरवक रुधधात के आगे करण में घंज प्रत्य माने तो निरोध शब्द का अर्थ परवैराग्य होता है तथा परवैराग्य का संसकार निरोध शब्द का अर्थ होता है और यदि भाव में प्रत्य माने तो निरोध शब्द का अर्थ किसी वृत्ति का उदय नौ होना अर्थात सब वृत्तियों का रूक जाना ओर तीसरे निरोध पद का अर्थ पर वैरागय का संसकार जानना चाहिए अभिभव, छिपाना, कार्य करने की सामर्थ से रहित, निर्बल रूप से रहना, वरतमान अवस्था से भूता अवस्था में जाना, प्रादुर भाव, अनागता अवस्था से वरतमान काल में प्रकट रूप से आना, निरोध क्षण चित्तानवय निरोध काल में होने वाले धर्मी चित्त का अपनी धर्म दुद्थान एकाग्रता अर्थाद संप्रग्यात समाध और निरोध परवैराग के संसकारों में अनुगत होना योग की सिध्धियों की व्याख्या करने की इच्छा से सूत्रकार सन्यम का विशय सोधने के लिए क्रम से तीन परिणामों को कहते हैं इस सूत्र में निरोध परिणाम का वर्णन है निरोध परिणाम चित्त त्रगुनात्मक होने से परिणामी है उसमें प्रतिक्षण वृत वृत्ति रूप परिणाम हो रहा है निर्वीज समाधि में दुथान की सारी वृत्तियां रुक जाती हैं और एकागरता वृत्त भी नहीं रहती तब उस निरोध क्षण वाले चित में कैसा परिणाम उस समय होता है इसको इस प्रकार समझाते हैं चित धर्मी है दुथान दुथान के संसकार चित के धर्म है प्रत्यात्मक अर्थात वृत्य रूप नहीं है इसलिए वृत्यों के रुकने पर ये संसकार नहीं रुकते, धर्मी चित में बने रहते हैं। इसी प्रकार निरोध परवैराग्य के संसकार भी चित के धर्म हैं। इन दोनों संसकार रूपी धर्मों में से एक धर्म का दबना दूसरे का प्रकट होना चित्त रूपी धर्मी का धर्म परिणाम है। जो पहले वर्तमान रूप में थे अब भूत रूप में हो गए यह उनका भूत लक्षन परिणाम है। इस प्रकार एक चित्त के एक आग्रता और परवैराग्य के संसकारों का बदलना निरोध परिणाम है। उस समय संसकार शेस वाला चित्त होता है। प्रज्याद समाध्य में चित्त के संसकार शेस रहते हैं। शंका व्रत्यों के संसकार उत्पन होते हैं। जैसे व्रत्थान की व्रत्यों से व्रत्थान के संसकार, समाध्य आरंभ की व्रत्यों से समाध्य आरंभ के संसकार, एक आग्रता की व्रत्यों से एक आग्रता के संसकार, और सब व्रत्यों के निरोध का कारण जो परवैराग्य है, उसकी व्रत्यों से परवैराग्य निरो बाग्य की वृत्तिकाभी निरोध हो जाता है, तब उसके कार्य निरोध के संसकार कैसे सेश रह सकते हैं। समाधान, कारण दो प्रकार के होते हैं, एक निमित्त कारण जैसे कुलाल घट का निमित्त कारण है, दूसरा उपादान जैसे मिट्टी घट का उपादान कारण है, निमित्त कारण के अभाव से कारे का अभाव नहीं होता, केवल उसके आगे की उतपत्ति बंद हो जाती है, क इंत उपादान कारण के अभाव में कारे का अभाव होता है। वृत्तियां संसकारों की निमित कारण हैं। उपादान कारण नहीं है। संसकारों का उपादान कारण चित है। इस उपादान कारण को ही सांख तथा योग की परिभाशा में धर्मी कहते हैं। और उसके कारे को धर्म। इसलिए निरोध छण असंप्रज्यात समाधि में सब वृत्तियों के निरोध होने के निमित्त कारण पर वैराग्य की वृत्त भी निवित्त हो जाती है। उसके कार्य निरोध के संसकार संसकार शेस भी निवृत्त हो जाते हैं। उस निरोध संसकार का फ्ल कहते हैं। तस्य प्रशांत वाहिता संसकारा निरोध संसकार से चित की शांत प्रवाह वाली गत्य होती है। प्रशांत वाहिता निरोध संसकार के अभ्यास से जब निरोध संसकार प्रबल होता है तब व्युत्थान के संसकार सरबथा दब जाते हैं। और व्युत्थान संसकार रूप मल से रहित जो निर्मल निरोध संसकारों की परंपरा प्रवृत्त होती है। यही चित्त का प्रशांत या एकरस बहना चित्त की प्रशांत वाहिता इस्थित है। भास्तिकार इस सूत्र का आशे यह बतलाते हैं कि निरोध संसकारों के अभ्यास को दिर्ण करने की आवशक्ता है जिससे चित्त की प्रशांत वाहिता इस्थित हो जाए क्योंकि निरोध के संसकार मंद होते ही व्युत्धान के संसकार उनको फिर दबा लेते हैं यहां यह बात भी समझ लेनी चाहिए कि निरोध समाध के भंग तक जो चित में उन्ही संसकारों के द्रिण और दुर्बल होते हुए प्रशांत प्रवाह का बहना है वह उसका अवस्था परिणाम है संगत निरोध परिणाम बताकर अब चित में समाध संप्रग्यात परिणाम बताते हैं सरवार्थ तैकाग्रयतो छयो दयव चित तस्य समाधी परिणाम है चित धर्मी के सरवार्थता और एकाग्रता रूप धर्मों का क्रम से नाश होना और प्रकट होना चित का समाधी अवस एक आगृता शमाधिकी अवस्था में परिनाम है व्याख्या सरवार्थता सब विस्यों की ओर जाना यह शब्द चित्थ की विकृषेप अवस्था के लिए यहां आया है विकृषेप अवस्था में सत्गुन प्रधान होता है पर रजोगुन बना रहता है और अपने कार्य करता रहता है इस कारण चित सारे विश्यों की योर जाता है यह अवस्था समाधिके आरंवकाल में होती है एक आगरता समाधिकी अवस्था जिसमें चित सब विश्यों को त्याग कर एक विशय पर टिकता है अर्थात एक ही आलंबन सहारा होने पर सजातीय प्रवाह में परिन दोनों में अनुगत है जब विक्षिप्तता का धर्म दबता है और एकागरता का धर्म प्रकट होता है तब इस प्रकार दोनों धर्मों में अनुगत धर्मी चित में समाधि परिणाम अर्थात संप्रग्यात समाधि काल में होने वाला चित का परिणाम है चित का यह एकागरत का आकार धारन करना चित में धर्म परिणाम है एक आगरता जो चित की सरवार्थता विक्षिपतता में अनागत रूप से चिपी हुई थी अब वर्तमान रूप में आ गई यह एक आगरता रूप चित धर्मी का वर्तमान लक्षण समाधि परिणाम और निरोध परिणाम में भेद निरोध परिणाम से समाधि परिणाम में यह भेद है कि निरोध परिणाम में व्युद्थान एकागरता के संसकारों का अभिभव और निरोध संसकारों का प्रादुर्भाव होता है और समाधि परिणाम में संसकार जनक जो व्युत्थान अर्थात सरवार्थता रूप चित्त का विक्षेप है उसका अक्षय और एकाग्रता रूप धर्म का उदय होता है अर्थात प्रथम संप्रग्यात में व्युत्थान का अक्षय और एकाग्रता का उदय किया जाता है फिर असंप्रग्यात में निरोध संसकारो के प्रादुर्भाव से दुथान एकागरता के संसकारों का भी तिरो भाव दबना होता है संगति समाधी अवस्था में जब विक्षितता बिल्कुल दब जाती है तब चित की समाहित अवस्था में एकागरता परिणाम बताते हैं ततह पुनह शांति दितो तुल्य प्रत्ययव चित तस्याई कागर परिणाम है तब फिर समान वृत्तियों का शांत और उदै होना चित का एकागरता परिणाम है समाहित चित की वृत्त विशेस ही एक प्रत्य कहलाती है यह अतीत भूत मार्ग में प्रविस्थ हुई शांत औ और वरतमान मार्ग में बर्तती हुई उदित कहलाती है। यह दोनों ही चित्त के समाहित होने के कारण तुल्य अर्थात एक विशय को ही आलंबन करने से स्तद्रिश प्रत्यय हैं। इन दोनों में समाहित चित्त का अनुवई अनुगत भाव से रहना एक आगरता परिणाम कहल अर्थात समाधि परिणाम में अभ्यास बल से जब चित्त का विक्षेप बिलकुल दब जाता है तब वह समाहित हो जाता है। इस अवस्था में भी चित्त बराबर बदलता रहता है। किन्त जिस प्रकार विक्षेप में एक वस्थ को छोड़कर दूसरी को पकड़ता था इस प्रकार समाहित अवस्था में नहीं होता। इसमें जिस वस्थ को पकड़ता है उसी में लगा रहता है। चित्त के बदलने के कारण बित्तियां बदलती तो हैं पर जैसे बित्त दबती है वैसी ही उदय होती रहती है। जब तक समाधि भंग न हो जाए। यह धर्मी च चित्त का एकागरता परिणाम है। समाधि के भंग होने पर एकागरता प्रबल होती है। उसके पश्चात दुर्बल हो जाती है। यह उसकी अवस्था का बदलना अवस्था परिणाम है। सावधानी संप्रग्यात समाधि की प्राप्ति से ही योगी अपने आपको संगत अब प्रसंग से चित के सद्रिश ही भूत और इंद्रियों के परिणाम बताते हैं एतेन भूतें इंद्रियेश धर्म लक्षण अवस्था परिणामा व्याख्याता है। इसी प्रकार पांचों भूतों और इंद्रियों में समझना चाहिए। यद्यपि पूर्व चार सूत्रों में धर्म, लक्षन और अवस्था परिणाम का नाम नहीं लिया गया है, तथा पि उनमें चित्त के ये परिणाम दिखलाए गए हैं, यहां उनको संचेप से फिर बतलाते हैं, धर्म परिणाम, धर्मी के अवस्थित रहते हुए पूर्व धर्म की प्राप्ति होना धर्म परिणाम है, चित्त में धर्म परिणाम, नवे सूत्र में निरोध परिणाम में धर्म परिणाम बतला आये हैं, धर्मी चित्त के दो धर्म व्युत्थान संसकार और निरोध संसकारों में से व्युत्थान संसकार का दबना और निरोध संसक इसी प्रकार सूत्र 11 में समाधि परिणाम में धर्मी चित्त के सरवार्थता धर्म के दबने और एकागरता धर्म के प्रकट होने में धर्मी चित्त का धर्म परिणाम है। नेत्रेंद्रीय का उदाहरन धर्मी नेत्र का अपने धर्म नील पीत रूपाद विशेयों में से एक रूप को छोड़कर दूसरे रूप का आलोचन ग्यान धर्म परिणाम है। प्रकट होने से पहले भविश्यत काल में छिपा रहना उसका अनागत लक्षन परिणाम है। उस धर्म का भविश्यकाल को छोड़कर वरतमान काल में प्रकट होना वरतमान लक्षन परिणाम है। और वरतमान काल को छोड़कर भूत काल में छिप जाना अतीत लक्षन परिणाम है। सूत्र नौ में धर्मी चित के निरोध परिणाम में उसके दोनों धर्म व्युथान संसकार और निरोध संसकार इन तीनों लक्षनों से युक्त हैं। उनमें से विर्थान संसकार का वरतमान लक्षन को छोड़कर धर्म भाव को न त्यागते हुए अतीत काल में छिप जाना उसका अतीत भूत लक्षन परिणाम है। उनमें से सरवार्थता का वरतमान लक्षन को त्याग कर धर्म भाव को न चोड़ते हुए अतीत लक्षन को प्राप्त होना उसका अतीत लक्षन परिणाम है। अनागत लक्षन से वरतमान काल में प्रकट होना वरतमान लक्षन और घट रूप धर्म का वरतमान लक्षन से अतीत लक्षन परिणाम है। इसी प्रकार धर्मी नेत्र के धर्मों अर्थात नील पीत रूपाद विश्यों के आलोचन में इन तीनों लक्षन परिणामों को समझ लेना चाहिए। अर्थात धर्मी नेत्र के धर्म नीलाद ज्यान के प्रकट होने से पूर्व अनागत काल में चिपा रहना उसका अनागत लक्षन परिणाम है। और वरतमान काल से अतीत मार्ग में चिप जाना अतीत लक्षन परिणाम है। अवस्था परिणाम एक धर्म के अनागत लक्षण से वरतमान लक्षण में प्रकट होने तक उसकी अवस्थाओं को द्रिण करने में और इसी प्रकार वरतमान लक्षण से अतीत लक्षण में जाने तक उसकी अवस्था को दुरुवल करने में जो प्रतिक्षण परिणाम हो वह अवस्था परिणाम है सूत्र दस में निरोध समाधि के भंग तक जो निरोध संसकार के प्रतिक्षण द्रिण और उसके प्रश्चात उनका दुर्बल होते हुए प्रशांत प्रवाह का बहना है वह उनका अवस्था परिणाम है इसी प्रकार मृतिका के घट धर्म के अनागत लक्षण से वर्तमान लक्षण में आने तक और वर्तमान लक्षण से अतीत लक्षण में जाने तक उसकी अवस्था को क्रम से द्रिण और दुर्बल करने में जो प्रतिक्षण परिणाम हो रहा है वह घट धर्म का अवस्था प अर्थात वर्तमान लक्षन वाले निलाद विशे के आलोचन ज्यान रूप धर्म का स्फुटता और स्फुटता रूप अवस्था परिणाम है। यथार्थ में यह सब एक ही परिणाम है। धर्मी का स्फुरूप मातर ही धर्म है, कोई भिन वस्थ नहीं क्योंकि धर्मी का विकार ही धर्म नाम से कहा जाता है। बनाने से भूशन आकार अन्यथा होता है सुवण का स्वरूप नहीं बदलता ज्यों का त्यों रहता है इसी प्रकार चित्त आदि धर्मियों का स्वरूप नहीं बदलता उनके निरोध आदि धर्मों के भाव बदलते रहते हैं भाशकार ने पतिपक्षियों की शंकाओं का युक्ति पूर्वक समाधान करते हुए स्ववपक्ष का विस्तार के साथ वड़न किया है। हमने सूत्र नौ की संगति और इस सूत्र की व्याख्या प्रयाप्त समझकर विस्तार के भैसे उसे छोड़ दिया है। इतना और बतला देना आवश्यक है कि सांख तथा योग में धर्मी उपादान कारण के अर्थ में है और धर्म उसका विकार कार्य है। वैशेशिक वालों के गुण के अर्थ में नहीं है। तिपड़ी व्यास भास्त का भाशा नुवाद सूत्र तेरह इस पुर्वोक्त धर्म लक्षन और अवस्था रूप चित्त के परिणाम से लक्षन परिणाम और अवस्था परिणाम भी व्याख्यात समझने चाहिए। उनमें धर्मी के व्युत्थान और निरोध धर्मों का अभिभाव और प्रादुर भाव धर्म परिणाम है। लक्षन परिणाम निरोध त्रिलक्षन होता है। तीन अध्व मार्ग से युक्त यह इसका दुतीय अध्व मार्ग है वह अतीत और अनागत लक्षण से वियुक्त नहीं है तथा जुत्थान त्रिलक्षण तीन अध्व से युक्त होता है वरत्मान लक्षण को छोड़ कर धर्मत्व का परित्याग ना करके अतीत लक्षण को प्राप्त होता है यह इसका को छोड़कर धर्मत्व का उलंगन न करता हुआ वर्तमान लक्षन को प्राप्त हो जाता है जहां कि इसके स्वरूप की अविव्यक्त होने पर व्यापार होता है यह इसका दुतीय अध्व है वह अतीत और अनागत लक्षन से व्युक्त नहीं है इसी भात पुनह निरोध और पुनह व्युत्थान होता रहता है तथा अवस्था परिणाम होता है उसमें निरोध के क्षणों में निरोध के संसकार बलवान होते हैं और व्युत्थान के संसकार दुरलब होते हैं यह धर्मों का अवस्था परिणाम है उसमें धर्मी का धर्मों से परिणाम होता है धर धर्म लक्षन और अवस्था परिणामों से शून्य एक छण भी गुणों की विरत्ती नहीं रहती है क्योंकि गुणों की विरत्त चंचल सुभाव वाली है गुणों का गुण सुभाव प्रव्रित्ती का कारण कहा है इस से भूत और इंद्रियों में धर्म-धर्मी भेद स त्रिविध परिणाम जानना चाहिए और परमार्थ से तो एक ही परिणाम है धर्मी का स्वरूप मात्र ही धर्म है धर्मी की विक्रियाही यह धर्म द्वारा विस्तार से कही है उस धर्मी में वर्तमान धर्म के ही अतीत अनागत और वर्तमान अध्धों में भाव का अन्यथा द्रव्य का अन्यथात नहीं होता जैसे सुवण पात्र को तोड अन्यथात करने पर भाव का अन्यथात होता है सुवण का अन्यथात नहीं होता दूसरे कहते हैं धर्म से धर्मी और नियुनाधिक होता है क्योंकि वह पूर्व तत्व का अतिक्रम नहीं करता पूर्व अपर अवस्था भेद से अनुपतित प्राप्त हुआ कोटत्थ से परिवर्तित होगा। यह दिवह अन्वई है। समाधान यह दोश नहीं है, क्योंकि यह बात एकांततह नहीं मानी है। यह त्रैलोक व्यक्त से चुत होता है, क्योंकि इसके नियतत्थ का निशेद किया है। अनागत और वरतमान लक्षन से वियक्त नहीं होता है, जैसे पुरुष एक इस्त्री में रक्त है और शेसों से विरक्त नहीं है। यहां लक्षन परिणाम में सर्वता सर्व लक्षनों के साथ योग होने से अध्व संकर प्राप्त होता है, यह दूसरे दोश देते हैं। उसका यह परिहार है, धर्मों का धर्मत्व और प्रसाध्य है, धर्मत्व के होने पर ही लक्षन भेद भी कहना होगा, उसको धर्मत्व वरतमान समय में नहीं है, इस भात ही नित राग धर्म वाला नहीं होगा, क्योंकि क्रोध के समय राग समुदा चार नहीं है, और भी तीन लक्षणों का एक साथ एक व्यक्ति में संभव नहीं क्रम से तो उसके व्यंजक की सहायता के भाव से हो सकता है उक्तंच रूपातिशय और वृत्ति अतिशय परसपर विरोधी हैं सामान्य तो अतिशय के साथ रहा करते हैं इस कारण से संकर दोश नहीं है जैसे राग काही कह समुदाचार है इसलिए उस समय अन्यत्र अभाव नहीं है किन्ट केवल सामान्य से समन्वागत है अतह उस समय उसका वहां भाव है तथा लक्षण का भी भाव है धर्मी त्री अध्थ तीन मार्ग वाला नहीं होता धर्बठी अध्वर हुआ करते हैं वे धर्म अवस्था को प्राप्त हुए अवस्थांतर के कारण अन्यत्व निर्देश किये जाते हैं द्रव्ध्यांतर से नहीं जैसे एक रेखा शत्स्थान में शत्थ दस स्थान में दस और एक स्थान में एक होती है जैसे एकत्त होने पर भी एक इस्त्री माता कहलाती है पुत्री कहलाती है बहन कहलाती है अवस्था परिणाम में कौटस्थ प्रसंग दोश कुछ लोगों ने कहा है किस प्रकार की अग्धों के व्यापार से व्यवहित होने से जब धर्म अपनी व्यापार को नहीं करता तब अनागत है जब करता है तब वर्तमान शंका पूर्व स सूत्र में चित्त का परिणाम मात्र कहा है धर्म परिणाम लक्षन परिणाम और अवस्था परिणाम नहीं कहे इस शंका को परिणामों में विभाग कर दिखला कर दूर करने के लिए उपक्रम करते हैं तत्र व्युत्थानेत उनमें से व्युत्थान और निरोध के अभिभव और प्रादुर्भाव ही धर्मी चित्त में धर्म परिणाम प्रथम सूत्र ने ही कहा है। धर्म द्रब्य है या गुण यह बात दूसरी है तथा उसी सूत्र ने अभिभव और प्रादुर्भाव शब्दों से धर्म का लक्षन परिणाम भी कहा है। अभिभव और प्रादुर्भाव हुआ करता है। यह भाव है। उनमें से पहले निरोध रूप धर्म के प्रादुर्भाव शब्द से कहे लक्षन परिणाम का उदाहर्ण देते हैं। निरोधस त्रिलक्षन इति इसी का विवरण है, तीन अध्ध मार्ग से युक्त है, कर्म के संबंध से अध्ध के तुल्य होने से अनागत आदिभाव अध्ध कहलाते हैं। तथा धर्मी और धर्मों के अन्योन्य के व्यावर्तन से और लक्षन शब्द से तंत्र में कहा है। इससे क्या आया, इसको कहते हैं। के हटने पर रूपांतर की उत्पत्ति में धर्म परिणाम शब्द का व्यवहार होता है। बरतमान अवस्था को इतर दो अवस्थाओं से विवेचन करके दिखलाते हैं। यत्रेत स्वरूप से अर्थक्रिया कारित्व से अभिव्यक्त उपलब्ध है। वह अनागत की अपिक्षा से दुतीय अध्व है। वह शिष्च के व्युत्पादन के लिए प्रसंग से कहते हैं। एशो अस्चेत असत की उतपत्त और सत के विनाश के प्रतिसेद के लिए कहते हैं। नचेत निरोध च्छन में ही निरोध के लक्षन परिणाम को दिखला कर व्युत्थान को भी दिखलाते हैं। तथा व्युत्थान मित सब पूर्ववत है, विशेश है, वरतमानता को छो परिणामों को क्रम से दर्शाते हैं एवंग पुनर व्युद्थान मुप संपध्यमान मिति उप संपध्यमान जायमान का नाम है और वह व्यक्त अंतर है क्योंकि अतीत व्यक्त का अनुत्पाद आगे कहेंगे अन्य सब पूर्ववत है एवंग पुनर निरोध इति यहां ए त्या दिवाग किसे कहें निरोध के त्रतीय अध्य की प्रक्रिया निर्देश की है अतह निरोध के त्रतीय अवस्था के कथन के अभाव की शून्यता नहीं है अर्थात त्रतीय अध्य की प्रक्रिया के निर्देश से निरोध की त्रतीय अवस्था के कथन का अभाव है यह व्युद्थान निरोध परिणाम का चक्र अपवर्ग परियंत ही है यह संचेप से कहते हैं एवंग पुनर व्युद्थान मित पुनर व्युद्थान आदि अर्थ है चित्त के धर्मों के लक्षन परिणाम को दर्शा कर उस लक्ष के अवस्था परिणाम की तश्य शांत वाहिता संसकारात इस सूत्र पर व्याख्या हो चुकी है यह दिखलाते हैं तथा अवस्था परिणाम इति अवस्था परिणाम को कहते हैं संसकारों का बलवत्व और दुरबलत घट के नए और पुराने पन की भांति है विध्य और ह्रास उत्पत्ति और विनाश रू शंका द्रव के ही विद्ध और च्छय देखे जाते हैं गुण के नहीं समाधान यह बात नहीं है रूप आधि गुणों के भी विद्ध और रास का अनुभव होता है विद्ध रास को रूप का अन्य भेद माने तो गौरव होगा वही रूप अब बढ़ गया है ऐसी जो प् अक्षा आधिके उत्पत्त और विनाश का अनुभव होता है दो खण मात्र स्थाई होने पर भी दुतीय खण में वरतमान लक्षन का अवस्था परिणाम होता है वह खणत्त से ही उस परिणाम का हेत है यदि ऐसा न माने तो सब वस्तूओं के प्रतिक्षन परिणाम की जो विशेस गुण की ही ज्यानाद के नाशक होने से एक आगरता दशा में भी ज्यान के बहुत च्छन स्थाई होने से अवस्था परिणाम संभव नहीं है तब इस प्रकार तीनों परिणामों की व्याख्या करके उनके आधार की व्यवस्था को कहते हैं तत्र धर्मड इत्या अधी अवस्थाओं का भी लक्षण परिणाम होता है तता पियतोक्त क्रम मानने में कोई अनुपपत्ति नहीं है शंका वरतमान लक्षण का नव पुराण नया पुराना आदी अवस्था परिणाम हो सकता है अनागत और अतीत लक्षन का अवस्था भेद किस प्रकार होगा समाधान शीग्र भविश्चता बिलंब भविश्चता आद रूप विशेस उन लक्षनों का भी अनुमान हो सकता है क्योंकि सत्व आद की भात ही गुनत्व से प्रतिषन परिणामित सिध्ध है यतोक्त चित्त के परिणामों से सर्व वस्थूओं के वह ठीक नहीं है ऐसा मानने से प्रतिषन आवयों के उपचय और अपचय के लिए आवयों का सन्योग और विभाग अवस्थ ही मानना होगा और उससे शरीर आद अखिल वस्थूओं की छणिकत्त की आपत्त को ब्रम्हा भी नहटा सकेगा और जाति से ही सर्वत्र प्रत्य विग्या की उपपत्ति होने से प्रत्य विग्या से घटा दिके इस थैर्य का जो स्वस्थ्धांत है उससे विरोध आवेगा इसलिए आवयों के सन्योग का नाश द्रव्य के नाश का हेतु नहीं है किन्त वहनि आदि में त्रिन अरण और मड़ी आदि की भात अविवस्थित ही फल के बल से कारण की कल्पना करनी चाहिए अत्मा विजाती औयो विभाग विशेस हैं यह स्वरूपान्य ठात्वादी बौधों के धर्म परिणाम में कहे दोशों को निराकरण करने के लिए उठाते हैं अपर आह धर्मों से धर्मी अतिरिक्त नहीं होता अत्यंत अभिन होता है इसमें हेतु हैं पूर्वतत्त का अतिक्रम नौ होने से पूर्वत्त धर्मी के अनतिक्रम की आपत्ति से कौटस्थ की आपत्ति से यह प्रयोजन है इसी का विवरण करते हैं पूर्वा परेत पूर्व और अपर अवस्था भेद में अनुपतित अनुगत कौटस्थ से चुत हो जाएगा यदि अन्वई होगा यदि धर्मी धर्मों के अन्वई होगा तब पूर्व अपर सफल अवस्था भेदों में अनुगत होने से अतीत आदी अवस्था में भी सत्त मानना होगा और वह चित शक्त के समान कूटस्थ रूप से रहेगा क्योंकि नित्यत्व और कूटस्थ का एक ही अर्थ है और वह तुमको भी अनिस्थ है इसका परिहार करते हैं अयम दोशह यह दोस नहीं है एकांतेति क्योंकि हम एकांत नित्यत्थ नहीं मानते हैं एकांतेन का अर्थ है सर्बथा स्वरूप से और अपने धर्म से नित्यत्थ कौटश्थ हम मानते हैं और वह चित शक्त का ही है धर्म रूप से अनित्य धर्मी की कूतस्थता नहीं है विकार से व्याब्रत ही प्रकिरत्य की नित्यता है सत्य की अतीत और अनागत अवस्था में शुन्यत्य नित्यत्व है स्वरूप से और धर्म से नित्यत्व और अनित्यत्व दोनों रूपता इस प्रपंच का प्रतिपादन करते हैं तदेत दित यह कार्य कारणात्मक्त्रिलों की चौबीस तत्व अपने कार्यों के सहित यथा योग धर्म रूप से और स्वतह व्यक्त से वरतमान अवस्था से चुत होते हैं क्योंकि इनके नित्यत्त का शुत निशेद करती है। नईवेह किंचनाग्र आसीत यहां आगे कुछ भी नहीं था असद्वा इदमग्र आसीत यह प्रपंच पहले असत था इत्याद सुर्तियों ने नित्यत्त का प्रतिशेद किया है। उसमें व्यक्त और अव्यक्त रूप प्रकिर्त भली भात प्रतीत होती है। इत्याद सुर्तियों ने निशेद किया है। ने पर अनादित्त भाव की अनुपपत्य होती है। यद्यप सत्यमेव इस सुर्ति में सत शब्द का अर्थ तरमात्मा ही है। क्योंकि उत्तरवाक्य में तदैक्षत आया है। तो भी सत के एकी भाव से इदमासीत यह था। इस वचन से प्रपंच की भी प्रलैकाल में सत्ता सिद्ध होती ही है। इसी प्रकार यह अध्याकृत था, तमस ही यह था। यह प्रपंच तम रूप अलक्षन और अज्यात था। इत्याद सुत्य और स्मृत भी अत्यंत उच्छेद का निशेद करने वाली प्रमाड है। युक्त भी असत से सत की उतपत्ति में शश्रिंग आद की उतपत्ति माननी पड़ेगी। और बंध मोक्ष भी अकारण ही होंगे जो की नहीं हो सकते। यह युक्त भी प्रमाड हैं। यदि अतीत होने पर भी हैं तो उपलब्ध क्यों नहीं होते। इस पर कहते हैं संसर्ग से उपलब्ध नहीं होते। इस कार्य जगत का अपने कारण प्रकृति में संसर्ग होने विभक्त नौ रहने लय हो जाने से उपलब्ध नहीं होती है क्योंकि उसके लोकिक साथ छातकार में उनकी सूख्षमता प्रतिबंधक है इस प्रकार कार्य कारण के अभेद से सभी परिणामी प्रकृति आदिकों क प्रकार् भेद से नित्य और अनित्यздय उभय रूप की व्यवस्था हो जाने से उनके शत्य और असत रूपता का सिध्धांत सिध्ध हो गया बाध और अबाद से सत्य असत ख्यात्य हैs यह सांख्य दर्शन का सूत्र भी प्रमार्ण हो जाता है यही जड़ों की विवहार कि सत्ता पुरान आदy में कही गई है जो निह सथा सत्तंत्धानम भाशकार ने पूर्व कहा है वह परमार्थिक सत्थॉ और असत्ध के अविप्राय से कहा है हम ने उसकी वहीं व्याक्ष्या कर दी है इससे आत्माही शत है अन्य सब असत है यह सुरुति और स्मृति के वाद के भी विरुद्ध नहीं है एकांत नित्य की ही पारमार्थिक सत्ता है और वह कूटस्थ नित्य की ही है क्योंकि वह असत्ता के संपर्क से रहित है प्रकृतियों की विवहार सत्ता नित्य नहीं है इसी प्रकार ना सद रूपा न सद रूपा माया नेवो भयात्मिका सद सदभ्या मिर्वाच्या मिठ्या भूता सनातनी ना माया सद रूपा है ना असद रूपा है ना उभै रूपा ही है सत और असद से अनिर्वचनिया मिठ्या रूपा सनातनी है इत्याद इवाक्य भी संगत हो जाते हैं आधुनिक वेदान्तियों के और निर्वचनी वाद में संगत नहीं होते क्योंकि उन्होंने माया नामक जगत के कारण का भी विनाश या अत्यंत तुक्षत्व ही परमार्थ से माना है उनके मत में सनातन शब्द का विरोध है धर्म परिणाम की परिच्छा करके अब लक्षन परिणाम की परिच्छा करते हैं लक्षन परिणाम इति अध्वस वरतमान इति धर्मों का नित्यत तो कहा है बिना नित्यत अतीत अनागत लक्षन के सन्योग असंभव है यहां एक-एक लक्षन के अविव्यक्ट के काल में भी धर्म सूख्म लक्षनांतर के बिना नहीं होता यह समुदाय का अर्थ है और धर्मों की भात लक्षन भी नित्य ही है अतह ना असत की उत्पत्त होती है और ना सत का अत्यनत उच्छेद होता है यह प्रशंग दोस नहीं है शंका एक लक्षण की व्यक्त के काल में लक्षणांतर की अनुपलब्धि से उनका अभावही युक्त है समाधान उनकी उपलब्धि अनुमान से होती है उसको दर्शाते हैं यथे तिन सेशासु विरक्त इति शेसों से विरक्त नहीं है राग के भावी होने में विरक्त व होती है लक्षन परिणाम में भी दूसरों के दूशन की उद्भावना करते हैं अत्रीत सब अनागता दिको वर्तमानाद सब लक्षनों से योग होने से अनागत आद भी वर्तमान ही हो जाएंगे तब अध्धों का संकर हो जाएगा यद उनमें क्रम मानें तो असत की उत्पत माननी पड़ेगी अत्ः वर्तमान लक्षन ही सब वस्थ होंगी पूर्व और उत्तर काल में उनका अभाव मात्र होगा और अभाव के प्रतियोगी होने से उनमें अतीताद विवहार हो जाएगा इसमें पहले धर्मों में लक्षन त्रय के संबंध की विवस्था करते हैं धर्मनामित्य धर्मों का धर्मत्व पूर्वं सिद्ध कर चुके हैं, यहां सिद्ध नहीं करना है, धर्मत्व के सिद्ध हो जाने पर धर्मों का लक्षण भेड और लक्षण भहुत भी कहना चाहिए, अर्ध वैनाशिक के कहे वर्तमान मात्र एक लक्षन नहीं है क्योंकि वर्तमान समय मात्र में ही इस धर्म का धर्मत नहीं है किन्त अतीताद समय में भी धर्म का धर्मत है यहां हेत कहते हैं और हीत क्योंकि इस प्रकार वर्तमान काल में ही धर्मत होने पर सब ही चित राग धर् अर्थात विरक्त होंगे विरक्त विवहार के योग्य होंगे क्योंकि क्रोध के काल में राग का आबिर भाव नहीं होगा भाव यह है जैसे कि जब कभी चिद्राग की सत्ता से अपना चित रिक्त है यह विवहार होता है तथा जब कभी चिद्राग के अभाव से चित विरक् आहिे अतह अतीतादिकाल में भी राग आदीचितादिके धर्म हैं धर्मों का त्रिलक्षणत सिध्य है जो उन्होंने कहा है कि अभाव की प्रतियोगिता मात्र से अतीताद Fuß व्योभार होता है वह भी हे है क्योंकि घट के न होने पर धन्स के प्रतियोगिता आदे रूप अतितत्त की वृत्त ही नहीं बन सकती सन्योगित आद की भात प्रतियोगित आद की दो संबंधियों के बिना अनुपपत्त है क्योंकि सत और असत संबंध देखा नहीं जाता अतह भंस और प्राग भाव असिद्ध हैं घट वरतमान है इसी भात घटो अतीत घट अतीत हो गया घट होगा इन प्रतीतियों से घट की अतीत और होने वाली अवस्था विशे से ही सिद्ध है यदि ऐसा न माने तो भाव का अभाव भी अतिरिक्त सिद्ध होने लगेगा इत्याद दोशों की स्वैंग उहा कर लेनी चाहिए इस प्रकार धर्मों की तीन लक्षन काल की स्थापना करके अब उसके संकार्य का परिहार करते हैं किंग चेत तीनों अनागताद कालों का एक वस्थ में संभव नहीं है क्योंकि अपने व्यंजक दंड चाक आद वस्थ के व्यंजन के समान जिसके उस प्रकार के लक्षन का क्रम से भाव होता है उस वस्थ की अभिव्यक्ति होती है अतह अभिव्यक्ति में सांकर्य नहीं है स्वरूप से तो सांकर्य इस्ट ही है अव्यक्त लक्षनों का व्यक्त लक्षनों के साथ विरोध नहीं है इस विशय में पंच शिखाचार्य के वाक्य को प्रमार देते हैं रूप अतिशय और वृत्ति अतिशय आपस में विरोधी हैं, सामान्य तो अतिशयों के साथ रहा करते हैं, धर्म से लेकर अनई शर्य तक आठ चित्त के रूप हैं, ज्यान आदि आस्त्रय शांत घोर मूर चित्त परिणाम वृत्ति हैं, इनका अतिशय अभिव्यक्ति उप उतकटता है, इस वाक्य की व्याख्या गुण वृत्ति विरोधाच इस सूत्र पर कर दी है, उपसंहार करते हैं, तस्मात इति असंकर में द्रिश्टान्त कहते हैं, यथैति रागस्याई वेति धर्मों के तीन लक्षनों के संबंध में राग काही यह अर्थ है, इत्यादी अर्थ है, यह लक्षन परिणाम धर्मी का नहीं होता, किंट धर्मों का ही होता है, इस प्रकार धर्म परिणाम से विशेश कहते हैं, ना धर्म इति शंका लक्षन परिणाम लक्षन में है या नहीं, यदि है तो अनवस्था दोश है, यदि नहीं है अर्थात ल लक्षन में लक्षन परिणाम नहीं है तो लक्षन परिणाम में परिणाम लक्षन असंभव है क्योंकि पूर्व लक्षन के अतीत होने पर लक्षनांतर की अविव्यक्त का ही लक्षन परिणामत है समाधान ऐसा नहीं है क्योंकि बीज और अंकुर की भात प्रामाडिक होने स यह अनवस्था दोश नहीं है, यदि इसको भी दोश मानें तो धर्म का धर्म उस धर्म का भी धर्म इत्याद अनवस्था को भी दोश की आपति से धर्म धर्मी भाव आदश भी सिद्ध न होंगे। अधिक तो निर्वितर्क सूत्र 143 पर कह दिया है इस प्रकार सब धर्मों का सदा ही तीन लक्षणों से संबंध है और अभिव्यक्त तीनों की क्रम से होती है यह बात सिद्ध हो गई शंका यही हो लक्षण की अभिव्यक्त के भी नित्य होने के क्रमिकत्त किस प्रकार होगा यदि उसमें क्रमिकत्त संभव है तो लक्षन क्रमिकत्त ने क्या अपराद किया है जो उसमें क्रमिकत्त नहीं माना समाधान इस विशे में कहते हैं नित्य और अनित्य उभै रूप से कहने से नित्य होने पर भी सब कारियों में अनित्य रूप से क्रम संभव है लक्षणों का भी क्रम इस्ट ही है, लक्षणा भिव्यक्त का क्रम तो लक्षण तंकार्य के लिए प्रकृत में प्रदर्शित है, अधिक तो नर्वितर्क समापति सूत्र में हमने कहा है लक्षन परिणाम की परिक्षा करके अवस्था परिणाम की परिक्षा करने के लिए धर्मागत विभाग को कहते हैं ते लक्षिता इति लक्षिता व्यक्ता वरतमान अलक्षित अव्यक्त अतीत और अनागत उस उस बाल योवन और बार्धक के आदि अवस्थाओं को प्राप्त होते हुए अन्योन्य अन्यत्व से भेद से बोले जाते हैं यह बालक है युवा नहीं है इत्याद रूप से बोल से ही होता है द्रव्ड के भेद से नहीं होता है तब पूर्व अवस्था के हटने पर अवस्थांतर की प्राप्ति सिद्ध है वही अवस्था परिणाम है यह भाव है यद्यप इस प्रकार का अवस्थांतर परिणाम अनागत और अतीत लक्षणों से भी पूर्व कहा है तथ थाप वरतमान लक्षन के ही अवस्था परिणाम इस फुटतया उपलब्ध होते हैं इस आशय से वरतमान लक्षन को आलंब करके ही वह उदाहरन दिया है धर्मी के एक होने पर भी निमित भेद से अन्यत व्यवहार में द्रिश्टांत देते हैं तथाई केत जैसे एकत्त की व आई और रहता है तब सव है एक नहीं ऐसा व्यवहार होता है इन में से एक विंदु के लोप होने पर यह दस है सव नहीं है यह व्यवहार होता है और अवशिष्ट विंदु के स्थान में आने पर एकत्त ही व्यंजक रेखा देने पर एक्यारह है दस नहीं यह व्यवहार ह दृष्टान तांतर कहते हैं यथा चेत उच्चते चेत पुत्र पिता भ्राताओं से जनकत्त आद निमित्त भेद से विवहार होता है अवस्था परिणाम में भी बौध्धों के कहे दूशन को कहते हैं अवस्थेत अवस्था परिणाम के मानने में धर्म धर्मी लक्षन उत्रस्थ की आपत्त कहते हैं इसमें हेत पूछते हैं कथमित किस प्रकार से उत्तर अद्ध के व्यापार से व्यवहित होने से क्योंकि व्यापार के निमित्त से ही सब वस्थों में अनागत आद अद्धों के अन्योन व्यवधान को माना है और विभाग माना है भाग रू अमित्तक होने का विवरन करते हैं यदा धर्म इससे लेकर तदा अतीत इस तक धर्म शर्थियां आस्थ्रत वाचक एक न करता है न करेगा आध है और और अंत के अग्धों के व्यापार की निवैंक्तival व्यापार के अभाव के निमित से परमपरा से है, ऐसा होने पर पूर्व धर्म की अतीता में धर्मांतर की अविव्यक्ती होती है, इस प्रकार परिणाम लक्षण की अनित्यता अवस्थाओं की भी आपको कहनी होगी, बिनाश नहीं कह सकते। अवस्थाओं के नित्य होने पर तो कुछ भी अनित्य नहीं होगा इस भाति तो सभी धर्म धर्मी जगत उतस्थ होगा यह दूशरों ने दोस कहा है उपसंगार नित्यत्य मात्र कौटस्थ नहीं है किन्त एकांत नित्यत्य कौटस्थ है इस आशा को पूर्ववत उक्त करते हैं , नासुदोशा इत , कवटस्थ्य दोस नहीं है , गुण निथ्यत्वे पेत , धर्मी के निथ्य होने पर भी धर्मों के विमर्द विनाश की कुटस्थ से विच्त्रता है , विलक्षणता है अपरिणाम नित्यता ही कौटस्थ है और वह पुरुष के अतिरिक्त दूसरे में नहीं है यह भाव है गुण के नित्य होने पर भी गुणों के विमर्द का उदार्ण देते हैं यथेत दिश्टांत में नहीं किन्त उदार्ण में है संस्थापन मित अर्थ के विनाश से अविनाशी शब्द तनमात्रा आद के पंचभूत रूप संस्थान धर्म मात्र आदिवाले हैं अतहवे विनाशी है यह अर्थ है एवन इत्याद की इसी भात व्याख्या करनी चाहिए लिंग महत्त्त्त का नाम है इसी भात अहंकार आद और घट आद भी अपने विनास से विनासी कारणों के धर्म मात्र और विनाशी हैं यह बात जाननी चाहिए वही यह शुत्य ने कहा है वाचा रंभन प्रथम मात्र विकार नाम मात्र है मृत्तिका है इतना ही सत्य है सत्य यहां विकार की अपेच्छा इस्थिर का नाम है उस धर्म में ही विकार संग्या और परिणाम संग्या है अतह धर्मियों में परिणामी होने से कौटस्थ नहीं है और भली भात तो धर्म लक्षण और अवस्थाओं को कौटस्थ नहीं है त उसमें यह उदाहरण है धर्मत इत धर्म से परिणामित होते हैं धर्म परिणाम में स्वरूप को दर्शाते हैं घटाकार इत परिणाम घटाकार है नव पुराण तामित नवींता के अनंतर पुराण को प्राप्त होता हुआ सब ही धर्म आदिकों के अवस्थात से अविशे इस होने पर भी गोबली वर्द न्याय से ही इनका तांत्रिक भेद निर्देश है यह कहते हैं धर्मियों के भी लक्षन की पुराणत्व आदि अवस्था प्राप्त होने से ही नहीं कहीं है एक एवेत एक अवस्था मात्र ही परिणाम है यह अर्थ है इस भात अवस्था और लक्षन के भी धर्म होने से धर्म परिणाम भी गोबली वर्द न्याय से ही जानने चाहिए इसी भात परार्थांतर से भी जानना चाहिए भूतांतर में इंद्रियों में प्रत्य आदि में यह अर्थ है जिसकी विशेस्ता को जो पूर्वोक्त ही परिणामों में स्मर्ण क दर्मी के अभ्यeद से एक geral परिणाम मात्र ही है सामान्य से धर्मी होता है वही सब परिणामों को प्राप्त करताatar सुत्रस्थ परिणाम शब्द की प्रश्ण पूर्वक व्याक्या करते हैं अत्व कोयम परिणाम committed यह परिणाम कौन है क्या है उत्तर अवस्थितस सेत संसकारों में भी परिणाम कहा है अतह द्रव्जस सेत धर्मी का यह अर्थ है धर्म शब्द आस्रत मात्र का वाचक है निवृत्य अतीतता है और उत्पत्य वर्तमानता है शंका धर्म से अतिरिक्त धर्मी का अनुभव नहीं होता जिससे की धर्म आदि परिणाम हैं इस शंका पर धर्म से विवेचन करके धर्मी का प्रतिपादन सूत्रकार करेंगे संगत उपर बतलाए हुए तीनों परिणाम जिसके धर्म हैं उस धर्मी का स्वरूप निरूपन करते हैं शांतो दिव्या व्यपदेश धर्मान उपाती धर्मी उन परिणामों के अतीद वर्तमान और भविश्य धर्मों में अनुगत धर्मी व्याख्या सूत्र को तत्र शब्द से पूरा करके पढ़ें उपर उदाहरण देकर समझा आये हैं कि मिट्टी धर्व्य धर्मी है और मिट्टी के गोले बरतन और बरतन के टुकडे आदि भिन भिन आकार जो हो चुके हैं और जो होंगे उसके धर्म हैं अर्थात धर्म धर्मी के विशेश रूप आकार हैं और धर्मी सामान्य रूप द्रव्य है जो सारे आकारों में अनुगत है द्रव्य के दो रूप हैं सामान्य और विशेश विशेश धर्म है और सामान्य धर्मी है विशेश भी अपने अगले विशेश के प्रति धर्मी शान्त इसमें शान्त वे धर्म हैं जो अपना अपना व्यापार करके अतीत भूत मार्ग काल में चले गए जैसे बरतन घट तूट कर मिट्टी में मिलने पर वरतमान धर्म से अतीत धर्म में चला गया उदित उदित वे धर्म हैं जो अनागत मार्ग काल को त्याग कर वरतमान मार्ग काल में अपना व्यापार कर रहे हैं जैसे घट बरतन के आकार मिट्टी के धर्म जो उसमें चिपे हुए थे अब उसको छोड़कर वरतमान धर्म में आ गए और व्यपदेश जो अनागत या भविश्यत में शक्ति रूप से रह रहे हैं और जिनका निर्देश नहीं किया जा सकता है अर्थात जो शक्ति रूप से इस्थित हुए विवहार न लाए जा सकें और न बतलाने में आ सकें जैसे घट बरतन के आकार मिट्टी धर्मी में प् शक्ति ही धर्म पदार्थ है उस शक्ति रूप धर्म के उक्त तीन भेद हैं उन तीनों में जो अन्वई रूप से रहने वाली मिट्टी है वह धर्मी है अर्थात जो मिट्टी के विशेश रूप आकार आद हैं वे उसके धर्म हैं और सामान्य रूप से मिट्टी द्रव् वह धर्मी है यहां यह समझ लेना भी आवश्यक है कि धर्मी का धर्मों तथा धर्म का धर्म से परस्पर भेद प्रतीत होते हुए भी वस्तुतह इनमें अभेद है धर्मों की वरतमान अवस्था का प्रत्यक्ष और भूता अवस्था का स्मर्ण होता है पर उनकी अनागता अवस्था अनुमेय होती है यदि धर्मी मृतिकादि में अनागत धर्म घटादि नौ हो तो मृतिकादि में ही घट होता है तंतुओं में ही पट होता है यह नियम नहीं बन सकता इससे सिद्ध है कि मृतिकादि धर्मी में घटादि अनागत धर्म रहते हैं अनागत अवस्था नयाईकों का प्राग भाव और अतीत अवस्था उनका प्रद्धनसा भाव है वरतमान अवस्था की कारण अनागत अवस्था है अनागत धर्म तो वरतमान मार्ग में आते हैं और वरतमान धर्म अतीत मार्ग में चले जाते हैं परंत अतीत धर्म वरतमान म नहीं आते क्योंकि वर्तमान के कारण अतीत धर्म नहीं हैं बलकि अनागत धर्म हैं इसलिए जो घट चून होकर मिट्टी में मिलकर अतीत मार्ग में चला गया वह फिर वर्तमान मार्ग में नहीं आएगा क्योंकि स्वाकारण मिट्टी में लीन हो जाने से सुष्मता को प्रा भूत अतीत लोकों आदि को स्वदेह में देखा था इसलिए सिद्ध योगियों के वाक्य हैं क्योंकि योगियों के इस प्रत्यक्ष में विशय और उस अतीत विशय का सन्निकर्ष कारण है उसके सद्रिश अन्य घट अवश्य आ सकते हैं यहां यह बात भी ध्यान रखने योग्य है कि न्याय वैशेशिकाद दर्शनों में गुण गुणी को प्रायः धर्म और धर्मी कहा गया है परन्तु योग दर्शन में धर्म और धर्मी शब्द कार्य और उपादान कारण के लिए प्रयुक्त हुए हैं इस उपादान कारण रूप धर्मी में उसके कार्य औव्यपदेश अनागत धर्म शक्ति मात्र अव्यक्त रूप से छिपे रहते हैं उनको औव अपदेश अनागत से उदित वरतमान धर्म में व्यक्त रूप से प्रकट करने और फिर उदित धर्म से शांत अतीत धर्म में अव्यक्त रूप से छिपाने में चेतन पुरुष ईश्वर तथा जीव देश काल और सन्योग विशेशाद निमित कारण होते हैं अपने अपने निमित्तों के मिलने से धर्मी के धर्म प्रकट होते हैं टिपड़ी व्यास भाष्य का भाषा नुवाद सूत्र चोदह योग्यता वच्छिन धर्मी की शक्त ही धर्म है उस शक्ति धर्म की सत्ता फल की उतपत्ति के भेद से अनुमान की जाती है और वह शक्ति धर्म एक की अन्योन्य देखी जाती है उनमें वर्तमान सौ व्यापार का अनुभव करता हुआ धर्म धर्मांतर जो शान्त और औव्यपदेश हैं उनसे भेदित होता है जब सामान से समन्वागत होता है तब धर्मी स्वरूप मात्र होने से कौन किस से भेदित होए उस धर्मी में तीन धर्म हैं शान्त उदित और आव्यपदेश्य उनमें से वे शान्त हैं जो अपना व्यापार करके उपरत हो गए हैं सौ व्यापार उदित हैं और वे अनागत लक्षन के समनंतर होते हैं वरतमान के अनंतर अतीत होते हैं अतीत के अनंतर वरतमान नहीं हुआ करते क्योंकि उन अतीत और वरतमान में पूर्वपश्यमता का अभाव है जैसी अनागत और वरतमान की पूर्वपश्यमता है वैसी अ तीत की समनंतरता नहीं है वह अनागत ही वरतमान के समनंतर है अब और व्यपदेश कौन है सरवं सरवात्मकं और व्यपदेश हैं जिसके विशय में कहा है कि जल और भूमिका पारिणामिक रसादिका वैश्व रूप्य इस्थावरों बिक्षादि में देखा है तथा जंगमों में देखा जाता है और जंगमों का स्थावरों में देखा जाता है इस प्रकार जाति के अनुच्छेद से सर्व सरवात्मक हैं देशकाल आकार निमित्त का संबंध नौ होने से समान काल में आत्माओं स्वरूपों की अभिव्यक्ति नहीं होती जो इन अभिव्य और अनविव्यक्ति धर्मों में अनुपाती सामान्य विशेस आत्मा स्वरूप है वह अनवई धर्मी है जिसके मत में यह प्रपंच धर्म मात्र निरनवय है उसके मत में भोग का अभाव में क्योंकि अन्य विज्ञान से कि ये कर्म का अन्य भोगता कैसे होगा और अन्य की अनुभोग की स्मृति का अभाव होगा क्योंकि लोक में अन्य के देखे का अन्य को स्मरण नहीं होता है वस्तु के प्रत्य विज्ञान से यह वही है जो पूर्ब देखा था इससे अन्वई धर्मी इस्थित है जो धर्म के अन्यतात को प्राप्त होकर भी वही प्रतीत होता है इसलिए यह प्रपंच धर्म मात्र निरन्वय नहीं है उसमें अन्वई धर्मी आवयवी विद्यमान है विज्ञान भिक्ष के योगवार्तिक का भाषा नुवाद सूत्र चोदह उस सूत्र को तत्र शब्द से पूरा करके पढ़ते हैं उन परिणामों के सांतो दिता व्यपदेश धर्मानुपाती धर्मी अतीत वरतमान अनागत धर्मों में अनुपाती वरतमान रूप से वरतमानत वैधर्म से धर्मी और धर्म का विवेक है यह भाव है धर्म शब्दार्थ की व्याख्या करते हैं योगता से अवचिन धर्मी की शक्त ही धर्म है योगता वचिन्न यह विशेशन दगधसक्त के संग्रहार्थ दिया है वरतमानता का अर्थ स्वरूप की योगता उससे अतीताद साधारण्य का भी लाभ होता है वरतमान आद विशेस व्यवचेदार्थ एवकार का प्रयोग है शक्तित्व यहां अनागंतुत्व है स्वाभावी की है तथा चो अग्निके दाह शक्ति वर्धक भी धर्मी में यावत द्रव्य भावी है शक्तिमान से शक्ति का अभेद संबंध है धर्म शब्द के अर्थ को कहकर उसके शांत उदित के उपपादन के लिए अनविव्यक्त दशा में भी उनकी सत्ता को सिद्ध करते हैं सौचेति और वह धर्म शक्ति रूप फल की उत्पत्ति से उस समय अनुमित है अव्यक्त अवस्था में विद्य में नौ होने चाहिए अतह अनाद कहना होगा जब अनाद कहेंगे तो अनंतता भी माननी पड़ेगी क्योंकि भावल वश्थ अनाद होने पर अनंत होती है यह नियम दभाजाता है एक और अनेकत्व में वैधर्म से भी धर्मधर्मी के विवेक के लिए एकत शेत्य व Guidhr clinics ध प्रतिपादन करके पहले धर्मों के ही अन्योन्य का प्रतिपादन करते हैं तत्रेत उन धर्मों के मध्य में वर्तमान धर्म वर्तमाना तिरिक्त धर्मांतरों से शांत और और व्यपदेश्यों से भेदित है विवेचित है भिन्य है क्योंकि उनसे इनका वर्तमानत और और व धर्मों के एक का दूसरे से अत्यंत भेद है भेद अभेद नहीं है समाधान न इत्याह नहीं जब तो शांत और अव्यपदेश अवस्था में धर्म सामानित्या से अविव्यक्त विशेश के बिना धर्मी में अनुगत होता है विलीन होता है तब धर्म श्वरूप मात्रया अवस्थित होने से धर्मी से विभाग रहित होने से कौन वह धर्म किस व्यापार से भेदित हो भिन हो अयोगी उसका विवेचन कैसे करे क्योंकि धर्म वा धर्म का लक्षन उपलब्ध नहीं है अतह उस समय अविभाग रूप अभेद भी होता है इससे भाश्यकार ने वे जैसा की आकाश में बादलों का लय होता है। तथा चव सुतिही सौ यथा सर्वा साम पाम समुद्र एकायन मित्या दिना। वह जैसे की सब जलों का समुद्र एक स्थान है। इत्याद से समस्त जीव के प्रलय को दिखाकर आत्मा द्वैत को कहता है। जब द्वैत्वत होता है तब एक दूसरी को देखता है। जब तो इसका सर्वा आत्मा ही हो गया है। तब कौन किसको देखे। अब शान्त उदित और आव्यपदेश सब्दों के अर्थ की व्याख्या करते हैं तत्रयत्र इति यहां धर्मी के तीन धर्म होते हैं शान्त उदित और आव्यपदेश वे शान्त हैं जो व्यापारों को करके उपरत हो गए हैं जो व्यापार कर रहे हैं वे उदित हैं उनकी व्याख्या करके उनके पाठ के क्रम से भ्रम को दूर करने के लिए कहते हैं ते चित वे उदित अनागत लक्षन के समनंतर होते हैं इस प्रकार वक्षमार और व्यपदेश में भी पाठ क्रम का आदर नहीं करना चाहिए यह कहते कि वर्तमान के अनंतर अतीत यह पाठक्रम क्यों त्याग दिया इस आशय से पूछते हैं अतीत के अनंतर वर्तमान क्यों नहीं होते उत्तर देते हैं पूर्व पश्चिमता के अभाव से पूर्व पश्चिम के द्वारा उसी का विवरण करते हैं जैसी अनागत और वर्तमान की पूर्व पश्यमता है, वैसी अतीत की वर्तमान के साथ नहीं है, तथा चव अनागत अवस्था को भी की प्राग भाव स्थानी है, वर्तमान अवस्था में हेतुता है, अतह अतीत अवस्था के अनंतर वर्तमान अवस्था नहीं होती है, उदित और अव्यपदेश के लक्षन भेद नहीं है सत्ततह अनागत ही वर्तमान के समनंतर है पूर्व है इससे सत्कार्यवाद में भी पूर्व अभिव्यक्त घटाद फिर उत्पन्य नहीं होते यह शिद्धान्त याद रखना चाहिए शंका क्यों जी अनागत और वर्तमान के कार्यकार्ण भाव में ही क्या प्रमाड है समाधान यदि अतीत की पुनह वर्तमानता हो तो अनिर्मोक्ष होगा विनस्तान तह करना विद्या करमादिका पुनह उद्भव होने में मुक्त को भी फिर संसारी होना संभव हो जाएगा किंच यदि अतीत घट भी पुनह वर्तमान हो जाए तब व अनुन मज्जन निर्डए होता है यहां अनागत और अतीत अवस्थाओं के फ्राग भाव और प्रद्धन्स रूपों के कार्य के उत्पादक और अनुत्पादक वैधर्म्य वचन के अव्यक्त अवस्था के ही अवांतर भेद अनागत और अतीत हैं और यह परस्पर यह मानना चाहिए शंका यद यह बात है तो अतीत के पुनह अनुत्पाद से अतीत की कल्पना ही व्यर्थ है समाधान नहीं कह सकते अतीत लोकों को स्वादेह में देखा था इत्याद सिध्ध योगियों के सैकड़ों वाक्यों की अनुपपत्ति से उस अतीत की सिध्ध होती ह क्योंकि योगियों के इस प्रत्यक्ष में विशय और उस अतीत विशय का सन्निकर्ष कारण है, यह भी नहीं कह सकते कि अतीत अर्थ का वह स्मर्न मात्र है, क्योंकि योगी को पूर्व अनुभूत का भी दर्शन होता है, जो योगज धर्म का भी सन्निकर्ष चाहते हैं, उनक के मत में भी असत पदार्थ के सन्यकर्ष की अनुपपत्य होगी प्रत्यक्ष के प्रत्य अनीक सन्यकर्ष के अनुगम से हेतुता के ग्रह की अनुपपत्य होगी ज्यान आदिकों की विशैता आद रूप संबंध भी असत में संभव नहीं है क्योंकि सत पदार्थों का ही देखा जाता है प्रत्यक्ष आदि में सन्योग आदि ही प्रत्यासत्य होती है योगज धर्म से तो अधर्म तम आदि प्रवंध मात्र की निवृत्य होती है शांत और उदित की व्याख्या करके अब अव्यपदेश की व्याख्या करने के लिए पूछते हैं अथा व्यपदे शाहक इति औव्यपदेश कौन है जो व्यापार करेंगे वे औव्यपदेश हैं यह तो कह नहीं सकते क्योंकि औकरिश्यमाण व्यापार जो व्यापार नहीं करेगी भी केवल अनागत लक्षन वस्तुओं को योग सिध्धान्त में स्वीकार्य किया है अतह प्रकारांतर से औ शक्ति धर्मवाले हैं तथा चव सर्वत्र परिणामी में अवस्थित सर्व विकार जनन शक्ति ही और व्यपदेश है शंका वर्तमान और अतीट अवस्थाओं में तो अनुभव और समर्ण प्रमाढ हैं शक्ति नाम की अनागत अवस्था में क्या प्रमाढ है? और सर्वत्र सर्व शक्तिमत्यों में क्या प्रमाड है समाधान यत्रोक्तमिति अभिव्यक्ति रित्यन तेन अन्मय है जिस सर्वत्र सर्व शक्तिमत्यों में पूर्वाचारियों ने यह वक्षमाड प्रमाड कहा है पहले प्रत्यक्ष स्थल में शक्ति का अनुमान कराते हैं जल भूम्यों औरिति जल और भूमि का पारिमाडिक रसाद वैश्वरूप रस आदि से इस्थावर आदि में देखा जाता है मधुर अमल सुरभि म्रिदु कठिन आदि से जो अनंत रूपत्व है वह जल और प्रत्वी के परिणाम के निमित से है वह अन्वय और जतिरेक से प्रत्यक्ष देखा जाता है अतह जल और भूमि इस्थावर आत्मक हैं इस्थावर शक्ति वाले हैं शक्ति के बिना भी कार्य करना मानने में अतिप्रसंग होगा तथा जंगमों में जो वैश रूप्य है वह स्थावरों के परिणाम के निमित से जाता है मनुस्य आदि के विशय में धान्य आदि इस्थावर के कारियों का धान्य आदि विशेशों के सेवन से रूपाद विशेश देखा जाता है तथा इस्थावरों का जो वैश रूप्य है वह जंगमों के परिणाम के निमित से देखा जाता है गोबर दुगधाद स कि धान्य चंपक आद स्था वरों के विचित्र रूप रस आद देखे जाते हैं इत्यादी दृस्टान्तों से सव वस्तुओं में सवविकारों के जन्न की शक्त सिध्ध होती है यह कहते हैं इत्य वमिति जैसे जलाद इस्थावर आत्मक हैं ऐसे ही अन्य भी सर्व विकारात्मक सब शक्ति वाले Health, शंका अतीत कार्य में भावी वस्तु उत्पादन की श्क्त नहीं है समाधान जाति के अणुच्छेद से यद्य पी अतीत कार्य व्यक्त उच्छिन हो चुकी है तथा पी उसकी जातिके अन्य व्यक्त उच्छिन न की परिणाम व्यक्तियों में अन्यत्र अभाव होने पर भी नियम का भंग नहीं होता है क्योंकि उसकी जातिवाली अन्य व्यक्तियों में जनन शक्ति का होना संभव है यह बात विश्णु पुराण में कही है जैसे ब्रिक्ष मूल सकंध और शाखादि से युक्त आद बीज से उत्पन होता है और उससे दूसरे बीज उत्पन होते हैं फिर उन बीजों से दूसरे व्रिक्ष उत्पन होते हैं हे मुने वे व्रिक्ष भी तल लक्षन द्रव्यकारण के अनुगत ही होते हैं इसी भात पहले अव्यक्त से महत आद उत्पन होते हैं उस महत से सुर तथा सुरों से अखिल प्राणी उत्पन्न होते हैं यदि सरवत्र सरवजाती यवस्तुओं के जनन की शक्त न मानी जाए तब एक ही ब्रह्मा से अखिल देवदानो नर पशु आद कैसे उत्पन्न हो सकते हैं अगस्त के जठर जठराग्न से समुद्र का शोशन कैसे हो सकता है ब्रम्हा, विश्व, रुद्र, पार्वती के शरीर आदि में विश्व का दर्शन कैसे हो सकता है योगियों के अपने शरीर और मन से अनन्त विभूति कैसे उत्पन्न हो सकती है बहुत कहने से क्या लाव उपदेख्षंतिते ज्ञानम ज्ञानिनस्तत्वदर्शिनह येन भूतान्यशेशेण द्रक्षस्यात्मन्यथोमई सर्वभूतस्तमात्मानम सर्वभूतानिचात्मनी इक्षते योग युकतात्मा सर्वत्रसमदर्शनह तत्व दर्शी ज्यानी तुमको ग्यान का उपदेश देंगे जिस ग्यान से अशेश्तया इन भूतों को मेरे अंदर देखोगे सर्वत्र समदर्शी योग युकतात्मा सर्व भूतस्त आत्मा को अपने सर्व भूतों को आत्मा में देखता है इत्यादि वाक्यों से सर्व प शक्ति रूप से अवस्थित भावी भीश्मवध आदि को ही कलात्मक्रिश्ण के शरीर में दिव्य चक्षु से देखा था जैसे की योगी अतीत और अनागत को देखता है इससे सइदम सर्वंभवत तस्मात सर्वंभवत वह यह सब हो जाता है इससे वह सब हो गया था इत्याद सुर्ति से ब्रह्मवित की सर्व भाव रूपता सुर्त युक्त सिद्ध भी उत्पन हो जाती है तथा जीवो पाधि में भी जो महिश्वर्य शक्तिमान होने से जीवों के इस्वरत्व की प्रतिपादक सुर्ति और स्मृति हैं वे भी उत्पन हो जाती है तएते सत्या अनृता भी धाना इति वैसे ही वे ये असत्य हैं अनृत से ढके हैं यह सुत्य भी माननी चाहिए शंका इस प्रकार सर्वत्र शक्तिमानने में नाना विकारों की एक साथ उत्पत्य क्यों नहीं होती और पत्थर के टुकडे से भी अंकुर उत्पन क्यों नहीं होता हम लोगों के शरीरों से ब्रह्मा की भात संकल्प मात्र से अखिल प्राडियों की उत्पत्य क्यों नहीं होती समाधान देश कालेत देश भूलोक आद काल कल्यूग आद संस्थान ओयों का सन्योग विशेस निमित अधर्माद के प्रतिबंधक होने से हमारे शरीर से सर्व प्राडियों की उतपत्य नहीं होती एक काल में विरुद्ध आत्मशक्त रूपों की अभिव्यक्त वरतमान लक्षन परिणाम भी नहीं होता है इस प्रतिबंध बचन से अन्यशंकाओं का भी परिहार हो गया सहकारी के अभाव से ये सब नहीं होते हैं ऐसा भी कोई परिहार करते हैं उसका भी प्रतिबंध निमित तक बिलंभ से ही तातपर्य है निमित्तम प्रयोजकम प्रकृतिना इस आगामी सूत्र में सब निमित कारणों की स्वतंत्रता प्रकृति के परिणामों में प्रतिबंद के निवर्टक्ता मात्र ही नहीं मानी है। आदि ब्रम्हांद आदि के उत्पादन के बिना ही नस्ट होते देखे गए हैं वह शक्त उत्पन होकर घटाद के साथ ही नस्ट हो जाती है क्योंकि उसके आधार घट का नाश हो चुका है कभी नहुष शरीर आदि से सर्पाद भाव की भात परमेश्वर आदि के संकल्प से घट आदि के भी प्रकृत्या पूरवश के ओयों में इस्थित अखिल परिणाम होते ही हैं जैसा कि लोकिक लोगों ने भी कहा है विश्म अप्यम्रतम कश्चिद भवेद मिर्तमवा विश्मी स्वेरत छयेति विश्भी कहीं अम्रत हो जाता है और इस्वर की इक्षा से कह अम्रत भी विश्भी बन जाता है इससे तथा ज्यान के द्वारा पुरिशार्थ की समाप्ति से चित के अत्यंत विले के काल में अनागत शक्ति रूप दुख भी चित के साथ ही नस्ट हो जाता है अतह हेयम दुख मनागतम इस सुत्रोक्त अनागत दुख की हेता भी दुख की रेटा नहीं बन सकेगी दूसरों के मत में अनागत दुख का हान सिध्ध होने से पुरुशार्थ ही नहीं है और इसमें अनागत दुख अभाव वितया नहीं घटेगा पदार्तों की व्याख्या करके समग्ड सूत्रार्थ को कहते हैं यह एतेशु सरवध् teraz है व इवेक भेद ज्ञान होता है यह सूत्र का तात्पर्यार्थ है इस भात अनेको अन्य वैधर्म से धर्मों के अतरिक्त होने से धर्मी को सिद्ध किया है अब उसके नमानने में भाष्षकार बाधक भी कहते हैं यस्यतू जिनके मत में धर्म मात्र ही यह सब है वह निरन्मय हैं उनके मत में भोग नहीं बन सकता धर्म मात्र कहने से छणिकत भी आ जाता है अनेक छण स्थाई होने पर ही छण संबंध रूप धर्मत भी पदार्थ मात्र होगा धर्म मात्र का विवर्ण है निरन्वय निर्धार्मिक धर्मी रहित धर्म धर्मी के निराकरण से आत्मा छणि विज्ञान है यह भी आजाता है तब तो प्रथम पाद में कहे ही दूशन है तस्य भोगा भावह भोग का सिद्ध न होना शेश सुगम है संगत एक धर्मी के अनेक परिणाम धर्म किस प्रकार हो सकते हैं इस शंका के निवानार्थ अगला सूत्र है क्रमान्यत्वं परिणाम क्रमों का भेद परिणाम के भेद में हे तु है व्यांख्या एक क्रम से एक परिणाम होता है एक धर्म से अनेक प्रकार के क्रम होते हैं जितने प्रकार के क्रम होते हैं उतने ही उनके परिणाम होते हैं पिछले उदाहरण के अनुसार मिट्टी के चूड से पिंड पिंड स बरतन बनना बरतन तूटकर कपाल होना कपाल से ठीकरे होना ठीकरे से चूड यह सब क्रम हैं इन्हीं क्रमों के भेद से इनके परिणाम भेद होते हैं जो जिस धर्म के पीछे होता है वह उसका क्रम है जैसे पिंड नस्त होकर वरतन का उत्पन होना इस प्रकार के क्रम से धर् इसी प्रकार लक्षन परिणाम भी क्रम से होता है जैसे बरतन के अनागत भाव का वरतमान मार्ग भाव में आना एक क्रम है इससे वरतमान लक्षन परिणाम होता है पिंड के वरतमान भाव से अतीत भाव में जाना भी एक क्रम है इससे अतीत लक्षन परिणाम होता है अतीत क आपका वरतमान में कोई क्रम नहीं होता जैसे पूर्व सूत्र में बतला चुके हैं इसी प्रकार वरतन के पकनी से पहले चूड होने तक भी जो क्रम प्रतिक्षन होता रहता है उससे अवस्था परिणाम होता रहता है यहां यह भी समझ लेना चाहिए कि धर्म और लक्षन प रकट होता है इसी परिणाम के कारण जो चावल आद सुरक्षित बुखारियों में रखे गए हैं बहुत बर्षों के पश्चात ऐसी दशा में हो जाते हैं कि हाथ लगाने से चूड हो जाते हैं ऐसी दशा उनकी अकस्मात नहीं हुई किन्तु छण छण में क्रम क्रम से होती रही है इसलिए अवस्था परिणामों के क्रम यद्यप प्रत्यक्ष देखने में नहीं आते तथाप अनुमान से जाने जाते हैं इस प्रकार क्रमों के भेद रूप हे तुसे एक धर्मी के अनेक धर्म परिणामों का और धर्मों के तीन प्रकार के लक्षण परिणामों का और वरतमान धर्मों के छण छण में होने वाले असंख्यात अवस्था परिणामों का निश्चे होता है यद्यपी वास्तों में धर्म धर्मी स्वरूप ही होता है तथा धर्म धर्मी के किंचित भेद की अपेक्षा से यह तीन प्रकार के क्रमों का भेद कहा है अर्थात प्त्वी आद्य विकारों से लेकर महतत्त पर्यंत ये सब धर्म धर्मी भाव अपेक्षित हैं वास्तों में यह नियम नहीं है कि यह धर्म है और यह धर्मी है क्योंकि घटादिकों की अपेक्षा से जो मृतिका धर्मी है वह मृतिका भी गंधतनमात्रा का धर्म है गंधतन मात्रा जो अपेक्षा की धर्मी है अहंकार का धर्म है और महतत्त भी जो अहंकार की अपेक्षा से धर्मी है प्रधान मूल प्रकृति का धर्म है इस प्रकार महत्तत परियंत धर्म धर्मी भाव सा पेक्ष है नियत नहीं है वास्तों में निर्पेक्ष तो मुख्य धर्मी प्रधान ही है जो किसी का धर्म नहीं है उस धर्मी के ही ये सब परिणाम हैं ये किंचित भेद को लेकर तीन प्रकार के कहे गए हैं वास्तों में यह एक धर्मी के ही धर्म परिणाम का विस्तार है, यह प्रधान धर्मी ही परिणामी नित्य है, जिस प्रकार बाह्य पदार्थों के अनेक धर्म परिणाम हैं, इसी प्रकार चित्त में भी अनेक प्रकार के धर्म परिणाम हैं, चित्त के धर्म दो प्रकार के है एक परिद्रिष्ट अर्थात अपरोक्ष प्रत्यक्ष रूप दूसरा अव परिद्रिष्ट अर्थात परोक्ष अप्रत्यक्ष रूप प्रमाराद प्रमार विपर्यय विकल्प निद्रा इस्मृत राग द्वेशाद चित्त की वृत्तियां प्रत्यक्ष रूप हैं और नि परिद्रिष्ट साथ हैं जैसा स्री भगवान व्यास जी ने निम्निश्लोक में बतलाया है निरोध धर्म संसकाराह परिणाम अथ जीवनम चेस्ता शक्तिश्च चित तस्य धर्मा दर्शन वर्जिताह निरोध धर्म संसकार परिणाम जीवन चेस्ता शक्त चित के दर्शन व परजित परोक्ष धर्म हैं अर्थात अप्रतक्ष रूप हैं असम प्रज्यात समाध की अवस्था में सब वृत्तियों का निरोध संसकार शेस आगम गम्य है अर्थात केवल योग शास्त से जाना जाता है और अनुमान गम्य है क्योंकि सर्व वृत्तियों के अभाव से परिणाम गम्य हैं। बिना चित्त की चेस्टा से नहीं हो सकता। है वह भी इस तूल-कार्य की ज्यान से अनुमेय है। अर्थात। इस तूल-्राग-द्वेशादी को देखकर सुख्म-्राग-द्वेशादी अनुमान किया जाता है। इस प्रकार उपर्युक्त सातों चित्त के धर्म और प्रत्यक्ष रूप हैं संगति अब यहां से पाद की समाप्तितक सन्यम का विशैं और सन्यम की विभूतियां दिखलाएंगे उन में से पहले तीनों परिणामों में सन्यम और उसकी सिध्य वतलाते हैं परिणामत्रय सन्यमादतीत अनागत ज्यानम तीनों परिणामों के सन्यम करने से भूद और भविश्चत का ज्यान होता है जाख्या पिछले सूत्र में बतलाया गया है कि क्रमों से परिणाम होते हैं इसलिए तीनों कालों में होने वाले संसार के समस्त पदार्थ धर्म लक्षन और अवस्था परिणाम के अंतरगत रहते हैं इसलिए जब योगी किसी वस्तु के इन तीनों परिणामों को लक्ष में रखकर सन्यम करता है तो उसका इन तीनों परिणामों के साख्षात होने से उस वस्तु के सब क्रमों का अर्थात जिस जिस अवस्ता में होकर वह वस्तु इस रूप में पहुँची है और आगे जिस जिस अवस्ता में पहुँचेगी तथा जितने जितने काल में पहुँचेगी सब ज्यान हो जात संगति सन्यम साध्य दूसरी विभूति बतलाते हैं सब्दार्थ प्रत्ययानामित रेत राध्यासाथ संकरस्तत प्रविभाग सन्यमात सर्भभूत रुत ज्यानम शब्द अर्थ और ग्यान के प्रस्पर के अभ्यास से अभेद भासना होता है उनके विभाग में सन्यम करने से सब प्राणियों के शब्द का ग्यान होता है व्याख्या शब्द वाचक जिसको जिवा से उच्चारण करते हैं और कानों से सुनते हैं जैसे गौश शब्द जो वक्ता के वागेंद्रिय में रहता है अर्थात वाच्च जो शब्द से जाना जाता है जैसे दूद देने वाला घास खाने वाला पशुरिशेश गौव जो गोशाला या गोचर आदि में रहता है प्रत्य ग्यान अर्थात विश्याकारचित की जित्ति जो शब्द गौव औ और अर्थ गौ दोनों को मिलाकर इनका ज्ञान कराने वाली है जो स्रोता के मन में रहता है यह तीनों अलग अलग अपणी अपनी सकता रखते हैं और परस्पर भिन्न हैं। गौव शब्द वक्ता के वागेंद्रिय में रहता है गौव अर्थ गोशाला में या गोचर में रहता है और गौव ग्यान स्रोता के मन में रहता है पर निरंतर अभ्यास के कारण तीनों मिले हुए प्रतीत होते हैं इस कारण जब किसी से कहा जाता है कि गौव को घास चारा दे आओ तब वह उस पश्विसेश के पास घास चारा ले जाता है वह इन तीनों में कोई भेद प्रतीत नहीं करता पर यद किसी विदेशी पुरुष से जिसने अभी तक गौ शब्द नहीं सुना है तहा जाए कि गौ को घास चारा दे आओ तब वह इन तीनों के भेदों को वह अनुमान करेगा कि पुरुष घास नहीं खाते हैं इस कारण वह अनुमान से ही शब्द गौ से ही अर्थ गौ और उसके घ्यान को समझने का यत्न करेगा इसी तकार सब प्राड़ी जो शब्द बोलते हैं उसमें शब्द अर्थ और घ्यान तीनों होते हैं योगी को सन् इस स्पूत्र के प्रसंग में भास्यकारों ने इस फोट वाद का बहुत विस्थार से विचार किया है। यह विशेय योग जिग्यासूं के लिए उपयुक्त नहीं है。 इसलिए उसको व्याख्या में छोड़ दिया गया है फिर भी इस विशे से प्रेम रखने वालों के लिए भोज वृत्ति ज्यास भाष्य और वार्तिक का भाषा नुवाद और अंत में इन सबका संचेप विशेश वर्डन रूप में यहां दिये जाते हैं भोज वृत्ति का भाषा नुवाद करणेंद्री से ग्रहन के योग और नियम से इस्थित है क्रम पूर्वा पर भाव जिनका ऐसे जो की नियम से किसी एक अर्थ के बोधक हों वे वर्ण शब्द कहलाते हैं वा क्रम शून्य स्थोट रूप ध्वन से संसकृत जो बुद्ध उससे ग्रहन करने योग शब्द कहलाते हैं दोनों ही प्रकार से यह रूप सुबंत तिंगंत पद रूप और वाक्य रूप सुबंत तिंगंत समुदाय शब्द होता है क्योंकि उन दोनों की ही एक किसी अर्थ के बोधन कराने में शक्त है गोत्वाद जात रूपाद गुण पचनाद क्रिया देवदत्ताद संग्या शब्दों के अर्थ हैं ज्यान अर्थात विश्याकार से परिणत बुद्ध वृत्त का नाम प्रत्यय है विवहार कथनाद में शब्द अर्थ प्रत्यय इन तीनों के परस्पर अध्यास से आरोप से वस्तुतह भिन भिन का भी बुद्ध के साथ एका कारता होने से संकर मेल हो जाता है देखिए गो ले आ ऐसा कहने पर गोत जात युक्त से सासना गले का कंबल वाले पिंड रूप अर्थ को उसके कहने वाले शब्द को और उसके ग्यान को बिना भेद के ही पुरुष निश्चत करता है यह भेद नहीं होता कि इस अर्थ का गो शब्द वाचक है गो शब्द का अर्थ है और यह शब्द अर्थ दोनों का ग्राहक ग्यान है जैसे यह कौन अर्थ है कौन यह शब्द है कौन यह ग्यान है ऐसे पूछने पर एक रूप से ही पुरुष उत्तर देता है कि गो है इस्थित है तथा शब्द में वाचकत रूप अर्थ में वाच्यत रूप ग्यान में शब्दार्थ प्रकाशत रूप विभाग है इस विवेद को करके इसमें जो योगी सन्यम करता है उसको सब प्राणियों के अर्थात पश्वपक्षी सरपादिकों के शब्द से ग्यान हो इस विशय में वाक इंद्रीय वर्णों में ही अर्थवती है वर्ण का उच्चारण मात्र ही उसका काम है। उसके अनुसंहार की बुद्ध एकत्ट के आपादन की बुद्ध से निर्गाह्य है क्योंकि वर्णों को बुद्ध से इकठे करके पद का ग्रहन होता है। अतह प्रत्तेक अपद स्वरूप कहे जाते हैं। इस प्रकार बहुत वर्ण क्रम के अनुरोधी अर्थ संकेत से अवच्छिन संकेती कृत अर्थ मात्र के वाचक हैं। इतने ये वर्ण सरबा भिधान शक्त से परिवृत हैं। गकार, अवकार और विसरजनी सासनाना दिमान अर्थ गौपशु को द्योतित करते हैं। जो अर्थ संकेत से अवच्छिन हैं, जिनका ध्वनिक्रम उपसंग्रित है, उन वर्णों का जो एक बुद्ध निर्भास है, वह पद वाचक है, वाचका सांकेतिक है। वह एक पद, एक बुद्ध विशय, एक प्रयत्न से आक्षिप्त, अभाग, अक्रम, अवर्ण, बौध, अंत्यवर्ण के प्रत्य के व्यापार से, उपस्थापित, दूसरे पर प्रतिपादन की इच्छा से, अभिधान करताओं से, अभिधी यमान और स्रोताओं से, अम प्रतिपत्य से प्रतीत होता है, उसका संकेत बुद्ध से प्रविभाग है, कि इतने वर्णों का इस प्रकार का अनुसंहार एक अर्थ का वाचक है। अर्थ और प्रत्य इतरेतर अध्यास से संकीन रहते हैं गौ अर्थ है गौ शब्द है गौ ग्यान है जो इनके विभागों का ज्याता है वह सर्ववित है सब पदों में वाक्य की शक्ति होती है व्रिक्ष इतना कहने पर अस्ति है क्रिया स्वैंग भासने लगती है क्योंकि पदार्थ सत्ता रहित नहीं रहा करता तथा क्रिया भी असाधन कारक रहित नहीं हुआ करती तथा पचत पकाता है यह कहने पर सब कारकों का अध्याहार होता है चैत्र करता अगन कर्म तंडूल करन का कतं तो अनुवाद मात्र होता है वाक्यार्थ में पदों की रचना देखी जाती है उससे पद का विभाग करके त्रिया वाचक है या कारक वाचक है यह व्याख्या करनी चाहिए अन्यता यह दिवाक्य में पदार्थ की अविव्यक्ति नौ हो तो भवत है अश्व, अज, पय, घोड़ा, बकरी, दूध, इत्याद में नाम और आख्यात के समान रूप होने से क्रिया और कारक में अनिर ग्यात की व्याख्या कैसे की जा सकती है उन शब्द अर्थ और प्रत्यों का विभाग है जैसे की स्वेतते प्रासादह महल सफेद होता है यह क्रिया का अर्थ है स्वेतत प्रासादह महल सफेद है यह कारक का अर्थ है शब्द क्रिया और कारक रूप है उस शब्द का अर्थ प्रत्य ज्यान है क्योंकि सो अयम वह यह इस एकाकार ही प्रत्य संकेत है जो श्वेत अर्थ है वह स्वेत शब्द और स्वेत प्रत्य ज्यान का आलंबनी भूत है विशे है वही स्वेत अर्थ अपनी अवस्थाओं से विक्रत होता हुआ न तो शब्द के साथ रहता है और न प्रत्य ज्यान के साथ रहता है ऐसे ही शब्द और प्रत्य भी विक्रत होते हुए एक दूसरे के साथ नहीं रहते शब्द अन्य प्रकार का है अर्थ अन्य भाति का और प्रत्य इनसे भी बिलक्षन है इस प्रकार से इनका विभाग है। इस भात उनके विभाग में सन्यम करने से योगी को सब प्राणियों के शब्द का ज्ञान होता है। विज्ञान भिक्चुके योगवार्तिक का भाशा नुवाद सूत्र सतरह सन्यमांतर की सिद्ध को कहते हैं। गौ इत्यादी शब्द हैं, गौ इत्यादी अर्थ है, गौ इत्यादी प्रत्य ज्ञान है। इनके वक्षमार संकेत रूप, अध्यास से संकर, विवेक का अग्रहन होता है। वास्तों में इनका भेद है अतह उनके प्रविभाग में भेद में सन्यम द्वारा साक्षात करने पर सर्वधूतों के शब्दों का ज्यान होता है यह काम इस अर्थ को समझ कर इन शब्दों से कहता है यद्यप साक्षात क्रते सत यह पाठ सूत्र में नहीं है तो भी संसकार साक्षात करनात इस उत्तर सूत्र में साक्षात कार परियंत ही सन्यम की सिद्ध कही है अतह सरवत्र सूत्रों में सन्यम की साक्षात कार द्वारा ही व्याख्या करनी चाहिए इसलिए भाशिकार भी अनेक सूत्रों में द्रिग दर्शनार्थ साच्छातकार परियंत ही सन्यम की व्याख्या करेंगे तीन प्रकार के ही शब्दों के साथ अर्थ और प्रत्ययों का और उन शब्दों के अन्योन संकर को दर्शाने के लिए पहले शब्दों के ही तीन प्रकार भासिकार लिखते हैं तत्र वागीत, तत्र शब्द के मध्य में वागींद्री वर्णों में ही प्रयोजन वाली है, वागींद्री जन्य शब्द वर्ण ही हैं, स्रिंग आदि शब्द और वाचक पद वागींद्री जन्य नहीं हैं, उरह चाती आदि स्थानों में उत्पद्यमान शब्द वर्ण ह अस्टव स्थाना निवर्णाना मुरह कंठः शिरस्तथा जिहुआ मूलम्च दंताश्च नासिको स्थवच तालुच उर्खंठ शिर जिहुआ मूल दंत नासिका ओस्थ और तालू वर्णों के उच्चारण के ये आठ स्थान हैं इस स्मर्ण से वागिंद्रीय की शरीर से बाहर वृत्य व्यापार नहीं है अतह स्रोत्र ग्राहय वक्षमार शब्द तदंतर स्रोत्र बुद्ध ग्राहय वाचक शब्द वागिंद्रीय के कार्य नहीं हैं क्योंकि स्रोता के स्रोत देश में वक्ता की वागिंद्रीय का संबं बांतर को कहते हैं शोत्रम्चीत वागिंद्रीयद्वारा शंक आधि में अभियत उदान वायू का परिणाम भेद ध्वनि है जिस परिणाम से उदान वायू वक्ता की देह से उठकर शब्द धारा को उतपन्न करता हुआ स्रोता के स्रोत्र को प्राप्त होता है उस ध्वनिका परिणाम भूत वर्णा वर्ण साधारन गनाद नामक शब्द सामान में ही स्रोत्र इंद्रिय का विशे होता है ध्वनिका अपरिणाम भूत वाचक पद स्रोत्र इंद्रिय का विशे नहीं होता वह शब्द वर्ण जाति वाला होने से वर्ण कहलाता है तृतिय शब्द को कहते हैं पदे पुनर्दान संहार बुद्धि निर्ग्राह्यमिति तथा प्रतीत सिध्ध नाद नामक गारकादि वर्णों का प्रतेक पद है ऐसा प्रतेक को ग्रहन करके अनुप पीछे जो बुद्धि संहार करती है एकत्य का संपादन करती है गौह यह एक पद है इस भात उस बुद्धि से निर्ग्राहय वर्णों से अतिरिक्त अखंड एक काल में उत्पद्यमान वक्षमाड स्थोट नामक पद है इस प्रकार यह तृतिय शब्द अंतह करण से ही ग्राहय है अंतह करण का ही विशय है उस पद क को ही यदि स्रोत्रेंद्रीय से ग्राहय माने तो अंतह करण निष्ठ अनुसंहार बुद्ध को भिन अधिकरण में होते हुए हे तुमानना होगा और वह अयुक्त है क्योंकि प्रत्या सत्य में समाना अधिकरण को ही लागव है अनुसंहार बुद्ध भी स्रोत्राद की ही ह यह नहीं कह सकते क्योंकि यह असंभव है। उनको अंतह करण की सहकारिता ही उचित है, अतह स्मृत वर्णों की आनुपूर्वी का मन से ही ग्रहन हो सकता है, यह भाव है, शंका, क्यों जी, इस फोट नामक शब्द किस प्रकार का है, और उसका कारण क्या है, तथा उसमें प्रमाण क्या है, समाधान अत्रोच्चते जैसे बीज अनकुर आद अनेक अवस्थाओं में इस्थित व्रिक्ष धर्मी, उन क्रमिक अवस्थाओं से अतिरिक्त पल्लव आद रूप अशेश अवस्था से व्यक्त होता है, कि यह आम्र व्रिक्ष है, दूसरा व्रिक्ष नहीं है, वह से भिन्न अभिन्न है क्योंकि उसमें भेद और अभेद दोनों का अनुभव होता है ऐसे ही गकार अवकाराद अनेक अवस्था वाला गौ इत्याद अखंड स्थोट शब्द क्रमिक गकाराद अवस्थाओं से अतिरिक्त आनुपूर्वी विशेस विशिस्ट विसरजनी आद रूप चरम अवस्था से व्यक्त होता है कि यह गौ है यह पद गौ है इत्याद रूप से व्यक्त नहीं होता वह स्थोट पद गकाराद वर्णों से भिन्न और अभिन्न है क्योंकि उसमें भेद और अभेद दोनों का अनुभव होता है और वह पद नामक शब्द अर्थ क इस फुट साफ प्रकट करने से इस फोट कहलाता है इस फोट शब्द का कारण एक प्रयत्न जन्य ध्वन विशेस है प्रयत्न भेद से उच्चारण में व्यवधान होने पर एक पद व्यवहार नहीं हो सकता गौह यह एक पद है यह व्यवहार इस फोट में प्रमाण है तेक वन्ड से उत्पद्यमान अर्थ प्रत्य का हेतुत्व इस फोर्ट में प्रमाड है। उच्छेद हो जाएगा क्योंकि दोनों दशा में युक्ति समान है। इसलिए अर्थ को उपस्थित ना करके अर्थ को बिना प्रकट किये ही आबिर भूत होकर ही छण भर में तिरो भूत हो जाते हैं। इसलिए प्रत्यक को अविबे की अपदस्वरूप कहते हैं। श्वरूप पद के ग्रहन से अवस्था और अवस्था वाले के अभेद से वर्णों के पदत्त का निराकरण नहीं किया है। शंका यदि वर्ण पदस्वरूप नहीं है तो लोग इतने वर्ण क्रम विशेश से युक्त इस अर्थ के वाचक हैं। ऐसा संकेत किस प्रकार कर लेते हैं। समाधान वर्णाह पुनरित्याद यहां से लेकर संकेत्यते इस परियंत वाक्य से समाधान निकलता है। उसका अर्थ यह है यद्द वर्ण पदसे भिन्न हैं तथापि अवस्था और अवस्था वाले के अभेद की भी सक्ता है। अभेद भी है अतह एक एक भी वेंड पद रूप हैं, पद से अभिन्न हैं। बीज और अंकुर व्रिक्ष से अभिन होते हैं इसलिए पद रूप से सर्व पदार्थों के अभिधान की योग्यता से संपन्न होते हैं इसमें हे तु कहते हैं सहकारी पद भाव से सहकारी जो वर्णांतर उनका प्रतियोगी संबंधी होने से अनंत पद रूपता को प्राप्त की भात अपान होता है बन जाता है यहां इव शब्द का प्रयोग भाशकार ने वैश रूप की योग्यता मात्र के प्रतिपादन के लिए किया है वैश रूप का प्रकार कहते हैं पूर्ब गकार उत्तर और इस वर्ण द्वय के साथ गण इत्यादी पद से व्याबृत होता है प्रथक होता है उत्तर विसरजनी पूर्ब गव इन वर्ण द्वय से गव इत्यादी पदों से व्याबृत होकर प्रथक होकर विशेश गव इस अखंड स्फोर्ट पद से तारतम्य से अभेद रूप से अवस्थापित होता है इस हेतु से इस प्रकार के क्रमा नुरोधी बहुत से वर्ण आनुपूर्वी विशेश की अपेक्छा रखने वाले पद के अभेद से अर्थ संकेत से अवचिन युक्त नियमित होकर सर्व अभिधान में समर्थ भी इतने इतने संक्या वाले ये गकाराद गव को ही अवस् संकेत किया जाता है यह भास्य का अन्वय है उसमें हेतु है वाच्यस्य वाचक मित पद ही वाच्य का वाचक है उपस्थापक है वाच्य को कहने वाला है अन्य का अन्य रूप से संकेत में हेतु है एते शाम से लेकर निभासह तक जो पद नामक बुद्ध मात्र गाहे अर् जिन उस प्रकार के वर्णों की है वह एक है अभिन्य है यह पद के स्वरूप का कथन किया है वाक्यार्थ समाप्त हुआ भाव यह है कि जैसे मिले हुए दो कपाल जल लाने के हेत होते हैं यह अविवेक से बालकों के लिए कहा जाए क्योंकि पट से घट को प्रथक करने वाल अन्य असंभव है उससे बालक कपाल के अविवेक से घट को ही जल लाने का हेतु समस्ता है ऐसे ही इस फोट आंतर के व्यावरतन के लिए वर्णों के अविवेक से ही इस फोट में संकेत का उपदेश और संकेत का ग्रहन होता है अतह वर्णों में संकेतता की अनुपपत्त असिद्ध नहीं है, त्रिविध शब्द को दर्शाकर अब उनमें से संकेत के कारण का प्रतिपादन करते हैं, तदेक मित प्रतीयते इसके साथ अन्वय है, अर्थ यह है, एध्य पिवहपद, इस फोट नामक एक ही है, वर्णों के समान अनेक नहीं है, और एकत्त में प्रमा प्रयत्न भेद से भी उत्पन्न होते हैं, तथा यह पद अभाग है, निरंश है, वर्ण समूह तो वर्ण के सद्रिश सांश है, तथा यह पद स्फोट अक्रम है, एक काल में ही उत्पद्यमान है, वर्णों के समान क्रम से उत्पन्न नहीं होता, अतह इन हेत्यों से पद स् भिन्न है किंग्च इसफोर्ट बॉध्ध है बुद्धिमात्र से ग्राहय है तथा अंत्य वर्ण के प्रत्य रूप व्यापार से व्यक्त होता है वर्ण ऐसे नहीं है तो भी दूसरों के प्रतिपादन की इच्छा से वक्ता के बोले और स्रोता के सुने इस प्रकार के वर्ण में आते हैं वर्णों से भिन्न रूप से व्यवहार में नहीं आते उसमें हेत्व है अनादि वाग व्यवहार की वासनाओं से वशेक्रत लौकिक बुद्ध यहां अभिधीयमानई है इससे पद में वाग इंद्रीय विश्यक वर्णों का अविवेक समझना चाहिए और सु प्रविश्यक सब्द का अविवेक जानना चाहिए इस प्रकार तीन प्रकार के शब्दों के अन्यो न्या भ्यास से संकर को दर्शाया है अब त्रिविध शब्द से अर्थ और प्रत्य के अभ्यास का प्रतिपादन करने के लिए शब्द व्यवहार के संकेत ग्रह मूलक हो को तस्येत उस पद का प्रविभाग विशे की व्यवस्था के संकेत के ग्रहन से ही होता है प्रविभाग को ही कहते हैं एता वता मित इतने वरणों का इस प्रकार का ऐसा आनुपूर्वी वाला अनुसंगार मिलन इस अर्थ का वाचक है उपस्थापक है इस भाति का विभाग होता है एकस्यार्थस्य इस प्रकार का पाठ माने तो उसका अर्थ होता है अर्थ विशेश का संकेत का शब्दार्थ कहते हैं संकेत इस स्वित अभ्यास संकेत करता का आहार आरोप है जिसका अर्थ है आरोपित का अभेद उसे ही का ज्यान पदार्थ का उपस्थाफक होता है उसमें आधुनिकों की कल्पना की व्यावरत के लिए स्मृत्यात्मक पद का प्रयोग है अतह विशय और विशय के अभेद से पाड़िन आद की स्मृत्य है यह भी नहीं कह सकते कि कल्पित अभेद असत से वह असत संकेत कैसे हो सकता है क्योंकि असत ख्याति तो स्विकार ही नहीं है अन्यत्र सत अभेद की अन्यत्र कल्पना होती है अन्यत्र सत रजत की अन्यत्र सी में कलपना होती है अध्यास के संकेतत्व में प्रमाड कहते हैं यो अयंग शब्दह इससे लेकर भवत तक ओमित्ते काक्षरम ब्रम्ह इत्याद शास्त्रों में कंबू गृवाद इमान घटह इत्याद लोक में पद और पदार्थ का अभेद आरोप ही संकेत दिखलाई देता है क्योंकि ओमित्याद के शब्द वाच्यत्यु की लक्षणा में कोई प्रमाड नहीं हैं अत्यव कोषो में अमरा निरजरा देवाह इत्याद शब्द और अर्थ का आरोप्यमार अभेद ही संकेत दिखाई देता है अत्यम इस अनाद अभेद के आरोप से आगामी लोक मंत और अर्थ के अभेद उपासना का उपदेश करते हैं और मेमानसक मंत्रमई देवता कहते हैं जो तो इस शब्द से यह अर्थ जानना चाहिए इस प्रकार की ईश्वर की इक्छा का विशेशक्त दूसरे तंत्रों में लक्षित है वह औप्रमाडिकी है और लक्षना शक्त जै दूसरी बात यह है कि ईश्वर को न जानने वालों को भी शब्दार्थ प्रत्यय देखा जाता है तथा पद और पदार्थ के अभेद से संकेत भी युक्त न हो सकेगा इत्यादि दोश जान लेने चाहिए अब संकेत बुद्ध निमित तक तीनों का संकेत है इसको कहते हैं एव मेव इति इस प्रकार संकेत बुद्ध के कारण से वे तीन प्रकार के शब्द अर्थ और प्रत्यय संकेण और विविक्त हैं उनमें संकेत का ग्रही शब्द और अर्थ का इतरेतर अध्यास है क्योंकि शब्द और अर्थ का तो प्रत्यय के साथ एकाकार होने से अन्यो न्या ध्यास पसिद्ध ही है यह भाव है संकर के आकार को कहते हैं गौरीत या इत वही शब्द आदिका तक्वग्य है अन्य नहीं वर्ड भन पदों को अन्योन्य संकर की भात अब पद वाक्य और उनके अर्थों के संकर से भी शब्द अर्थ और पत्तेयों का संकर दिखलात सर्व पदेश्विति वाक्य की शक्ति पदार्थांतर की सहकार से वाक्य भवन शक्ति है वाक्य बनने की शक्ति है तथा ब्रिक्ष इत्यादी पदों की ब्रिक्षे अस्ति ब्रिक्ष है ब्रिक्ष चलता है ब्रिक्ष चिद्यते ब्रिक्ष कटता है इत्यादी वाक्यों से सं शंकर अविवेक होता है यह भाव है पदों में वाक्य शक्ति का उदार्ण देते हैं ब्रिक्ष इत्युक्त इति ब्रिक्ष ऐसा कहने पर आकांग्छा को पूर्ण करने के लिए योग्यता आद के वश्ट से अस्ति है इसक्रिया का अध्याहार होता है तथा पद में वाक्य क का संकर है यह भाव है शंका शब्द का अध्याहार संभो नहीं है क्योंकि एक ही अर्थ में अनंत शब्दों का प्रयोग होता है और किसी विशेश सब्द का अनुमापक लिंग उपस्थत नहीं है समाधान यह बात नहीं है क्योंकि अपनी इक्षा से स्वैं कल्पित किसी भी आकांग्छा के पूरक शब्द से वक्ता के तात्पर्य विशयक अर्थ का बोध हो सकता है अर्थ विशयस के अनुमान में तो योगिता आकांग्छा तात्परयादिक लिंग हैं ही यही कहते हैं न सत्तामित योगिता के दिखलाने से आकांग्छा तात्पर्य आद भी उदाहरांतर कहते हैं तथा नहीत असाधन कारक रहित कोई क्रिया नहीं होती पचत कहने पर सब कारकों का आक्षेप अर्थात अनुमान होता है शंका यह बात है तो कारक वाचक पदों का कहीं भी प्रयोग नहीं होगा समाधान नियमाय इत कारक वाचक पदों का नियम के लिए अनुबाद होता है योग गिता आदि से सरवत्र विशेश अर्थ का अनुमान संभो नहीं है अतह अनुमति कारकों का भी सामान्य से नियमार्थ दूसरी कारकों से गाबृति प्रथक करने के लिए प्रयोग होता है चैत्रो अग्निना भजनम इत्यादि पदों से चैत्र अग्नि भजन इस करता करण कर्म का अनुबाद है अतह अध्याहार के बिना भी अर्थ के अभेद निमित्तिक पद और वाक्य के संकर को दिखलाते हैं दिश्चस्चेति छंदो अधीते छंद पढ़ता है इस वाक्य के अर्थ में स्रोत्रीय इस पद की तथा प्राणान धारयत प्राणों को धारण करता है इस वाक्य के अर्थ में जीवति इस पद का वचन है कथन है जन्मना ब्राम्हडो गेयह संसकार द्विज उच्यते विद्ययायाति विप्रत्पम त्रिभीय स्रोत्रीय उच्यते जन्म से ब्राम्हड जानना चाहिए और संसकार यग्यो पवीत संसकार से द्विज कहा जाता है विद्या से विप्रत्व को पाता है और तीनों से जन्म स संसकार और विद्या वेद विद्या से स्रोत्रिय कहलाता है इस स्मृति प्रमाण से और जीव बल प्राण धारयोह उस अनुशासन से साधुपाठ प्रमाण से शंका यदि वाक्यार्थ की सिद्ध पद से भी होती है तो गुरुतरस्य छंदो अधीते इस वाक्य का वचन कभी भी न होगा समाधान तत्र वाक्य इति उस वाक्य में पद के अर्थ की अविव्यक्त होती है उससे पद का विभाग करके क्रिया वाचक है या कारक वाचक है विवरण करना चाहिए अतह पद और वाक्य के संकर से संशय के स्थल में पद का वाक्य से विवरण करना चाहिए प्रसंग से कहते हैं टत्र इति क्योंकि वाक्यार्थ में भी पद रचना होती है अतह संदेह स्थल में पद का अंश भेदों के द्वारा वाक्य से विवरण करना चाहिए। व्याकरण न होने पर अर्थ का बोध न होने से वाक्य का व्यवहार ही व्यर्थ हो जाएगा। इसलिए कहते हैं अन्यथेति भवत यह प्रयोग करने पर नाम और आख्यात के समान रूप होने से भवत घटह भवत भिच्छाम देही इन दो अर्थों में संदेह होने पर अन्वधारित पद का किस प्रकार किस प्रयोजन से क्रिया या कारक में विवरण किया जाए श्रोता क अर्थ का ज्यान असंभव है इसी भात अस्व यह कहने पर गतिमकार शिर घोट को वा चला था या घोड़ा है यह संदेह होता है क्योंकि नाम और आख्यात में समान रूपता है अतह अजापयह यह कहने पर छाग्याह पयह शत्रून पराभा वितवान वा इस अर्थ में हम्देह होता है क्योंकि नाम और आख्यात समान रूप है इस प्रकार अर्थ और प्रत्य गें संकर को दिखलाकर अब प्रभिभाग को दिखलाते हैं तेशा मित्याद से उनमे से पहले शब्द का भेद होने पर भी अर्थ और प्रत्य के अभेद से शब्द और अर्थ के भेद को दिखलाते हैं स्वेतते इस से लेकर प्रत्यष इस तक के स्वेतते प्रासादह यह क्रिया का अर्थ है शब्द क्रिया कारक रूप है उस शब्द का अर्थ और प्रत्य ग्यान होता है यह भाष्ण है क्रिया से साध्य रूप है अर्थ जिसका वह क्रिया का अर्थ है स्वेतते यह उसका शब्द है तथा कारकह सिद्ध रूप है अर्थ जिसका वह कारकार्थ है स्वेतत यह उसका शब्द है ये शब्द भिन्न है इनका अर्थ क्रिया कारक रूप स्वेत गुण मात्र एक ही है इसी प्रकार प्रत्य भी जानना चाहिए, क्रियाकार कात्मक गुणाकार है, इसमें प्रमाण पूछते हैं, कस्मात इत्य किस प्रकार उत्तर देते हैं, सोय मित्य भी संबंधाद यह वही है, इस संबंध से क्रियाकार कात्मक गुणाकार है, स्वेतन जो क्रिया है, वही यह स्वेतर रूपकारक गुण है, और जो स्वेतते इससे स्वेताकार प्रत्य है, वही प्रत्य स्वेतह, इस शब्द से भी स्वेताकार प्रत्य ही अभेद क प्रत्य विग्या से होता है शब्द और अर्थ के अभेद से संकेत कैसे होता है इस विशय में कहते हैं एकाकार इति एकाकार आरोप रूप प्रत्य ही संकेत से आरोपित के अभेद में ही संकेत है पारमार्थिक अभेद रूप में संकेत नहीं है शंका, सब्द और अर्थ के अभेद प्रत्यय से प्रत्य भिग्या का ही बाध क्यों नहीं हो जाता समाधान, तत्प्राह यस्त्वित जो स्वेत अर्थ है वह शब्द और प्रत्यय ज्ञान का विशय होने से अपनी शब्द आदि से भिन नई पुरानी अवस्थाओं से विक्रय मार होने से शब्द और प्रत्य के सहगत साथ नहीं रहता काल से काल रूप अधिकर्ण से भिन होने से सहचार नहीं रहता ऐसे ही देश से भी सहचार नहीं रहता क्योंकि शब्द का अधिकर्ण आकाश है और प्रत्य ज्यान का अधिकर्ण बुद्ध है और अर्थ स्वेत गुनाद प्रासाद आदि में रहते हैं यह भाव है एव मिति इस प्रकार शब्द भी अपनी अवस्थाओं से विक्रिमार अर्थ और बुद्ध का भी सहचारी नहीं है इस प्रकार प्रत्य ज्यान भी शब्द और अर्थ का सहचारी नहीं रहता उपसंधार करते हैं इत्यन्यथे इति अन्यथा शब्द है अन्यथा अर्थ है और अन्यथा प्रत्य है यह विभाग है सूत्र के अर्थ का उपसंधार करते हैं इवन तत्प्रविभागे इति इस प्रकार उनके विभाग में सन्यम करने से योगी को सब भूतों के शब्द का ज्यान होता है इस प्रकार मनुष्य के विशय में शब्द अर्थ और प्रत्ययों में जो प्रविभाग है उसमें सन्यम करने से साक्षात परियंत सन्यम करने से सब भूतों के शब्द उसके अर्थ और प्रत्यय ज्यान को योगी जान लेता है क्योंकि योगज धर्म अचिंत शक्तिवाला है सौ सद्रिश थल देना धर्मों का स्वाभाविक है हमारे सद्रिशों को शब्द अर्थ और प्रत्य के भेद का साक्षातकार होने पर भी उस साक्षातकार के सन्यम जन्य नौ होने के कारण सब भूतों के शब्द का ग्यान नहीं होता सन्यम की ही यह सिद्ध है ऐसे ही अगले सूत्रों में भी यथा स्थल यही समाधान है विशेश वर्णन सूत्र सत्रह शब्द तीन प्रकार का है वर्णात्मक को गो आद जो वाणी रूप इंद्रिय से उतपन्य होता है भन्यात्मक वा नादात्मक शंक आदिका शब्द यह प्रयत्न प्रेरित उदान वायु का परिणाम विशेश है यही शब्दों की धारा को उत्पन करता हुआ स्रोता के स्रोत्र इंद्रिय तक जाता है इसफोट नामक शब्द इसफुट तर्थोस मादित इसफोटह यह अर्थ का बोधक और केवल बुद्ध से ग्रहीत होता है निरवयव नित्य और निस्क्रम है वर्ड शीग्र उत्पन होकर नस्ट हो जाते हैं इनका मेल नहीं हो सकता क्योंकि गौ यहां पर गकारों चारण के समय में आवकार नहीं और आवकार के उच्चारण के समय में गकार नहीं इत्याद मेल न होने पर भी वर्डों के संसकार और उन संसकारों से इस्मृति होती है अंतिम वर्ड जैसे पचति में इकार इस फोट का व्यंजक है यद इसे न माना जाए तो गौह यह एक पद है ऐ इसा व्यवहार नहीं हो सकता, क्योंकि एकता को ग्रहन करने वाली बुद्ध न वर्णों में जो विनाशी है, हो सकती है, और न स्पोर्ट बोधक, धन में, यह स्पोर्ट नामक शब्द दो प्रकार का है, पद स्पोर्ट और वाक के स्पोर्ट, इस्फोर्ट का विशय नागेश कृत मंजूशा और वयाकरण भूशन में विस्तृत रूप से लिखा है वयाकरण अचार्य और योगा अचार्य इनका इस्फोर्ट विशय में एकमत है नयाईक शब्द मात को अनित्य मानते हैं मिमानसक शब्दों को नित्य मानते हैं, उत्तर मिमानसक वेदानती शब्दों को आप एक्षिक नित्य मानते हैं, ये सब स्फोर्ट वादी नहीं है। इस फोट का बड़ा शास्तार्थ है इन तीनों अर्थात शब्द अर्थ और ज्यान का परस्पर अध्यास भिन्नों से अभिन्य बुद्ध होता है आरोप को अर्थात अन्य में अन्य बुद्ध करने को अध्यास कहते हैं इन शब्दों का अर्थ और ज्यान के साथ संकेत रू में योगी चित्त की एक आगरता करता है तब उनका प्रत्यक्षकर वानर कौवे आद की बोली को जान लेता है कि इस अर्थ को लेकर ये बोल रहे हैं योगियों में विचित्र शक्ति होती है धारणा ध्यान और समाध की बड़ी महिमा है साधारण लोगों को जो शब्द अर् कहते हैं संसकार साक्षात करणात पूर्वजाति ज्यानम संसकार के साक्षात करने से पुनर जन्म का ज्यान होता है व्याख्या संसकार दो प्रकार के होते हैं एक इस्मृति के बीज रूप से रहते हैं जो इस्मृति और क्लेशों के कारण हैं दूसरे विपाक के कारण वा ये सब संसकार इस जन्म तथा पिछले जन्म में किये हुए कर्मों से बनते हैं और ग्रामों फोन के प्लेट के रिकष्ण के सद्रिश्चित्त में चित्रत रहते हैं। वे परिणाम, चेस्टा, निरोध, शक्त, जीवन और धर्म की भात और परिद्रिष्ट चित्त के धर्म हैं, उनमें सन्यम करने से योगी को उनका साच्छात हो जाता है, इससे उसको जिस देश, काल और जिस निमित्तों से वे संसकार बने हैं, सब स्मर्ण हो जाते हैं, यही पूर्वजन्म ज्यान है, योगीयों के अतरिक्त, बहुत से शुद्ध संसकार वाले बालक भी अपने पूर्वजन्म का हाल बतला देते हैं, जिस प्रकार संसकारों के साच्छात करने से अपने पूर्वजन्म का ज्यान होता है, इसी प्रकार दूसरे के संसकारों के साच् सचाथ करने से ज्यान हो जाता है टिपड़ी सूत्र अठारह पूर्वोक्त अर्थ में सद्धा उठपन करने के लिए भाश्यकारों ने आवट्ट नामक योगी स्वर का योगी राज जैगिशव्व के साथ संबाद उपन्यस्त किया है उसका यहां निरूपन किया जाता है भ कलपों में व्यतीत हुए अपने जन्म परिणाम परंपरा का अनुभव करते हुए विवेक जन ज्यान संपन्द थे और योगी राज भगवान आवट्ट के संबंद में कहा जाता है कि योग बल से स्वेक्छामय दिव्व्विग्रहों को धारन करके विचरते थे किसी समय इन दोनों योगियों का संगम हो गया तब आवट्ट ने जैगिशब्ज से यह बात पूछी कि दस महा कलपों में देव मनुस्याद योनियों में उत्पन होते हुए आपने जो अनेक प्रकार के नरक तिर्यग योनियों में और गर्भ में दुखों का अनुभव किया है वह सब आपको परिग्यात है क्योंकि स्वक्ष और अनभिभूत बुद्ध सत्व होने के कारण आपके सारे पूर्व जन्मों का ज्यान है इसलिए आप यह बतलाएं कि दस महा कलपों में जो आपने अनेक प्रकार के जन्म धारण किये हैं उन जन्मों में आपने सुख और दु दुख है वा दुख बहुल तब जैगिशव ने बतलाया कि इन दस महा कलपों में अनेक प्रकार के नरग तिर्यक योनियों में दुखों का अनुभ उकरते हुए बारंबार देव और मनुस्याद योनियों में उतपन होते हुए मैंने जो अनुभव किया है उन सब को दुख रूप ही जानता हूँ अर्थात विशे सुख दुख रूप होने से संसार दुख बहुल ही है सुख बहुल नहीं आवट्य मुन्य ने फिर पूछा हे जैगिशब्य मुने दिर्गाय वाले जो आपको प्रधान वशित और अनुत्तम संतोष सुख का लाब हुआ है क्या वह भी दुख पक्ष में निच्छत है तब भगवान जैगिशब्य ने कहा हे आवट्य मुने विशे सुख की अपेक्षा से ही यह संतोष सुख अनुत्तम कहा जाता है कईवल्य की अपेक्षा से तो यह दुख रूप ही है क्योंकि संतोष बुद्ध सत्त का ही धर्म है और जो जो बुद्ध का धर्म है वह सब त्रिगुनात्मक प्रत्य होने से हेय अपक्ष में पतित है अर्थात बुद्ध का धर्म होने से संतोष भी सुख स्वरूप नहीं है सूत्रकार ने संतोसादानुत्तम सुखलाभः इस सूत्र से संतोष को जो अनुत्तम सुख का हेत कहा है उसका तातपर यह है कि रज्य के सद्रिश पुरुसों को बांधने वाली जो दुख स्वरूप त्रिशना तंतु है उस त्रिशना तंतु रूप दुख का संतोष से ना सरवान पूल संतोष सुख को उत्तम कहा है कईवल्ल की अपेक्छा से तो यह सब दुख रूप ही है पत्ययस्य परचित ग्यानम दूसरे के चित की वृत्त के साख्षात करने से दूसरे के चित का ज्यान होता है। जब योगी किसी के चेहरे तथा नेत्राद की आकरत देखकर उसके चित की वृत्त में सन्यम करता है तो उसको उस चित का साख्षात हो जाता है। इससे उसको ज्यान हो जाता है कि इस समय उस दूसरे के चित की वृत्ति में सन्यम करने से यह चित चित मात्र प्रत्यक्ष होता है अथमा सौ विशय सहित इसका उत्तर देते हैं पर वह दूसरे का चित अपने विशय सहित साक्षात नहीं होता क्योंकि वह विशय सहित चित उसका सन्यम का विशय नहीं है व्याख्या पिछले सूत्र में दूसरे के चित्त की वृत्ति में सन्यम करना बतलाया है इससे इतना ही ग्यान हो सकता है कि चित्त राग द्वेशाद इसे युक्त है अथमा वीद राग है राग द्वेश आदि का विशे ग्यान नहीं होता कि किस विशे में राग है किस विशे में द्वेश है इत्यादि क्योंकि ये उस सन्यम के विशे न थे सन्यम द्वारा उसी का साक्षात होता है जो उसका विशे है और सन्यम का विशे वही होता है जिसको किसी न किसी प्रकार स से पहले जान लिया है बाहरी चिन्यों अर्थात नेत्र अथुमा चेहरे की आकरति से केवल राग द्वेशाद जाने जा सकते हैं न कि राग द्वेशाद के विशय इसलिए वे सालंबन्चित के सन्यम के विशय नहीं बन सकते यदि राग द्वेशाद आप ध्यांतर लिंगो द्वारा सन्यम किया जावे तो उनके विशय का भी अर्थात सालंबन जित्त का भी ज्ञान हो सकता है टिपड़ी विज्ञान भीक्षु ने इस सूत्र को भाष्य मानकर उन्नीसमें सूत्र में ही समलित कर दिया है भोज और वाचस्तति मिश्र ने इसको अलग सूत्र माना है इस से दूसरे के आँखों के प्रकाश से रोगी के शरीर का संनिकर्श नव होने के कारण योगी के शरीर का अंतरधान छिप जाना हो जाता है व्याख्य चक्छु ग्रहन शक्त है और रूप ग्राहय शक्त है इन दोनों शक्तियों के सन्योग से ही देखने का काम होता है इन दोनों में से किसी एक की शक्त के रुख जाने से देखने का कार्य बंद हो जाता है योगी सन्यम द्वारा शरीर के रूप की ग्राहय शक्त को रोक देता है उस कारण चक्छु की ग्रहन शक्ति होते हुए भी दूसरे पुरुष उसके शरीर को नहीं देख सकते यह उस योगी का अंतरधान अर्थात छिप जाना है इसी प्रकार शब्द, स्परश, रस और गंध में सन्यम करने से उस उसकी ग्राह शक्ति रुक जाती है और उनके वरतमान रहते हुए भी वे अपने विशय करने वाली इंद्रियों से ग्रहन नहीं किये जा सकते सोप क्रमम निरूप क्रमम चकर्म तत सन्यमाद पारंत ज्यान मरिस्ते भ्योवा कर्म सोप क्रम और निरूप क्रम दो प्रकार के होते हैं उनमें सन्यम करने से मृत्त का ज्यान होता है अथमा अरिस्तों से मृत्त का ज्यान होता है व्याख्या आयु नियत करने वाले पूर् जन्म के कर्म दो प्रकार के होते हैं एक सोप क्रम अर्थात वे कर्म जो आयु समाप्त करने का काम पूरे वेग से कर रहे हैं जिनका बहुत सा फल हो गया है और कुछ शेश हैं दूसरे निरूप क्रम अर्थात वे कर्म जो मंद वेग वाले हैं जिन्होंने आयु भोगने का कार्य अभी तक आरंभ नहीं किया है जैसे गीला वस्त्र गरम देश में विस्तार पूर्वक फैलाया हुआ शीग्र ही सूख जाता है अथमा जैसे सुस्क त्रिणों के उपर फेकी हुई अगनी चारों और वायु से युक्त होकर शीग्र ही त्रिणों को जला देती है वैसे ही शीग्र फल करने वाले सोप क्रम कर्म हैं और जैसे वही गीला वस्त्र एकठा लपेट कर शीत देश में रखा हुआ देर से सूखता है अथमा जैसे हरित त्रिणों पर फेकी हुई अगनी वायु रहित इस्थान को कहते हैं इन दोनों कर्मों के सन्योग करने से उनका साच्छात हो जाने पर योगी को संशय रहित यह ज्यान हो जाता है कि आयु कितनी शेस रही है किस काल और किस देश में शरीर का वियोग होगा अथमा अरिस्टों से अर्थात उल्टे चिन्हों से जो मृत्य के बतलाने वाले हैं अपनी मृत्य का ज्यान हो जाता है अरिस्ट तीन प्रकार के हैं आध्यात्मिक अब्ध्यास होते हुए भी कानों को बंद करने पर अंदर की ध्वनिका न सुनाई देना अथमा आखों को हाथों से दबाने पर भी जोदिके कनकों का न दिखलाई देना आध्य आकाश के नक्षत्र तारा आधिका उल्टा पुल्टा दिखाई देना इन अरिस्टों को देखने से मृत्य के निकट होने का ज्यान होता है इसी प्रकार प्रकृत का बदल जाना अर्थात उदार का क्रिपन और क्रिपन का उदार हो जाना इत्याद तथा विपरीत ज्यान क जैसे धर्म को अधर्म, अधर्म को धर्म, मनुस्य लोक को स्वर्ग लोक और स्वर्ग लोक को मनुस्य लोक समझना इत्यादी भी अरिस्ट अर्थात सन्निहित मरण के चिन्न हैं। अयोगियों को साधारन रीति से और सन्शय आत्मक ज्यान होता है। योगियों को सन्शय रहित प्रत्यक्ष के तुल्य देश और काल सहित मृत्यु का ज्यान होता है। संगत पूर्वोक्त परिक्रम अर्थात चित शुद्ध से हुई सिध्धियों को बतलाते हैं। मेत्रि आदि में सन्यम करने से मेत्री आदि बल प्राप्त होता है पहले पाद के 33 सूत्र में मेत्री, करुणा, मुदिता, उपेक्छा चार भावनाएं बतलाई गई हैं इन में से पहली तीन भावनाओं में साखषात परियंत सन्यम करने से योगी का क्रमा नुसार मैत्री, करुणा, मुदिता बल बढ़ जाता है अर्थात योगी को मैत्री आद ऐसी उतक्रिष्ट हो जाती है कि सबकी मित्रता आद को प्राप्त होता है जब मैत्री में सन्यम करता है तो सब प्राणियों का सुखकारी मित्र बन जाता है करुणा में सन्यम करने से दुखियों के दुख दूर करने की शक्ति आ जाती है मुदिता में सन्यम करने से पक्षपाती नहीं होता चौथा उपेक्षा अर्थात उदासीनता अभावात्मक पदार्थ है इस कारण वह सन्यम का विशे नहीं बन सकता हाथी आदि के बलों में सन्यम करने से हाथी आदि के बल प्राप्त होते हैं जब योगी हाथी सिंह आदि के बल और वायु आदि के वेग में तदाकार होकर साक्षात परियंत सन्यम करता है तो उन जैसे बलों को प्राप्त होता है अर्थात जिसके बल में सन्यम किया जाता है वही बल प्राप्त होता है प्रवृत्या लोकन न्यासात सुक्ष्म व्यवहित विप्रकृस्ट ग्यानम प्रवृत्य के प्रकास डालने से सूख्ष्म व्यवहित और वी प्रकृष्ट वस्तु का ज्यान होता है व्याख्या पहले पाद के 36 सूत्र में बतलाई हुई मन की जोतिश्मती प्रवृत्य के प्रकास को जब योगी सन्यम द्वारा किसी सूख्ष्म इंद्रिया तीत जैसे अद्रिश्य परमाडव आद व्यवहित ढके हुए जैसे भूम के अंदर दबी हुई खाने दीवार की ओट में छिपी हुई वस्तुएं शरीर के अंदर के भाग इत्याद विप्रकृष्ट दूरस्थ वस्तु पर जहां आँख नहीं पहुंचती डालता है तब उनका उसक को प्रत्यक्ष ज्यान हो जाता है जैसे सूर्याद के प्रकाश से घटाद प्रत्यक्ष होते हैं वैसे ही जोतिश्मती के प्रकाश में सूक्ष्म व्यवहित और विप्रकृष्ट वस्तु का ज्यान होता है भूवन ज्यानम सूर्य सन्यमात सूर्य में सन्यम करने से भूवन अर्थात जो विशेस हद वाले स्थान हैं उन सबका यथावत ग्यान होता है। जी ने भी सूर्य के अर्थ सूर्य द्वार से किये हैं तथा मुंडक में भी सूर्य द्वार का वर्ण है। उसको इस विशे के लिए उपयोगी न समझ कर हमने व्याक्षा में छोड़ दिया है। और सूत्र का अर्थ भोजवृत्य के अनुसार किया है। इस भास्य के संबंध में कई एकों का मत है कि यह व्यासकृत नहीं है। इसलिए भोजवृत्य में इसका कोई अन्ष भी नहीं मिलता। इसमें अलंकार रूप से वर्ण की हुई तथा संदेह जनक बहुत सी बातें अस्पस्ट करणिय भी हैं। इन सब बातों के स्पस्टी करण के साथ व्यास भास्य का भाशार्थ देना उचित समझते हैं। व्यास भास्य का भाशा नुवाद सूत चब्विस भूमि आदि साथ लोक। अवीच आदि साथ महा नरक। साथ अधो लोक जो स्थूल भूतों की स्थूलता और तम के तारतम्य से क्रमा नुसार पथवी की तली में माने गए हैं। तथा महा तल, आदि साथ पाताल, साथ जल के बड़े भाग जो प्रथवी की तली में साथ महा नरक संग्यक तत्तेक स्थूल भाग के साथ माने गए हैं। यह भूवन पद का अर्थ है। इनका विन्यास उर्ध्व अधो रूप से पहलाव इस प्रकार है कि अवीची प्रथवी से नीचे सबसे पहला नरक तामसी स्थूल भाग, अवीची के पश्चात, क्रमा नुसार इस्थूलता और तामस आवरण की नियूनता को लेते हुए चेह और इस्थूल भाग हैं, जो सुमेरु हिमाले परवत की प्रिस्थ परियंत जो लोक है वह भूलोक है, और सुमेरु प्रिस्थ से धुरुतारे पोलिस्टार परियंत जो ग्रह नक्षत्र तारों से चित्रित लोक है वह अंतरिक्ष लोक है, यह अंतरिक्ष लोक ही भू वह लोक कहलाता है इससे परे पांच प्रकार के स्वर्ग लोक हैं उनमें भूलोक और अंतरिक्ष लोक से परे जो तीसरा स्वर्ग लोक है वह महिंद्र लोक स्वह लोक कहलाता है चौथा जो महाह लोक है वह प्राजापत्य स्वर्ग कहलाता है इससे आगे जो जनह लोक तपह लोक और सत्य लोक नाम के तीन स्वर्ग हैं वे तीनों ब्रह्म लोक कहे जाते हैं इन पांचों स्वह महह जनह तपह और सत्य लोक को ही जवह लोक कहते हैं इन सब लोकों का संग्रह निम्न स्लोक में है ब्रम्हास्त्रि भूमिको लोकह प्राजापत्यस्ततो महान माहिंद्रस्चस्वरित युक्तो दिवितारा भुविप्रजा जनह तपह सत्यम तीन ब्रम्ह लोक हैं उनसे नीचे महः नाम का प्राजा पत्य लोक हैं उनसे नीचे स्वअनाम का महिंद्र लोक हैं उनसे नीचे प्रजा मनुस्यों का लूख भुलोग हैं जिस प्रकार प्रथवी के ऊपर छह और लोग हैं इसी प्रकार प्रथवी से नीचे चोदह और लोग हैं उनमें सबसे नीचा अवीच नरक है उसके ऊपर महाकाल नरक है जो मिट्टी, कंकड, पाशानाद इसे युक्त है उसके ऊपर अंबरीश नरक है जो जल पूरित है उसके ऊपर रोरो नरक है जो अगनि से भरा हुआ है उसके ऊपर महारोरो नरक है जो वायू से भरा हुआ है उसके ऊपर महासूत्र नरक है जो अंदर से खाली है उसके ऊपर अंधतामिस्र नरक है जो अंधकार से व्याप्त है इन नरकों में वही पुरुष दुख देने वाली दीरग आयू को प्राप्त होते हैं जिनके अपने किये हुए पापकर्मों का दुख भोगना होता है इन नरकों के साथ महातल, रसातल, अतल, सुतल, वितल, तलातल, पाताल ये साथ पाताल है आठमी इनके उपर यह भूम है जिसको वसुमती कहते हैं जो साथ दीपों से युक्त है जिसके मध्य में सुवर्ण में परवत राज सुमेर विराजमान है उस सुमेर परवत राज के चारो दिशाओं में चार स्त्रिंग पहाड की चोटी है उनमें जो पूर्व दिशा में स्त्रिंग है वह रजत मैं है सं दक्षिन दिशा में जो स्रिंग है वह वैदूर्य मड़ी में नीली मड़ी के सद्रिश है जो पश्यम दिशा में स्रिंग है वह स्थटिक मड़ी में जो की प्रतिविंब ग्रहन कर सकती है और जो उत्तर दिशा में स्रिंग है वह सुवर्ण में या सुवर्ण के रंग वाले पुष्प विसेश के वर्ण वाला है वहां वैदूर्य मड़ की प्रभा के संबंध से सुमेरु के दक्षिन भाग में इस्थित आकाश का वर्ण नील कमल के पत्र के सदिश शाम दिखलाई देता है। जिस दिशा का स्रिंग है वैसे ही वर्ण वाला उस दिशा में इस्थित आकाश का भाग दिखलाई देता है। इस सुमेरु परबत के उपर उसके दक्षिन भाग में जम्बू ब्रिक्ष है जिसके नाम से इस द्वीप का नाम जम्बू द्वीप पड़ा है। प्रायह विशे इस देशों में विसेश व्रिक्ष हुआ करते हैं संभव है यह प्रदेश किसी काल में जंबू व्रिक्ष प्रधान देश हो वरतमान समय में जंबू रियाशत संभवतह जंबू द्वीप का अवशेश हो इस सुमेर्य के चारो और सूर्य भ्रमण करता है जिससे यह सरवदा दिन और रात से सन्युक्त रहता है, जब कोई बड़े मोटे बेलन के साथ पतला छोटा बेलन घूमता है, तब वह भी अपना पूरा चक्र करता है, इस दृस्थ से उस पतले बेलन के चारो और बड़े बेलन का चक्र हो जाता है इसी प्रकार जब प्रत्वी सूर्य के चारो ओर घूमती है तो 24 घंटे में सूर्य का भी प्रत्वी के चारो ओर घूमना हो जाता है इस भात सुमेर उपरवत के एक ओर उजाला और दूसरी ओर अंधेरा है उजाला दिन है और अंधेरा रात्र है इसी प्रकार दिन और रात सुमेरु परवत से मिले जैसे मालूम होते हैं सुमेरु के उत्तर दिशा में नील, स्वेत और स्रिंगवान नाम वाले तीन परवत विद्यमान हैं जिनका विस्तार दो दो हजार वर्व योजन है इन परवतों के बीच में जो अवकाश बीच के भाग घांति वैली है उनमें रमड़क हिरेन्यमय उत्तर कुरू, स्रिंगवान के उत्तर में समुद्र परियंत उत्तर कुरू है टामोली ने लिखा है कि चीन के एक प्रदेश का नाम उत्तर कोर है जो की उत्तर कुरू शब्द का अपभन्ष प्रतीत होता है इससे आसपास का समुद्र परियंत प्रदेश उत्तर कुरू प्रतीत होता है नामक तीन वर्ष खंड है जो 900 वर्ष योजन विस्तार वाले हैं निल गिरी मेरू के साथ लगा है निल गिरी के उत्तर में रमडग है पद्व पुरान में इसे रम्यक कहा है स्वेत गिरी के उत्तर में हिरैडिमे है और दक्षिन भाग में तीन परवत निशध हेमकूट वर्ग योजन विस्तार वाले हैं लंका के उत्तर पूर्व सागर तक दिस्तृत हिमगिरी है हिमगिरी के उत्तर हेमकूट है यह भी समुद्र तक पहला हुआ है हेमकूट के उत्तर में निशद वरबत है यह जन्पद शायद बिंध्याचल पर अवस्थित था दमयंती पति न निशद के राजा थे इनके बीच में अवकाश में 9000 वर्ग योजन विस्तार वाले तीन वर्ष खंड हरिवर्ष किमपुर्ष और भारत विद्यमान है संभौत हिमाले के इलावृत प्रदेश और निशद प्रदेश के बीच के प्रदेश को भारत कहा गया हो हरिवर्ष सं थात वानर जाद के राजा सुग्रीव द्वारा कभी शाशत होता हो सुमेरु के पूर्व दिशा में सुमेरु से सन्युक्त मालेवान परवत है मालेवान परवत से समुद्र पर्यंत प्रदेश भद्राश्व नामक है आजकल बर्मा के नीचे एक मलय प्रदेश है संभौत यह प्रदेश उसके उपर का बर्मा प्रदेश माल्यवान हो माल्यवान से लेकर पूर्व की ओर समुद्र परियंत भद्राश्र नामक प्रदेश है वर्मा और मलय के पूर्व की ओर शाम और अनाम इंडो चाइना के प्रदेश संभौत भद्राश्र नामक हैं सुमेरु के दक्षिन में जो उपत्यका अर्थात परवत पाद की उँची भूम है उसे यहां इलावृत कहा गया है पांच हजार वर्ग योजन विस्तार वाले देश में सुमेरु विराजमान है और सुमेरु के चारो ओर पचास वर्ग योजन विस्तार वाला देश है इस प्रकार गोल आकार वाले छार समुद्र से वेस्टित घिरा हुआ है जम्बू दीप से आगे दुगने परिमार वाला शाक दीप है जो अपने से दुगने परिमार वाले वलयाकार इक छुरश एक प्रकार का जल के समुद्र से वेस्टित है भारत में शक जाति ने आक्रमड किया था कास्पियन सागर से पूर्व की और शाकी नाम की एक जाति का निवास है यूरोपी पुरा विदों ने इस्थिर किया है कि वरतमान ताफार, एशियाटिक रूस, साइबेरिया, क्रीमिया, पोलेंड, हंगरी का कुछ हिस्सा, लिथुयानिया, जर्मनी का उत्तरांश, स्वीडन, नारवे, आदिको शाक द्वीप कहा गया है इससे आगे इससे दुगने परिमार वाला कुछ द्वीप है जो अपने से दुगने परिमार वाले वलयाकार मदिरा एक प्रकार का जल के समुद्र से वेस्टित है इससे आगे इससे दुगने परिमार वाले वलयाकार मिस्ट जल के समुद्र से वेस्टित है लोका लोक परवत है इस लोका लोक परवत से परिमार वेस्टित जो साथ समुद्र सहित साथ दुप हैं वे सब मिलकर पचास कोट वर्ग योजन विस्तार वाले हैं वर्तमान समय में पृत्वी का खेत्रफल 19 करोड 65 लाक वर्ग मील तथा घनफल 2 खरव 69 अरव 88 करोड घनमील माना जाता है साथ ही वर्तमान समय में योजन चार कोशों का तथा कोश दो मील के समान माना जाता है यह जो लोका लोक परवत से परिवर्त विश्वंभरा पृत्वी मंडल है वह सब ब्रह्मान्ड के अंतरगत संचिप्त रूप से वर्तमान है और यह ब्रह्मान्ड प्रधान का एक अल्प देश में यह सारा ब्रह्मान्ड विराजमान है इन सब पाताल समुद्र और परवतों में असुर गंधर्व किन्नर किमपुरुष यक्ष राक्षस भुभूत प्रेत पिशाच अपसमारक अपसराएं ब्रम्ह राक्षस कुष्मांड विनायक नाम वाले देव योन व प्रथात राजसी तामसी प्रकृतिवाले प्राणधारी निवास करते हैं और सब द्वीपों में पूण यात्मा देव मनुस्ति निवास करते हैं सुमेरु परवत देवताओं की उद्ध्यान ध्भूमी है वहाँ मिस्त्रवन, नंदनवन, चैतरतवन, सुमानसवन, चारवन हैं. सुमेरु के उपर सुधरमा नामक देव सभा है, सुधरशन नामक पुर है, और वैजयंत नामक प्रासाद देव महल है. यह सब पूर्वोक्त भूलोक कहा जाता है इसके उपर अंतरिक्ष लोक है जिसमें ग्रह, बुद्ध, शुक्र आदि जोकी सूर्य के चारो और भूमते हैं नक्षत्र अस्विनी आदि जिसमें की चंद्रमा गति करता है तारका ग्रहों और नक्षत्रों से भिन अन्यतारे ध्रूव नामक जोत पोलर स्टार के साथ वायू रूप रज्जु से बधे हुए वायू मंडल में इस्थित वायू के नियत संचार से लब्ध संचार वाले होकर ध्रूव के चारो और भ्रमण करते हैं ध्रूव संग्यत जोत मेड़ी कास्ट एक काठ का स्तंब जोकी खलिह जान के मध्य में खड़ा होता है जिसके चारो और बैल भूमते हैं के सद्रिश निश्चल है इसके ऊपर स्वर्ग लोक है जिसको माहंद्र लोक कहते हैं माहंद्र लोक में तृदश अगनिश्वात याम तुशित अपरिनिर्मित वश्वर्ती ये छह देवयों विशेस नि वाले तथा ब्रिंदारक, पूजने योग्य, काम भोगी और ओप पादिक देह वाले बिना माता पिता के दिब शरीर वाले हैं और उत्तम अनकूल अपसराएं इनकी इस्त्रियां हैं इस स्वर्ग लोक से आगे महान नामत स्वर्ग विशेस है जिसको महालोक तथा प्राज योन विशेस काम करते हैं, ये सव देव विशेस महाभूत वशी जिनकी इक्छा मात से महाभूत कार्य रूप में परिनत होते हैं और ध्याना हार बिना अन्नादि के सेवन किये ध्यान मात्र से त्रिप्त और पुष्ट होने वाले तथा सहस्र कल्प आयु वाले हैं, महर ल लोक है, जिसको प्रथम ब्रह्म लोक कहते हैं। जनह लोक में ब्रह्म पुरोहित, ब्रह्म काईक, ब्रह्म महाकाईक और अमर ये चार प्रकार के देवयोन विशेश निवास करते हैं। ये भूत तथा इंद्रियों को स्वाधीन करण शील हैं। जनह लोक से आगे तपो लोक है जिसको दुती ब्रह्मलोक कहते हैं तपो लोक में अभास्वर, महाभास्वर, सत्यमहाभास्वर ये तीन प्रकार के देवयोन विशेष निवास करते हैं जो भूत, इंद्रीय, प्रकृति, अंतह करण इन तीनों को स्वाधीन करण शील हैं और पूर्व से उत्तर-उत्तर दुगने-दुगने आयु वाले हैं ये सभी ध्यानाहार, उर्ध्वरेतश, जिनका वीर्यपात कभी नहीं होता है ये उर्ध्व सत्यादि लोक में आ प्रतिहत ज्ञान वाले और अधर, अवीच, आदि लोक में अनावर्थ्ट ज्ञान वाले, अर्थात सब लोकों को यथार्थ रूप से जानने वाले हैं तपो लोक से आगे सत्य लोक है जिसको तृतिय ब्रह्मलोक कहते हैं इस मुख्य ब्रह्मलोक में अच्चुत शुद्ध निवास सत्याभ संग्या संगी ये चार प्रकार के देवता विशेस निवास करते हैं ये अक्रत भवन न्यास किसी एक नियत ग्रह के अभाव होने से अपने शरीर रूप ग्रह में ही इस्थत होने से स्वव प्रतिस्थत हैं और यथा क्रम से उची-उची इस्थति वाले हैं ये प्रधान अंतह करण को स्वाधीन करण शील और पूरी सर्ग आयु वाले हैं अच्चुत नामक देव विशेस सवितर्क ध्यान जन्य सुख भोगने वाले हैं शुद्ध निवास सविचार ध्यान से त्रिप्त हैं इस प्रकार ये सभी संप्रग्यात समाधि सूत्र सतरह निश्च हैं ये सब मुक्त नहीं हैं किंत त्रलोकी के मध्य में ही प्रतिष्ठत हैं इन पूर्भोक्त सातों लोकों को ही परमार्थ से ब्रह्मलोक जानना चाहिए क्योंकि हिरेण गर्व के लिंग देह से यह सब लोक ब्याप्त है विदेह और प्रकृतलय नामक योगी समाधिपाद सूत उन्निस मोक्षपद कैवल्य पद के तुल्य स्थित में हैं इसलिए वे किसी लोक में निवास करने वाले के साथ नहीं उपन्यास किये गए सूर्य द्वार सुसुम्णा नाडी में सन्यम करके योगी इस भुवन विन्यास के ग्यान को संपादन करे किन्त यह नियम नहीं है कि सूर्य द्वार में सन्यम करने से ही भुवन ग्यान होता है अन्य स्थान में सन्यम करने से भी भुवन ग्यान हो सकता है परंत जब तक भुवन का साथ छातकार न हो जाए तब तक दिन्ह चित्त से सन्यम का अभ्यास करता रहे और बीच बीच में उद्वेग से उपराम न हो जाए उपर्युक्त व्यास भास में बहुत सी बातों का हमने स्पस्ति करण कर दिया है कुछ एक बातें जो पौराणिक विचारों से संबंध रखती हैं उनको हमने वैसाही छोड़ दिया है भूलोक अर्थात प्रत्वी लोक को विशेश रूप से वर्डन किया गया है उसके उपरी भाग को जो साथ दीपों और साथ महासागरों में बिभक्त किया गया है उनका इस समय ठीक ठीक पता चलना कठिन है क्योंकि उस प्राचीन समय से अब तक भूलोक संबंधी बहुत कुछ परिवर्तन हो गया होगा तथा योजन चार कोस को कहते हैं यहां कोस का क्या पैमाना है यह भाष्चकार ने नहीं बतलाया है यह वही हो सकता है जिसके अनुसार भाष्चकार का परिमान पूरा हो सके वरतमान समय के अनुसार साथ द्वीप और साथ महा सागर निम्न प्रकार के हो सकते हैं साथ द्वीप इशिया का दक्षन भाग अर्थाद हिमाले परवत के दक्षन में जो अफगानिस्तान भारत वर्ष वर्मा और स्याम आधि देश हैं इशिया का उत्तर भाग अर्थाद हिमाले परवत के उत्तर में तिब्बत चीन तथा तुर्किस्तान इत्याद यूरोप अफ्रिका उत्तरी अमेरिका दक्षनी अमेरिका भारत वर्ष के दक्षन पूर्ब में जो जावा सुमात्रा और आस्ट्रेलिया आधि द्वीप समू है सात महासागर, हिंद महासागर, प्रशान्त महासागर, अंध महासागर, उत्तर हिम महासागर, दक्षन हिम महासागर, अरब सागर, भूमध्य सागर, सुमेर अर्थाद हिमाले परवत उस समय भी उची कोट के योगियों के तपका स्थान था इस्थूल भूतों की इस्थूलता और तमस के तारतम्य के क्रमा नुसार प्रत्वी के नीचे भाग को साथ अधो लोकों में नरक लोकों के नाम से दिभक्त किया गया है। अंतरिक्ष लोक है जिसके अंतरगत प्रत्वी के अतिरिक्त इस सूर्य मंडल के ध्रूव पर्यंत सारे ग्रह नक्षत्र तारका आदि तारा गण हैं। यह सब भूलोक अरथात हमारी प्रत्वी के सद्रिश इस्थूल भूतों वाले हैं। इनमें किसी में प्रत्वी, किसी में जल, किसी में अग्नी और किसी में वायुतत्व की प्रधानता है। अन्य पांच सूक्ष्म और दिव्य लोक हैं, जिनकी सम्मिलित संग्या ज्योव लोक है। यह सारे भूह, भूवह, अर्थात प्रत्वी और अंतरिक्ष लोक के अंदर हैं। इनकी सूक्ष्मता और सात्तिक्ता का क्रमा नुसार तारतम में चला गया है। अर्थात भूह और भूवह के अंदर स्वः, स्वः के अंदर महः, महह के अंदर जनह, जनह के अंदर तपha और तपः के अंदर सत्यलोक है। इनके सूख्ष्मता और साथ्पिक्ता के तार्तम में से और बहुत से अवांतर भेद भी हो सकते हैं। इनमें से स्वह, महह, स्वरगलोक और जनह, तपह और सत्यलोक, ब्रह्मलोक कहलाते हैं। इनमें वे योगी इस थूल शरीर को छोड़ने के पश्चात निवास करते हैं, जो वितरका नुगत, भूमी की परिपक्व अवस्था, विचारा नुगत, भूमी तथा, आनन्दा नुगत, और अस्मिता नुगत, भूमी की आरंभिक अवस्था में संतुस्त हो गए हैं। और जिन्होंने विवेक ख्याति द्वारा सारे क्लेशों को डग्द बीज करके असंप्रग्जान संगत, अन्यभौतिक प्रकास को सन्यम का विशय बनाकर भिन भिन सिद्धियां कहते हैं। चन्द्रे तारा व्युह घ्यानं। चन्द्रमा में सन्यम करने से ताराओं के व्युह का घ्यान होता है। एक एक राश के हिसाब से बारह राशियों को एक बार देखा करती हैं। और एक एक राश में एक एक मास तक निमास करती हुई बारह राशियों का चक्कर बारह मासों में अर्थाद एक वर्ष में करती है परंतु चंद्रमा चूकी अपने चंद्रमास में एक बार प्रत्वी के चारो ओर घूमता है अर्थाद एक चंद्रमास में बारह रश्मियों में एक बार घूम लेता है इसलिए एक वर्ष में चंद्र बारह राशियों में बारह बार घूमेगा इस कारण चंद्र में सन्यम द्वारा योगी को राश चक्र का ज्यान सुगम रीति से हो सकता है। जोतिश का यह सिद्धान्त है कि जितने ग्रह हैं उन सब में चंद्र एक राश पर सबसे कम समय तक रहता है। इस हिसाब से प्रतेक तारा व्यूह राश की आकरशन विकरशन शक्त के साथ चंद्र का अतिगहनिस्ट संबंध है। अतह उस आकरशन विकरशन शक्त के आलंबन से युक्त तारा व्यूह के घ्यान में चंद्रमा की सहायता ली जा सकती है। टिपड़ी कई ठीका कारों ने चंद्रमा से इडा नारी अर्थ लिया है जो शुशुमना के वाम ओर से गई है यह अर्थ व्यास भास्य और भोज बृत्य के अभिमत नहीं है और न इसका प्रसंग से कोई संबंध है ध्रुवे तद गति ग्यानम ध्रुव में सन्यम करने से ताराओं की गति का ग्यान होता है जाख्या ध्रुव सब ताराओं में प्रधान और निश्चल है इसलिए उसमें सन्यम करने से तत्तेक तारा की गति का ग्यान नियत काल और नियत देश शहित हो जाता है अर्थात इतन समय में यह तारा अमुक राश अमुक नक्षत्र में जाएगा टिपड़ी कई टीका कारों ने दुरूव से सुसुमणा नाड़ी अर्थ लिया है जो मेरु दंड में मूला धार से लेकर सहस्र दल तक चली गई है पूर्व सूत्र की टिपड़ी में इस संबंध में जो लिख आए हैं वही यहां भी समझना चाहिए व्यास भास में इतना और है उर्ध्व आकाश में उड़ने वाले विमानों में सन्यम करने से उनका ज्यान होता है संगत बाहर की सिध्यों का प्रतिपादन करके अब आभ्यांतर सिध्यों का आरंभ करते हैं ना विचक्रे काय व्यू पूह का ज्यान होता है जाख्या सोलह अरों सिरों वाला नाविचक्र शरीर के मध्य में है और सब और फैली हुई नाडियों आदिका विशेश स्थान है इसलिए इसमें सन्यम करने से शरीर में रहने वाली वात पित कफ तीनों दोश और तचा रक्त मांस नाड़ी हड़ी चर प्राणाद के स्पर्ष की निव्रत्ति होती है जाख्या जिहुआ के नीचे सूत के समान एक नस है उसके नीचे कंठ है उस कंठ के नीचे जो गड़ा है उसे कंठ कूप कहते हैं उस स्थान में प्राणाद का स्पर्ष होने से पुरुष को भूख प्यास लगती है इसलिए इस कंठ कूप में सन्यम द्वारा प्रानाद के स्पर्ष की निवृत्ति हो जाने से योगी को भूख प्यास नहीं लगती है कुर्मनाड्याम इस्थैर्यम कुर्मनाडी में सन्यम करने से इस्थिरता होती है जाख्या कंठ कूप के नीचे छाती में कच्छुए के आकार वाली एक नाड़ी है उसे कुर्म नाड़ी कहते हैं उसमें सन्यम करने से इस्थिरता की प्राप्ति होती है जैसे सरफ और गोह इस्थिर होते हैं प्रसिद्ध भी है और वास्तविक घटना भी है सर्प छिद्र में आधा घुसा हो तो आधे को पकड़ कर कितना ही बल पूर्वक खीचे वह ऐसा जम जाता है चाहे तूट जाए परन्त खिचता नहीं यही बात गोह के संबंध में भी प्रसिद्ध है प्रायः चोर किसी चछत पर चढ़ने के निमित गोह के कमर में रस्ती बांध कर उसको उपर चढ़ा देते हैं जब वह मुंडेर पर पहुँच जाती है तब पैर जमा लेती है और चोर रस्ती के सहारे उपर चढ़ जाते हैं स्री अंगज जी के पैर न उठने की बात भी इसी सन्यम की सिद्ध की सूचक हो सकती है मूर्ध जोतिशी सिद्ध दर्शनम मूर्धा की जोति में सन्यम करने से सिद्धों का दर्शन होता है जाख्या शरीर के कपाल में ब्रह्मरंध नामक एक छिद्र है उसमें जो प्रकाश वाली जोति है वह मूर्धा जोति कहलाती है उसमें सन्यम करने से सिद्धों के दर्शन होते हैं योगी उनको ध्याना वस्था में देखता है और उनके साथ भाशन करता है विसेश विचार इस जोति का संबंध भिकुटी अर्थात आग्या चक्र से है इसलिए ब्रह्मरंद्र में प्राण तथा मन को इस्थिर करने के पश्चात जब आग्या चक्र में ध्यान किया जाता है तो इस मूर्धा जोति के सत्त गुण के प्रकाश में सूक्ष्म जगत का अनुभव होने लगता है संगत सब वस्तुओं को जानने का उपाए कहते हैं अथमा प्रातिभ ग्यान से योगी सब कुछ जान लेता है व्याख्या प्रातिभ इंटिशनल इंसाइट वह प्रकाश अथमा ज्यान है जो बिना किसी बाहर के निमित्त के स्वेंग अंदर से प प्रथम ग्यापत चिन्ह प्रभा है इसी प्रकार प्रसंग ख्यान के उदै होने का प्रथम लिंग प्रातिब ज्यान है जैसे सूर्य की प्रभा के उत्पन होने पर सब कुछ जाना जा सकता है इसी प्रकार प्रातिव ज्यान की उतपत्ति होने पर योगी बिना सन्यम के ही सब कुछ जान लेते हैं वा अन्यथा शब्द इस अभिप्राय से लगाया है कि इससे पूर्व जो जो सन्यम कहा गया है उससे जिन जिन विश्यों का ज्यान होता है यह सब प्रातिव ज्यान से हो जाता है हरदय चित्त सम्वित हरदय में सन्यम करने से चित्त का ज्यान होता है व्याख्या हरदय कमल चित्त का निवास स्थान है उसमें सन्यम करने से वित्त सहित चित्त का साख्छात्कार होता है टिपड़ी खड़े शरीर में विशेस स्थान है उसमें सूक्ष्म कमलाकार जिसका मुख नीचे को है उसके अंदर अंतह करण चित का स्थान है उसमें जिस योगी ने सन्यम किया है उसको अपने और दूसरे के चित का ज्ञान उत्पन होता है अपने चित में प्रविष्ट सब वासनाओं और दूसरे के चित में प्रविष्ट रागादी को जान लेता है सत्व पुरुसयो रत्यंता संकीडयोह प्रत्यया विशेशो भोगह परमार्थन्य स्वार्थ सन्यमात पुरुष ज्यानम चित और पुरुष जो परस्पर अत्यंत भिन्न है इन दोनों की प्रतीतियों का अभेद भोग है उनमें से परार्थ प्रतीति से भिन्न जो स्वार्थ प्रतीति है उसमें सन्यम करने से पुरुष का ज्यान होता है अर्थात पुरुष विश्यक प्रग्या उत्पन्न होती है जाख्या सत्व अर्थात चित प्रकाश और सुख रूप होने से और पुरुष ग्यानस वरूप होने से तुल्य जैसे प्रतीत होते हैं किन्तु आस्तों में ये दोनों अत्यन्त भिन्न हैं क्योंकि चित परिणामी जड़ और भोग रूप है और पुरुष निर्विकार च चैतन्य पुरुष से पतिविंबित होकर जो दुख सुख और मोह रूपी वृत्यों का उदय होना है। तथा पिचित को पुरुष के अर्थवाला होने से और पुरुष का चित का भोकता होने से यह भोग रूप प्रत्यै भी परार्थाद पुरुष के अर्थढ है। और जो भोग रूप प्रत्यय से भिन्न चेतन मात्र को अवलंबन करने वाला पोरुशेय प्रत्यय रूप चित्त का धर्म है, वह स्वार्थ प्रत्यय है। भोग सुख दुख आदिका पुरुष के प्रतिभिंब द्वारा पुरुष में आरोप स्वरूप ही है जैसे स्वक्ष जल में प्रतिभिंबित चंद्रमा में जल के कंपन से चंद्रमा कापता है ऐसा कंपन का आरोप होता है वास्तों में चंद्रमा में कंपन नहीं होता है व प्रतिविंब रूप भूग है। इसलिए आरोपित भूग वाला होने से पुरुश भूगता कहलाता है ऐसा चित्त का परिणाम प्रत्य रूप भूग जड़ होने से परार्थ है, और परार्थ होने से भूग मुद्ध है वह पौरुशेय प्रत्य रूप भोग किसी का भोग नहीं है उस प्रतिबिंब रूप स्वार्थ प्रत्य को पौरुशेय प्रत्य और पौरुशेय बोध भी कहते हैं इस स्वार्थ प्रत्यय में सन्यम करने से पुरुष विशयक ज्यान उत्पन होता है अर्थात पुरुष को विशय करने वाली प्रग्या उत्पन होती है इससे यह नहीं समझना चाहिए कि चित के धर्म पुरुष प्रत्यय से पुरुष जाना जाता है किन्त पुरुष ही चित में प्रतिबिम्बत हुआ, स्वात्मा व लंबन अपने स्वरूप को प्रकाश करने वाली रूप प्रत्य को देखता है, क्योंकि ग्याता पुरुष का वास्तविक स्वरूप चित द्वारा नहीं जाना जा सकता है, जैसा ब्रिहदा रेड़कोप नि जानियात सबको जानने वाले विज्ञानी को किससे जाना जा सकता है, अर्थात किसी से नहीं जाना जा सकता, विशेश वक्तब्द सूत्र 35 वाचस्तत आद ने इस सूत्र में परार्थ स्वार्थ सन्यमात पाठ पढ़कर अन्यशब्द का अध्याहार करके अर्थ पूरा कि पर भोज वृत्ति का पाठ परार्थान्य स्वार्थ सन्यमात अध्याहार की अपेक्छा नहीं रखता इसलिए यहां यही पाठ रखा गया है इस सूत्र के भाव को और अधिक स्पस्ट करने के उद्देश से भोज वृत्ति का भासार्थ भी दिये देते हैं भोज वृत्ति का भाशार्थ सूत्र पैंतिस सत्चित बुद्ध जो प्रकाश और सुख रूप है वह प्रकिर्ति का परिणाम विशेस है पुरुष उसका भोगता और अधिस्ठाता स्वामी रूप है यह दोनों भोग्य भोगता और जड़ चेतन रूप होने से अत्यंत भि इन है इन दोनों के प्रत्ययों वृत्तियों ज्यानों का जो अविशेस अर्थात अभेद का भासित होना है उससे सत्व चित्त बुद्ध अंतह करण की करत्त वृत्ति द्वारा जो सुख दुख का ज्यान होना है वह भोग है सत्व चित्त बुद्ध स्वार्थ अर्थात अपने किसी प्रयोजन की अपेक्षा नहीं रखता इसलिए वह भोग उसके लिए स्वार्थ नहीं है परंत परार्थ दूसरे के निमित अर्थात पुरुष के निमित है उससे भिन स्वार्थ पुरुष का अपने स्वरूप मात्र का आलंबन अपने स्वरूप का विशय करना अर्थात अहंकार रहित सत्व चित्व बुद्धि में जो चेतन की छाया प्रतिभिंब का संक्रमण है उसमें सन्यम करने वाले योगी को पुरुष विश्यक ज्यान उत्पन होता है इस प्रकार पुरुष स्वावलंबन अपने स्वरूप को विशे करने वाले सत्व चित्व में रहने वाले ज्यान को जान लेता है यह नहीं है इससे यह न समझना चाहिए कि इस प्रकार ज्याता चेतन पुरुष ज्यान से जाना जाता है क्योंकि ऐसा मानने में ज्याता पु अर्थात पुरुष ज्यान के उत्पन होने से पूर्व जो सिद्धियां होती हैं उनका निरूपन करते हैं उस स्वार्थ सन्यम के अभ्यास से प्रातिभ स्रावड वेदना आदर्श आस्वाद और वारता ज्यान उत्पन होता है व्याख्या स्वार्थ सन्यम के अभ्यास से पुरुष ज्यान उत्पन होने से पूर्व निम्न प्रकार की छह सिद्धियां प्रकट होती हैं प्रातिभ मन में सूक्ष्म अतिंद्रीय व्यवहित छिपी हुई विप्रक्रिस्ट दूरस्थ अतीत और अनागत वस्तुओं के जानने की योग्यता स्रामड स्रोत्रेंद्रीय की दिव्य और दूर के शब्द सुनने की योग्यता वेदना तचा इंद्रीय की दिव्य शपर्ष जानने की योग्यता वेद्य तेनया इस व्युत्पत्य के द्वारा स्पर्षेंद्रीय में उत्पन ग्यान की वेदना संग्या है आदर्श नेत्रेंद्रीय की दिव्य रूप देखने की योग्यता आसमन्ताद दृष्चते अनुभूयते रूप मनेन इस व्युत्पत्य से नेत्रेंद्रीय से उतपन ग्यान का नाम आदर्श है आस्वाद रसेंद्रीय की दिव्य रस जानने की योग्यता वार्ता घ्राणेंद्रीय की दिव्य गंध सुंगने की योग्यता शास्त्रीय परिभासा में वृत्त शब्द घ्राणेंद्रीय का वाची है वर्तते गंध विशय इति वृत्ति ही गंध जिसका विशय है वह वृ अर्थात नासिकाद्वर्ति घ्राणेंद्रिय है उससे उत्पन्न हुआ ग्यान वार्ता कहलाता है संगत स्वार्थ प्रत्य का सन्यम पुरुष ग्यान के निमित किया है उससे पूर्व इन सिद्धियों को पाकर योगी अपने आपको कृतार्थ मानकर उपराम को प्राप्त नौ हो जावे किन्त पुरुष ग्यान के लिए बराबर प्रयत्न करता रहे इस हे तुसे कहते हैं ते समाधा उपसरगा व्युत्थाने सिद्धयह वे उपर्युक्त छह सिद्धियां समाधि पुरुष दर्शन में बिग्न हैं व्युत्थान में सिद्धियां हैं व्याख् पुरुष गौरो आश्चर्याद करने से समाध शिथिल होती है पर व्युत्थान दशा में विशेश लावदायक होने से सिद्धिरूप होती है अर्थात जैसे जन्म का कंगला अत्यल्प द्रव्य को पाकर ही अपने आपको कृतार्थ समझने लगता है वैसे ही विच्षित चित्वाले को ही पुरुष ग्यान से पूर्व होने वाले उप्रयुक्त पतिभाद चह अईश्वर्य सिद्धिरूप दीखते हैं समाहित चित्वाला योगी इन प्राप्त अईश्वर्यों से दो सद्रिष्ट द्वारा उपराम होकर इनको समाध में रुकावट जानकर अ पन्यम का फल ग्यान रूप अईश्वर्य विभूतियों का निरूपन करके अब क्रिया रूप सिद्धियों को दिखलाते हैं बंधन कारण शैथिल्यात प्रचार संवेदनाच्य चित्तस्य पर शरीरावेशह बंधन के कारण के शिथिल करने से और भूमने के मार्ग के जा endeavor धर्म अर्धात सकाम कर्म और उनकी वासनाएं है योगी जब धारना द््यान समाधिके अभ्यास से सकाम कर्मों को छोड़कर निश्काम कर्मों का आसरा लेता है तो इन बंधनो के कारणों को ढिला कर देता है और नाडियों में संयम करके चित्त शूख्म सरीर के उनious के आ शरीर के घूमने के मार्ग का पूरा-पूरा ज्यान हो जाता है। तब योगी में यह सामर्थ हो जाती है कि वह अपने शरीर से चित सूख्ष्म शरीर को निकाल कर किसी दूसरे शरीर में डाल सके। चित के अनुसार ही इंद्रियां भी यथा स्थान आवेश कर जाती हैं। तिपड़ी भोज वृत्त का भासार्थ सूत्र अन्यसिद्ध करते हैं। आत्मा और चित व्यापक है पर नियत कर्मों भले बुरे कर्मों के वश्षे ही सरीर के भीतर रहते हैं। उनका जो भोगता आत्मा और भोग्य चित बनकर बद जाना है वही शरीर का बंधन है। इस बंधन का कारण धर्म और अधर्म जब समाध से शिथिल अर्थात क्रिश हो जाता है। तब हृदय से लेकर इंद्रियों के द्वारा विश्यों के सम्मुख जो चित का प्रचार फैलाव या गमना गमन का मार्ग है उसका ग्यान हो जाता है कि यह चित को बहाने वाली चित के गमना गमन की नाड़ी है। इससे चित बहता है अर्थात विश्यों में जाता है। और यह नाड़ी रस और प्राणाद को बहाने वाली नाड़ियों से भिन है। जब अपने औ द्वारा प्रवेश करता है दूसरे के शरीर में प्रवेश होने पर चित के पीछे अन्य सब इंद्रियां भी साथ हो लेती हैं जैसे रानी मक्खी के पीछे अन्य मक्खियां दूसरे के शरीर में घुसा हुआ योगी अपने शरीर की तरह उस शरीर में वर्तता है क्योंकि चि सरवत्र ही भोग संपादन हो सकता है उदान जयाजल पंक कंटका दिस्व संग उत्क्रांतिश्च सन्यम द्वारा उदान के जीतने से जल कीचड काटों आदि में असंग रहना और उर्ध गति होती है व्याख्या शरीर में समस्त इंद्रियों में बरतने वाले जीवन का आधा प्राण वाय। उसके क्रिया भेद से पांच मुख्य नाम है प्राण यह इन पांचों में सबसे प्रथम है यह मुख और नासिका च्श्रान के रस को संपूर्ण शरीर में अपने अपने स्थान पर समान रूप से पहुचाने का हेतु है खड़े से लेकर ना भी तक बर्तता है व्यान सारे शरीर में व्यापक हो कर गति करने वाला है। उदान ऊपर की गति का हेतु है। कंठ में रहता हुआ शिर पर्यंत बरतने वाला है। इसी के द्वारा शरीर के व्यस्ट प्राण का समस्ट प्राण से संबंध है। मृत्ट के समय सूच्म शरीर इसी उदान द्वारा इस थूल शरीर से बाहर निकलता है। जब य कीचर काटों में उसके पैर नहीं फस्ते क्योंकि वह अपने शरीर को हलका किये उपर उठाए रखता है और मरण समय में उसकी ब्रह्मरंध्र द्वारा प्राणों के निकलने से उर्ध्वगति शुक्लगति उत्तरमार्ग से होती है विशेश वक्तव्य नंबर 149 अंतह करण की दो प्रकार की वृत्यां होती हैं बुद्ध का निश्य, चित्त की स्मृति, अहंकार का अभिमान, मन का संकल्प करना यह इन सबका अलग-अलग काम बाह्य वृत्य है इन सबका साधारन साजा, मिस्तरत काम आभ्धांतर वृत्य है जैसे सूखे हुए त्रिणों में अगने लगाने से एकदम अगने प्रजलित हो जाती है, अथमा जैसे एक कबूतर पीजरे को नहीं हिला सकता और बहुत से मिलकर एक साथ चला सकते हैं, इसी प्रकार शरीर धारन रूपी कार्य जो अंतह करण की मिस्तत आभ्यांतर वृत् जीवन है, यह जीवन रूप प्रयत्न शरीर को उपग्रहीत वायू की क्रियाओं के भेद का कारण है, इस जीवन रूप प्रयत्न से पांच प्रकार की वायू की क्रिया होती है, उन क्रियाओं और स्थान के भेद से वायू के प्राण, अपान, समान, व्यान और उदान पा अपना अपना लक्षण तीनों अंतह करनों का काम है जो यह साजा काम नहीं है अंतह करनों का साजा काम प्राण आधि पांच वायु है अर्थात बुद्ध का निश्य अहंकार का अभिमान और मन का संकल्प यह तीनों अंतह करनों का अपना अपना काम है साजा काम नहीं है प्राण अपान समान व्यान उदान यह पांच वायु इनका साजा काम है यह पांच प्रकार का जीवनकार्य मन अहंकार और बुद्ध के आश्रित है इनके होते हुए होता है विशेश वक्तव्य संख्या 249 मृत्य के समय लिंग सूश्म शरीर की चार अवस्थाएं अथाईक योद भर्व उदानह पूर्येन पूर्यम लोकम नयति पापेन पापम भापध्यामेव मनुष्य लोकम अब उदान जो उपर को जाने वाला है वह एक नाड़ी सुसुमना के द्वारा लिंग शरीर को पूर्य से पूर्य लोक आदित्य लोक वाचंद्र लोक को ले जाता है इन दोनों लोकों में अंतर मुख होकर जाना होता है पाप से पाप लोक पशुपक्षी एट पतंगाद की योनियों को और दोनों मिले हुए पूर्य पाप से मनुष्य लोक को ले जाता है वे मनुष्य जिनकी रुच सदा पाप में रहती है जो स्वार्थ सिद्ध अथमा बिना स्वार्थ के भी दूसरों को हान पहुँचाने तथा नाना प्रकार से हिंसात्मक और नीच कर्मों में लगे रहते हैं उनका लिंग सूश्म शरीर मृत्य के समय वरतमान इस थूल शरीर को छोड़ कर कीट पश्य पक्षी आदि तिरियक योनियों को प्राप्त होता है और पाप पूर्य शुभ अशुभ हिंसात्मक और अहिंसात्मक इन दोनों प्रकार के मिस्त्रत कर्म करने वाला जीव मनुष प्राप्त होता है इन दोनों प्रकार के मनुष्यों के लिंग शरीर की मिर्ट्व के समय अधह तथा मध्यम गत्य इस थूल लोकों में बाहर की ओर से होती है पित्रियान और देवयान पूर्य आत्माओं के लिंग शुख्ष्म शरीरों की कृष्ण और शुक्ल गतियों का और देवयान नाम से वेदों उपनिश्दों और गीता में सलिस्तार वर्ण किया गया है यथा देश्रति अस्रणवन पित्र नाम हम देवानाम उत्मत्यनाम ताभ्याम इदम दिस्व मेजत समेति यदंतरा पितरम मातरम चर्ण अंतरिक्ष लोक और प्रथवी लोक के बीच में मनुस्य के जाने के लिए मैंने दो मार्ग सुने हैं जिन में से एक का नाम देवयान और दूसरे का नाम पित्रीाण है इन्ही दोनों मार्गों से समस्त संसारी पूड़्यात्माओं के लिंग शरीर जाते हैं यत्रकाले तवना वृत्तिमा वृत्तम चैवयोगिनह प्रयातायांतितमकालम वक्षामि भरतर्शभः। और हे अर्जुन जिस काल मार्ग में शरीर त्याग कर गये हुए योगी जन लोटकर ना आने वाली गतिको और लोटकर आने वाली गतिको भी प्राप्त होते हैं। आत्यना वृत्ति मन्यया वर्तते पुनह क्योंकि जगत के ये दो प्रकार के शुक्ल और कृष्ण अर्थात देवयान और पित्रियाण मार्ग सनातन माने गये हैं। इनमें एक के द्वारा गया हुआ पीछे ना आने वाली गतिको प्राप्त होता है और दूसरे के द्वारा गया हुआ पीछे आता है अर्थात जन्ममृत्य को प्राप्त होता है। पित्रियाण सकामी पुर्यात्माओं तथा संप्रग्यात समाध की नीची भूमियों में आसक्त योगियों का लिंग शूच्म शरीर पित्रियाण मार्ग द्वारा, चंद्र लोक, स्वर्ग लोक में जाकर अपने सुकृत कर्मों को भोगने के पश्चात उसी मार्ग से दिंग शरीरों की गत्य निस्काम कर्म योगियों की अपेक्षा रात्रि ट्रिश्ण पक्ष और दक्षणायन जैसे अंधकार के समय मार्ग तथा अंधकार के लोकों में होकर बतलाई गई हैं धूमो रात्रि स्तथा क्रिश्णह शर्मासा दक्षिडायनम तत्रचांद्रमसं जोतिर योगी प्राप्य निवर्थते धूम रात्रि टथा क्रिश्ण पक्ष जब चंद्रमा का क्रिश्ण भाग प्रत्वी के सामने रहता है जो क्रिश्ण प्रतिपदा से अमावस्या तक अस्टिमी तक माना गया है और दक्षिनायन के छे महीने जब उत्तर ध्रुव स्थान पर रात होती है अत्मा सूर्य के करक में संक्रमण से लेकर छे मास अशार सुक्ल पक्ष स्रावण भाद्रपद आश्विन कार्तिक मार्ग शीर्ष पौश कृष्ण पक्ष अर्थात शरद रितु और हेमंत रितु उस काल मार्ग में मरकर गया हुआ सकाम कर्म योगी का लिंग शरीर चंद्र लोक स्वर्ग लोक को प्राप्त होकर वहां अपने शुभ कर्मों का फल भोग कर फिर लोटता है मनुष्य शरीर धारण करता है उनके लिंग सूष्म शरीर धूम को अपना मार्ग बनाते हैं धूम से रात्र के अंधकार को रात्र से कृष्ण पक्ष के अंधकार को कृष्ण पक्ष से छह मास दक्षिनायन के अंधकार को जिन में सूर्य धक्षिन को जाता है मार्ग बनाते हुए आगे जाते हैं वे समबसर कल्प को प्राप्त नहीं होते द सोम राजा चंद्रमा अर्थात चंद्रलोक स्वर्ग लोक है यह पितरों का अन्न शुभ कर्मों के फलों का भोग स्थान है इसको पितर भक्षन करते हैं अर्थात चंद्रलोक में अपने अम्रत रूपी सूख्ष्म फलों को भोगते हैं वे वहां चंद्रलोक में उतनी देर जब तक उनके कर्म छेड नहीं होते तब वे उसी मार्ग को फिर लोटते हैं जैसे गए थे उपनिश्दों में लिंग शरीर का व्रिष्ट द्वारा पत्वी लोक में आना इत्यादी जो बतलाया गया है वह केवल अधोगति का सूचक है और कई एक भासिकारों ने स्थूल द्रिष्टि वाले सकाम कर्मियों के सकाम कर्मों की निहसारता दिखला कर उनसे आसक्त छुडाने के लिए इस अधोगति को और अधिक स्थूल रूप से वड़न किया है यथा लिंग शरीर का और शदियों आद्य में जाकर मनुस्यों से खाये जाना और वीर्य द्वारा रज से मिलकर जन्म लेना इत्यादी वास्तों में लिंग शरीर का इस भात इस थूल पदार्थों जैसा विवहार नहीं है लिंग शरीर की गति इस्थूल शरीर तथा इस्थूल पदार्थों से अतिविलक्षन है यहाँ चंदर से अभिप्राय यह भौतिक चंदर नहीं है जो आकाश में हमें दीखता है यह तो हमारी प्रत्वी के सदर्ष एक इस्थूल जगत है हमारे अम्रत्य लोक प्रत्वी की अपेक्छा से चंद्रशब्द अम्रत के अर्थ में सारे सूच्म लोकों के लिए प्रयोग हुआ है जिनको द्यूलोक, स्वर्ग लोक और कहीं कहीं ब्रम्ह लोक भी कहा जाता है ये सूच्म लोक तो भूह और भूह अर्थात प्रत्वी लोक और सारे इस्थूल अंतरिक्ष लोकों के अंदर है न कि बाहर उपर बतला आये हैं कि सूच्म लोकों में अंतर मुख होकर जाना होता है उसी से उल्टे करम से सूच्म लोकों से मनुष्य लोक में बहर्मुख होना होता है इसलिए लिंग शरीरों का वरिष्ट द्वारा प्रत्वी लोक में गिरना और शधियों आद द्वारा मनुष्य लोक आद इसे खाये जाने की कल्पना भ्रम मोलक है देवस्थान से पशुपक्षी आद नीची योनियों में जाने की बात भी अयुक्त है क्योंकि सूश्म लोकों में दिव्य शरीर को देने वाले नियत विपाक के प्रधान करमाशेयों की निचली भूम में मनुस्य शरीर को देने वाले नियत विपाक से करमाशे ही हो सकते हैं चांदोग्योप निशद में अधोगत दिखलाने के लिए उस इस्थूल गर्ब का वड़न है जिसमें सकामियों को चंद्रलोक के आनंद भोगने के पस्चात मनुस्य लोक में प्रवेश करना होता है अर्थात अब भ्रमेग होकर बरसता है उससे चावल और शधियां तिल आद उत्पन होते हैं इनसे बड़ी कठनाई से वीर्य बनता है अर्थात जब मनुस्य उनको खाता है तब उनका अतिसूश्म अन्श वीर्य बनता है उस वीर्य को जब वह इस्त्री की योनि में सीचता ह तब रज से मिलकर गर्भ बनता है उस गर्भ में सकामियों का सूश्म शरीर चंद्रलोक से वृत्य रूप से प्रवेश करता है सूश्म शरीर का वीर्य द्वारा प्रवेश करना सुरुत के विरुद्ध भी है सुरुत में ब्रह्मरंद्र द्वारा प्रवेश होना बतलाया तब उसने इसी सीमा ब्रह्मरंद्र को फोड़ा और वह इस द्वार से प्रविष्ट हुआ अब मंत्र साथ में इस बात को दर्शाया गया है कि इस लोक में अच्छे कर्म वाले अच्छे गर्भों में और बुरे कर्मों वाला बुरे गर्भों में अर्थात वे जो इस लोक में शुभ आचरण वाले हैं तत्काल ही शुभ जन्म को पाते हैं जैसे ब्राम्हण जन्म, शत्रिय जन्म, वैश जन्म और जो इस लोक में निंदित आचरण वाले हैं वे शीग्रही नीच जन्म को पाते हैं जैसे कुत्ते के जन्म, सूकर के जन्म तथा चांडाल के जन्म देवयान, निसकाम कर्मी तथा असंप्रज्यात समाधि की भूम को प्राप्त किये योगी, पूर्यात्माओं का लिंग शरीर देवयान मार्गद्वारा आदित्य लोक में आकर मुक्ति को प्राप्त होता है, उसकी पुनरावृत्य नहीं होती है, निसकाम कर्म जिद्या और ज्यान के प्रकाश से युक्त होते हैं, इसलिए निसकाम कर्मियों की गति, सकाम कर्मियों की अपेक्षा दिन, शुक्ल पक्ष और उत्तरायण जैसे प्रकाश के समय मार्गद्था प्रकाश के लोकों में होकर बतलाई गई है, यथा अग्निर जोति रह शुकलह शडमासा उत्तरायण तत्र प्रयाता गच्छन्ति ब्रम्ह ब्रम्ह विदो जनाह अग्नि जोति दिन शुकलपक्ष जब चंद्रमा का शुकलभाग प्रतवी के सामने रहता है, अर्थात शुकलपति पदा से पूर्णिमा तक, अथुमा शुकलपंचिमी से कृष्ण पंचिमी तक, अथुमा शुकलपक्ष अस्थिमी से कृष्ण पक्ष अस्थिमी तक उत्तरायण के च्छेहमास उस उत्तर ध्रुव स्थान पर दिन होता है, अथुमा सूर्य के मकर में संक्रमण से लेकर च्छेहमास पौश शुकल, माघ, फालगुन, चैत्र, वैशाख, जेस्ठ, प्रिष्ण, अर्थात, शिश्र, रित्व, वसंत, रित्व, और ग्रीश्म, रित्व, इस प्रकार के समय मार्ग में मरकर गए हुए योगी जन, आदित्य लोक को प्राप्त होते हैं, अब चाहे वे रित्विज, उनके लिए शव कर्म, अंतेष्ट संसकार करते हैं, चाहे प्रिष्ण, सर्वथावे उपासक किरण अर्च को प्राप्त होते हैं, अर्च से दिन को, दिन से शुकलपक्ष को, शुकलपक्ष से उन छे महीनों को, जिन में सूर्य उत्तर को जाता है, महीनों से बरस को, बरस से सूर्य को, सूर्य से चंद्रमा को, चंद्रमा से बिजली वहाँ एक अमानव जो मानुशी स्रिस्ट का नहीं पुरुष अर्थात पुरुष विसेस इस्वर अपर ब्रह्म है वह इनको पर ब्रह्म को पहुँचाता है यह देवपथ देवताओं का मार्ग है ब्रह्मपथ है वह मार्ग जो पर ब्रह्म को पहुँचाता है वे जो इस मा चक्र मानुशी जीवन को वापिस नहीं आते हैं। अज्यानियों के लिए यह खुला हुआ है। और अज्यानियों के लिए बंद है। इसी उर्ध गति को योग दर्शन के सूत्र में उत्क्रान्ति शब्द से बतलाया गया है। यथा 101 हृदय की नाडियां हैं। उनमें से एक मूर्धा की ओर निकलती है। उस नाडी से उपर चड़ता हुआ ज्यानि अम्रितत्त ब्रह्म लोक को प्राप्त होता है। दूसरी नाडियां निकलने में भिन भिन गति देने वाली होती हैं। हां निकलने में भिन भिन गति देने वाली होती हैं। मुक्त के दो भेद। वेदान्त में मुक्षतया मुक्त के दो भेद माने क्रम मुक्ति जिसमें निश्काम कर्म योगी जो शबल ब्रह्म को तो साक्षात कर चुके किन्त शुद्ध ब्रह्म को साक्षात करने से पूर्व ही इस लोक से चल देते हैं। वे उप्रयुक्त देवयान द्वारा आदित्य लोक में पहुँचकर वहां शुद्ध ब्रह्म को साक्षात करके मुक्त होते हैं। तथा असम प्रग्यात समाधि की भूमी को प्राप्त किये हुए वे योगी जो निरोध के संसकारों द्वारा बहुत अन्श में व्युद्धान के संसकारों को नस्ट कर चुके हैं। कुछ शेस रह गए हैं जिस अवस्था में उन्होंने इस्थूल शरीर को त्यागा है वे आदित्य लोक को अर्थात विशुद्ध सप्तमें चित्त को प्राप्त होते हैं। वहां इश्वर के अनुग्रह से उनके व्युद्धान के शेस संसकार निवृत्त हो जाने पर कईवल्य अर्थात पर ब्रह्म को प्राप्त होते हैं। यथा कार्यात्यये तद अध्यक्षेण सहातह परंभिधानात। आदित्य लोक में पहुँचकर वह कार्य शबल ब्रह्म को उलाहं कर उस कार्य से परे जो उसका अध्यक्ष पर ब्रह्म है। उसके साथ अईश्वर्य को भोगता है आदित लोक यहां आकाश में दिखलाई देने वाले भौतिक सूर्य का बोधत नहीं है जो हमारी प्रत्वी के सद्रिश एक भौतिक स्थूल लोक है इससे अभिप्राय विशुद्ध सत्तमें चित है जिसका वर्डन हमने कई स्थानों में इश्वर के चित के रूप में किया है जो सारे स्थूल लोकों से सुख्षमतम कारण लोक अर्थात कारण जगत है सद्यो मुक्त वे निश्काम कर्म योगी जो शुद्ध ब्रम्ह को पूर्टया साक्षात कर चुके हैं तथा असम प्रज्यात समाध की भूमि को प्राप्त किये हुए वे योगी जो वृत्थान में सारे संसकारों को निवृत्त कर चुके हैं उनको आदित्य लोक में जाने की अपेक्षा नहीं है वे देह को छोड़ते ही मुक्त हो जाते हैं यथा यो कामनाओं से रहित है जो कामनाओं से बाहर निकल गया है जिसकी कामनाएं पूरी हो गई है या जिसको केवल आत्मा की कामना है उसके प्राण नहीं निकलते हैं वह ब्रह्म ही हुआ ब्रह्म को पहुंसता है ब्रह्म के शबल स्वरूप की उपासना और उसका साक्षाकार कारण शरीर चित से होता है शुद्ध चेतन तत्तो में कारण शरीर तथा कारण जगत परे रह जाते हैं यथा यतो वाचो निवर्तन ते अप्राप्यमन सासह आनंदम ब्रह्मधो विद्वानन विभेतिक उतश्चना जहां से वाणियां इंद्रियां मन के साथ बिना पहुंचे लोडती हैं ब्रह्म के उस आनंद को अनुभो करता हुआ शुद्ध परमात्मस्वरूप में एकी भाव को प्राप्त करता हुआ सर्वतो अभय हो जाता है समान जयाज्वलनम सन्यम द्वारा समान के जीतने से योगी का दिप्तमान होना होता है जब सन्यम द्वारा योगी समान वायू को वश्मे कर लेता है तब समान प्राण के अधीन जो शारिरिक अग्नी है उसके उत्तेजित होने से उसका शरीर अग्नी के समान चमकता हुआ दिखाई देता है संगत चतीसमे सूत्र में स्वार्थ सन्यम के अवांतर फल रूप स्रम्ण सिध्ध को बतलाया है अब स्रम्ण सिध्ध वाले सन्यम को बतलाते हैं स्रोत्र आकाश योह संबंध सन्यमा दिव्यम स्रोत्रम स्रोत्र और आकाश के संबंध में सन्यम करने से दिव्य स्रोत्र होता है व्याख्या शब्द की ग्राहक स्रोत्रेंद्री अहंकार से उत्पन हुई है और अहंकार से उत्पन हुए शब्द तन्मात्रा का कार्य आकाश ह इन दोनों का संबंध देश देशी आस्रया श्रही भाव से है इस संबंध में सन्यम करने से योगी को दिव्य स्रोत्र प्राप्त होता है जिससे वह दिव्य, सूख्ष्म, व्यवहित, आवरित और विप्रकृष्ट अर्थात दूरस्थ शब्दों को सुन सकता है इसी प्रकार तवचा वायु, चक्छुतेज, रसना जल, घ्राण पृथवी के संबंध में सन्यम करने से दिव्य तवचा, दिव्य नेत्र, दिव्य रसना और दिव्य घ्राण प्राप्त होता है ये सब सिध्यां सूत्र छतीस में पुरुष्ग्यान से पूर्व भी बतलाई गई हैं काया काश योह संबंध सन्यमाल लगू तूल समापत्तेश्चा काश गमनम शरीर और आकाश के संबंध में सन्यम करने से और हलके रूई आदि में समापत्त करने से आकाश गमन सिध्य प्राप्त होती है व्याख्या जहां शरीर है वहीं उसको आकाश देने वाला आ इसी प्रकार इन दोनों में आधे या आधार व्याप्य व्यापक भाव का संबंध है। इस संबंध में सन्यम करने से अथमा रूई सद्रिश हलकी वस्तूओं में समापत्य करने से तदाकार होने से योगी का शरीर लगुदा को प्राप्त करता है। इसलिए जल पर पाउं रखता हुआ चल सकता है। इसके पश्चात मकडी के जाले सद्रिश सूक्ष्म तारों पर चलने की सामर्थ आ जाती है। अंत में शरीर के अति सूक्ष्म हो जाने से आकाश गमन की सिद्धि प्राप्त हो जाती है। बहिर कल्पिता वृत्तिर महा विदेहा ततह प्रकाशा वरण चया शरीर से बाहर कल्पना न की हुई वृत्ति महा विदेहा है। उससे प्रकाश के आवरण का नाश होता है। जाख्या मन को शरीर से बाहर धारण करना विदेहा वृत्ति तथा मन की विदेहा धारणा कहलाती है। जब तक मन शरीर के अंदर ही इस्थित रहे, पर उसको वृत्ति मात्र से बाहर ही धारण किया जाए, तब तक वह कल्पिता कहलाती है। अब भ्यास के परिपक्प हो जाने पर बिना कल्पना के मन शरीर से बाहर यथार्थ रूप से इस्थित हो जाता है। तब विदेहा वृत्य अकल्पिता कहलाती है इसी को महा विदेहा कहते हैं यह योगी को परशरीर आवेश तथा लोक लोकांतरों में सूख्म शरीर से भ्रह्मन करने में सहायक होती है इन दोनों में कल्पित विदेहा धारणा साधन है और अकल्पित विदेहा धारणा साध्य क्योंकि पहले कल्पित विदेहा का अभ्यास किया जाता है उसके पश्चात अकल्पित विदेहा को साधा जाता है इसके अभ्यास से चित के प्रकाश को रोकने वाले अविद्याद इकलेश कर्म विवाक आद मल जो रजस के मूलक हैं नाश हो जाते हैं और चित में निवारण होने के कारण यतेच्छ विचरने की सामर्थ्य हो जाते हैं संगत 16 सूत्र से लेकर 43 सूत्र तक समाधि में सद्धा उत्वपन करने के लिए भिन भिन सन्यम और उसकी सिद्धियां वर्डन करके अब अपने दर्शन के उपयोगी सबीज और निर्वीज समाधि की सिद्धि में विविद उपाय दिखाते हैं अगले सूत्र में ग्राह पांचों भूतों का सन्यम बताया है इस्थूल स्वरूप सुक्ष्मान्वय आर्थ वत्व सन्यमाद भूत जयह पांचों भूतों के स्थूल स्वरूप सूक्ष्म अन्वय और अर्थ वत्व में सन्यम करने से भूतों का जय होता है जाख्या प्रथवी आदि पांच भूतों के पांच पांच रूप हैं इस थूल प्रत्वी, जल, अग्न, वायू, आकाश का अपना-अपना विशिस्ट आकार इस थूल रूप है स्वरूप उप्रयुक्त पांच भूतों का अपना-अपना नियत धर्म जिनसे ये जाने जाते हैं जैसे प्रत्वी की मूर्ति और गंध, जलका स्नेह, अग्न की उष्णता, वायू की गत्य या कंपन और आकाश का अवकाश देना स्वरूप है सुख्ष्म इस थूल भूतों के कारण गंध तनमात्रा, रस तनमात्रा, रूप तनमात्रा, स्पर्श तनमात्रा और शब्द तनमात्रा सुख्ष्म रूप हैं अन्वई रूप सत्व रजस और तमस जो तीनों गुण अपने प्रकाश क्रिया और इस्थित धर्म से पांच भूतों में अन्वई भाव से मिले रहते हैं अन्वई रूप हैं अर्थवत्त पुरुषों का भोग अपवर्ग जिस प्रयोजन को लेकर ये पांचों भूत कारियों में लगे हुए हैं वह अर्थवत्त रूप है इस प्रकार पांच भूतों के धर्म लक्षन और अवस्था भेदों से 25 रूपों में करम से साक्षात पर होने पर जैसे गाय बच्षणों के अनुकूल होती है वैसे ही सब भूतों की प्रक्रतियां योगी के संकल्पा नुसार हो जाती हैं टिपड़ी व्यास भाष्च व्याख्या सुथ 44 में पांचों भूतों के जो अपने अपने धर्मों शब्द स्परिश रूप रस गंधना आदि सहित जो एक एक रूप हैं वे स्थूल रूप हैं जैसे प्रिथवी के गोत्वादि आकार अयों का सन्यवेश विशेश गुरुत्व भारीपन रुक्षता रुखाई आक्षादन धापना इस्थिरता सर्व भूता धारता भेद विदारन सहन शीलता सहिश्वता क्रि योग्यता रूप धर्मों सहित शब्द स्पर्ष रूप रस गंध हैं यह प्तवी का एक रूप है और जलके जो स्नेह चिकनापन सूश्मता प्रभा कांति शुक्लता म्रदुता गुरुत भारीपन शीतल स्पर्ष रुक्षता पवित्तता सम्मेलन सहित शब्द स्पर्ष का एक रूप है अग्नि जो उश्णता उर्द्व गति पवित्तता दाह शीलता लगुता भास्वरता प्रद्धंसन बलशीलता रूप धर्मों सहित शब्द स्पर्ष रूप हैं यह अग्नि का एक रूप है वायू के जो वहन शीलता तेरियक गति पवित्तता आक्षेप ग धर्मों सहित सब दिश्पर्ष हैं यह वायू का एक रूप है और आकाश के जो व्यापकता विभाग करना अवकाश देना आद रूप धर्मों सहित जो शब्द हैं वह आकाश का एक रूप है इस्तकार पांचों भूतों के अपने अपने धर्मों सहित जो शब्दाद हैं वे शूत्र में इस तूल पद से कहे हुए पांच भूतों के एक रूप हैं पांच भूतों का जो स्वववसामान्य धर्म है वह Divine सूत्र में श्रूप पद से कहे हुए भूतों का विथीयरोप है अर्थाद मूर्दिककफिंता, स्नग्धृता, चिकनापन, उश्णता, वहनशील और सरवत्र विद्यमानता प्रम से पृत्वी जल अग्ण वायु और आकाश के जो दुतिय रूप हैं वे स्वरूप हैं ये मूर्द कठिनता आदिधर्म ही स्वस्व सामान्यपद के वाच्चे हैं इन कठिनता आदिधर्म वाले पृत्वी आदिकों के परस्पर भेद करने वाले शब्दादी हैं इसलिए शब्दादी को विशेष कहा जाता है जैसे स्निख्ध उष्णादी रूप जल अग्णि आदिकों से कठिन प्रत्वी का भेदक भिन्नता का ग्यापक मूर्त कठिनता धर्म है और कठिन उष्णादी रूप प्रत्वी अग्णि आदिकों से जल का भेदक स्नेह है और कठिन स्निख्द आद रूप प्रत्वी जल आदिकों से अगने की भिन्नता का ज्यापक उश्णता धर्म है इस प्रकार भूतों के परसपर भेदक होने से मूर्थ कठिनता आद याद धर्म विशेश कहलाते हैं ऐसे ही पंच शिखाचार जीने कहा है एक जाति समन्विताना में शाम धर्म मात्र व्याब्रत ही अर्थात एक जाति वाले प्रत्वी आदिकों की अमल मधुराद धर्म मात्र से व्याब्रत होती है यद्यप कठिनताद धर्म भी प्रत्वी आदिकों के परसपर भेदक हैं तथा आप निबू रूप प्रत्वी स अंगूर रूप प्रथवी का जो भेद है उसका करने वाला केवल खटा मीठा रस ही कहा जाएगा इसमें रस आदिकों विशेश जानना अर्थात प्रथवी का जल आदिकों से जो भेद है वह तो कठिंताद रूप असाधार्ण धर्मों से परिग्यात हो सकता है परंत प्रथवी से अन्य प्रथवी का भेदक रस आदि हैं इस अभिफ्राय से एक जाति समन्विता नाम इन दोनों सामान्य और विशेश का जो समुदाय है वही योगतम में द्रव्य कहा जाता है प्रसंग से समुदाय का निरूपन करते हैं समुदाय दूप्रकार का होता है एक प्रसस्तमित भेदा वयवानुगत दूसरा सब्दे नोपात भेदा वयवानुगत अर्थाथ अवांतर बिभाग के वोधक शब्द से जिन अवयों का विभाग बोधन न किया गया हो उन अवयों में अनुगत जो द्रव्य है वह प्रयस्त मित भेदा वयवा नुगत कहलाता है जैसे शरीर, व्रिक्ष, यूथ, वन ये समुदाएं हैं इनके अवांतर विभाग के बोधक शब्द का उच्चारण नहीं किया गया है अर्थात हस्तादि अवयों का समुदाए शरीर पद का वाच्च है शाखादि अवयों का समुदाए व्रिक्ष पद का वाच्च है प्रिक्षादि का समुदाए वन पद का वाच्च है किन्त इन सब समुदायों में अवांतर विभाग का बोधक कोई शब्द नहीं उच्चारन किया गया है केवल समुदाय मात्र उच्चारन किया गया है इसलिए यह प्रयस्त मित भेदा वयवानुगत समुदाय कहा जाता है जहां अवांतर विभाग के बोधक शब्द का उच्चारन किया जाता है वह शब्दे नो पात भेदा वयवानुगत समुदाय कहा जाता है उभे देव मनुष्याह देवता और मनुष्य दोनों है यह समुदाय है इस आकांच्छा पर कि वे दोनों अवयव कौन है जिनके मनुष्य है यह दोनों देव मनुष्याह इस शब्द से उच्चारन किये गए हैं इसलिए यह समुदाय शब्दे नो पात भेदा वयवानुगत कहा जाता है यह शब्द शब्दे नो पात भेदा वयवानुगत समुदाय धेद विवक्षा और अभेद विवक्षा से दो प अभेद विवक्षा से दो प्रकार का समूह है और अभेद विवक्षा से आम्रवनम आमही वहवन है और ब्राम्हड संगह ब्राम्हड ही संगह है ये दो समूह हैं इस प्रकार समूह समूह की अभेद विवक्षा से यहां समाना धिकरण है पुनह यह समुदाय दो प्रकार का ह एक युत सिध्धा वयव, दूसरा अयुत सिध्धा वयव, युत सिध्धा वयव समुदाय वह है जिसके अवयव बिरले अर्थात जुदा जुदा हों, जैसे ब्रिक्ष और संग रूप समुदाय में वन के अवयव ब्रिक्ष जुदे जुदे और बिरले प्रतीत होते हैं, तथा यूथ के समुदाय गाय बैल आद भी प्रथक प्रथक प्रतीत होते हैं। अयूत सिद्धा वयव समुदाय वह है जिसके अवयव प्रथक प्रतीत से रहित निरंतर मिले होते हैं। और मूल शाखादिकों का समुदाय जो व्रिक्ष है उसके भी ये अवयव मिले होते हैं। यह अयूत सिद्धा वयव समुदाय ही पतंजल मुनी के मत में द्रब्य कहलाता है। यही भूतों का दुती रूप है और यही स्वरूप पद का अर्थ है। अर्थात मूर्ति कठिन रूप सामानिका और कठोर आद धर्मों सहित शब्दाद रूप विशेशों का। यही सामानि विशेशों का समुदाय रूप द्रब्य सूत्र में स्वरूप शब्द से बतलाए ही। पांचों भूतों का दूसरा रूप है। इन प्रत्वी आदि पांचों भूतों के कारण पंच तनमात्राएं हैं। और तनमात्राओं के परिणाम परमाडु हैं। अर्थात तनमात्राएं परमाडूं का अयुत सिद्ध अवयवा नुगत समुदाय हैं। इसलिए परमाड और पंचतन मात्राएं सूत्र में सूख्ष्म पद से बतलाए हुए पाचों भूतों के तृतिय रूप हैं, अर्थात पाचों भूतों के जैसे परमाड सूख्ष्म रूप हैं, वैसे ही पंचतन मात्राएं परमाडों के सूख्ष्म रूप हैं, भूताद सर वकारियों में अनुगत जो प्रकाश क्रिया इस्थित शील तीन गुण हैं वे सूत्र में अनुवय शब्द से बतलाए हुए पांचों भूतों का चतुर्थ रूप हैं पुरुष के भोग और अपवर्ग के संपादन करने का जो गुणों में सामर्थ विशेश है वह सूत्र में अर्थवत जो शब्द से कथन किया हुआ भूतों का पांचमा रूप है यहां इतना और जान लेना चाहिए कि गुणों में तो भोगा पवर्ग संपादन की सामर्थ साक्षात अनुगत है और तनमात्रा भूत आदिकों में परंपरा से गुणों द्वारा अनुगत है तथा साक्षात और परंपरा से सभी पदार्थ अर्थवत्ता वाले हैं इस प्रकार पांच भूतों के पांच रूपों में जिस जिस रूप में योगी सन्यम करता है उस उस रूप का योगी को साक्षात कार जय और होता है इस थूल स्वरूप सूश्माद रूपों के क्रम से पाँचों भूतों के पाँचों रूपों में सन्यम करने से योगी को पाँचों भूतों का प्रत्यक्ष और वशिकार हो जाता है। योगी को भूतजय कहते हैं सब भूतों की प्रक्रतियян। उसके संकल्पा नुसार हो जाती हैं हर्थात भूतों का स्वभाव।।ु संकल्पा नुसार हो जाता है। वो प्रयूक्त कथित। भूतजय की कई सिद्धियां पूजपाद परमहंस स्री विशुद्धा नंद जी महराज पसिद्ध गंध बाबा जिनकी सिद्धियों से पाशात्य विद्वान भी विश्मित होते थे में देखी गई थी जिनके जीवन के अंत समय में लेखकों को लगभग छह मास सेवा में रहने का संगत भूत जय का फल बतलाते हैं प्राधुर भाव काय संपत्त धर्मां भिघात च्च उस भूत जैसे अडिमा आधी आठ सिद्धियों का प्राधुर्भाव और काय संपत्त होती है और उन पाचों भूतों के धर्मों से रुकावट नहीं होती व्याठ्या चौवालीसने सूत्र में बताये हुए भूत जैसे निम्न प्रकार की आठ सिद्धियां प्राप्त होती हैं अनिमा शरीर का सूख्ष्म कर लेना लगिमा शरीर का हलका कर लेना महिमा शरीर का बड़ा कर लेना प्राप्त जिस पदार्थ को चाहे प्राप्त कर लेना ये सिद्धियां भूतों में सन्यम करने से प्राप्त होती हैं प्राकाम में बिना रुकावट के इच्छा पूर्ण होना यह पांचों भूतों के स्वरूप में सन्यम करने से सिद्ध होती हैं वशित्त पांचों भूतों तथा भौतिक पदार्थों का वश में कर लेना भूतों के सूच्म रूप में स प्रतेक संकल्प का पूरा हो जाना अर्थात जैसा योगी संकल्प करے उसके अनुसार भूतों के स्वभाव का अवस्थापन हो जाना है वह योगी यदि संकल्प करे तो अम्रत की जगह विश्ख लाकर भी पुरुश को जीवित कर सकता है यह सिद्ध अर्थवत्त्तों में स नित्य सिद्ध्योगी राज इस्वर के संकलपा नुसार ही योगियों का संकलप होता है भागवत-भाश्यकार कामावसाई योगी के संबंध में लिखते हैं कि यद्यपय ह yogi सर्वसामर्थ वाला है तथा पिवह पदार्तों के शक्तियों को ही विपरीद करता है नकी पदार अर्थाद चंद्रमा को सूर्य और सूर्य को चंद्रमा तथा विश को अम्रत नहीं करता किन्त विश में जो प्राण वियोग करने की शक्ति है उसको निवृत्थ कर उसमें जीवन शक्ति का संपादन कर देता है क्योंकि पदार्थों का विपरीत होना नित्य सिद्ध ईश्वर के संकल्प के विरुद्ध है इसलिए ऐसा नहीं होता है और शक्तियां पदार्थ की और नियत हैं इसलिए उनके विपरीत करने में कोई दोश नहीं अर्थात पूर्वसिद्ध अन्यकामावसाई सत्य संकल्प ईश्वर का यह संकल्प है कि सूर्य सूर्य ही रहे और चंद्रमा चंद्रमा ही रहे इसलिए उसकी आग्यां के विरुद्ध योगी संकल्प नहीं कर सकता यहां यह भी जान लेना चाहिए कि कामावसाई योगी इश्वर संकल्प और उसकी आग्या के विपरीत नहीं होता है इसलिए जब कभी वे अपने इस आईश्वर्य को काम में लाते हैं तो वह इश्वर के संकल्प और उसके आग्या अनुसार न्याय और व्यवस्था के धारणार्थ ही होता है काय संपत शरीर की संपदा इसका वर्डन अगले सूत्र में दिया है तद्धर्मान भिगात इन पांच भूतों के कार्य योगी के विरुद्ध रुकावट नहीं डालते अर्थात मुर्तिमान कठिन प्रत्वी योगी प्रवेश कर जाता है जल का स्नेह धर्म योगी को गीला नहीं कर सकता अग्न की उश्णता उसको नहीं जला सकती वहन शील वायू उसको नहीं उड़ा सकता अनावर्ण रूप आकाश में भी योगी अपने शरीर को ढख लेता है और सिद्ध पुरुषों से भी अध संगति अगले सूत्र में काय संपत को बतलाते हैं रूप लावड्य बल वज्ज संहन नत्वानि काय संपत रूप लावड्य बल वज्ज कीसी बनावट काय संपत शरीर की संपदा कहलाती है व्याख्या रूप मुख की आकृति का अच्छा और दर्शनी हो जाना लावड्य सारे अंगों में कांति का हो जाना, बल का अधिक हो जाना, वज्ज सनहनत्त्वानी, शरीर के प्रतेक अंग का वज्ज के सदृष, धिन्ह और पुष्ट हो जाना, यह काय संपत कहलाती है संगति, ग्राह यभूतों में सन्यम करने की विधि दिखलाकर, अगले सूत्रों में, ग्रहण इंद्रियों में सन्यम दिखलाते हैं। मुखी बृत्य ग्रहन कहलाती है स्वरूप सामान्य रूप से इंद्रियों का प्रकाशकत जैसे नेत्रों का नेत्रत आधिश्वरूप कहलाता है अस्मिता इंद्रियों का कारण अहंकार जिसका इंद्रियां विशेश परिणाम हैं अन्वय सत्प रजस और तमस तीनों गुण जो अपने प्रकाश क्रिया इस्थित धर्म से इंद्रियों में अन्वई भाव से अनुगत हैं अर्थवत्त इनका प्रयोजन पुरुष को भोग अपवर्ग दिलाना है टिपड़ी व्यास भाश्य का भाशा नुवाद सूत्र सेंतालिस सूत्र की उपर्युक्त सरल और संचिप्त व्याख्या कर दी गई है यहां व्यास भाश्य का स्पस्ती करण के साथ अनुबाद किया जाता है पांच ग्यान इंद्रियों में एक एक इंद्रिय के पांच पांच रूप हैं इनमें सामान्य विशेस रूप जो शब्दाद ग्राह विशय और स्त्रोत्त्राद इंद्रियों की जो विशयाकार परिणाम रूप वृत्त है वह ग्रहन पद का अर्थ है यह इंद्र इंद्रियों की वृत्ति न मानी जाए तो इंद्रियों से अनुग्रहीत होने के कारण वह विशेश मन से निश्चित न किया जा सकेगा क्योंकि बाह्य इंद्रियों के अधीन होकर ही मन बाह्य विश्यों में अनुब्यव सायवाला होता है स्वतंत्र नहीं होता इसलिए सामा सामान्य विशेश रूप विशयाकार ही इंद्रियों की वृत्ति होती है यह सूत्र में ग्रहण पद से कथन किया हुआ इंद्रियों का प्रथम रूप है प्रकाशात्मक महत्त्त्व का परिणाम जो अयुत सिद्ध औयो सात्तिक अहंकार है उसमें कार्य रूप से अनुगत जो सामान्य विशेश रूप द्रव्य है वह इंद्रियों का स्वरूप है अर्थात् सात्तिक अहंकार का कार्य जो प्रकाश रूप द्रव्य इंद्रिय है वह इंद्रियों का स्वरूप नामक दूसरा रूप है इंद्रियों का कारण जो अहंकार है वह इंद्रियों का अस प्रटस्मिता नामक तीसरा रूप है इस सामान्य रूप अहंकार के इंद्रियां विशेश परिणाम हैं देवसायात्मक निश्चयात्मक महतत्व के आकार से परिणाम को प्राप्त हुए जो प्रकास प्रवृत इस्थित शील गुण है वह अन्वय नामक इंद्रियों का चीनों गुण इंद्रियों में अनुगत हैं इसलिए गुणों को अन्वे रूप कहा जाता है। इंद्रिय जैसे मनोजवित्व विकरण भाव और प्रधान का जय होता है। दूर के और बाहर के अर्थों का जान लेना स्वरूप में सन्यम करने से प्रधान जय। प्रकृत के सब विकारों का वशीकार अस्मिता, अन्वे और अर्थवत्व में सन्यम से सिद्धियां जितेंद्रिय पुरुष से ही प्राप्त की जा सकती हैं। योग शास्त्र में ये तीनों सिद्धियां मधु प्रतीका कहलाती हैं। क्योंकि इन सिद्धियों के प्राप्त होने पर योगी को प्रतेक सिद्धि में मधु समान स्वाद प्रतीत होता है। अथुमा योग से उतपन रितंभरा प्रज्या का नाम मधु है। उस मधु का प्रतीक अर्थात कारण जिससे प्रत्यक्ष किया जाए वह मधु प्रतीक है। संगत ग्राह और ग्रहन के पश्चाद ग्रहीत्र चित्त में सन्यम का फल बतलाते हैं। अर्थात जिस विवेक ख्यात के लिए यह सब सन्यम मिरूपड किये हैं। उसका अवांतर फल बतलाते हैं। सत्प पुरुशान्यत आख्याति मात्रस्य सर्वभावाधित स्थात्रित्वम सर्वग्यात्रित्वम्च चित्त और पुरुष के भेद जानने वाले को सारे भावों का मालिक होना और सर्वग्य होना प्राप्त होता है। ग्याख्या सर्वभाव अधिस्थात रित्वम गुणों का करत्रित्व अभिमान शिथिल होने पर उनके सब परिणामों और भावों को पुरुष के प्रति स्वामी के समान बरतना है। सर्वग्यात्रित्व वे गुण जो अतीत अनागत और वरतमान काल में धर्मी भाव से अवस्थित रहते हैं। उनका यथार्थ विवेक पूर्ण ग्यान सर्वग्यात्रित्व कहलाता है। गुणों का सबसे प्रतम परिणाम महत्त्त अर्थात समस्ट चित है। इसी में स्रिस्ट के सब नियम बीज रूप से रहते हैं। पुरुषों के व्यस्ट चित ग्रहीत्र रूप हैं जिनके द्वारा गुणों के परिणामों का यथार्थ ज्यान प्राप्त करके स्वरूप अवस्थित होते हैं पुरुष चित्त का स्वामी ज्यानस्वरूप है पर अविवेक के कारण चित्त में आत्मा का अध्यारोप हो जाता है यही सर्वकलेशों की मूल अविद्या है साथ्विक चित के प्रकाश में सन्यम करने से पुरुष और चित में भेद करने वाला विवेक ज्ञान उत्पन होता है जिसको विवेक ख्याति कहते हैं इस विवेक ख्याति के हो जाने पर पुरुष अपने को चित से प्रथक देखता हुआ गुणों के परिणामों का संपू पूर्ण प्राप्त कर लेता है और उन पर पूर्ण अधिकार रखते हुए उनका अधिस्ठाता होकर नियम में रखता है सुथ भी ऐसा ही बतलाती है अर्थात पुरुष्ट दर्शन होने पर सर्वग्यात्रत प्राप्त हो जाता है इस सिध्ध का नाम विशोका है क्योंकि इ धिस्ठाता और सर्वग्य होकर शोक से रहित विचरता है यहां यह बतला देना आवस्यक है कि वास्तों में सर्भभावा धिस्ठातृत पांचों क्लेशों को डगधबीज करके उन पर विजय प्राप्त कर लेना है और सर्वग्यातृत यह साच्छात कर लेना है कि सारा इनसे सरवथा भिन असंग निरलेप अजर अमर और प्रसव धर्मी निस्क्री ज्यानस्वरूप कूटस्थ नित्य है टिपड़ी व्यास भास का भाशा नुवाद सूत्र उन्चास जब बुद्धि सत्व के रज और तम धुल जाते हैं वह परवैशारद्य परवशीकार अव सत्व और पुरुष की अन्यता ख्याति मात्र रूप में प्रतिस्थित होता है तब बुद्धि सत्व को सर्वभावों का अधिस्थात्रत हो जाता है सरवात्मक गुण व्योसाय और व्योसाये रूप गुण स्वामी छेत्रग्य के प्रति अशेश द्रश्य रूप से वस्थित हैं उनके विशे में अक्रमों पारूण क्रिया रहित विवेक जन ज्ञान होता है यह विशोका नाम की सिध्धि है जिसको प्राप्त करके योगी सरवग्य छींड क्लेश बंधन और वशी विहार करता रहता है योग वार्तिक का भाशा नुवाद सूत्र उन्चास पूर्वोक्त प्रकार से ग्राहय और ग्रहण विशे के सन्यमों की सिध्धि को कहकर ग्रहीत्र सन्यम की सिध्धि को कहते हैं सूत्र में मात्र शब्द से सन्यम रूप ख्यात उपलब्ध होती है तथा सत्व और पुरुष की अन्यता के सन्यम वाले धर्म धर्मी के अभेद से चित्त का सर्व भावों में प्रकृति और प्रकृति के कारियों और पुरुष के विशे में अधिस्थात्र स्वदेह के स इमान स्वेक्षया विनियोक नो हो जाता है तथा प्रकिर्ति और पुरुष आदि में सर्वग्यातृत्रितों हो जाता है यहाँ भी साक्छात्कार तक ही समझ लेना चाहिए क्योंकि इस सञ्यम की सिद्ध ही अन्य सिद्धियों का हेतु है शंका परार्थ सुखादी के अनुभव रूप परिछिन में पौरुशेय प्रत्य ही सञ्यम कहा है और अ परिछिन पुरुश में सन्यम नहीं कहा यहां तो उस सन्यम से परिपूड पुरुष का ज्यान हो जाने पर बुद्ध विवेक सन्यम कहा है शंका सत्व यह विशेस वचन अनुचित है गुण पुरुशान्यता आदि कहना ही ठीक है समाधान यह शंका ठीक नहीं क्योंकि रजस और तमस से पुरुष में साक्षात अविवेक नहीं हो सकता बुद्ध सत्व के अविवेक द्वारा ही देह और इंद्रियाद में अविवेक से स्वप्न और बाधर्य भहरापन आदि अवस्थाओं में चेतन में बेह और इंद्रियाद के विवेक को योग के आरंभकाल में ही साधारन पुरुष भी जानते हैं इस सूत्र की व्याख्या करते हैं निर्धूतेति परवैशारद्य परम स्वक्षता को कहते हैं अर्थाद अति सूच्म वस्थु के प्रतिविंब को ग्रहन करने के सामर्थ का नाम है परम वशीकार सन्या परमाडु परम महत्वान्तो अस्य वशीकार यहां कहा है रूपेड प्रतिस्थस्य रूप प्रतिस्थस्य यह त्रितिया तक पुरुष समास है रूप में प्रतिस्ठित अंतह करण बुद्ध सत्व का सर्व भावा धिस्ठात्रित होता है इसका विवरण करते हैं सर्वात्मान इति इसका भी विवरण है व्यवसाय व्यवसाय यात्मक इंद्री और इंद्री विश्यात्मक गुण अशेस द्रिशेत संकल्प मात्र से अशेस वस्तुओं के आखार से परिणत होकर योगी को उपस्थित होते हैं उसमें स्वामिनम् छेत्रग्यम्त यह दो हेतु गर्वित विशेशन हैं क्योंकि वह स्वामी छेत्रग्य भोकता होने से प्रेरक है अतह जैसे अस्यकांत मड़ी के पास लोहा खिच आता है वैसे ही गुण दृष्य रूप बनकर स्वामी छेत्रग्य को उपस्थित हो जाते हैं अत्रमा क्योंकि वह स्वामी छेत्रग्य गुणों के परिणाम छेत्राद को प्रेजित करता है प्रवित करता है या परिणमन प्रकार को जानता है अतह उसके प्रति वे उपस्थित हो जाते है यद्य पि सब पुर्ष सब गुणों के अशेस्तया स्वामी हैं तथा पि पापाद के प्रतिबंध से सब गुण सब समय सब पुर्षों के आदि भोग्य रूप से उपस्थित नहीं होते यह भाव है ऐसी सुत भी इस विशे में प्रमाण है जब यह पुर्ष पितर लोग की कामना वाला होता है तब संकल्प मात्र से ही उसको पितर उपस्थित हो जाते हैं इत्याद प्रिय श्वर्य रूप सिद्ध की व्याख्या करके जानई श्वर्य रूप सिद्ध की व्याख्या करते हैं सर्व ग्यात्रित्त मित सब आत्मा सब पुरिश बद्ध मुक्त और इस्वरों का और शांत उदित्त था और व्यपदेश रूप धर्म विशिष्ट गुणों का ग्यान सर्व ग्यात्रित्त है इसका नाम है विवेक जन ग्यान विवेक से जैमान ग्यान यह संग्या सान्वय ह विशेश संग्या के अनवर्थ को कहते हैं याम प्राप पेत प्लेश बन्धन के च्छीन होने से विशोका नाम की सिद्ध है जिसका अर्थ है शोक शोन्यता, संगत विवेक ख्यात भी चित्त की ही अवस्था है इसलिए उसमें भी वैराग्य बताते हैं अर्थात विवेक ख्यातिका अवानतर फ़ल कहकर अब उसके मुख्य फ़ल कईवल्य को बतलाते हैं विवेक ख्याति से भी वैराज्य होने पर दोशों के वीज च्छय होने पर कईवल्य होता है व्याख्या यह विवेक ख्यात जिससे योगी सर्वभाव अधिस्थात्रत और सर्वग्यात्रत प्राप्त करता है और जिससे अपने शुद्ध परिणामी और ज्ञान स्वरूप को त्रिगुनात्मक परिणामी और जडचित से अलग करके देखता है चित ही का एक धर्म है उसी का एक परिणाम है अपना वास्तविक स्वरूप नहीं इसलिए अपने वास्तविक सुद्ध स्वरूप से अवस्थित होने के लिए इस विवेक ख्यात से भी विरक्त हो जाता है इसी को परवैराग्य कहते हैं जब परवैराग्य पूर्ण तथा प हो जाते हैं उनके साथ ही अविद्या आदि क्लेशों के संसकार भी विवेक ख्याति द्वारा दगदबीज के सद्रिश उतपत्य के अयोग्य होकर लीन हो जाते हैं तब आत्मा के सामने कोई द्रिश नहीं रहता यह पुरुष का गुनों से अत्यंत प्रथक होकर अपने केव स्वरूप में अवस्थित होना कईवल्य है टिपड़ी व्यास भास्य का भाशा नुवाद सूत्र पच्चास प्लेश और कर्म के च्छय होने पर जब इस योगी का ऐसा भाव होता है कि विवेक प्रत्य बुद्ध रूप सत्व का धर्म है और बुद्ध अनात्म होने से हे त्याज्य पक्ष में मानी गई है और शुद्ध स्वरूप अपरिणामी पुरुष बुद्ध से भिन है तब इस प्रकार के विवेक से विवेक ख्याति में भी वैराग्य उद्य हो जाता है उस पर वैराग्य वाले पुरुष के चित्त में जो क्लेश बीज बिद्यमान है वे शाली चावलों के दगदबीज के सद्रिश अपने अंकुरोत पादन में असमर्थ हुए मन के सहित ही नस्ट हो जाते हैं उन क्लेश आधिकों के प्रलीन होने पर पुरुष आध्यात्मिक आधिभोतिक आधिदैविक इन तीनों तापों को नहीं भोगता है और कर्म, क् विपाक रूप से चित में विद्यमान चरितार्थ हुए गुणों का प्रतिप्रसव अर्थात मन के सहित ही स्वाकारण में लय हो जाता है यह पुरुष का आत्यंतिक गुण वियोग गुण से अत्यंत प्रत्यक हो जाना कईवल्य है इस दशा में चित शक्ति रूप पुर स्वरूप प्रतिष्ठत होता है संगत योग के मार्ग में मनुष्य ज्योजों आगे बढ़ता है त्योंतियों उसके सामने बड़े बड़े प्रलोभन दिव्य विशय और विभूतियां उपस्थत होती हैं उनसे सावधान रखने के लिए अगला सूत्र कहते हैं स्थान वालों के आदर भाव करने पर लगाव एवन घमंड नहीं करना चाहिए क्योंकि इसमें फिर अनिस्ट के प्रसंग का भय है जाख्या योगियों को भूमियों के अनुसार चार स्रेणियों में विभक्त कर सकते हैं जो निम्न प्रकार के हैं प्रथम काल्पिक आरंभिक अभ्यास वाले जो सवितर्क समाधि का अभ्यास कर रहे हैं मध भूमिक जो निर्वितर्क समाधि नामी लितंभरा प्रग्या को प्राप्त करके भूत और इंद्रियों के जीतने का अभ्यास कर रहे हैं प्रग्या जोत जिन्होंने सविचार समाधि द्वारा भूत इंद्रियों को जीत लिया है और स्वार्थ सन्यम द्वारा विशोका भूमिका अभ्यास कर रहे हैं। की प्रांत भूमि प्रग्या वाले हैं उप्रयुक्त स्रेणिया भास्यों के आधार पर लिखी गई हैं सुगमता के लिए निम्न स्रेणियों में भूमियों को विभक्त किया जा सकता है वितरका नुगत भूमि विचारा नुगत भूमि आनंदा नुगत और अस्मिता नुग को प्रलोभन देते हैं अर्फाद इन भूमियों में नाना प्रकार के भोग एश्वर्य दिव्य विशय और बिभूतीयों के प्रलोभन आते हैं इनसे योगियों को सदा सावधान और सचेत रहना इनमें यदि फसा तो सब किया हुआ परिस्त्रम बेर्थ जाएगा इस कारण इन से सदा अलग रहना चाहिए परंत इन प्रलोभनों को देखकर और अपने में उनको हटाने की सामर्थ समझकर अभिमान भी न करना चाहिए क्योंकि अभिमान से उन्नत रुक जाती है और पतन हो होने लगता है प्रथम भूमिवाला अभ्यासी इस योग ही नहीं होता कि उसके लिए ये प्रलोभन आवें तीसरे और चौते भूमिके अभ्यासी इतनी योगिता प्राप्त कर लेते हैं कि आसानी से इनके फंदे में नहीं आ सकते दूसरी भूमिवालों के गिरने की बहु युदो इक ज्यान कहा है उसी के विशय में पूरवोक्त सन्यम से भिन दूसरा उपाय बतलाते हैं छनतत क्रमयोह सन्यमाद विवेक जन ग्यानम शन और इसके क्रमों में सन्यम करने से विवेक जन ग्यान उतपन होता है व्याख्या जिस प्रकार द्रव्य का सबसे चोटा व चलाया हुआ परमाड पूर्व देश को छोड़कर उत्तर देश को प्राप्त हुए वह काल की मात्रा क्षण है उनक्षणों के प्रवाह का विक्षेद नौ होना अर्थात बने रहना क्रम कहलाता है च्षण और उसका क्रम दोनों एक वस्तु नहीं है ये बुद्ध के निर्म किये हुए मुहूर्त दिन रात मास आद होते हैं अत्वा इसको यों समझना चाहिए कि काल वास्तों में वस्तु से शून्य है केवल बुद्ध ही की निर्माड की हुई वस्तु है वस्तु से शून्य होते हुए भी काल को शब्द ज्यान के पीछे विकल्प से विवहार क्रम कहलाता है योगी जन इसी को काल कहते हैं दो प्षण एक साथ नहीं हो सकते और क्रम से भी दो प्षण एक साथ नहीं हो सकते क्योंकि पूर्व वाले च्छन से उत्तर वाले च्छन का अंत नो होना ही च्छनों का क्रम है इसलिए वर्तमान ही एक च्छन है पूर्व और उत्तर च्छन नहीं है इसलिए इन दोनों का एकत भी नहीं है अतीत और अनागत चण वर्तमान चण के ही परिणाम कहने योग्य हैं उस एक वर्तमान चण से ही संपूर्ण लोक परिणाम को प्राप्त होते हैं सब धर्म उस एक चण के ही आसरत हैं इसलिए चण और उनके क्रम में सन्यम करने से इन दोनों का साक्षात कार परियंत विवेक जन ज्यान उत्पन होता है भाव यह है कि जैसे नयाईक सबसे छोटे नर्विभाग पदार्थ को परमाडु मानते हैं वैसे ही योगाचार्य सत्वादि के एक परिणाम विशेश को द्रव्य रूप खण मानते हैं छनों के प्रवाह का अविच्छेद अर्थात पूरुबा परभाव होना क्रम कहलाता है पर यह क्रम वास्तों में सत्य नहीं है कल्पित है क्योंकि दो अगले पिछले छनों का एक समय में समाहार होना असंभव है इसलिए घटिका, महूर्थ, प्रहर, दिन, रात, मास, वर्ष, आद, रूप, काल भी वास्तों में वस्तुशून हैं इनमें विकल्प से विवहार हो रहा है वास्तों में एक वरतमान च्छन ही सत्य है उसी एक वरतमान च्छन का परिणाम यह सारा ब्रम्हांड है ऐसा जो एक वरतमान च्छन है और उसका जो यह कल्पित क्रम है उसमें सन्यम करने से विवेक जन ग्यान उतपन होता है विवेक जन ज्यान विवेक से उतपन ज्यान योग का पारिभाशिक शब्द है जिसका लक्षन सूत्र चौवण में बतलाया जाएगा टिपड़ी भोज वृत्ति का भाशा लुवाद बावन पूर्व जो फल रूप विवेक जन ज्यान कहा है उसी के विशय में पूर्वोक् सबके अंत का काल का ऐसा अवयव जिसके फिर हिस्ते नौ हो सके वह खण कहलाता है उस प्रकार के काल खणों का जो क्रम अर्थात पूर्वा पर भाव से परिणाम है उनमें सन्यम करने से भी पूर्वोक्त विवेक जन ज्यान उत्पन हो जाता है तात पर यह है कि यह खण इ इस चण से पूर्व और इस चण से उत्तर है इस प्रकार काल क्रम में सन्यम करने वाले को जब अत्यंत सूच्म चण क्रम का प्रत्यक्ष होता है तो अन्य बुद्ध आदि सूच्म पदार्थों का भी प्रत्यक्ष हो जाता है ऐसे विवेक ज्यान से ज्यानांतर होते हैं सं एक दूसरी से जात लक्षण देश से भेद का निश्चे न होने से दो तुल्य वस्तूओं का विवेकजन ग्यान से निश्चे होता है व्याख्या जाती ही अनेक व्यक्तियों में जो अनुगत सामान्य धर्म है वह जाती है जैसे गायों में गोत भेंसों में महिशत पाद लक्षण जाती की समान वस्तूओं को प्रिथक करने वाले असाधार्ण धर्म का लक्षण है जैसे लाल गाय काली गाय इत्याद देश देश नाम पूर्वत्त और परत्त का है पदार्थों के एक दूसरे से भेद निस्चत कराने के कारण जाती लक्षण और देश होते हैं जैसे एक देश में समान लक्षण अर्थात काले रंग की एक गउअ और एक भेंस हो तो उन दोनों में जाती से भेद होता है जाति और देश समान होने पर जैसे एक चितकवरी गाए और एक लाल गाए हो उनका भेद लक्षन से होता है जाती और लक्षन समान होने पर जैसे दो आउले समान जाती और लक्षन के हों तो उनका पूर्व वो उत्तर देश से भेद जाना जाता है जिसने इन दोनों आउलों को पहले देखा है उसकी दृष्ट बचा कर यदि कोई पूर्व देश के आउले को उत्तर देश में और उत्तर देश के आउले को पूर्व देश में रख दे तो तुल्य देश होने पर इन दोनों में संशय रहित यथार्थ ग्यान द्वारा यह व योगी को विवेक जन ग्यान से किस प्रकार होता है इसका उत्तर भार्षिकार ने इस प्रकार दिया है कि उत्तर आवले के छण सहित देश से पूर्व आवले का छण सहित देश भिन्न है जब वे आवले अपने देश छण अनुभव में भिन्न है तब उन दोनों के देश समान जात लक्षन देश के परमाड़ों में पूर्व देश वाले परमाड़ों के देश छणों सहित साक्षात करने से उस उत्तर देश वाले परमाड़ों का वह देश निश्चे नव होने पर उत्तर वाले के देश का भिन अनुभव छणों सहित भेद से होता है उन दोनों देश छण सहित परमाड़ों के ज्यान में समर्थ योगी ही को उन दोनों के भेद का ज्यान होता है वैशेसिक सिध्धान्त वाले जो यह कहते हैं कि छह पदार्थों द्रव्य, गुण, कर्म, सामान्य, विशेस और समवाय में जो विशेस पदार्थ हैं वही द्रव्यों का भेदक है सो उन विशेसों में भी देश, लक्षन, मूर्त, आवयव सनवेश विशेस, व्यवविध, व्यवधान विशेस और जात भेद ग्यान का कारण होते हैं यहां यह और जान लेना चाहिए कि जात आद के भेद से पदार्थों का भेद ग्यान होना तो साधारन है किन्तु छण भेद से भेद ग्यान होना केवल योगी के ही बुद्धिगम में है इससे ही वार्ष गणियाचार्य ने कहा है मूल प्रकृति में भेद नहीं हो सकता क्योंकि उसमें मूर्ति, व्यवधि, जाति, आदि जो भेद के कारण है इनका अभाव है संगत इस प्रकार विवेक जन ग्यान का अवांतर फल दिखला कर अब लक्षन द्वारा उसका मुख्य फल बतलाते हैं तारकम सर्व विशयम सर्वधा विशयमक्रमम चेति विवेक जनम ग्यानम बिना निमित के अपनी प्रभा से स्वैंग उत्पन होने वाला सब को विशय करने वाला सब प्रकार से विशय करने वाला बिना करम के एक साथ ज्यान को विवेक जन ग्यान कहते हैं व्याख्या विवेक जन ग्यान चार लक्षनों वाला होता है तारकम बिना बाह निमित के अपनी प्रभा से स्वेंग उत्पन होने वाला और संसार सागर से तारने वाला सर्व विशयक महदादी परियंत सब तत्वों का विशय करने वाला सरबथा विशयम सब तत्वों को सब अवस्था में इस थूल सूश्म आद भेद से उनके तीनों परिणामों सहित सब प्रकार से विशय करने वाला अक्रमम क्रम से अपेक्छा रहित होकर सब को एक छण में सब प्रकार से विशय करने वाला ये संपूर विवेक ज्यान है, 51 सूत्र में बतलाई हुई वितंभरा प्रग्या वाली मधुमती भूम इसका एक अन्ष है, उससे ज्यान की व्रिद्ध करता हुआ, योगी इस अवस्था तक पहुंसता है, यह ज्यान की अंतिम गति है, क्योंकि इसमें कोई वस्त इसका अवि आशे नहीं रहती, संगत, योगी को उपर्युक्त प्रकार से विवेक जन ज्यान संपन्न हो, अत्वा नव हो, चित और पुरुष्ट, दोनों की समान शुद्ध ही कईवल्य का कारण है, सत्व पुरुषयोह शुद्धि साम्ये कईवल्य मिति, चित और पुरुष्ट की सम शुद्ध होना यह है कि उसमें रजस्तमस का मैल यहां तक दूर हो जावे, कि वह पुरुष्ट और चित का भेद दिखाकर, गुणों के परिणामों का यथार्थ ज्यान कराकर, पुरुष्ट को अपना स्वरूप साक्षात कराने के योग्य हो जावे, पुरुष्ट की श बेद के यथार्थ ज्यान से सर्वता अभाव हो जावे, यही कैवल्य है. इस पाग में बताई हुई कुछ विभूतिया कैवल्य प्राप्त में सहायक हो सकती हैं, पर यह आवश्चक नहीं कि इन भिन भिन सन्यमों द्वारा भिन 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 विभूतियों और भूमियों को प्राप्त करने के पष्चात कैवल्य हो ये विहुतियां और भूमियां प्राप्त हो या न नो हो कैवल्य के लिए पुरुश और चित्च में यतार्थ रूप से भेद कराने वाला प्रसंख्यान, अरथात्, विवेक ग्यान आवश्चक है विवेक ज्यान से अविद्या का नाश होता है अविद्या के नाश से अस्मिता, राग, द्वेश और अभनिवेश क्लेश दगदबीज सद्रिश नस्त हो जाते हैं उनके न रहने पर सकामकारियों का भी अभाव हो जाता है सकामकारियों के अभाव से उनकी वासना से फल की भावना का व्रिक्ष भी पैदा नहीं होता व्रिक्ष के अभाव में उसके फल, जन्म, आयू और भोग भी नहीं लगते फिर उनका स्वाद, सुख, दुख भी नहीं चखा जा सकता इस प्रकार गुणों का प्रयोजन पुरुष को भोग अपवर्ग दिलाने का समाप्त हो जाता है और वे चरितार्थ होकर अपने कारण में लीन हो जाते हैं और पुरुष अपने स्वरूप में अवस्थित हो जाता है यही कैवल्य है कैवल्य अपवर्ग निर्वाड मुक्ति मोक्ष स्वरूपा वस्थित गुणाधिकार समाप्ति परमधाम और परमपद एकार्थक शब्द हैं उपसंधार इस प्रकार समाधि के अंतरंग तीनों अंग धारणा ध्यान और समाधि को कहकर उन तीनों की सन्यम संग्या करके सन्यम के विशय दिखलाने को तीन प्रकार के परिणाम बताकर सन्यम के बल से उत्पन, पूर्वांत, परांत और मध्य की सिद्धियों को दिखाकर समाधि में अभ्यास करने के लिए भुवन ग्यानाद रूप बाहर की और काय व्यूह ग्यानाद रूप भीतर की सिद्धिय को कहकर समाधिके उपकारार्थ इंद्रीय जय प्राण जयाद पूर्वक्त सिद्धियों को दिखाकर मुक्त सिद्धि के लिए क्रम से अवस्था सहित भूतों के जय और इंद्रियों के जय से उत्पन होने वाले सिद्धियों की व्याख्या करके विवेक ज्यान के लिए उन- तारक के स्वरूप को कहकर उसमें समाधिके कर्तव्य को समाप्त करके चित्त के अपने कारण में लीन हो जाने से मुक्त उत्पन होती है यह कहा गया है सूत्र 26 भुवन ज्यानम सोर्य सन्यमात की टिपड़ी में व्यास भाश का भाशार्थ उसमें अलंकार रूप से वर्डन की हुई और संदेह जनक बातों का स्पस्टी करण तथा सूत्र 49 विशेस वक्तव्य में मृत्य के समय सूष्म शरीर की चार अवस्थाओं पित्र यान और देवयान इत्यादिका विस्तार पूर्बक भर्ण किया गया है इस प्रकार पातांजल योग प्रदीप में विभूति नाम वाले तीसरे पाद की व्याख्या समाप्त हुई इति पातांजल योग प्रदीपे तृतियो विभूति पादह समाप्तह कईवल्य पाद पहने पाद में योग का स्वरूप समाध दूसरे पाद में उसका साधन तीसरे पाद में उससे होने वाले सिध्धियां वर्ण करके अब चौथे पाद में कईवल्य को बताते हैं कईवल्य का नड़े चित और चित के अधीन है इस कारण कईवल्य के उपयोगी चित का नड़े करने सबसे पहले पाँच प्रकार की शिध्धियen और उनसे उत्पन होने वाले पाँच सिध्ध चित्तों को बताते हैं जन्म औशदि मंत्रतप और समाधि से उत्पन होने वाली सिध्धियen हैं व्याख्या, शरीर इंद्रियों और चित्त में बिलक्षन परिणाम उत्पन होने, अर्थात इनकी प्रकिर्ति में बिलक्षन परिवर्थन होने को सिद्ध कहते हैं, इनके निमित पाँच हैं, जन्म, ओशद, मंत्र, तप और समाध हैं. इसलिए सिद्धियां भी इन निमित्तों के कारण पांच प्रकार की हैं जन्मजा सिद्धि वे सिद्धियां जिनकी उत्पत्ति में केवल जन्म ही निमित्त है जैसे पक्षियों आदिका आकाश में उड़ना तथा कपिल आदि महर्शियों का पूर्व जन्म के पूर्णियों के प्रभाव से जन्म में ही सांसिद्धिक ज्यान का उत्पन्न होना ये चित जन्म से ही इस योगिता को प्राप्त किये हुए होते हैं और शधिजा सिद्ध पारे आदिरसायन के उपयोग से शरीर में विलक्षन परिणाम उत्पन्न करना अथ्वा सोम रस्पान तथा अन्य और शधियों द्वारा काया कल्प करके शरीर को पुनह युवा बना लेना इत्यादि यह और शधि आदि-सेवन द्वारा चित्त में सात्तिक परिणाम से होता है मंत्रजा सिद्ध जैसे स्वाध्याय अदिस्ट देवता संप्रयोगह स्वाध्याय से इस्ट देवता का मिल मन्त द्वारा चित्त में एक आग्रता का परिणाम होता है उससे यह सिद्ध प्राप्त होती है तपोजा सिद्ध काएंद्रिय सिद्धिर शुद्धि छया तप सह तप से अशुद्ध के दूर हो जाने पर शरीर और इंद्रियों की सिद्ध होती है चित्त में तप के प्रभा से यह योगता होती है समाधिजा सिद्ध समाधि से उत्पन होने वाली सिद्धियां जिनका वर्णन तीसरे पाद में सविस्तार है यह समाधि से उत्पन हुआ चित्त ही कैवल्य के उपयोगी है इस प्रकार सिद्धियों के पांच भेद से सिद्ध चित्तों के भी पांच भे भोज महाराज ने ये जन्म औशद मंत्रादि पांचों सिध्धियां पूर्व जन्म में अभ्धस्त समाध्य के बल से ही प्रवृत्त हुई बतलाई हैं इस सुत्र की वृत्तिका भाशार्थ दिये देते हैं भोज वृत्तिका भाशानुवाद सूत्र एक पहले जो सिध्धि वे सब पूर्व जन्म में अभ्यस्त समाधि के बल से ही प्रव्रत हुई हैं, जन्म औशद आदि सब निम्त मात्र हैं, इससे अनेक जन्म में जो समाधि की जाती है, उसकी कोई हान नहीं है, अर्थात एक जन्म में कोई फल नौ हो, तो जन्मांतर में अवश्य होगा, ऐसा ज जान लेना चाहिए, ऐसे विश्वास को पैदा करने के लिए और समाधि सिद्ध की प्रधानता कैवल्य के लिए बतलाते हुए यह कहते हैं, किन्ही सिद्धियों के केवल जन्म कारण हैं, जैसे पक्षी आदिका आकाश में उड़ना आदि, अत्मां पक्षी आदिके जन्म को सिद्ध न माना जाए तो जन्म के अनंतर ही जो कपिल महर्श आदिकों के स्वाभाविक गुण थे वह जन्मजा सिद्धि है, पारे आदिरसायनादि के उपयोग से औशविजन्य सिद्धियां होती हैं, किसी मंत्र के जप से किन्ही का आकाश में उड़ना आदि मं सिद्धि है, विश्वामित्र आदिकों को तपह सिद्धि हुई थी, समाधि सिद्धि इससे पूर्व पाद में बतला चुके हैं, ये सब सिद्धियां पूर्व जन्म में क्लेशों को नस्ट करने वालों को ही होती हैं, इससे समाधि के तुल्य दुतिय जन्म में अभ्यस् समाधि ही अन्य सिद्धियों का कारण है जन्म आदि केवल निमित मात्र हैं संगत पूरबोक्त मंत्र तप और समाधि आदि से जो पांच प्रकार की सिद्धियां बतलाई हैं वे सिद्धियां यही हैं कि शरीर और इंद्रियों आदि में विलक्षन शक्त आ जाए या पहली ज जाति बदल जाए जात्यांतर परिणाम बिना उपादान के केवल मंत्राद से कैसे हो सकता है इस शंका के निवार्णार्थ अगला सूत्र कहते हैं जात्यांतर परिणाम प्रक्रत्या पूराद एक जाति से दूसरी जाति में बदल जाना प्रक्रतियों के भरने से होता है व अनुस्थान से विलक्षन शक्तिवाला हो जाना प्रकृत्या पूरात प्रकृत उपादान कारण को कहते हैं शरीर की प्रत्वी जलाद पांच भूत हैं और इंद्रियों की प्रकृत अस्मिता है प्रकृतियों का कारण रूप से कार्य रूप अवयों के आकार में भरने या प्रवेश करने को प्रकृत्या पूर कहा गया है इस प्रकृत्य की आपूर पूर होने से जात्यांतर दूसरे जात्य के रूप वा आकार में परिणाम होता है सूत्ळ का भाव यह है कि योगी के इंद्रियों आदि में जो जात्यांतर परिणाम अर्थात उनका पहले रूप से विलक्षन शक्तिवाला हो जाना ओशद मंत्र तप समाध्य आदि के प्रभाव से होता है वह प्रकृतियों के अपूर्ब आवयओं के समूह से होता है जैसे शुष्क त्रिनों व शुष्क वन्मे सूष्म रूप से व्याप्त अग्न के अपूर्ब आवयों के समूह अग्न की एक कडिका से दिर्ग देश व्यापी प्रचंड ज्वाला रूप हो जाते हैं वैसे ही योगी के शरीर और इंद्रियां आदि के पहले राजसी वा तामसी आवयों अलग हो होकर ज्योंज्यों उनके स्थान पर दूसरे सात्तिक आवयों भरते चले जाते हैं त्योंत्यों उसके शरीर इंद्रियां आदि विलक्षन शक्ति वाले होते जाते हैं। इस प्रकार उस जाति के अनुकूल अवयो भरते रहने से दूसरी जाति बन जाती है। इस जात्यांतर परिणाम में निमित्त योगज धर्म है जिसे योगी मंत्र तप आदि से सिद्ध क करता है। टिपड़ी भोज वृत्ति का भाशार्थ सूत्र दो सूत्र एक की टिपड़ी से इसका संबंध देखें। यहां पर शंका होती है कि नंदीश्वराद का जाति आदि परिणाम उसी जन्म में देखा गया है। तो फिर किस प्रकार दूसरे जन्मों में समाध किये हुए अब्ध्यास को कारण कहा जाता है। इस शंका का उत्तर अगले सूत्र में देते हैं। यह जो एक जन्म में ही नंदीश्वराद का जात्याद परिणाम तपके प्रभाव से देवत्त को प्राप्त करना है। वह प्रकृत के अवयो प्रवेश अर्थात प्रकृत के सर प्रवत्र व्याप्त होने से हुआ जानना चाहिए। पिछले जन्म की ही प्रकृत इस जन्म में अपने विकारों को प्रवेश करके जाति विशेशाकार से परिणत होती है। शिव पुराडी सनत कुमार संगिता के 45 अध्याय में ऐसा वर्ण है कि शिलाद मुनिका नंदी नामक कुमार सिव जी के अति उग्र उपासना द्वारा मनुस्य शरीर को त्याग कर उसी जन्म में देव देह को प्राप्त हो गया था। क्या धर्म जो प्रकृत के आपूर से जात्यांतर परिणाम में निमित है स्वैंग प्रकृत को ऐसे परिणाम के लिए प्रीरता है अथमा केवल प्रतिबंधक को हटा देता है इसका उत्तर देते हैं। नहीं वह केवल रुकावट को दूर कर देता है। रुकावट के दूर होने से जाती बदलने वाले प्रकृत के आवयो सैंग भरने आरंभ हो जाते हैं। निमित्तम प्रयोजकम प्रकृतिनाम वरण भेदस्तु ततह छेत्रिकवत। धर्माद निमित्त प्रकृतियों का प्रिरक नहीं होता है। किन्त उससे किसान के सद्रिश रुकावट दूर होती है। जैसे किसान जब जल से भरी एक क्यारी में से दूसरी क्यारी में जल ले जाना चाहता है। तो हाथ से पानी को उस क्यारी में नहीं ले जाता। किन्त उस क्यारी की मेड मुहाना जो बंद है को तोड़ देता है। उस मेड के खुल जाने पर जल स्वैंग दूसरी क्यारी में भर जाता है। इसी प्रकार धर्म प्रकृतियों के वरण आवरण प्रतिबंधक अधर्म को नस्ट कर देता है। उस अधर्म रूपी प्रतिबंधक के नस्ट होने पर प्रकृतियां स्वयंग अपने अपने कारियों को नए आयों से भर देती हैं। अथ्वा जैसे वही किसान धान गेहुं मूंग आद के मूल में जल और भूम के रसों को प्रवेश करने में असमर्थ होता है परंतु खेत में जल के सीचने पर जल भूम आद के रस स्वैंग ही धानों आद के मूल में प्रवेश हो जाते हैं वैसे ही धर्म भी अपने विरोधी अधर्म की निवृत्ति मात्र करने के कारण हैं, क्योंकि शुद्ध और अशुद्ध दोनों में अत्यंत विरोध है, प्रकृति से प्रबृत्त करने में धर्म उपादान कारण नहीं होता, किन्त निमित होता है, जिस प्रकार धर्म पूर अर्थात प्रकृतियों की प्रवृत्ति में निमितंद atte है उसी प्रकार अधर्म को भी प्रकृतियों को प्रवृत्त करने में निमितंद जानना चाहिए। जब धर्म अधर्म रूपी रुकावट को दूर करता है तब उसका शुद्ध परिणाम होता है और और जब अधर्म धर्म रूप प्रतिबंध को हटाता है तब अशुद्ध परिणाम होता है टिपड़ी भोज वृत्ति का भाषा नुवाद सूत्र तीन सूत्र दो की टिपड़ी से इसका संबंध देखें यहां शंका होती है कि धर्म आद भी तो पूर्व जन्म में किये निमित्त जो धर्मादी हैं वे प्रकृति के अर्थांतर परिणाम में प्रयोजक नहीं है क्योंकि वे प्रकृति के ही कार्य हैं कार्य से कारण को प्रिरणा नहीं होती तो फिर धर्मादी का कहा काम पड़ता है इसका सूत्रकार उत्तर देते हैं कि जब उस धर्म से उसके विरोधी अधर्म का नाश किया जाता है तो पतिबंधक के न रहने पर प्रकृतियां स्वयंग अपने कार्य में समर्थ होती हैं इसमें द्रिष्टान्त यह देते हैं कि जैसे खेती करने वाला जो की एक क्यारी से दूसरी क्यारी में जल ले जाने की इच्छा करता है वह जल क की रोक मात्र मेड मिट्टी आदिक को हटाता है जब रुकावट दूर हो जाती है तो जल स्वयमेव फैल कर उस क्यारी में चला जाता है जल के फैलने में किसान का कोई प्रयत्न अपेक्षित नहीं है इसी प्रकार धर्माद निमित अधर्माद को हटाते मात्र हैं विशेश वक्तव्य सूत्र 3, चित्त भूम जन्म जन्मांतरों के करमाशयों से चित्त है, जो करमाशय नियत विपाक बनकर उपर की भूम में आकर प्रधान रूप से अपना कार्या आरंव कर देते हैं, वे अपने विरोधी उपसरजन करमाशयों को पति बंधक रूप से निचली भूमियों में दबाए रखते हैं सूत्र में बतलाए हुए निमित धर्मों का केवल इतना काम होता है जिन प्रकृतियों को आपूर अरथात भरना होता है उनके विरोधी प्रकृतिवाले प्रधान करमाशें को उनके द्वारा हटा दिया जाता है इस प्रकार अभिमत एक्षित प्रकृतियों के भर देने का काम आरंभ कर देते हैं, जिस प्रकार जब किसान खेत में पानी भरना चाहता है, तब उसके प्रतिबंधक मेड को काट देता है, इस प्रकार प्रतिबंधक मेड के हट जाने पर मेड से रुका हुआ, खेत से बाहर का पानी स्व उनकी उपादान कारण प्रकृति से भर देने से होता है यही कारण है कि कभी कभी ऐसा देखने में आता है कि अकस्मात एक अधर्मी धर्मात्मा बन जाता है तथा कभी कभी धर्मात्मा अधर्मी संगत जब योगी बहुत से शरीरों का निर्माण करता है तब क्या एक मनवाल होता है वा अनेक मनवाला इसका उत्तर देते हैं निर्माड चितान अस्मिता मात्रात अस्मिता मात्र से निर्माड चित्त होते हैं व्याख्या चित्त के कारण अस्मिता मात्र को लेकर चित्तों का निर्माड करता है उससे सचिंत होते हैं अर्थात योगी अस्मिता मात्र से निर्माड चित्तों को अपने संकल्प मात्र से निर्मित करता है इन निर्माड चित्तों से योगी के बनाये हुए सब शरीर चित सन्युक्त होते हैं भोज वृत्ति में इस सूत्र की संगति तथा सुत्रार्थ निम्न प्रकार दिये हैं संगत तत्त को साक्षात करने वाले योगी को जब एक बार ही कर्म फल भोगने के लिए अपनी निरतिशय सबसे बड़ी सिद्ध के अनुभो से एक साथ अनेक शरीरों के रचने की इक्षा होती है तब अनेक चित कैसे हो जाते हैं यह कहते हैं योगी के अपने रचे हुए शरीरों में जो चित होते हैं वे अपने मूल कारण अस्मिता मात्र से हो योगी की इक्षा से फैल जाते हैं जैसे अगन से निकले हुए कण एक बार ही परिणत होते हैं विशेस बिचार सूत्र चार इस सूत्र की संगत तथा व्याक्षा में हमने व्यास भाष्य और भोज बृत्य के शब्दार्थ दे दिये हैं योगी की शक्त अपरमित हो सकती है और योग के बल से ऐसी सिद्ध का होना भी संभव हो सकता है पर यहां कई कारणों से यह संदेह होता है कि यह शब्द स्री व्यास जी महराज तथा भोज जी के ही हैं अत्मा अन्य किसी और पुरुष्णे योग का अद्भुच मतकार दिखलाने के लिए एक समय में बहुत से शरीर और चित्तों की कलपना करके यह शब्द बढ़ा दिये हैं संदेह के कारण निमनलिखित हैं योग की भिन भिन प्रकार की विभूतियां विभूति पाद में वरडन की गई हैं यदि सूतरकार को कोई ऐसी निरतिशय विभूति बतलाना अभिमत होता तो उसमें इसका कुछ नकुछ संकेत अवश्य किया जाता अन्य ग्रंथों में जहां कहीं बहुत से भोतिक शरीरों के साथ दिखलाने का वर्डन आया है वे मायावी बतलाए गए हैं नकी वास्तविक और कर्म फल भोग की निवृत्त के लिए प्रकृत आपूर सूत्र दो की विध के अनुसार निर्मार के गए हैं गुणों का प्रथम विशम परिणाम चित है और पुरुष चेतन तत्र से प्रतिविंबित अर्थात प्रकाशित चित की संग्या अस्मिता है एक व्यस्ट चित दूसरे व्यस्ट चितों का उपादान कारण अर्थात प्रकृत नहीं बन सकता चित का विशम परिणाम अर्था दिक्रत अहंकार ही हो सकता है इसलिए यदि यहां निर्माड चित्तों को अहंकार के अर्थ में लें तो अहंकार भिन होने से वह योगी उन अहंकारों के कर्मों और फलों का भोगता नहीं हो सकता है यदि निर्माड चित्त के अर्थ अहंकार न लेकर केवल चित्त के ही लें तो वेभी पुरुष चेतन तप्त से प्रतिविंबित होकर उस योगी से भिन नए पुरुष जीव रूप हो जाएंगे कर्म तीन प्रकार के होते हैं क्रियमाड प्रारब्ध और संचित प्रारब्ध कर्म प्रधान करमाशय नियत विपाक वाले होते हैं और संचित कर्म उपसरजन करमाशय अनियत विपाक वाले होते हैं उन दोनों में से प्रथम स्रेणी के कर्म तो जिन्होंने जन्म, आयु और भोग फल देना आरंभ कर दिया है भोगने ही होते हैं किन्तु दूसरी स्रेणी के कर्मों को जिन्होंने अभी तक फल देना आरंभ नहीं किया है उनको इतनी सामर्थेवाला योगी स्वयंग दगदवीज तुल्य कर सकता है बहुत से शरीरों के एक साथ निर्माण करने का यहां कोई प्रसंग नहीं है यह संगत के विरुद्ध है यहां प्रथम सूत्र से पांच प्रकार की सिद्धियों द्वारा पांच प्रकार के सिद्ध निर्माण चित्टों का प्रसंग चला आ रहा है एक साथ बहुत से शरीरों के रचने का कहीं संकेत मात्र भी नहीं है स्रीव्यास जी तथा भोज जी महराज ने स्वयंग छठे सूत्र के भाष तथा वृत्त में निर्माण चित्ट के अर्थ जन्म और शधि आदि द्वारा उत्पन हुए पांच सिद्ध चित्ट बतलाएं हैं न कि एक साथ उत्पन हुए अनेक शरीरों के चलाने वाले अनेक चित्ट इसको अधिक स्पस्ट करने के लिए अर्थ सहित मूल भाष और वृत्त नीचे लिख देते हैं जन्म और शधि मंत्र तप समाधि से उत्पन जो पांच प्रकार के सिद्ध निर्मार चित्त हैं उनमें जो ध्यान समाधि से उत्पन हुआ चित्त है वही वासना रहित है उसमें ही रागादि प्रवृत्त और वासनाएं नहीं होती इस कारण क्लेश नस्त होने से योगी का पूर्य पाप से संबंध नहीं होता दूसरों चार जन्म और शधि मंत्र और तप से उत्पन होने वाले सिद्ध निर्मार चित्तों कीतों कर्म और वासनाएं विद्यमान रहती हैं ध्यानजम समाधिजम यचित्तम ततपंचसु मद्धे अनाशयम कर्म वासना रहितमित अर्थः ध्यानजम अर्थात समाधि से उत्पन हुआ जो चित्त है वह उन पाचों सिद्ध निर्मार चित्तों में अनाशय अर्थात कर्म की वासना और संसकारों से रहित होता है यह अभिप्राय है उप्रयुक्त सब बातों को दृष्टिकोण में रखते हुए सूत्र चार की व्याख्या इस प्रकार होनी चाहिए निर्माण चित्तान जन्म औशधि मंत्र तप समाधि इन पांच सिद्धियों से उत्पन होने वाले पांच प्रकार के सिद्ध चित जिनका प्रथम सूत्र से प्रसंग चला आ रहा है अस्मिता मात्रात पुर्ष से प्रतिविंबत चित्त सत्र जिससे अहंकार उत्पन होता है अर्थात जिसमें अहंकार बीज रूप से रहता है जो निर्माण चित्तों की प्रकृति है उन विलक्षन शक्ति वाले सिद्ध शरीर इंद्रियों आदि को चलाने वाले सिद्ध निर्माण चित अस्मिता मात्र से उत्पन होते हैं अर्थात उनकी प्रकृति उपादान कारण अस्मिता चित सत्व है जिसके आपूर से उनमें यह विलक्षन परिणाम होता है प्रवृत्ति भेदे प चित से किस प्रकार अनेक चित्तों के अभिप्राय पूर्वक प्रवृत्ति होती है इस शंका के उत्तर में कहते हैं कि सब चित्तों का प्रवर्तक एक चित है उससे प्रवृत्ति भेद होता है उन अनेक चित्तों के वृत्ति भेद होने में एक ही चित अधिस्थाता होकर प्रिरणा करने वाला होता है। इससे अनेक चित्तों का मतभेद नहीं होता। तातपर यह है कि जैसे एक मन अपने शरीर का अधिस्ठाता बनकर चक्छु हस्तादि को इच्छा पूरवक्त प्रिरणा करता है। वैसे ही अन्यकारियों में भी प्रिरक माना जाता है। विशेश दिचार सूत्र पांच पिछले विशेश दिचार अनुसार सूत्र की व्याख्या इस प्रकार होगी। उपर बताये हुए पांचों निर्माड चित्तों का नाना प्रकार की प्रवृत्तियों में लगाने वाला अस्मिता अर्थात अधिस्ठाता चित्त है। इन चि उन पांच प्रकार के जन्म और शद्यान आधि से उत्पन्न हुए पांचों निर्माड सिद्ध चित्तों में से समाधि से उत्पन्न होने वाला चित वासनाओं से रहित होता है व्याख्या जन्म और शद्य मंत्र तप और समाधि से उत्पन्न जो पांच प्रकार के सिद्ध निर्माड चित्त हैं उनमें जो ध्यान समाधि से उत्पन्न हुआ चित्त है वही वासना रहित है उसमें ही रागाद प्रवृत्ति और वासनाएं नहीं होती इस कारण क्लेश नस्ट होने से योगी का पूर्य पाप से संबंध नहीं होता। दूसरे चार जन्म ओशद मंत्र और तप से उत्पन होने वाले सिद्ध निर्माण चित्तों कीतों कर्म और वासनाएं विद्यमान रहती हैं। ध्यान जम अर्थात समाध से उत्पन हुआ जो चित्त है वह उन पाँच सिद्ध निर्माण चित्तों में अनाशय अर्थात कर्म की वासना और संसकारों से रहित होता है। यह अभिप्राय है। संगत जब योगी भी साधारण मनुस्यों की भात कर्म करते देखे जाते हैं तो उनके चित्त वासना रहित किस प्रकार हो सकते हैं। कर्मा शुक्ला कृष्णम योगिनस त्रिविध मितरे शाम योगी का कर्म शुक्ला कृष्ण न शुक्ल न कृष्ण अर्थात मिस्काम होता है। दूसरों का तीन प्रकार का पाप पूर्य और पाप पूर्य मिस्तित होता है। व्याख्या कर्म चार प्रकार के होते हैं कृष्ण पाप रूप कर्म अर्थात हिंसा आदि दूसरों को हान पहुंचाने वाले स्तेय व्यविचार आदि कर्म दुराचारी पुरुषों के होते हैं शुक्ल पूर्य कर्म अहिंसा आदि दूसरों को लाभ पहुंचाने वाले स्वाध्याय तप ध्यान आदि धर्मात्माओं के होते हैं कृष्ण शुक्ल पाप पूर्य मिश्चत कर्म जिनमें किसी को हान किसी को लाभ हो साधारन मनुस्यों के होते हैं अशुक्ल अक्रिष्ण न पूर्य न पाप अर्थात फलों की वासना रहित निस्काम शुद्ध कर्म इन में से योगियों के कर्म अशुक्ल अक्रिष्ण होते हैं अर्थात न पूर्य वाले न पाप वाले पाप कर्म तो वे कभी करते ही नहीं क्योंकि वे उनके लिए साधार्ण मनुस्यों की तरह उनको कर्मों में प्रवित्त करने वाले अविद्या आदिकलेश नहीं होते बलकि वे अपने आपको तथा अपने सब कर्मों और उनके फलों को इस्वर समर्पन करके केवल उसके आज्या पालन में अपना कर्तब्य समझते हुए करते हैं इस पेन पद्म पत्रमिवांभसा काईन मन सा बुद्धया केवल एरिंद्रियय रपी योगिनह कर्म कुर्वंती संग त्यक्त्वात्म शुद्धए युकतह कर्म फलं त्यक्त्वा शांतिमापनोतीन स्ठिकम अयुकतह काम कारेळ फले सक्तोनिभध्यते जो पुरुष सब कर्मों को परमात्मा में अरपन करके आसक्ति को त्याग कर कर्म करता है वह पुरुष जल से कमल के पत्ते के सद्रिश पाप से लिपाय मान नहीं होता निसकाम कर्म योगी केवल इंद्री, मन, बुद्ध और शरीर द्वारा भी आसक्ति को त्याग कर अंतह करण की शुद्ध के लिए कर्म करते हैं निसकाम कर्म योगी कर्मों के फलों को परमेश्वर के अरपन करके परमात्म प्राप्ति रूप शांति को प्राप्त होता है और सकामी पुरुष फ़लों के आसंत हुआ कामना के द्वारा बधता है साधाडन मनुस्यों के तीन प्रकार के कर्म शकल, अच्छे, कृष्ण बुरे, शकल, कृष्ण, मिस्तृत, अच्छे बुरे मिले हुए होते हैं इस कारण वे चित में फलों की वासना को पैदा करते हैं उन तीन प्रकार के कर्मों से उनके फल के अनुकूल ही वासनाओं की अभिव्यक्त प्रादुर्भाव होती है व्याख्या योगियों से अतिरिक्त सकामी पुरुष फलों की वासना से कर्म करते हैं जैसे कर्म होते हैं, उनके फलों के अनकूल गुणो वाली वासनाएं उत्पन होती हैं। उन वासनाओं से फिर वैसे ही कर्म और उनसे फिर उसी प्रकार की वासनाएं बनती हैं। वासनाएं चित में दो प्रकार के संसकार रूप से होती हैं। एक इस्मृति मात्र फल वाली दूसरी जाति आयू भोग फल वाली जब कोई कर्म फल देता है तो उसके फल के अनकूल ही सारी वासनाएं प्रकट हो जाती हैं। उधाहरार्थ जब कर्मों का फल मनुस्य जन्म होता है तो स्मृति फल वाली वासनाएं मनुस्य जात, आयू और भोग वाली वासनाओं को जो जन्म जन्मांतरों में चित में संसकार रूप से पड़ी हुई हैं, जगा देती हैं। उससे भिन, अन्य जात, आयू और भोग वाली वासनाएं चित भूम में दबी रहती हैं इसी प्रकार यदि कर्मों का फल, कर्म विपाक, खोई पश्म जोनी हो तो उस जात आयू और भोग की वासनाओं को इस्मित फल वाली वासनाएं जगा देती हैं और वे अपना फल देने लगती हैं, इसका विवरण विस्तार पूर्वक सूत्र में आवा गवन के संबंध में किया गया है संगति वासनाएं सैकनों जन्म पूर्व की होती हैं और इनमें देश तथा समय का भी अत्यंत अंतर होता है फिर एक जन्म को देने के लिए भिन भिन जन्मों, देशों और कालों में चित में पड़ी हुई वासनाएं एक साथ किस प्रकार प्रकट हो सकती हैं उत्तर जाति देश कालब व्यवहिता नामप्यानानंतर्यम इस्मृति संसकार योरे का रूपत्वात जाति देश और काल कृत व्यवधान वाली वासनाओं का भी व्यवधान नहीं होता क्योंकि स्मृति और संसकार एक रूप समान विशेक होते हैं व्याख्या जाति देश और काल का निकट होना वासनाओं के संसकार के प्रकट होने का कारण नहीं होता है बलकि उनको प्रकट करने वाला कारण उनका अपना अभिवन्जक प्रकट करने वाला होता है वह संसकार चाहे कितने ही पिछले जन्मों के हो और चाहे उनमें कितना ही देश और काल का व्यवधान फासला हो अभिवन्जक मिलने पर तुरंत प्रकट हो जाते हैं उदाहडार्थ जब कर्म फल कर्म विपाक यह हो कि मनुस्त किसी पश्वयोनी में जाए तो वह उन सब वासनाओं के संसकारों के जगाने में अभिवंजक हो जाते हैं और उस जात के बनने वाले अथमा उनसे भोगे जाने वाले हैं चाहे वे सेकनों जन्म पहले के बने हुए हो चाहे सहस्तरों वर्ष जतीत हो गए हो और कितने ही दूर देशों के क्यों न बने हो यह व्योधान उनके प्रकट होने में रुकावट न डाल सकेंगे क्योंकि संसकारों के सदृष उत्पन होती है जैसे संसकार हों वैसी स्मृत्य होती है संगत जब वासनाओं के अनुसार ही जन्म होता है और कर्मों के अनुसार वासनाएं तो सबसे पहले जन्म देने वाली वासना कहां से आई तासामनादित्वम चाशिशो नित्यत्वात उन वासनाओं को आशिष अपने कल्याण की इच्छा के नित्य होने से अनादित भी है गाख्या आशिष अपने कल्याण की इच्छा की मेरे सुख साधन सदैव बने रहें उनमें मेरा वियोग कभी न हो यह इच्छा सर्व प्राणियों में सदैव पाई जाती है यही संकल्प विशेस सब वासनाओं का कारण है इसके सदा से बने रहने के कारण वासनाओं का सदा से बना रहता है यह इच्छा संकल्प विशेस प्रवाह से अनादि है इसलिए वासनाओं का भी प्रवाह से अनादित्व सिद्ध होता है इसका कोई आद नहीं है विशेस वक किया है उसको बतलाने के निमित ज्यास भास्य अर्थ सहित लिख देते हैं अर्थ आशिष के नित्य होने से उन वासनाओं का अनादित पाया जाता है मान भुवं भूयासम ऐसा नो हो कि मैं नो हूं किन्त बना रहूं इस आशिष अर्थात अपने सदा बने रहने की धारी में पाई जाती है यह स्वाभाविक नहीं है क्योंकि वह जन्त जो अभी उत्पन हुआ है और जिसने इस जन्म में किसी भी प्रमाड से मरने के दुख को अनुभव नहीं किया है वह भी दुख अनुभव से पीछे होने वाले स्मृत के निमित मरन तरास से द्वेश क करके पुरुष के भोग आयुप्राप्त कराता है अर्थात यद्यपिचित अनाद अनेक जन्मों की विलक्षन वासनाओं से अनुविद्ध युक्त है तथा कि सब वासनाएं अभिव्यक्त प्रकट नहीं होती किन्त जो कर्म फल देने को उन्मुख हुआ है वही कर्म जिन भाशकार चित के परिणाम के संबंध में अन्य तथा योग दरशन के सूत्रकार के विचार बतलाते हैं घट प्राफाद युक्त इति कई एक दरशनों का मत है कि जिस प्रकार दीपक का प्रकाश दीपक को घट में रखने से संकुजित हो जाता है और महल में रखने से विक जिसित हो जाता है इसी प्रकार चित मनुष्य हाथी चीती आद जिस शरीर में जाता है उस परिणाम आकार मात्र हो जाता है इसलिए उसकी सूख्म शरीर में रहते हुए मृत्य के समय अंतरा भाव परलोक गमन अर्थात एक इस्थूल शरीर का छोड़ना और उसी शूख्म शरीर में रहते हुए जन्म लेने के समय संसार परलोक से आगमन अर्थात दूसरे इस्थूल शरीर में प्रवेश करना युक्त सिध्ध होता है व्रित्ति रेव आचार यह आचार या अर्थात योग दर्शन के सूत्रकार स्री पतंजली महराज का यह सिध्धान्त है कि इस विभु चित्त की व्रित्त ही संकोच विकास वाली है चित्त संकोच विकास वाला नहीं है क्योंकि वह विभु है और यह चित्त का व्रित्ति मात्र से शरीर मात्र में संकोच विकास धर्मादि धर्म ज्यान वैराग्य अईश्वर्य अधर्म अज्यान औवैराग्य पिश्वर्य निमित्त की अपेक्षा से होता है यह निमित्त दो प्रकार के होते हैं बाह्य और आध्यात्मिक शरीर इंद्री धन आध्य की अपेक्षा रखने वाले इस्तुति दान अभिवादन आध्य बाह्य निमित्त हैं और चित्त मात्र के अधीन अर्था चित्त मात्र स प्रग्या वैराग्य आदि आध्यात्मिक निमित हैं और ऐसा ही पूर्व आचार्य पंच शिखाचार्य ने कहा है यह जो योगियों के मैत्री आदि तथा स्रधा आदि विहार प्रयत्न साथ व्यापार हैं वे बाह्य साधन शरीर आदि की अपेक्छा से रहित हैं और अति प पन करते हैं इन दोनों बाह्य और आध्यात्मिक साधनों में से मानस आध्यात्मिक बलवान है क्योंकि ज्यान वैराग्य जो मानों धर्म हैं उनसे अधिक प्रबल कोई बाह्य साधन नहीं है चित बल के बिना केवल शरीर बल से कौन दंडक बन को खरदूशनाद 14,000 के समान समुद्र को पी सकता है भाष्य का स्पस्टी करण तासाम द्रिश्यते आशश के नित्य होने से वासनाओं का तथा जन्मों का प्रवाह से नित्य होना सिद्ध किया है इस युक्ति से खंडन किया है कि कमल का खिलना और मुरजाना भी स्वाभाविक नहीं किन्त सूर्य की किरणों के निमित से है क्योंकि स्वाभाविक वस्तुएं सदा एक सी रहती हैं जैसे अग्न की उष्णता इसी प्रकार तत्काल उत्पन हुए बच्चे का हर्ष शोक स्वाभाविक नहीं किन्तु पूर्व जन्मों के सुख दुख के अनुभवों की इस्मृति उसका निमित है नयाईकों तथा वहिशेशिकों का मत दिखलाते हैं नयाय और वहिशेशिक ने प्रिथवी जल अग्नी और वायु के उन सूख्ष्म परमाड़ूं को जिनका कोई विभाग न हो सके और मन को अडु सूख्म परिणाम माना है दिशाकाल आकाश तथा आत्मा को विभु अपक्त महत परिणाम माना है अडु और विभू दोनों नित्य होते हैं अनेक परमाडसे मिलकर जो पदार्थ बनते हैं वे मध्यम परिमार वाले होते हैं जैसे पृत्वी जल आद ये अनित्य हैं क्योंकि सन्योग का विभाग होना आवश्चक है यह मध्यम परिमार वाले पदार्थ वास्तों में न अडु हैं न विभु परंत एक दूसरी की अपेक्षा से परस्पर अडु और महत भी कहलाते हैं जैसे प्रत्वी की अपेक्षा से घट अडु है और घट की अपेक्षा प्रत्वी महत परिमाडवाली है इन दोनों दर्शनों में चित्त की संग्या मन की है जिसमें सब जन्मों के वासना रूप संसकार रहते हैं मन दीपक के तुल्य प्रकाश वाला है जिस प्रकार एक काच की चिमनी में प्रकाशमान जोति का प्रकाश घट में रखने से उसके परिमाड के अनुसार संकुचित और बड़े मकान में रखने से उसके परिमाड के अनुसार विकसित होता है इसी प्रकार अणु परिमाण मन संकोच विकास वाला है सूच्म शरीर रूप चिमनी में प्रकाश मान जब वह किसी छोटे चीटी आदि के स्थूल शरीर में जाता है तो उसका प्रकाश उसके शरीर के परिमाण के अनुसार संकुचित हो जाता है और जब मनुस्य हाथी आदि जैसे बड़े स्थूल शरीर में होता है तो उसके परिमाण के अनुसार दिकसित हो जाता है तद भावादन मनह उसके अर्थात विभुत्त के अभाओं में मन अणु है यतोक्त हेतु त्वाचाडू उक्त हेतु अर्थात युगपत ज्यान के नौ होने से मन अणु है यहां यह भी जान लेना चाहिए कि इस न्याय और वैशेशिक में बतलाए हुए मन की संग्या सांख्य और योग में अहंकार है वित्त रेवास्य त्याचार्यह इससे भाशकार ने योगदर्शन के सूत्रकार का सिध्धान्त बतलाया है अर्थात चित धर्मी विभु है उसमें संकोच विकास नहीं होता उसके धर्म वित्तियों में ही संकोच विकास होता है वृत्तियों का लाव जन्म है और उनमें छिप जाने का नाम मृत्य है ये वृत्तियां नैयाईकों के गुण नहीं हैं किन्तु द्रव्य हैं शंका चित्प्रधान प्रकृतिका कारिय होने से विभु अर्थात महत्परिमार वाला नहीं हो सकता और यह सांख तथा योग सिध्धानत के विरुद्ध भी है हे तुमद नित्यम व्यापि सक्रिय मनेक आश्रितम लिंगम कारण वाला अर्थात कार्य अनित्य अभ्यापि क्रिया वाला अनेक आश्रे वाला ये कार्य के लिंग हैं जो कारण प्रकृति को बतलाते हैं हेतुमद नित्यम vya anti, शक्रीय मनेक मास्तRतं लिंगं सावयवं परतंत्रं, व्यक्तम विपरीतम अव्यक्तम, कारणवाला अनित्य अव्यापी, क्रियवाला अनेक आश्रित चिन्ह अवयक्त वाला पराधीन व्यक्त होता है, और इससे उल्टा अव्यक्त समाधान उपरियुक्त सांख सूत्र तथा कारिका में प्रकृति और विक्ति के लक्षन बतलाएं हैं सांख और योग ने अडुत्व और विभुत्व को न्याय और वैशेशिक के परिमाड आद की अपेक्षा से पारिभाशिक अर्थ में नहीं प्रयोग किया है किन्त गुणों के परिणाम की अपेक्षा से अव्यक्त और व्यापी अर्थ में प्रयोग किया है उन्होंने आठ प्रकृतियां मूल प्रकृति, महतत्त, अहंकार, पांच तनमात्राएं और सोलह केवल विक्रतियां, पांच इस्थूल भूत और मन सहित 11 इंद्रियां मानी हैं मूल प्रकृति निरपेक्ष प्रकृति है अन्य साथ प्रकृतियां सापेक्ष अर्थात अपनी प्रकृतियों की अपेक्षा विक्रति और विक्रतियों की अपेक्षा प्रकृति है प्रतेक प्रकृति अपनी विक्रति में व्यापी होने से उसकी अपेक्षा विभु है और उसमें अव्यक्त सूक्ष्म और प्रकट रूप से अनुगत रहने के कारण उसकी अपेक्षा अडु सूक्ष्म है और विक्रती रूप से अव्यापी और व्यक्त प्रकट होती है। इसी प्रकार मूल प्रकृति के अतिरिक्त सातो प्रकृतियों में से हर एक प्रकृति के प्रकृति और विक्रति होने की अपेक्षा से उपर्युक्त लक्षन जानना चाहिए मूल प्रकृति अपने प्रकृति रूप से अव्यक्त तथा गुणों के साम में परिणाम वाली होने से परोक्ष अर्थात प्रत्यक्ष करने योग्य नहीं है केवल उसकी व्यक्त विक्रतियों से और गुणों के विसम परिणामों से उसकी सत्ता अनुमान गम्य है गुणों के साम में परिणाम वाली होने से पुरुष के भोग अपवर्ग संपादन में भी निस्प्रयोजन है भाव यह है कि प्रकृति केवल विक्रति रूप से ही अपने को व्यक्त कर सकती है प्रकृति रूप से नहीं मूल प्रकृति केवल प्रकृति है स्वयंग किसी की विकृत नहीं है इसलिए अव्यक्त रूप से प्रत्यक्ष करने योग नहीं है केवल सत्ता मात्र अनुमान गम्य और आगम गम्य है योगी जन जो विवेक ख्यात में तीनों गुनों के अलग अलग परिणामों को साक्षात करते हैं उससे गुणों के साम में परिणाम की सत्ता का अनुमान करते हैं अर्थार महत्त्त के साक्षात्कार से मूल प्रकृति अनुमेय है और यदि उस साक्षात्कार को मूल प्रकृति ही मान लिया जाए तो वह व्यक्त होने से किसी और अव्यक्त प्रकृत की अपेक्छा वाली होगी, इस प्रकार अनवस्था दोश आजाएगा इसलिए चित्य यद्यप्रधान प्रकृत की अपेक्छा अव्यापी लिंग और विशम परिणाम वाला है तथा पी अन्य सब विक्रतियों की प्रकृति होने से सारी स्रिष्ट की अपेक्षा व्यापी अर्थात विभु है इसलिए इसकी संग्या महत्त्त अर्थात विभु परिणाम वाला तत्त कही गई है चित में अहम भाव पैदा करके भिन्नता करने वाली महत्तत्त की विक्रति अहंकार है सांख तथा योग की परिभाशा में प्रकृति उपादान कारण और धर्मी तथा विक्रतिकार्य धर्म परिणाम और व्रित्ति एकार्थक शब्द हैं इसलिए व्रित्त शब्द चित के धर्म अहंकार के लिए प्रयुक्त हुआ है अर्थात विभुचित्त का संकोच विकास उसके धर्म अहंकार रूप से होता है इसी कारण सांख में अहंकार में ही करतापन बतलाया है यथा अहंकार करतान पुरुशह इस संबंध में अगले सूत्र में विशेस व्याख्या की जाएगी शंका मन ना अणु है ना विभु है किन्तु मध्यम परिमार वाला है जैसे अर परलोक में गति सुनने से इसके मन के विभु होने का खंडन है न निर्मा गत्पम तद्योगाद घटवत वह निर्वयव भी नहीं है क्योंकि उसका घट के समान योग है इससे अडु होने का खंडन किया है एतसमा जायते प्राडो मनह सरवेंद्रियाडिच इस परमात्मा से प्राड मन और सारी इंद्रियां उत्पन होते हैं इससे चित्त का मध्यम परिमाड होना सिध्ध है समाधान सांख ने आठ प्रकृतियां और सोलह विक्रतियां मानी हैं जैसा उपर बतला आए हैं यहां मन शब्द का महतत्त प्रकृति के लिए नहीं प्रयोग हुआ किन्तु सोलह विक्रतियों में जो 11 इंद्रियां हैं उन मन इंद्रियों के लिए प्रयोग हुआ है वह केवल विक्रति होने से न विभु है न अडु है किन्तु मध्यम परिमार वाला है और पुरुष के शुद्ध स्वरूप अर्थात पर ब्रह्म को अक्षर अव्यक्त प्रकृति से परे तथा सब कार्य जगत का निमित कारण बतलाया है प्राण मन इंद्रियादि में परस्पर भिन्नता अथमा उपादान कार्य भाव नहीं बतलाया गया है सुरुत में मन को चित अर्थ में विभु ही बतलाया है जैसे अनंतम्वई मनह चित अनंत विभु है सारांश वृत्ति रेवास्य विभुनस चित्तस्य संको कोच विकासिनी का थोड़े से शब्दों में इस प्रकार स्पस्टी करण समझ लेना चाहिए कि वृत्ति परिणाम धर्म और विकृति तथा प्रकृति उपादान कारण और धर्मी एकार्थक शब्द हैं प्रकृति अपनी विकृति की अपेक्षा विभु अर्थात व्याप होती है इसलिए पांचों तनमात्राएं पथा 11 इंद्रियां विभु अहंकार की वृत्ति रूप हैं और अहंकार भीभु चित्त का व्रति रूप ही है संगति जब वासनाएं अनादी हैं तो उनका अभाव भी नहीं हो सकता और उनके अभाव ना होने से मुक्ति असंभव उत्तर हेतु फलास्त्रया लंबनईह संग्रही तत्वादेशा मभावे तत्भावह हेतु फलास्त्रय और आलंबन में वासनाओं के संग्रहीत होने से इनके हेतु फलास्त्रय और आलंबन के अभाव से उन वासनाओं का अभाव होता है वासनाओं का हेतु अविध्या आधिकलेश, शुक्ल, कृष्ण तथा दोनों मिस्तरत सकाम कर्म हैं वासनाओं का फ़ल जाति, आयु और भोग हैं वासनाओं का आसरय अधिकार सहित चित थ है वासनाओं का आलंबन इंद्रियों का विशय है यद्यपी वासनाएं अनादि हैं और अनन्त हैं तथा पिवे सब इन्ही हेत फल आश्रे और आलंबन के सहारे रहती हैं इनकी इस्थति में वासनाओं की उतपत्ति होती है और अभाव में नाश विवेक ख्याति द्वारा तत्व ज्यान से अविद्या आदिकलेशों का उनके फल आश्रे और आलंबन सहित अभाव हो जाता है उनके नाश होने पर वासनाओं का भी अभाव हो जाता है व्यास भाष्य का भाषा नुवाद सूत्र इग्यारह हेतु आदिके कारण ये हैं यथा धर्म से सुख अधर्म से दुख सुख में राग और दुख में द्वेश ह होता है उस प्रयत्न से मन वाणी और शरीर से चेष्टा करता हुआ किसी पर अनुग्रह करता है और किसी की हान ऐसा करने से फिर धर्म अधर्म सुख दुख राग द्वेश होते हैं इस प्रकार यह छह अरों वाला संसार चक्र चलता है इस प्रतिछन घूमते हुए चक्र को चलाने वाली अविद्या है वही सब क्लेशों का मूल होने से अनंत अनाद वासनाओं का हेत कारण है जिसके आश्रे होकर जो उतपन होता है वह उसका फल है तथा धर्म अधर्म के सुख दुख भोग फल है अधिकार सन्युक्त चित वासनाओं का आश्रे है किन्त जिस चित की फल भोग रूप सामर्थ समाप्त हो गई है उसमें ये वासनाएं निरास्रे होकर नहीं ढहर सकती जिसके सम्मुख होने से जो वासना प्रकट होती है वही उसका आलंबन है वे रूप रस आदि इंद्रिय के विशे हैं इस प्रकार सब वासनाएं हेत फल आस्रे और आलंबन से संग्रहीत हैं इसलिए यद्यप ये वासनाएं अनादि और अनन्त हैं तथा इन हेत आदि चारों के अभाव होने पर उनके आश्रे रहने वाली वासनाओं का अभाव हो जाता है भोज वृत्ति का भाशा नुवाद सूत्र इज्यारह उन वासनाओं के अनन्त होने से उनका नाश कैसे होता है इस आशंका को करके नाश का उपाय कहते हैं वासनाओं का समीप वर्ति वर्तमान ज्यान कारण है उस सुख दुखादि के ज्यान के राग द्वेशादि कारण ह उन राग देशादिकों का कारण अविद्या है इस प्रकार वासनाओं का कारण साक्षात अथमा परंपरा से अविद्या है वासनाओं के फल शरीराद और स्नित्याद हैं वासनाओं का स्थान चित है जो ज्यान का विशय है वही वासनाओं संसकारों का विशय है उससे उन दे हर्थादिकों से अनेक वासनाओं का भी संग्रह व्यापन हो रहा है अर्थाद अनेक वासनाओं व्यापत हैं जब वासनाओं के हेत्वादिकों का नाश हो जाए अर्थाद ज्यान और योग से उन हेत्वादिकों को जले हुए बीज के बराबर कर दिया जाए तो जड़के न रहने से वासनाएं नहीं उगतीं अर्थात शरीरादि को नहीं आरंब करतीं इस प्रकार अनंत वासनाओं का नाश हो जाता है संगति अभाव का कभी भाव नहीं होता और भाव का कभी अभाव नाश नहीं होता इस कारण वासनाओं का और उनके हेत अविद्या आदिकलेशों का जो भाव रूप हैं अभाव कैसे संभव है उत्तर अतीत और अनागत सरूप से रहते हैं क्योंकि धर्मों का काल से भेद होता है व्याख्या वासनाएं और उनके हेत अदिका अभाव कहने से यह अभिप्राय नहीं है कि उनका अत्यनता भाव हो जाता है अभिप्राय यह है कि वे वरतमान अवस्था को छोड़कर भूत वे सदा धर्मी में बने रहते हैं जब तक भविश्चत अवस्था में रहते हैं तब तक वे अपना कार्य प्रकट नहीं करते हैं केवल वरतमान अवस्था में अपना कार्य दिखाते हैं फिर जब वे अपना कार्य बंद कर देते हैं तो वरतमान अवस्था से भूत अवस् प्राग भाव उत्पत्य से पहले अभाव जैसे घट की उत्पत्य से पहले घट का अभाव होता है प्रद्धंसा भाव विद्यमान वस्तु का अभाव जैसे घट का मुद्गर आद के प्रहार से तूट जाना अन्योन्या भाव एक दूसरे में भेद रूप अभाव जैसे घट का वस्त्र में अभाव और वस्त्र का घट में अभाव अत्यनता भाव जो न उत्पन हुआ हो और न उत्पन हो सके जैसे बंध्या का पुत्र सामई का भाव जो समय समय पर उत्पन होकर नाश को प्राप्त हो जैसे घट के एक स्थान से दूसरे स्थान पर चले जाने से उसका अभाव देदान्त योग और सांख्य का सिद्धान्त सत्कार्यवाद है इसके यह अर्थ हैं कि कोई भी कार्य पैदा नहीं होता किन्तु कार्य की अभिव्यक्ति होती है कारण में कार्य पहले ही विद्यमान होता है केवल संस्थानाद विशेश से उसका आबिर भाव होता है जैसे गीता में बतलाया गया है ना सतो विद्यते भावो ना भावो विद्यते सतह असत वस्तु का भाव उत्पत्ति नहीं होती और सत वस्तु का अभाव नाश नहीं होता अर्थात कार्य सत है अपनी सत्ता रखता है उसका न कभी अभाव था ना आगे होगा कार्य कारण और धर्म धर्मी पर्याय वाचक हैं कार्य धर्म सदा अपने कारण धर्मी में सत भाव से अपने स्वरूप से बना रहता है भेद केवल इतना ही है कि वरतमान काल में व्यक्त इस्थूल प्रकट रूप से और भविश्यत तथा भूत काल में अव्यक्त सूख्ष्म और प्रकट रूप से रहता है जिसकी अविव्यक्त आगे होने वाली है वह अनागत भविश्य जिसकी अविव्यक्त पीछे हो चुकी वह अतीत भूत और जो व्यापार में उपारून हुआ अभिव्यक्त हो रहा है वह उदित वर्तमान रूप से रहता है इसी कारण योगी को त्रेकालिक पदार्थ विश्यक योगज ज्यान हो सकता है इसलिए उपर्युक्त पांचों अभावों में से अन्योन्या भाव में वस्त्र में घट का पहले से अभाव था उस अभाव से ही अभाव घट की उत्पत्ति होती है इसी प्रकार अत्यंत अभाव में बंधा के पुत्र का पहले से अभाव था उस अभाव से ही अभाव की उत क्योंकि वह दूसरे स्थान पर अपने स्वरूप से विद्यमान है इसलिए भाव से अभाव नहीं होता प्राग भाव उत्पत्य से पूर्व अनागत काल में घट अपने कारण धर्मी मिट्टी में अव्यक्त सूच्म रूप से विद्यमान था इसलिए अभाव से भाव की उ उटने से वह अपने वरतमान मार्ग को छोड़कर अपने कारण धर्मी मिट्टी में अव्यक्त सूख्म रूप से चिप गया इसलिए भाव से अभाव नहीं हुआ इसी प्रकार वासनाओं का नाश नहीं होता किन्त वे भूता अवस्था में अव्यक्त हो जाती हैं अर्थात चिप जाती हैं और अपना कार्य जात आयू और भोग आगे के लिए बंद कर देती हैं टिपड़ी भोजवृत्य का भाशा नुवाद सूत्र बारह शंका यह है कि चित्त में रहने वाली वासनाएं और वासनाओं के इस नत्याद रूप फल कार्य कारण भाव से एक काल में नहीं होते इससे वासनाओं का और उनके फलों का भेद है तो कैसे माना जाए कि चित्त रूपी धर्मी अपने धर्म के साथ एक रूप है इस शंका का उत्तर देते हुए धर्म धर्मी की एक रूपता का प्रतिपादन करते हैं इस दर्शन में सर्वता न रहने वाली युक्त युक्त नहीं समझी जाती क्योंकि सत और असत पदार्थों का मेल हो ही नहीं सकता शश शिंगाद खरगोस के सींग आद जो सर्वता असत हैं उनका किसी सब्वस्त के साथ संबंध नहीं देखा गया है यदिकारे को निरुपाख्य असत तुक्ष माना जाए तो किस को उद्देश करके कारण प्रवित्त होते हैं जो वस्त नहीं है उसको समझ कर कोई भी प्रवित्त नहीं होता सत द्वस्तूं का असत द्वस्तूं के साथ विरोध है इसलिए सत और असत का कोई संबंध नहीं और जो वस्त अपने स्वरूप अनागताद को लाभ किये हुए वह क्योंकर निरुपाख्य और अभाव रूप हो सकती है स्वरूप को प्राप्त हुई वस्तु अपने विरुद्ध रूप को नहीं ग्रहन करती इससे जो चीज है उसका नाश नहीं हो सकता और जो चीज नहीं है उसकी उतपत्य नहीं हो सकती तो उन-उन धर्मों से बदलने वाला धर्मी चित्ताद सदा एक रूप ही रहता है उनमें तीनों कालों में रहने वाले धर्म अधिक रूप से रहते हैं वे धर्म अपने काल में इस्थित हुए स्वरूप को नहीं छोड़ते और जब केवल वर्तमान काल में रहते हैं तो भोग के योग बन जाते हैं इससे धर्मों का ही भूत भविस्य आदिरूप से काल मार्ग भेद है उस रूप से ही कार्य कार्ण भाव इस दर्शन में माना जाता है इससे मोक्ष पर्यंत एक ही चित धर्मी रूप में बना रहता है जिसको मोक्ष तक अलग नहीं कर सेलते संगत धर्मों का स्वरूप बताते हैं ते व्यक्त सूख्ष्मा गुणात्मानह वे धर्म प्रकट और सूख्ष्म गुण स्वरूप हैं व्याख्या सब धर्म तीन मार्गों वाले हैं वरतमान मार्ग में व्यक्त सूख्ष्म अर्थात चिपे रहते हैं ये सारे धर्म महतत्त से लेकर इस थूल भूतों परियंत तीनों गुणों के ही परिणाम विशेश हैं वास्तों में देखा जाए तो सब पदार्थ महतत्त से लेकर भूत भूतिक तक गुणों का सन्निवेश तरकीव मात्र होने से गुण स्वरूप ही हैं अर्थात प्रिथवी आदि पांचों इस थूल भूत पंचतन मात्रा स्वरूप हैं पंचतन मात्रा तथा एकादश इंद्रियां अहंकार स्वरूप हैं अहंकार महतत्त स्वरूप है, महतत्त प्रधान मूल प्रकृत स्वरूप है, और प्रधान गुन त्रे स्वरूप है, इस प्रकार परंपरा से यह सारा प्रपंच गुन स्वरूप ही है, यद्यप गुनों का असली स्वरूप हमारी द्रिष्ट गोचर नहीं होता, जैसा कि वार्ष गण्य का वचन है गुणानाम परमम्रूपम नद्रिष्टि पत्थम रिच्छती यत्तु द्रिष्टि पत्थम प्राप्तम तन्मागेव सुतुच्छकम गुणों का असली रूप दिखाई नहीं देता और जो द्रिष्टि गोचर होता है वह माया सा है और विनाशी है अर्थात कारण रूप गुण देखने में नहीं आते हैं और जो दीखते हैं वे माया अथमा इंद्रजाल की तरह तुक्ष हैं भाव यह है कि यह सब कार्य गुण त्रयात्मक रूप अपने कारण प्रधान स्वरूप ही हैं संगति जब तीनों गुण ही संपूर्ण कैसे कह सकते हैं परिणाम के एक होने से वस्तु की एकता होती है यह ठीक है कि तीनों गुण ही सब पदार्थों के कारण हैं पर वे अपने प्रकाश क्रिया इस्थित स्वभाव से अंग अंगी भाव से गति कर रहे हैं कहीं सत्व गुण अंगी है अर्थात प्रधान है और और रज तम उसके अंग अर्थात गोण हैं इसी प्रकार कहीं रज अंगी है और कहीं तम अंगी है और शेश गुण उसके अंग हैं इस कारण उनकी परिणाम की एकता से वस्तु एक ही कही जाती है इन गुणों के अंग अंगी भाव में भी नाना प्रकार के भेद होते हैं इ जैसे यह महतत्व है, यह अहंकार है, यह इंद्रियां है, यह प्रत्वी है, इत्यादि, विशेश वक्तव्य सूत्र चोदह, सत्वम लगु प्रकास मिस्त, मुस्तम भकम, चलंच रजह, गुरु वरण कमेवत मह, प्रदीप वच्चार्थतो वृत्तिही, सत्व हलका और प्र जारी और रोकने वाला है, और दीपक सद्रिश एक उद्देश पुरुस के भोग अपवर्ग से इनकी वृत्ति काम है, सत्व रजस और तमस का साम्य परिणाम प्रदान मूल प्रकृति है, सत्व में रजस तमस का लिंग मात्र विशम परिणाम महत्त्त है, सत्व महत्त्त् प्रित्य से भेद उत्पन्य करने वाला रजस तमस का किंचित अधिक विशम परिणाम अहंकार है। इन पांचों में भी गुणों की नियून अधिकता परसपर भेदक है। प्रित्य कराने वाले और दुख देने वाले तथा तमस की प्रधानता में भारी रोकने वाले और प्रमाद तथा मोह उत्पन्य करने वाले होते हैं। इसलिए यद्यप गुण तीन हैं तथा जैसे बत्ती तेल और अग्न मिलकर एक दूसरे को सहायता देते हुए प्रकाश का काम देते हैं। इसी प्रकार तीनों गुण मिलकर पुरुष के उपयोग अलग-अलग वस्तुओं को भिन-भिन रूप में उत्पन्य करते हैं। संगत शंका जिस प्रकार स्वप्न में चित्त के अतरिक्त और कोई वस्त भाव रूप से नहीं होती है। उसी से सब कल्पित होते हैं। इसी प्रकार जागरत अवस्ता में भी चित्त से भिन कोई वस्तु नहीं है। वास्तों में चित्त से भिन कोई बाहर वस्तु नहीं है। समाधान वस्तु साम में चित्त भेदा तयोर विभक्त पंधाह वस्तु के एक होने पर भी चित्त के भेद से उन दोनों चित्त और वस्तु का अलग-अलग मार्ग है। प्रतेक वस्त अपने अपने स्वरूप में ही इस्थिर है और बहुत से चित्तों का विशय बन सकती है पर वह न एक चित्त की कलपना की हुई होती है न अनेक चित्तों की क्योंकि एक ही वस्त को देख कर चित्त के अवस्था भेद से किसी को सुख होता है किसी को दुख किसी को मोह और किसी को उदासीनता यद चित से भिन वह वस्त न होती तो इतने चितों का विशय न बन सकती फिर वही वस्त अनेक चितों को नाना प्रकार के भावों से प्रतीत हो रही है इस कारण वस्तु में चित की कलपना से नहीं होती है बलकि चित से भिन औ और उससे बाहर अपनी स्वतंत्र सत्ता रखती हैं। भोज वृत्ति का भाशा नुवाद सूत्र पंद्रह। यद कोई शंका करे कि ज्यान से भिन घटाद पदार्थ हों तो एक अथमा अनेक वस्तु कहना चाहिए। जबकि एक विज्यान चित ही संसकार वस्त से कारे कारण भाव को प्राप्त हुआ घट पटाद रूप से भास्ता है। तो यह कैसे कह सकते हैं कि एक अथमा अनेक वस्तु हैं। इसका उत्तर देते हैं। ज़्यान और गे जानने योग्य पदार्थ घटाद का भिन्न मार्ग है। अर्थात ये दोनों भिन्न नहीं हैं क्योंकि एक वस्तु में चित्तों विज्यानों का भेद रहता है। अर्थात इस्त्री आद एक पदार्थ के मिलने पर इस्त्री की सुन्दर्ता में अनेक देखने वालों के चित्त की भिन्नता सुख दुख मोह रूप से प्रतीत होती है जैसे एक सुन्दर रूप वाली इस्त्री मिल जाय तो कामी का चित्त सुखी होता है उस इस्त्री की सपत दूसरी बात यह है कि यदि वस्त को चित का कार्य माना जाए, तो जिस पुरुष के चित का कार्य वह वस्त है, उसके चित के दूसरी वस्त में लग जाने पर वह वस्त कोई वस्त ही न रहे यदि कहो कि वह वस्त नहीं रहती तो अन्य पुर्शों को वह कैसे मालूम होती पतीत होने से वस्त चित का कार्य नहीं है यदि यह माना जाए कि बहुत से चित मिलकर एक वस्त को उतपन करते हैं तो बहुतों की बनाई हुई चीजों से एक चित की बनाई चीज विलक्षन होनी चाहिए यदि विलक्षन नहीं मानते तो कारणों से भिन भिन होने पर भी कार्य का भेद न रहने से जगत को बिना कारण के अथमा एक रूप मानना होगा बात यह है कि यदि कारणों से भिन होने पर भी कार्य भिन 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 न माने जाएं तो सब जगत जो की अनेक कारणों से उत्पन हुआ है वह एका कार होना चाहिए अथमा कारण विशेश का संबंध न रहने से सतंतता के कारण शून्य होना चाहिए शंका यद एक चित दिज्ञानात्मक से अनेक वस्त नहीं होती तो तुम्हारे मत में एक त्रिगुनात्मक चित से एक ही पुरुष को सुख दुख मोह रूप अनेक ज्ञान कैसे हो जाते हैं अर्थात जैसे तुम्हारे मत में एक चित अनेक रूप से परिणत होता है वैसे हमारे मत में दिज्ञान भी अनेक कार्य कारण भाव से अवस्थित है उत्तर हमारे मत में त्रिगुन यथार्थ हैं जब चित से अर्थ घटाद यान होता है तो धर्मा धर्म सहकारी साथ रहने वाले कारण होते हैं उन धर्मादिकों के प्रकाश और तिरो भाव से चित का तद्रूप से प्रकाश होता है जैसे कामेक शुपत के पास इस्त्री हो तो धर्म सहकारी चित सत्व प्रधान होकर सुखमय प्रणत होता है और अधर्म के साथ रहने से सौत का रजः प्रधान चित दुख से प्रणत होता है अधिक अधर्म का संबंध होने से कृध सौत का तमः प्रदान चित मोहमय अज्ञानमय होता है इससे सिद्ध हुआ कि विज्ञान चित से भिन बाह्य ग्राहय अर्थ होता है तो विज्ञान चित और अर्थ के स्वरूप का भेद होने से कार्य कारण भाव विज्ञान और अर इससे अर्थ का ज्यान से भेद ही है विशेश वक्तव्य सूत्र पंद्रह बुद्ध चित्त विज्ञान ये एक आर्थक हैं यहां उन छणिक विज्ञान वादियों की शंकाओं का समाधान किया गया है जो छणिक विज्ञान से अतिरिक्त वस्त की सत्ता को अनुमान द्वार नहीं होती जैसे विज्ञान से विज्ञान अभिन है वैसे ही घटाद गेय भी विज्ञान से अभिन है उनकी शंका का समाधान इस्तकार किया गया है कि वस्तु एक होने पर भी चित्त विज्ञान का भेद दिखलाई देता है जैसे इस्त्री रूप वस्तु एक दशा में बन एक्षा विज्ञान होता है इस प्रकार विज्ञान चित्तवित्त चार हैं किन्त वस्त एक ही बनी रहती है जो एक है वह अनेकों से भिन है जैसे एक नील का ग्यान अनेक पीताद ग्यानों से भिन है वैसे ही एक इस्त्री रूप वस्त अपने अनेकों विज्ञानों से भिन ह इसलिए ज्यान और गे एक नहीं हो सकते ज्यान विशय है और गे विशय है एक पकिड के रूप वस्त उसे चित अनेक प्रकार क्यों होता है इसका उत्तर यह है कि चित और घटा दिपदार्थ दोनु त्रिगुनात्मक हैं जब तक चित में धर्म अधर्म अविद्या का संबं रहता है तब तक सत्व रजस और तमस की क्रमशह अधिक्ता होने से सुख दुख और मोह हुआ करते हैं तत्तो ज्यान होने से उन त्रिगुनात्मक वस्तूओं में उपेक्षा हो जाती है इसलिए अर्थ विज्यान से भिन्न है इसी से जगत मित्यावाद जगत स्वप्नव स्रिष्टिवाद ज्यान के साथ ही वस्तु का होना कि ब्रमु का समाधान समझना चाहिए संगति शंका वस्तु की सत्ता सत्व चित्तु के ही अधीन ठहरती है क्योंकि भिन्न भिन्न चित्त को एक ही वस्तु उनके भाव के अनुसार ही भिन्न भिन्न रूप से प्रतीत होती समाधान ना चैक चित्त तंत्रम वस्तु तद प्रमाड कम तदा किम्चात ग्राह वस्तु चित्त के अधीन नहीं है क्योंकि वह वस्तु बिना प्रमाड चित्त के उस समय क्या होगी व्याख्या यदि एक चित्त के ही अधीन वस्त को माना जाए तो जब वह चित्त किसी दूस तरे विशे में लगा हो तो अत्मा निरुद्ध हो गया हो तो उस समय उसका अभाव होना चाहिए लेकिन हम देखते हैं कि वह विद्यमान रहती है इसको स्पस्ट रूप से यो समझो कि शरीर का जो भाग पीठ या हाथ आद जिस समय दिखलाई न दे तो उसको उस समय चित्त का विशे नव होने से अविद्यमान नहीं कह सकते इस कारण वस्त की सत्ता स्वतंत्र है चित्त के अधीन नहीं व्यास भाष्य का भाशा नुवाद सूत्र सोलह यदि वस्त एक चित्त विज्ञान के ही अधीन हो अर्थात ज्यान के साथ ही वह वस्त उत्पन्न हो तो चित् रुकने पर वह वस्त और प्रमाड़क हो जाए अर्थात उसके स्वरूप का ग्रहन करने वाला कोई न रहे ऐसी होगी तो फिर वह होगी ही क्या क्योंकि वह दूसरे का विशय नहीं बनी और एक चित से उसके स्वरूप का संबंध नहीं अथवा चित के साथ संबध हुई भी वह वस्त कहां से उत्पन्न होगी और जो इसके अनुपस्थत भाग हैं वे भी न होंगे और पीठ के न ग्रहन होने से पेट भी ग्रहन न किया जाएगा इससे अर्थ वस्त सतंत्र है और सब पुरुषों के लिए साधारण है और चित विज्ञान भी पत्तेक पुरुष में सतंत्र है उन वस्त और चित विज्ञान के संबंध से जो उपलब्ध है वह पुरुष का भोग है संगत शंका यदि वस्त की सत्ता सतंत्र होती तो वह सदा चित को ग्यात रहती लेकिन कभी ग्यात होती है कभी नहीं यह बात सिद्ध करती है कि वह चित के अधीन है समाधान चित को वस्त के जानने में उसके उपराग विसे का चित में प्रतिविंब पढ़ना की अपेक्छा होती है इसलिए उसको चित को वस्त ग्यात और अग्यात होती है व्याख्या उपराग इंद्रीय सन्निकर्ष द्वारा जो विषय का चित में प्रतिविंब पड़ता है उसको उपराग कहते हैं विषय अस्यकांत मड़ी चुंबक पत्थर के समान है और चित लोहे के समान है विषय इंद्रीय सन्निकर्ष द्वारा अपनी और आकरसित कर वह विशय उसे ग्यात होता है वस्त के ग्यात अग्यात स्वरूप होने से चित परिणामी है न कि वस्त को स्वेंग उत्पन करने वाला यहां यह भी बतला देना उचित प्रतीत होता है कि जब इंद्रीय द्वारा चित के साथ जिस वस्त का संबंध होता है अर्थात जब जै तो उसी वस्त को अत्वमा चित वृत्त को अपने प्रतिविंब द्वारा पुरुष जानता है। और घटाद वस्त ग्राहे रूप अर्थात ग्रहन करने योग्य रूप है तो एक बार ही सब वस्तूओं का ग्रहन क्यों नहीं होता अत्वमा सबका स्मर्ण क्यों नहीं होता इस आशंका को हटाते हैं। ज्यात और अज्यात कहलाती है। इस कारण जो वस्त अपने प्रतिविंब स्वरूप को चित के लिए देती है उसी वस्त को उस वस्त का ग्यान व्यवहार के योग्य बनाता है। इससे वह वस्त ग्यात कहाती है और जिसने अपना स्वरूप नहीं दिया वह अग्यात रूप से बोली जाती है। जिस जानी हुई वस्त में साद शाद किसी पदार्थ का ग्यान संसकारों को जगाता हुआ यदि सहकारी कारण मिल जाए तो उस वस्त का स्मर्ण होता है। इससे न सब जगह ग्यान हो सकता है न सरवत्री स्मर्ण इस लिए ग्यान को ग्रहण रूप होने पर और घटादिकों को ग्राह मानने से कोई विरोध नहीं आता। संगत बाह्य जगत को चित्द से भिन सिद्द करके अब आत्मा को चित्द से भिन दिखाते हैं। शंका यदि यह मान लिया जाए कि चित से अलग बस्तुएं हैं और चित को उनके उपराग से ग्यात और अग्यात होती हैं फिर आत्मा पुरुष को चित से अलग मानने की क्या आवशकता है और यदि माना भी जाए तो पुरुष भी चित के सद्रिश परिणामी होता है समाध चित का स्वामी पुरुष परिणामी नहीं है इसलिए चित की वृत्यां उसे सदा ग्यात रहती हैं व्याख्या चित का जब बाहर के विशे के साथ संबंध होता है तो वह उसको ग्यात होता है और जब संबंध नहीं होता तो अग्यात होता है इसलिए वह कभी बाहर के विशे को जानता है कभी नहीं जानता है वह जानने नगानने इन दोनों अवस्थाओं में बगलता रहता है यह उसमें परिणाम होता रहता है इसलिए वह परिणामी है पर पुरुष में यह परिणाम नहीं होता वह सदा चित की वृत्तियों का साक्षी है चाहे उसमें कोई विशय हो या नँ हो किवल इतना ही है कि वह जिस विशय से संबंध रखता हो उसके आकार में परिणत होकर उसके स्वरूप को अपने स्वामी चित पुरुष के सामने रख दे पुरुष के चित चे ऐसे परिणाम का सदा ही ज्यान बना रहता है इस ज्यान से पुरुष में चित्त की भात कोई परिणाम नहीं होता अर्थाद चित्त के विशे घटा दे हैं और पुरुष का विशे वृत्त सहित चित्त है विशियों के होते हुए चित कभी उन विशियों को जानता है कभी नहीं पर पुरुष अपनी चित को वृत्व सहित सरवदा जानता है कभी न जानता तो परिणामी होता अपनी काम में सदा जानी हुई भोग रूप चित वृत्तियां ही भोगता पुरुष को परिणाम शून जतलाती हैं, मानसिक ज्यान में अर्थकारता रूप संबंध की आवशक्ता है, पर पौरुशे ज्यान में पुरुश अर्थाकार वस्त के आकार में पर्णत नहीं होता, किन्त प्रतिविंब संबंध से ज्याता मात्र होता है, यद्यपी चित जड़ है इससे उसमें ज्ञान बोध नहीं हो सकता तथाप जैसे लोह पिंड में अग्न के प्रवेश होने से लोह भी प्रकाश रूप होता है वैसे ही ज्ञान रूप पुरुष के साथ भोगिता संबंध होने से चित में ज्ञान कहा जाता है चित को जो जहां तहां प्रकाश रूप कहा है वह इसलिए कि शुद्धता के प्रतिविंब को ग्रहन करने की इसमें शक्त है एक बात और भी है कि चित का सरवदा ग्याता पुरुष नो हो तो मैं सुखी हूँ अथमा नहीं इत्याद संशय भी होना चाहिए सो होता नहीं इसस इस समय नील पदार्थ को जानता है उस समय पीताद से संबंध रखने वाले चित के आकार का ग्रहन न करने से कदाचित परिणामी हो जाएगा इस आशंका को हटाते हैं जो प्रमाण विपर्याद रूप चित की व्रतियां होती हैं उनको ग्रहन करने वाला चित का सब्गने से चित की व्रतियों को सदा जानने वाला नहीं बन सकता तातपर यह है कि चैतन्य रूप पूरुश चित न का सरवडा स्वामी हैं और नर्मल अंतह करन भी उसके साथ सदैव रहता है वह चित जिस पदार्थ के साथ समबंध करता है उस पदार्थ का ंजाता पु कभी नहीं हो सकती। संगत शंका अग्णि की भात चित्त ही वस्तुकाभी प्रकाशक है और अपना भी, इसलिए चित्त से अतिरिक्त किसी अन्य पुरुष के माननी की आवश्यक्ता नहीं रहती। समाधान ना तस्त्वा भासम द्रिश्यत्वा चित्त स्वप्रकाश नहीं है क्योंकि वह द्रिश्य है व्याख्या जिस प्रकार दूसरी इंद्रियां और शब्द आदि विशय द्रिश्य होने से स्वप्रकाश अपने को आप ही प्रकाश करने वाले अर्थात जानने वाले न यहाँ लागू नहीं हो सकता अगन जड़ है उसको स्वेंग अपना ग्यान नहीं होता उसको जाननी के लिए किसी अन्य ग्यान वाले की आवशक्ता होती है इसी परकार चित भी जड़ है उसे जानने के हेत उसे अलग चित पुरुश को मानना पढ़ेगा चित के दृष्य होने में एक प्रमाड यह भी है कि उसमें सुख दुख भय क्रोध आदि के जो परिणाम होते हैं वे दूसरी से देखे जाते हैं जैसे मैं सुखी हूँ मैं क्रोध में था इत्याद इससे सिद्ध है कि चित की इस अवस्था को देखने वाला उससे अतिरिक्त चेतन पुरुष है भोज वृत्त का भाशा नुवाद सूत्र उन्निस यदि सत्गुन की प्रधानता से चित को ही प्रकाशक मान लिया जाए तो अर्थ का और अपने स्वरूप का प्रकाशक मानने से यह घट है इत्यादी व्यवहार हो जाएंगे पुरुष को मानने की क्या आवशक्ता है इस शंका को हटाने के लिए यह सूत्र है वह चित स्वभास अर्थात अपने स्वरूप का स्वयंग प्रकाशक नहीं है किन्त प द्रिश्य देखने के योग्य अथमा प्रकाश के योग्य है जो जो द्रिश्य है वह वह द्रिश्टा से प्रकाश्य है यह व्याप्ति है जैसे घटाद द्रिश्य है और द्रिश्टा से प्रकाश्य है चित भी द्रिश्य है इससे स्वैंग प्रकाशक नहीं हो सकता संगत शं यदि यह कहा जाए कि चित्त ही विशय का ज्यान प्राप्त करता है और चित्त को ही अपना ज्यान होता है तो इसमें यह दोश आता है कि एक समय में दो ग्यान नहीं हो सकते अर्थात एक विशे ग्यान दूसरा विशे वाले चित्त का ग्यान इस कारण चित्त से अतिरिक्त इसका साक्षी अन्यचेतन पुरुष का मानना अनिवार्य है भोज वृत्त का भाशा नुवाद सूत्र बीस उक्तार्थ में एक शंका तो यह है कि चित्त का दृष्षत्व सिद्ध नहीं हुआ इससे दृष्षत्व साध्ध के तुल्य है इसलिए दृष्षत्व हेत्व साध्ध सम्हेत्वा भास है और दूसरी शंका यह है कि पुरुष की बुद्ध के व्यापार को जान कर ही छितप्राप्ति और अहित निवृत्त के लिए वृत्या होती हैं तो फिर बुद्ध को ही 100 प्रताशक क्यों न माना जाए इन दोनों शंकाओं का उत्तर इस सूत्र में दिया है यह वस्तु सुख का हेतु अथ्मा दुख का हेतु है इस प्रकार व्योहार की योगिता करने वाला एक वस्तु संबंधी बुद्ध का वृत्ति रूप व्यापार है और मैं सुखी हूँ इस प्रकार व्योहार का संपादक बुद्ध का वृत्ति रूप व्यापार दूसरा है अर्थ ज्यान काल में ऐसे दो विरोधी व्यापारों का होना असंभव है अर्थाथ एक काल में चित अपने स्वरूप को और वस्तूओं को निश्चत नहीं कर सकता इससे चित सो प्रकाशक नहीं है किन्त उक्त प्रकार के दो व्यापारों को करने के बाद ही दो प्रकार के स्फूर्त रूप प्रकाश रूप उपलब धिव्रतियों से भिन है फलों का भान होता है अर्थाथ फल रूप भान होता है इसलिए बहरमुख रूप से ही अपने में रहने वाले चित को पुरुष स्वैंग जानता है इससे पुरुष में ही वह फल है, चित में नहीं, वृत्त का तातपर्य, घट और चित, दोनों का चित को एक ही चण में ज्यान नहीं हो सकता, इसलिए इन दोनों का साक्षी पुरुष है, अरफात, घट महम द्राक्षम, घट को मैंने देखा, इस प्रकार का जो स्मृत ज्या करता, इनसे पृथक पुरुष है, संगत, शंका, यदि ऐसा मान लिया जाए, कि एक चित से विशे ग्रहन किया जाता है, और उस विशे सहित चित को दूसरा चित ग्रहन करता है, तो विशे और चित दोनों का ज्यान हो सकता है, इसका उत्तर, चित तांतर द्रिश्य, चित ग्यान का अनवस्था दोश होगा, और स्मृतियों का संकर भी हो जाएगा, व्याख्या, यदि यह माना जाए, कि छणछण में चित बदलता रहता है, अर्थात, एक चित ने एक विशे ग्रहन किया, और उस विशे सहित चित को दूसरे चित ने, इसी प्रकार, उसको तीसरे ने, तीसरे को चोथे ने, तो यह क्रम बरावर चलता रहेगा, कभी समाप्त न हो सकेगा, इसमें अनवस्था दोश आ जाएगा, अर्थात, पहले एक वस्थु का ज्यान, फिर उस वस्थु के ज्यान के ज्यान का ज्यान, इस प्रकार कभी एक ज्यान भी समाप्त न नुभाव अनन्त हैं, जब उन सबकी स्मृति होने लगे, तो उनके संकर होने से यह स्मृति किसकी है, यह धारणा नहों हो सकेगी, अर्थात उनमें गर्वडी हो जाएगी, कुछ पता न चल सकेगा कि किसकी कौन सी स्मृति है, इस कारण चित से अतरिक्त द्रस्टा पुरु को मानना ही पड़ेगा, भोज वृत्त का भाशा नुवाद सूत्र 21, बुद्ध का स्वैंग ग्रहन न हो, पर एक बुद्ध का दुतिय बुद्ध से ग्रहन हो जाएगा, फिर पुरुशांतर क्यों मानना, इस आशंका का उत्तर देते हैं, यदि बुद्ध को जानने वाली दुतिय बुद्ध मानेंगे, तो वह दूसरी बुद्ध भी अपने स्वरूप को न जानकर, अन्य बुद्ध को प्रकाशित करने में असमर्थ है, इससे उस दुतिय बुद्ध को ग्रहन करने वाली दुतिय बुद्ध कल्पित करनी चाहिए, और उसकी भी ग्राह का अन्य इस प्रकार की अनमस्था हो जाएगी, तो बिना पुरुष के अर्थ ज्यान नहीं होगा, क्योंकि बिना बुद्ध के ज्यान हुए अर्थ ज्यान होता नहीं, इससे बुद्ध से भिन पुरुष मानना चाहिए, दूसरा दोश यह होगा, कि स्मृतियों का मेल हो जाएगा, रूप और रस में जो बुद्ध उत्पन हुई है उस बुद्ध को ग्रहन करने वाली अनंत बुद्धियों के उत्पन होने से उन बुद्धियों से उत्पन संसकार भी अनेक होंगे उन अनेक संसकारों से जब एक बार ही बहुत से स्मृति ज्यान किये जाएंगे तो बुद्ध के समाप्त नव होने से बहुत सी बुद्धि स्मृतियों की एक बार ही उत्पत्य होगी एक बार ही उतपत्ति मानने से किस विशे में यह स्मृत्य हुई है यह ज्यान नौ हो सकेगा तो इस स्मृतियों का मेल हो जाएगा इस गड़बडी से यह रूप विशे में स्मृत्य है यह रश विशे में इस प्रकार का विवक्त ज्यान नौ हो सकेगा संगत पुरुष क्रिया रहित और अवपरिणामी है और ज्ञान प्राप्त करने अत्मा किसी विशय को ग्रहन करने में क्रिया और परिणाम दोनों होते हैं फिर पुरुष चित के विशय का ज्ञान किस प्रकार कर सकता है पुरुष को जो क्रिया अत्मा परिणाम रहित है स्वा प्रतिविंबित चित के आकार की प्राप्त होने पर अपने विशय भूत चित का ज्ञान होता है यद्यप अपरिणामी भोग्त्रिशक्ति पुरुष और प्रतिसंक्रम अर्थात किसी विशय से संबध्ध ना होने से निरलेप है तथा प्रविशय कार परिणामी बुद्ध-चित में प्रतिविंबित हुआ तदाकार होने से वह उस बुद्ध-चित की व्रित्त का अनु पाती अनुसारी हो जाता है इस प्रकार चैतन्य प्रतिभिंबित ग्राहिनी बुद्ध बृत्त के अनुकार मात्र होने से ही बुद्ध बृत्त में अभिन्न हुआ वह चेतन ग्यान बृत्त कहा जाता है परमार्थ में वह चेतन ग्याता नहीं है क्योंकि चेतन के प्रतिभिं उसको लेकर ही चेतन को दृष्टा कहा जाता है वास्तों में तो यह दृषिमात्र ही है अर्थात निर्विकार पुरुष में दर्सन कर्तृत्व ग्यातृत्व स्वाभाविक नहीं है किन्त जैसे निर्मल जल में प्रतिविम्बित हुए चंद्रमा में अपनी चंचलता के बिना ही जल रूप उपाधिकी चंचलता से चंचलता भास्ती है वैसे ही चित्त प्रतिविंबित जो चेतन है वह भी स्वाभाविक ग्यात्रित्व और भोगत्रित्व के बिना ही केवल प्रतिविंबा धार चित्त के विश्याकार होने से तदाकार भासता है अथमा चेतन पुरुष का प्रतिविंब पढ़ने से चित्त का जो चेतन वत आका अपने को दृष्य को दृष्य नहीं है केवल ग्यानस्वरूप है। पुपान रूप से भान होने से ही ऐसा कहा गया है। निम्नवाक्य से चेतन को बुद्धि वृत्य विशिष्ट कहा गया है। ना परवतों की गुफा है, ना अंधकार है, ना समुद्रों की खाड़ी है। किन्तु प्रतिविंबित चेतन से अभिन्न सी जो बुद्धि वृत्य चित्त वृत्य है। उसी को कवी ब्रह्मग्यानी ब्रह्मगुहा कहते हैं। टिपड़ी उपर्युक्त व्याक्या व्यास बहाश्या मुसार है। यह सूतर अधिक महत्व का है। इसलिए भोज वृत्य का भाशार्थ भी यहां देते हैं। भोज वृत्य का भाशानुवाद सूत्र बाइस। यदि बुद्ध्य स्वैंक्त प्रकाश नहीं और भिन्न बुद्धी से उसका ग्रह paradox नहीं होता, तो ब जस आदि गुणों का जब अंगांग भाव लक्षन परिणाम होता है, तो वे गुण अपने प्रधान गुण के से रूप को धारण कर लेते हैं, अथमा जैसे लोक में फैलते हुए परमाड एक विशय घटादी को बना देते हैं, वैसे चैतन्य शक्त नहीं है, क्योंकि वह स ह्पलित हुई बुद्ध वृत्धि से मिली हुई जानी जाती हैं, तब चित्त को बुद्ध हैं स्वरूप का ज्यान होता है, व्रिठ का transferred यह है कि यद्यप्य जैसे बुद्धि का क्रिया द्वारा घटादी संबंध होता है, वैसे चित्त का बुद्धिंदे के साथ सन् क्योंकि चित्य परिणाम शून्य है तथा जैसे सूर्य का जल में प्रतिविंब पड़ता है वैसे चित्य का बुद्ध में प्रतिविंब पड़ता है इससे बुद्ध को चिदाकारता होने से चित्य को बुद्ध वृत्य सहित बुद्ध का भान होता है संगत पिछले आठ सिद्ध करके कहा कि बाहे जगत और पुरुष चित से भिन है अब यह बताते हैं कि चित को ही बाहे वस्त और आत्मा मानने और उससे अतरिक्त इन दोनों का अस्तित न मानने से क्यों भ्रांति होती है द्रिष्ट द्रिष्यो परक्तम चित्तम सर्वार्थम द्रिष्टा और द्रिष्ट से रंगा हुआ चित सारे अर्थों वाला होता है व्याख्या चित गुणों का प्रथम सात्विक विशम परिणाम प्रसव धर्मी क्रिया वाला परिणामी और अचेतन जड़ है यह उसका अ उपरक्त हुआ ग्रहीता स्वरूप है इसी से ही चित को चेतन और उससे अन्य किसी पुरुष के नौ होने की भ्रांति होती है बाह्य विश्यों से प्रतिबिंबित होकर चित उन जैसा भासने लगता है यह उसका दृष्य उपरक्त ग्राह्य स्वरूप है इसी से यह भ्रांत होती है कि चित से अतिरिक्त कोई बाहय विशय और बाहय जगत नहीं है वास्तों में चित बाहय जगत और वस्थवें और पूरुष तीनों अलग अलग हैं और अपनी अलग-अलग सक्ता रखते हैं चित केवल दृष्य अर्थ से ही इंपरक्त संबध्न नहीं होता किन्तु अपनी वृत्य प्रतिविंब द्वारा विशई पूरिश प्रतिविंबित चेतन भी उसके साथ संबंध वाला है इसी से घट महम जाना मैं घट को जानता हूं यह जो प्रत्यक्ष रूप ज्ञान है वह विशय और विशय इन दोनों का उपस्थापक होता है केवल द्रिश्य अर्थकाही उपस्थापक नहीं होता है इस प्रकार चित अचेतन विशय रूप होते हुए भी चेतन और विशय के सद्रिश होने से चेतना चेतन स्वरूप तथा विशय विशय अर्थात द्रिश्य द्रिश्टा रूप से भास्ता हुआ इस फटिक मड बिल्लौर के पास एक नीला पुस्प और एक लाल पुस्प रख दें तो वह एक बिल्लौर ही नीले फूल और लाल फूल के प्रतिविंब से और तीसरे अपने निज रूप से तीन रूप वाला होता है इसी प्रकार एक ही चित विशय और पुरुष के प्रतिविम्ब से और तीसरे अपने रूप से ग्राह, ग्रिहीता और ग्रहन सरूप होकर तीन रूपों वाला हो जाता है। अर्थात अपने रूप से ग्रहणाकार, विशे के प्रतिबिंब से ग्रहयाकार और पुरुष के प्रतिबिंब से ग्रहकाकार होने से चित्त सरवार्थ है अथमां सिनेमा के साधारन स्वेत रंग की चादर, परदा के सद्रिश, चित का अपना ग्रहणाकार रूप है, विद्दुट से प्रकाशित चादर के समान, उसका आत्मा से प्रकाशित द्रिश्ट उपरक्त रूप है और चित्रों से युक्त चादर जैसा विशय सहित चित्त का ग्राहया कार दृष्य उपरक्त रूप है इस प्रकार चित्त सरवार्थ है चित की इस सरवार्तता के ही कारण किन्ही किन्ही अभ्यासियों को चित को पुरुष के प्रतिविंब से भासते हुए उसके ग्रहत्राकार स्वरूप को देखकर यह भांति उत्पन होती है कि चित के अतिरिक्त अन्य कोई पुरुष आत्मा नहीं है तथा उसके दृष से प्रतिविंब से भासते हुए ग्रहयाकार स्वरूप को देखकर किसी किसी को यह भ्रह्म होता है कि चित से भिन्न कोई ग्राह वस्त नहीं है उनका यह भ्रह्म समाधिद्वारा आत्मा के साक्षातकार से दूर हो सकता है अर्थात समाधिकाल में जो सविकल्प प्रग्या होती है उस प्रग्या में प्रतिविंबित अर्थ भिन्न है और जिसमें विशय का प्रतिविंब पढ़ता है वह प्रग्या भिन्न है तथा प्रतिविंबित पदार्थ युक्त प्रग्या को अवधारन करने वाला जो पु आशानुवाद सूत्र तेईस इस प्रकार पुरुष से जाना हुआ चित सब वस्तुओं को ग्रहण करने की शक्त के कारण सब व्यवहारों के निर्वाह योग्य होता है यह कहते हैं द्रस्टा पुरुष उसके साथ चित भी चेतन सा हो जाता है जब द्रिश विशयों के साथ संबंध करता है अर्थात विशयाकार रूपी परिणाम को प्राप्त होता है तब वही चित सब वस्तुओं को ग्रहण करने की शक्त से संबंध होता है जैसे निर्मल स्फटिक बिल्लोर दरपन शीशा आद ही प्रतिविंब को ग्रहण करने में समर्थ होता है वैसे रजोग के कारण प्रतिविंब ग्रहण करने में असमर्थ हैं वह चित रज और तम को दवाता हुआ सत्तु प्रधान बंकर इस्तिर दीपक के शिखा चोटी के आकार सा चेतन प्रतिविंब ग्रहण करने की शक्त के कारण सदा एक रूप से परिणत होता हुआ मोग्छ तक रहता है जैसे चुम्बक के निकट होने पर लोहे का चलना प्रकट होता है, ऐसे ही चैतन्य रूप पुरुष के निकट सत्त का अभिव्यंग चैतन्य प्रकट हो जाता है, इसी से इस शास्त्र में दो प्रकार की चिछक्त ज्यान शक्त मानी जाती है, एक नित्योधिता नित्योधित दुती अभिव्यंग प्रकास होने योग नित्योधिता चैतन्य शक्त पुरुष है, उसी की निकटता से प्रकाशनी है चैतन्य जिसका ऐसा सत्त प्रकटित होता है, वही अभिव्यंग चिछक्त है, वह अत्यंत समीप होने से पुरुष का भो वही सत्व शांत ब्रह्मवादी सांख्यों योगाचारियों से प्रमात्मा द्वारा अधिस्ठेय अर्थात कर्मानुकूल सुख दुख का भोगता कहा जाता है। गेय बन जाते हैं जिसमें चेतन का प्रतिविंब पड़ता है जिसका विशिष्ट आकार विश्यों के आकार को ग्रहन करने से बनता है। इसी अभिप्राय से बिंध्यवासी किसी आचारे ने कहा है कि चित्त सत्व का दुखाद ही पुरुष्ट का दुखाद है। और अन्यत्र भी लिखा है कि बिंब के रहते हुए प्रतिविंब चाया के सद्रिश चाया का प्रकट होना प्रतिविंब शब्द से कहा जाता है। वैसे ही चित्त सत्त मेभी पुरुष्ट के प्रतिविंब के तुल चैतन्य का प्रकट होना प्रतिसंक्रांत शब्द का अर्थ है। तात्पर्य यह है कि दो प्रकार का भोग है। एक चिद वसानता रूप और दूसरा प्रिणाम लक्षन प्रतिविंब चिछ शक्त के रूप पुरुष्ट का चिद वसानता रूप भोग है। और प्रतिविंबित हुआ है चैतन्य जिसमें ऐसी सुखादी आकार से परिणत होने वाली बुद्ध चित का परिणाम लक्षन भोग है। शंका यह है कि जिसका परिणाम नियत अर्थाद परिछिन हो ऐसी निर्मल वस्तु का निर्मल शुद्ध वस्तु में प्रतिविंब पढ़ता है। जैसे मुख का शीषे में परंत अत्यन्त निर्मल पुरुष की अवेक्षा जो अशुद्ध सत्व है उसमें अत्यन्त निर्मल व्यापक अपरिणामी परिणाम शून पुरुष का प्रतिविंब कैसे पड़ता है उत्तर यह है कि प्रतिविंब के स्वरूप को न जानकर शंक स्वरुष की छाया भी इसमें प्रकट होती है यह कहना कि अत्यन्त निर्मल पुरुष अशुद्ध सत्व में कैसे प्रतिविंबित होता है यह भी व्यविचरित है अर्थात अत्यन्त शुद्ध वस्तु का भी अपने से अशुद्ध वस्तु में प्रतिविंब पड़ता ह जैसे निर्मलता से निकिष्ट जलादी में अत्यंत निर्मल सूर्यादी प्रतिविंबित हुए मालूम होते हैं यह कहना की व्यापक का प्रतिविंब नहीं होता यह भी ठीक नहीं क्योंकि व्यापक आकाश का शीशे में प्रतिविंब मालूम होता है ऐसे प्रतिविंब मानन से कोई दोश नहीं दुतिय शंका यह है कि सत्व गुण के परिणाम रूप बुद्ध सत्व अंतह करण में पुरुष की निकड़ता से प्रकाशित चिछक्त का जो बाह्य वस्तूओं के संबंध होने पर भोग है वही पुरुष का भोग है यह कहना ठीक नहीं है क्योंकि प्रकृति में परिणाम होता है तो वह परिणाम उसका क्यों होता है यह कहना कि पुरुषार्थ करतब्यता को अर्थात पुरुष को सुख दुखाद देने के लिए प्रकृति का परिणाम होता है ठीक नहीं क्योंकि पुरुषार्थ मुझे करना चाहिए इस प्रकार की इ वैसी इक्षा पहले कहां से आई यदि वैसी इक्षा है तो प्रकृति जड़ क्यों कहा जाता है उत्तर प्रकृति में अनुलोम और प्रतिलोम दो प्रकार के स्वाभाविक परिणाम होते हैं वे ही परिणाम पुरिशार्थ कर तब्यता कहलाते हैं वह परिणाम रूप शक्त जड़ प्रकृति में भी स्वाभाविक है इस प्रकृति का बहरमुख रूप से महत आदि से लेकर पंच महा भूत परियंत अनुलोम परिणाम होता है फिर अपने अपने कारण में प्रवेश द्वारा अर्थात प्रत्वी का जल में जल का तेज में तेज का वायु में वायु का आकाश में इत्याद रूप से अस्मिता तक प्रतिलोम परिणाम होता है इस तरह जब पुरुष के भोगों की समाप्ति हो जाने से प्रकृति की स्वाभाविक उक्त दोनों शक्तियां नस्ट हो जाती है तब मुक्ष पुरुष के प्रकर्ट कृतार्थ होई अपने काम को समाप्त करने वाली उस मुक्ष पुरुष के लिए फिर परिणाम को नहीं आरंग करती जड़ प्रकर्ट को ऐसी पुरुषार्थ कर तब्यवता मानने इसे कोई दोश नहीं शंका यदि ऐसी स्वाभाविक शक्त प्रकृति में है तो मुक्ष पुरुष मोक्ष के लिए क्यों प्रयत्न करता है यदि मोक्ष इस्ट नो हो तो मोक्ष का उपदेशक शास्त्र व्यर्थ ही हो जाए अर्थात जब एक्छाद प्रकृति में ही है तो मुक्ति और बंधन प्रकृति के ही अधीन हुए फिर पुरुष क्यों यत्न करता है उत्तर प्रकृति और पुरुष का भोग भोगता रूप संबंध अनादि से है उसके रहते हुए प्रकृतित हुआ है चैतन्य जिसमें ऐस प्रकृति को करत्रत्वा भिमान मैं करता हूं। इस प्रकार का अभिमान होता है। उस अभिमान से दुख का अनुभव होता है। दुख के अनुभव होने से पुरुष यह चाहता है कि मुझे यह अत्यन्त दुख निवृत्य कैसे हो तो दुख निवृत्य के उपाय के उपदेशक शास्त्र की अफेक्षा प्रकृति को होती है। प्रकृति के प्रतिलों परिणाम द्वारा उत्पन मुख्ष रूप कार्य की ऐसी ही सामग्री शास्त्राद प्रमाणों से निश्चत है। विश्यों के आकार को ग्रहन करने वाला और प्रकट हुआ चैतन्य प्रतिभिंब जिसमें ऐसा अंतह करण विश्यों का निश्चे करके सब व्यवहारों को चलाता है। इस प्रकार के कथन से ऐसे ही चित को मानते हुए और जगत स्वा समवेदन चित मात्र है। अर्थात अपने स्वारूप से ही प्रकास है जिसका ऐसा केवल चित ही जगत है। विशेश वक्तव्य सूत्र तेश वारतिक काराद ने इस सूत्र पर और इससे पूर्व सूत्र पर जो भाष्च लिखा है। उसका ताथ पर्यानिम्न प्रकार है। भोक्ता पुरुष प्रिणाम शून्य है। इससे उसमें कहीं आना जाना नहीं होता। किंतु बुद्धिवृत्य में यह प्रतिविंब सा होता है इसलिए बुद्धिवृत्य को चेतन तुल्य बना देता है अन्यता घट महम जानांग मैं घट को जानता हूँ यह बुद्धिवृत्य चेतन भावार्थ नहीं हो सकती क्योंकि अहम पद का अर्थ केवल जड़ बुद्ध नहीं है जैसे बुद्ध अन्तह करण इंद्रियाद द्वारा अर्थों के सननिकर्ष से अर्थों घटादिकों के आकार में परिणत होकर अर्थाकार होती है वैसे ही पुरुष के अत्यन्त सन्निकर्ष भोग्य भोगतृत स्वरूप संबंध से उसके प्रतिबिंब को ग्रहन करके आत्माकार बन जाती है परिणाम बुद्ध में ही होता है वह बहरमुख होकर विशयाकार होती है विशयाकार होने से ही मन की स्वपना वस्था में तत अदाकार से वृतियां होती रहती है और अंतर मुख होकर आत्माकार प्रतिबिंब को ग्रहन करना ही उसकी आत्माकारता है वस्तुतह प्रतिविम्ब के नौ होने पर भी बुद्ध का आत्माकार हो जाना ही प्रतिविम्ब है अपने इस प्रकार प्रतिविम्ब द्वारा ही चेतन भोकता कहलाता है अत्मा भी प्रतिविंब द्वारा अपने रूप को बुद्ध के अरपन करता है इससे बुद्ध चेतन समझी जाती है आत्मा कारसा बुद्ध वृत्य का हो जाना प्रतिविंब के तुल्य होने से प्रतिविंब कहलाता है केवल वृत्यों का बोध भी क्रोधाद वृत्यों के तुल्य है वह जानामि मैं जानता हूं इस वृत्य का विशे होता है इस सूत्र में चित्त को सरवार्थ कहा है इस शब्द का अर्थ यह है कि चित्त ग्राह्य, ग्रहण, ग्रहीता इन सब को ग्रहण करता है अयम घटह यह घट है इस व्योसायात्मक ज्यान के अनंतर घट महम जाना में मैं घट को जानता हूँ, इस प्रकार का जो अनुब्योसायात्मक ज्यान होता है, वह भी पूर्व ज्यान के तुल्य साच्छी भाष्य है, इसलिए सरवार्थ कहना ठीक है, इस उत्तर ज्यान में गेय ज्याता ज्यान तीनों समान होते हैं, द्रिष्ट द्रश्यों परक्तम अर्थात पुरुष और विसे दोनों के आकार वाला चित्त होता है, पुरुष और बुद्ध की अत्यन्त समीपता है, इससे शब्दा ध्याकारा दिवत पुरुषाकार बुद्ध वृत्य होकर पुरुष में पतिविंबित होती है, उस बु कर्म कर्त्र विरोध है अर्थात अहम जानामी मैं जानता हूँ इत्याद प्रतीतियों का आश्य होने से कर्ता और उक्त प्रतीतियों का विश्य होने से आत्मा कर्म होता है पर आत्मा के विरुद्ध कर्म कर्तृत्व कैसे रह सकते हैं इस प्रकार का विरोध नहीं है क्योंकि अंतह करण को द्वार माना जाता है जैसे स्फटिक मड़ी दोनों तरफ भिन भिन प्रकार की वस्तूओं के अपने स्वरूप के साथ तीनों रूप वाला सा प्रतीत होता है वैसे ही चित की दशा है यहां स्फटिक का दृष्टांत सरवान्ष में नहीं है क्योंकि उसमें प् और प्रतीत होने मात्र में द्रिश्टांत है सव वस्तूओं को भ्रह्म मात्र से कलपित मानना भी ठीक नहीं सीप में जो चांदी का अथ्मा रज्यु में जो सर्प का ग्यान होता है वह सारुप्य दोश से है इससे अविद्या की सरवत्र कलपना करना अयुक्त है भ्रहमस थलों में विशय का आकार चित्त में रहता है विशय सब्त ही है जिन सांख योगी वेदान्तियों ने विवेक द्वारा ग्रहीता ग्रहण और ग्राहे इन तीनों को परस्पर विजाती रूप से प्रथक प्रथक जान लिया है वही समदर्शी है उन्होंने ही पुरुष के सब भ्रांति में हैं उनकी उपेक्षा न करनी चाहिए किन्त क्रिपा करके उनको बोधन कराना चाहिए संगति शंका जब चित्त से सब विवहार चल रहे हैं और उसी में सब वासनाएं रहती हैं तो द्रस्टा प्रमाडशून्य होकर चित्त ही भोगता सिध्ध होता है संहत्यकारित्वात् चित्त अंगिनत वासनाओं से चित्त हुआ भी परार्थ है क्योंकि वह संहत्यकारी है जाख्या जो वस्त कई चीजों से मिलकर काम की बनती है वह संहत्यकारी कहलाती है जैसे मकान शया आद संहत्यकारी वस्त अपने लिए नहीं होती बलकि किसी दूसरी के लिए होती है जैसे मकान शया आद अपने लिए नहीं है बलकि किसी दूसरे के रहने और आराम के लिए हैं इसी प्रकार चित भी स सत्व, रजस और तमस, गुणों के अंग अंगी भाव के मेल से सत्व प्रधान बना है, इसलिए वह भी संहत्यकारी है और किसी दूसरी के लिए होना चाहिए, सो पुरुष के ही भोग अपवर्ग के लिए इसकी प्रबृत्य होती है, यद्यप यह ठीक है कि अनंत वासनाओं से चित्रत होने के कारण चित्त ही को भोगता मानना चाहिए, क्योंकि जो वासना का आस्रय होता है, वह भोग का आस्रय होने से भोगता बन सकता है, अन्य नहीं तथा आप जड़ संगहत्यकारी होने से वह चित्त स्वार्थ नहीं किन्त परार्थ ही है, अर्थात पुरुष के ही भोग अपवर्ग संपादन अर्थ जानना चाहिए, इसलिए सुखाकार जो चित्त है वह चित्त के भोगार्थ नहीं है, और तत्वग्यानाकार जो चित् किन्त यह दोनों प्रकार का चित परार्थ है और वह जो इस भोग और अपवर्ग अर्थ से अर्थ वाला है वही असंगहत केवल पुरुष है भोज वृत्ति का भाशा नुवाद सूत्र 24 यदि उक्त प्रकार के चित से ही सब व्यवहार चलते हैं तो प्रमार रहित द्रस्ट क्यों माना जाता है इस शंका को करके द्रस्टा में प्रमार देते हैं वह चित्त ही असंख्यात वासनाओं से नाना प्रकार का हुआ अपने स्वामी के लिए है अर्थात भोगता जीव के भोग और मोक्ष रूपी प्रयोजन को सिद्ध करता है क्योंकि मिलकर काम करने वाला है जो जो मिलकर काम करते हैं वे अन्य के लिए होते हैं जैसे शैया आसनाद मिले हुए किसी पुरुष के लिए होते हैं सत्व रज तम ये तीनों चित्त रूप से परिनत होने वाले मिलकर कारे करते हैं इससे पर के लिए हैं जो इनसे पर भिन है वह पुरुष है शंका शै या आसनाद के द्रिष्टान्त से तो शरीर वाला ही पर सिध्ध होता है और तुमको तो केवल चिनमात्र पुरुषिस्थ है द्रिष्टान्त उससे विपरीत की सिध्ध करता है तो सन्हथ्यकारित्वात यह हेत तुम्हारा इस्ट साधक नहीं उत्तर यह ठीक है कि सामान में रूप से केवल परविशेडी व्याप्ति जो जो मिलकर कार्य करता है वह वह परार्थ है इस प्रकार की ग्रहीत होती है परंतु सत्वाद गुण तो मिलकर कार्य करने वाले ही हैं इनसे विलक्षण कोई अन्यधर्मी होना चाहिए ऐसा विचार करने पर सत्वाद गुणों से विलक्षन असन्हत चिनमात्र रूप भोगता सिद्ध होता है जैसे कास्ठों से घिरे हुए परवत में विलक्षन धूम से परवत की लकडियों से उतपन अन बहनियों से विलक्षन प्रकार की ही बहनी अग्मि अनुमित होता है वैसे यहां भी भोग सत्व गुण से पुरुष में परत धर्व सर्बोत कृष्टत सबसे उत्तमता रूप ही माना जाए तो भी तमोगुन प्रधान विश्यों से शरीर उत्तम है क्योंकि यह प्रकाश रूप इंद्रियों का आश्रे है उस शरीर से भी उत्तम इंद्रियां है उन इंद्रियों से भी उत्तम चि और पुरुष का भेद युक्तिद्वारा बतलाया गया पर आत्मा कैसा है क्या है यह युक्ति से नहीं जाना जा क्योंकि यह अनुभो का विशय है इसका वास्ताविक श्वरूप समाधिद्वारा जाना जा सकता है इसको अगले शूर्ठ में बतलाते हैं विवेग ख्यात द्वारा पुरुष और चित्त में भेद के देखने वाले की आत्मभाव की भावना निब्रत्त हो जाती है। व्याक्या आत्मभाव भावना आत्मभाव की चिंता की मैं कौन हूँ, कैसा हूँ, क्या था, आगे क्या होँगा। इत्याद विशेस दर्शिनह पुरुष और चित्त के भेद को विवेक ख्यात द्वारा साक्षात करने वाला विवेक ज्यानी विवेक ख्यात द्वारा जब योगी को पुरुष और चित्त का भेद साक्षात हो जाता है तब उसकी आत्म भावना की मैं कौन हूं क्या हूं इत लगता है जिस पुरुष के चित्न में यह भावना होती है वही आत्मज्ञान उपदेश का अधिकारी है और वही योगा ढिहास द्वारा विवेख ज्यान का संपादन करता है उसी विवेख ज्यान से यह आत्मभाव भावना निवृत्त होती है जिसको यह आत्म भाव भावना ही नहीं उनको न तो इस आत्म ज्यान के उपदेश का अधिकार ही है न उसको विवेक ज्यान ही उत्पन होता है और न आत्म भाव भावना की निवृत्त होती है किसके चित में यह भावना उदै हुई है और किसके चित में उदै हुई है इसका भाश्यकार इस प्रकार अनुमान से जान लेना बतलाते हैं कि जैसे वर्षा रित्व में त्रिणों के अंकुरों का प्रादुर भाव देखकर उन त्रिणों के बीजों की सत्ता का अनुमान किया जाता है वैसे ही जिस पुरुष को मोक्ष मार्ग स्रवन से रोमांच, हर्ष और अस्रुपात होए उस पुरुष ने विवेक ज्यान के बीजभूत तथा अपवर्ग के साधन जो यम, नियम, आदिकर्म हैं उनका पूर्व जन्म में अनुस्थान कर लिया है और उसके चित में आत्मभाव भावना का उदै भी है जिन पुरुषों की पूर्व जन्म में शुभ कर्मों के अनुस्थान के अभाव से केवल पूर्व पक्ष में ही रुचि हो और चद्धानतों में अरुचि हो उनके चित में अनुमान से आत्मभाव भावनाका अनुदय जान लेना संगत विशेस दर्शन के उदय होने पर विशेस दर्शी का चित कैसा होता है उसको बतलाते हैं तदा विवेक निमग्न कैवल्य प्राग भारम चित्तम विशेस दर्शन के उदय होने पर विशेस दर्शी का चित विवेक मार्ग संचारी होकर कैवल्य के अभिमुख होता है जाख्या निम्न जल के प्रवाह के संचार योग्य जो ढलवान अर्थात जुका हुआ प्रदेश है वह निम्न कहलाता है प्राग भार ऐसे उठी हुई भूम अर्थात उचे प्रदेश को जहां जल का प्रवाह रुक जाता है प्राग भार कहते हैं यहां चित की उपमा बहते हुए जल से दी गई है जिस प्रकार पानी नीचे की ओर बहता है इसी प्रकार योगी का चित जो पहले अविवेक के मार्ग में बहता हुआ विशेयों की ओर जा रहा था विशेस दर्शन से वह मार्ग बंद हो जाता है और चित का प्रवाह आत्मा रूप विवेक ज्यान के मार्ग की ओर निम्न होकर कईवल्य प्राग भार से अभिमुख हो जाता है अर्थात चित अज्यान के कारण जो संसारी विशेयों में लगा हुआ था विशेस दर्शन द्वारा विवेक ज्यान होने पर उसकी प्रव्रतिक कईवल्य की ओर हो जाती संगत विवेक प्रवाही चित में भी बीच बीच में कभी कभी व्युत्थान की वृत्तियां क्यों उत्पन होती हैं इसको बताते हैं उस विवेक ज्ञान के बीच बीच में अन्य व्युत्थान के वृत्तियां भी पूर्व के व्युत्थान के संसकारों से उदै होती रहती हैं व्याख्या छिद्र विवेक ज्यान के बीच में कभी कभी होने वाला विवेक अभाव रूप अवकाश अंतराल अत्मा आउसर जब तक चित में पुरुष और चित की भिन्नता का ज्यान प्रबलता से रहता है तब तक उसकी प्रबृत्त कैवल्य की ओर रहती है और जब जब इस विवेक ज्यान में शिथिलता आने लगती है तब तब व्युत्थान के संसकार अरथात व्युत्थान की ममता और अहंता की वृत्तियां यह मेरा है मैं सुखी हूँ मैं दुखी हूँ इत्याद उत्पन हो जाती है यह प्रत्यान तराड अरथात समाद की वृत्तियों से भिन व्युत्थान की वृत्तियां इसलिए बीच में उत्पन होती है कि विवेक ख्यात विशेश दर्शन अभी अत्यंत परिपक्व नहीं हुई है और अनाधिकाल से प्रबृत्त व्युत्थान के संसकार अभी संगत उनने के त्यागने का उपाय बताते हैं दूसरे पाद के दस्वें और 11 सूत्रों में बिशों का नाश बतलाया वैसे ही व्युत्थान के संसकारों का भी नाश जान लेना चाहिए अर्थात जिस प्रकार प्रसंख्यान रूप अगनिसे प्लेश दख्द बीज भाव को प्राप्त होकर अपने अंकुर उत्पादन में असमर्थ हो जाते हैं वैसे ही विवेक अभ्यास रूप प्रसंख्यान अग्नि से पूर्व जन्मों के व्युत्थान के संसकार भी दग्दवीज होकर व्युत्थान की दृत्तियों को नहीं उत्पन करते। परिपक्व विवेक निस्थ चित में ही व्युत्थान के संसकारों का प्रादुर्भाव होता है परिपक्व ज्यान निस्थ चित में नहीं होता इसलिए पहले विवेक ज्यान के अभ्यास से विवेक ज्यान के संसकारों का संपादन करके व्युत्थान के संसकारों का निरोध प्रसंख्यान के निरोध का उपाय, अब prasंख्यान के निरोध का उपाय कहते हुए, जीवन मुक्त की परमकास्था रूप धर्ममेग समाधि का स्वरूप कहते हैं प्रसंख्याने अप्यकुसी दस्य सर्वता विवेक ख्याते धर्ममेग समाधि जो योगी प्रसंख्यान ज्यान से भी विरक्त है उसको निरंतर विवेक ख्यात के उदय होने से धर्म मेग समाधी होती है जाख्या प्रसंख्यान जितने तत्व परस्पर बिलक्षन स्वरूप वाले हैं उनका यथा क्रम विचार करना प्रसंख्यान कहलाता है इसी को विवेक ज्यान भी कहते हैं धर्ममेगह अति उत्तम पूर्य पाप से रहित परम पुरुशार्थ के साधक धर्म की जो वर्षा करता है वह धर्ममेग कहलाता है। अकुसीद रिण देकर मास मास में धन की वृद्ध करना अर्थात सूध व्याज लेने को कुसीद कहते हैं। यहां जो योगी प्रसंख्यान की लिपसा वाला है उसके लिए कुसीद और जो फल की इच्छा से विरक्त है उसके लिए और कुसीद शब्द का प्रयोग हुआ है। जब ब्रह्म्हनिस्ट योगी पर वैराग्य द्वारा प्रसंख्यान अर्थात विवेक ज्यान से भी किसी फल की इच्छा नहीं रखता तो उसके विरक्त हो जाने पर इस पर वैराग्य शील योगी की सर्वता विवेक ज्याती उदे होती है। अर्थात निरंतर विवेक ज्यान का प्रवाह बहने लगता है। इससे व्युत्थान के संसकारों के बीज नितांत भस्म हो जाते हैं। इस कारण व्युत्थान की वृत्तियां बीच बीच में उतुपन्य नहीं होती। ज्यान की इस परिपक्व अवस्था को धर्म मेग सम कहते हैं। संप्रग्यात समाध की सबसे उची अवस्था विवेक ज्यात प्रसंख्यान है। विवेक ज्यात की परिपक्व अर्थात निरंतर रहने वाली अवस्था धर्म मेग समाधी है। इसकी पराकास्था ज्यान प्रसाद नामी पर वैराग्य है। जिसका फल असंप् क्लेश कर्म निवृत्ति ही उस धर्म मेघ समाधि से क्लेश और कर्मों की निवृत्ति होती है द्याख्या उस धर्म मेघ समाधि की प्राप्ति पर अविद्या आधि पांच क्लेश और शुक्ल कृष्ण तथा मिस्तृत तीन प्रकार के कर्म सकाम कर्म और उनकी वासनाएं मू देह मुक्त पद को प्राप्त होता है। अर्थात पुनह जन्मधारण नहीं करता जैसा की भाश्यकार लिखते हैं। से भी कहीं भी उत्पन हुआ नहीं देखा जाता महरसी गौतम ने भी न्याय दर्शन में ऐसा ही कहा है वीत राग जन्मा दर्शनात जिसके राग बीट गए हैं ऐसे पुरुष का संसार में जन्म न देखे जाने से संगति क्लेश कर्म की निवृत्ति पर क्या होता है तदा सर सरवावरण मला पे तस्य ज्यानस यांगेय मल्पम तब सब क्लेश धर्मों के छैकाल में सरवावरण रूप मलों से रहित होकर चित रूप प्रकाश के अनंत होने से गेय पदार्थ अलप हो जाता है व्याख्या चित सत्त प्रधान सूर्य के सद्रिश प्रकाश शील है जि सकाम कर्म की वासनाएं चित्त के प्रकाश पर आवरण डाले हुए रहते हैं बादलों के हटने पर जब सूर्य का प्रकाश चारों दिशाओं में फैलता है तो सारी वस्तुएं स्पस्ट दीखने लगती हैं ये सारी वस्तुएं उसके सरवत्र फैले हुए प्रकाश की अपेक इसी प्रकार धर्म मेघ समाधि द्वारा जब रज तम मूलक क्लेश और कर्म वासनाओं के मलका परदा चित्त से हट जाता है तो उसके अपरमित ज्यान के सरवत्र फैले हुए प्रकाश में कोई वस्तु छिपी नहीं रहती उसका प्रकाश इतना बढ़ जाता है कि जानने यो कोई वस्तु अज्यात नहीं रह सकती विशय बहुत न्यून परिछिन और ज्यान का प्रकाश अनंत अपरिछिन हो जाता है गे यसांसारिक वस्तु में उसकी द्रिष्टि में अल्प अर्थात तुक्ष हो जाती है जैसे प्रकाश में जुगनू स्रिव्यास जी महराज उस ने उसकी प्रशंसा की अर्थात जैसे यह वाक्य आश्चर्य रूप जान पड़ता है ऐसे आश्चर्य रूप दशायोगी की इसकाल में होती है संगत धर्ममेग समाधिसे प्लेश कर्मों की निवृत्ति हो जाने पर भी गुण जो स्वतह ही परिणाम स्वभाव वाले हैं विद्यमान रहते हुए उस पुरुष के लिए शरीर और इंद्रियों को क्यों नहीं उत्पन करते इसका उत्तर अगले सूत्र में देते हैं ततह कृतार्था नाम परिणाम क्रम समाप्तिर गुणानाम तब कृतार्थ हुए गुणों के परिणाम के क्रम की समाप्ति हो जा नाम के क्रम शरीर इंद्रीय आदि के आरंब को जारी रखते हैं धर्म मेघ समाधि से क्लेश और करमों की निवृत्ति होती है उसके फलस्वरूप रजस तमस गुणों का आवरण हटने से ज्ञान अनंत अपरमित और गेय अल्प हो जाता है यह अपरमित ग्यान ही प्रकृत क के दोशों का दिखलाने वाला होने से पर वैराग्य रूप है उस उतक्रिष्ट वैराग्य के बाद गुणों का जो अनलोमतया सीधे स्रिष्ट उन्मुख और प्रतिलोमतया उल्टे प्रले उन्मुख प्रधान अप्रधान भाव से इस्थित रूप परिणाम है उसके क्र और अपवर्ग प्रयोजन सिद्ध हो जाते हैं तो इन गुणों का उस पुरुष के लिए कोई कार्य शेष नहीं रहता इस कारण उसकी ओर से कृतार्थ अर्थात कर्थव्य पूरा करके अपना परिणाम क्रम समाप्त कर देते हैं और दूसरे पुरुषों के इसी प्रयोजन को सिद्ध करने में लगे रहते हैं संगत क्रम का स्वरूप बताते हैं छण प्रतियोगी परिणामा परांत निर्ग्राहय क्रमह प्रतिक्षण होने वाली परिणाम की समाप्ति पर जानी जाने वाली गुणों की अवस्था विशेष का नाम क्रम है व्याख्या छणों की न निरंतर परंपरा के धारा के आश्चित जो परिणामों की निरंतर परंपरा है उसको परिणाम क्रम कहते हैं अर्थात छण छण में जो प्रतेक वस्तु में परिणाम होता रहता है उसको क्रम कहते हैं परिणाम इतना सूश्म होता है कि गहन नहीं हो सकता वह होते होते अंत मे इस थूल रूप होने पर दिखलाई देने लगता है जैसे वस्त्र कितना ही सुरक्षित क्यों न रखा जाए एक समय पर इतना जीन हो जाता है कि हाथ रखने से फटने लगता है यह परिणाम का क्रम उसी समय नहीं हुआ बलकि प्रतेक छण में होता रहा है पर अंत में बहुत से परिणामों का इस थूल रूप में होने पर वह दिखलाई देने लगा यही गुनों के धर्म परिणाम और लक्षन परिणाम का क्रम है अर्थात परिणामों की जो आगे पीछे की एक धारा या सिलसिला है वह क्रम है किसी क्रम का आरंभ एक विशेश क्षण में होता है और समाप्त एक दूसरे क्षण में पहले क्षण को जहां से क्रम आरंभ होता है पूर्बांत और अंतिम क्षण को जहां यह क्रम समाप्त होता है अपरांत कहते हैं यह क्रम धर्म लक्षन और अवस्था तीनों परिणामों में पाया जाता है। उपर वस्त्र के उदाहरन से बताया है कि अवस्था परिणाम का क्रम सूच्म रूप से होता हुआ दिखाई नहीं देता है। उसका अंतिम फल ही प्रत्यक्ष होता है। धर्म और लक्षन परिणाम का क्रम भी जो दिखलाई देता है, वह भी कई परिणामों का इस थूल रूप ही है, जो क्रम प्रत्तेक छण में सूच्म रूप से होता रहता है, वह इनमें भी साक्षात नहीं दिखाई देता, यह परिणाम क्रम गुणों में बराबर होता रहता यदि यह शंका हो कि गुण तो नित्य हैं उनमें परिणाम कैसे हो सकता है उसका समाधान करते हैं अतीता वस्था से शून्य होना मात्र ही नित्य का सामान लक्षन है नकि अपरिणामी होना इसलिए नित्यता दो प्रकार की होती है एक कूटस्थ नित्यता दूसरी परिणामी पुरूप से सदा एक बना रहना और किसी प्रकार का परिणाम न न रहना यह पुरश के नित्यता है जिसमें वह सदैव एक रूप में बना रहता है और उसमें कोई परिणाम नहीं होता परिणामी नित्यता अवस्था से परिणाम होता रहना स्वरूप से सदा एक बने रहना यह परिणामी नित्यता गुणों की है गुण परिवरतन को प्राप्त होते हुए भी स्वरूप से नश्ट नहीं होते उन नित्य धर्मी गुणों के परिणामों की कोई अंतिम सीमा नह अब यह शंका होती है कि इस्थिति और गति अर्थात स्रिस्टि प्रले प्रवाह रूप से जो गुणों में वरतमान संसार क्रम है इस क्रम की समाप्ति होती है या नहीं यदि समाप्ति मानी जाए तो उपर जो कहा गया है कि गुणों के परिणाम की कोई अंतिम सीमा नहीं इसका खंडन होता है और यदि समाप्ति ना मानी जाए तो पूर्व सूत्र में गुणों के खरम की समाप्ति क्यों नहीं इस शंका के निवान आर्थ भाश्यकारों ने यह कहा है कि यह प्रश्न एकांत वचनी नहीं है अर्थात एक बार ही हां अथमा ना में उत्तर देने योग नहीं है किन्त ओवचनी है प्रस्न तीन प्रकार के होते हैं एकांत वचनी जो नियम से एक ही समाधान द्वारा उत्तर देने योग्य है विभज्य वचनी जो विभाग पूरुवक उत्तर देने योग्य है और वचनी जिसका उत्तर एकांत रूप से एक प्रकार से कहने योग्य नहीं होता जैसा क्या सब जगत जो उत्पन हुआ है मरेगा उत्तर हाँ अवस्य मरेगा यह एकांत बचनी अर्थात एक ही उत्तर देने की योग्यता वाला है क्या जो जो मरेगा वह सब उत्पन होगा उत्तर केवल जिसको विवेक ज्यान उदै हो गया है और जो त्रशना रहित हो गया है वह उत्तपन न होगा अन्य उत्तपन होगा मनुस्य जात उत्तम है या नहीं उत्तर मनुस्य जात पश्वों से उत्तम है देवताओं से उत्तम नहीं है यह विभज्य वचनी है यह संसार अंतवान है यह अनन्त है यह ओवचनी है क्योंकि दोनों में से एक विशेष कहने योग नहीं है परंतु आगम प्रमाड शब्द प्रमाड से इसका उप्तर यह है कि ज्यानियों के संसार क्रम की समाप्त है अर्थात ज्यानियों का संसार अंत को प्राप्त होता है अग्यानियों को नहीं होता ज्यानी संसकार क्रम के समाप्त होने पर अर्थात संसार के अंत होने पर मुक्त हो कईवल्य पद को प्राप्त होते हैं टिपड़ी भोजवृत्य में यह सूत्र कुछ पाठांतर के साथ लिखा गया है। इसलिए इस सूत्र को भोजवृत्य के अर्थ सहित जानकारी के लिए देते हैं। चण प्रतियोगी परिणामों अपरांत निर्ग्राह यह क्रमह। उक्त क्रम का लक्षन कहते हैं। भोजवृत्य का भाषा नुवाद सूत्र तैंतिस सबसे छोटे काल का नाम चण है। चण भी क्रियात्मक और शब्द बोधात्मक परिणाम ही है। उस चण का जो प्रतियोगी निर्वपक चण से भिन परिणाम है, वह गुणों का क्रम है। जाने हुए प्षनों में पीछे जोड़ लगाने से ही वह गरहन किया जाता है। बिना जाने हुए थे प्षनों में उनमें क्रम नहीं जाना जा सकता। इससे उसे अपरांत निर्ग्राह कहा तब्य सूत्र 33 स्री विज्यान भिक्ष आदि सूत्र में परिणामा परांत पाठ मानते हैं स्री रामा नंड यति कुछ विभिन व्याख्यान करते हैं वे छण प्रतियोगी शब्द का सस्टी समास नहीं किंतु बहु ब्रही करते हैं वही ठीक मालूम होता है अर्थात छणव प्रतियोगि नव निरूपकव अस्य असोग छण प्रतियोगी छण है निरूपक बतलाने वाले जिसके वह छण प्रतियोगी है छण कलांश परिणाम विशेश को कहते हैं छणों में बुद्धि को समाधिस्त करके ही क्रम पूर्बा पर भाव जानने योग्य है इससे यह बता दिया कि छणिक परिणाम होता है उस क्रम में प्रमाण देते हैं अपरांत निर्ग्राहय कहीं क्रम प्रत्यक्ष और अनुमेय है मृतिका में पिंड घट कपाल चून कन रूपी प्रत्यक्ष परिणाम होते हैं उनका पूर्बांत पिंड है और अपरांत कन है इनमें प अच्छे प्रकार रखा हुआ वस्त्र भी पुराना पड़ जाता है, वस्त्र में पुराना पन एक बार तो आता नहीं, किन्तु छणछण में पूर्बांत नमीनता से लेकर पुरानता होती रहती है, अर्थात नमीन होने के बाद अत्यंत सूक्ष्म पुरानता, फिर सूक्ष पुरानता इत्याद रूप से पुरानता होती रहती है वहां पर क्रम अनुमान करने योग्य है यह क्रम नित्य और अनित्य दोनों प्रकार के पदार्थों में होता है नित्य दो प्रकार के हैं एक कूटस्थ नित्य होते हैं जैसे पुरुष दुतिय परिणामी नित्य होते ह जैसे सत्वाद गुण धर्म लक्षन अवस्था इन तीनों प्रकारों तृतिय पाद के तेरहमे सूत्रोक्त से परिणाम होने पर भी धर्मी में स्वरूप का नाश न होना परिणामी नित्यता है एक धर्म को छोड़कर धर्मांतर को ग्रहन करना परिणाम है अनित्य बुद् में रागाद परिणाम पूर्बांत और पुरुष का प्रत्यक्ष करना अपरांत क्रम है परिणामी नित्य गुणों में परिणाम का क्रम अवध हद से रहित है क्योंकि मुक्त पुरुषों के प्रति गुणों का परिणाम न होने पर भी बद्ध जीवों के प्रति होता ही रहता है प्रश्न सब जीव मुक्त हो सकते हैं या नहीं यदि हो सकते हैं तो प्रकृति गुणों का परिणाम अवजिसे रहित मानना ठीक नहीं और नहीं हो सकते तो तत्व ज्यान में किसे विश्वास होगा अर्थात तत्व ज्यान होने पर भी यदि नहीं हो सकते तो मुक्ष नह रहेगा इत्याद दो्ष होंगे उत्तर तीन प्रकार का प्रश्ण हो सकता है एक आंत वचनी बिभज्य वचनी और वचनी यदि पहला प्रश्ण किया जाए कि क्या सब उत्पन हुए मरेंगे तो यह एक आंत वचनी है अर्थात कहना चाहिए कि हां अवस्य आपका किया हुआ जो दूसरा प्रशन है वह विभज्य वचनी है अर्थात विभाग करके उत्तरणिय है कि जिसे तत्व ज्यान होगा वह मुक्त हो जाएगा और जिसे नो होगा वह नहीं जीव अनन्त है, स्रिस्ट प्रले भी अनन्त है, इससे सबकी मुक्त नहीं हो सकती तीसरा प्रश्ण यह हो सकता है कि प्रकृति का परिणाम क्रम समाप्त होता है या नहीं इसके उत्तर दो हो सकते हैं प्रथम यह की निश्चत नहीं कर सकते की समाप्त होता है या नहीं, वास्तविक परिणाम क्रम परिणामी नित्त गुणों में है और पुरुष में कल्पित है, वस्तुतह नहीं, अर्थात बुद्ध के परिणामों का आरोप है, इत्यादिग भाश्यका तात्पर यहें. संगत – गुणों के परिणाम क्रम की समाप्ति पर कयवल्य कहा गया है उसका स्वरूप अगले सूत्र में बताते हैं पुर्शार्थ सुन्यानाम गुणानाम प्रतिप्रसवह कैवल्यम स्वरूप प्रतिस्ठा वाचित शक्तिरिती पुरुशार्थ से शून्य हुए गुणों का अपने कारण में लीन हो जाना कईवल है अथमा चित शक्त का अपने स्वरूप में अवस्थित हो जाना कईवल है जाक्या गुण की प्रव्रत्ति पुरुष के भोग अपवर्ग के लिए है इसलिए भोग और अपवर्ग ही जिस पुरुष का यह प्रयोजन सिद्ध हो गया उसके प्रति इनका कोई कार्य शेश नहीं रहता तब उस पुरुष के भोग तथा अपवर्ग रूप पुरुशार्थ के संपादन से कृतार्थ हुए पुरुशार्थ शून्य कार्य करण स्वरूप गुण प्रतितशव को अर्थात प्रतिलों परिणाम से अपने कारण में लीन हो जाते हैं अर्थात जुद्धान समाधि और निरोध के संसकार मन में लीन हो जाते हैं मन अहंकार में अहंकार बुद्ध चित्त में और बुद्ध प्रदान प्रकृति में लय हो जाती है इस प्रकार पुरुष का अ पुरुष्ट से अलग होना है अत्मा यू कहना चाहिए कि धर्म-चित्त के परिणाम करम बनाने वाले गुणों का अपने कारण में LEAN हो जाने पर चित्ति शक्ति पुरुष्ट का चित्त से किसी प्रकार का संबंध न रहने पर अपने स्वरूप में अवस्थित हो जाने का नाम कईवल है इसकी सविस्तर व्याख्या तृतिय पाद के पच्पनमे सूत्र में कर दी गई है यहां यह और जान लेना चाहिए कि जैसे वेदांत में अज्ञान की निवृत्ति और परमानंदस्वरूप ब्रह्म प्राप्ति को समकाल होने पर भी कहीं अज्ञान की निविति को जैसे भूयश चांते विस्वमाया निविति और फिरंत में सारी माया निविति हो जाती है और कहीं ब्रह्म की प्राप्ति को जैसे सवयोवई तत्परम ब्रह्म वेद ब्रह्म है वभवती जो निश्चे उस ब्रह्म को जानता है ब्रह्म नहीं हो जाता है मुक्ति कहा है वैसे ही यहां पर भी गुणों का प्रतिप्रसव और चित्शक्त की स्वरूप प्रतिस्था इन दोनों के समकाल होने पर भी तातपर्य की एकता होने से कईवल्य के दो लक्षण कहें हैं लक्षण भेद से कईवल्य का भेद नहीं किया है यथार्थ ज्यान की प्राप्ति से जबकि धर्म आदि अकारण बन जाते हैं, तब पुरुष पिछले संसकार के वर्ष से चक्र के सद्रिश शरीर को धारण किये हुए ठहरा रहता है। भोज वृत्ति का भाशा नुवाद सूत्र चोंतिस अब फल रूप मोख्ष के सामान स्वरूप को कहते हैं, जो सत्वाद गुण भोग और मोख्ष रूप पुरुषार्थ को समाप्त कर चुके, उनका जो उल्टे उल्टे परिणाम की समाप्ति होने पर छणों में विकार का पैदा नौ होना, अथमा वृत्तियों के तुल्य रूप की निवृत्ति होने पर चेतन शक्त का अपने स्वरूप मात्र में इस्थित करना मोख्ष कहा जाता है, केवल हमारे ही दर्शन मत में मोख्षा वस्था में पुरुष इस प्रकार का चेतन रूप नहीं होता, किन्त अन्य दर्शनों में भी विचार करने पर स्वरूपा वस्थित होता है, जैसे आत्मा खणिक विग्यान नहीं है, संसारा वस्था में करता, भोकता और विचार करने वाला आत्मा प्रतीत होता है, अन्यथा यदि एक कोई चेतन उस प्रकार का नो हो और ज्ञान छणों को ही जो की पूर्वा पर विचार से शून्य हैं आत्मा माना जाए तो कर्म और भलका संबंध नियम पूर्वक नहीं हो सकता और किये हुए की हान नहीं किये हुए की प्राप्त रूप दोश भी हो जिसने शास्त्रों में ही कहे हुए कर्म को किया है वही यदि भोकता रहे तो सब की प्रवृत्त कल्यान प्राप्त के लिए दुख की निवृत्त के लिए हो सकती है ग्रहन करना या छोड़ना विचार से इससे और ग्यान च्छनों को परस्पर भिन्न होने से पूर्वा पर विचार शूम्यता है यदि कोई उनका अनुसंधान करने वाला नौ रहे तो किसी का भी व्यवहार नहीं चल सकता इससे जो करता भोगता अनुसंधाता विचार करने वाला अत्मा जानने वाला है वह आत्म है यह व्यवस्था की जाती है मोक्षा वस्था में केवल चैतन्य रूप ही आत्मा रहता है क्योंकि मोक्ष दशा में तो ग्राह ग्राहक रूप अर्थात ग्रहन करना आद सब व्यवहारों के न रहने से केवल चैतन्य ही शेस रहता है वह चैतन्य अपने स्वरूप को जानने से नहीं है किन्त स्वरूप से है क्योंकि विश्यों को ग्रहन करने की सामर्थ ही चेतन का स्वरूप है अपने स्वरूप को ग्रहन करना नहीं ऐसा ही सुर्थ बतलाती है यथा विज्ञातार मरेके न विजानियात सबके जानने वाले विज्ञाता को किस से जाना जा सकता है त जैसे चेतन से ग्रहीत हुई वस्तु यह है इस्तकार ग्रहण की जाती है और चेतन का स्वरूप अहम अर्थात मैं हूँ इस्तकार ग्रहण किया जाता है आपस में विरुद्ध बहिर मुखता और अंतर मुखता रूप दो व्यापार एक काल में नहीं हो सकते तो चेतन रूप ही आत्मा रहता है यही ठीक है और संसार दशा में तो ऐसे ही आत्मा को अकरता भोगता और अनुसंधाता होना सब ठीक है आत्मा का संसार दशा और मुक्ति अवस्था में एक ही रूप है देखिए जो यह प्रकृत के साथ अज्ञान मूलक भोग्य का भोग करना अनादि स्वाभाविक संबंध है उसके होने पर और जो पुरुशार्थ करतग्वता रूप शक्तियों के होने से प्रकृत का महान आदे रूप से परिणाम है उसमें सन्योग होने पर जो आत्मा का अधिस्ठाता स्वामी बनना अर्थात अपने प्रतिभिंब को समर्पन क करने की शक्ति अंतह करण की पड़े हुए चेतन प्रतिभिंब को ग्रहन करने की शक्ति रखना तथा चेतन के संबंध से बुद्ध में करत्रित्व भोगत्रित्व का निश्य है उसी से स्मृति पूर्वक व्यवहारों की सिध्धि हो जाएगी फिर अन्य तुछ से क्या प्रयोजन अर्थात कोई प्रयोजन नहीं यद इस प्रकार के मार्ग को छोड़कर आत्मा में पारमार्थिक करत्रित्वाद धर्मों को स्विकार किया जाए तो आत्मा को परिणामी मानना पड़ेगा परिणामी और अनित्य मानने पर आत्मा का आत्म भाव अर्था आत एक रस से रहना ना बनेगा क्योंकि एक ही समय में एक रूप से परस्पर विरुद्ध अवस्थाओं का ग्याता नहीं हो सकता जैसे जिस अवस्था में आत्मा में समवाय संबंध से सुख उत्पन हुआ उसी अवस्था में आत्मा में दुख का अनुभव करना नहीं हो सक तो अवस्थाओं के भेद होने से अवस्थाओं से अभिन अवस्था वाले का भेद मानना चाहिए भेद मानने से परिणामी मानना पड़ेगा और परिणामी मानने पर ना आत्मा में आत्मभाव रह सकता है ना नित्यभाव इसलिए योगाचार्य तभा सांख्याचार्य आत अवस्था में एक ही रूप स्विकार करते हैं आत्मा वृत्य ज्यान से विलक्षन स्वयम प्रकाश ज्यान स्वरूप है जो वेदानती लोग उपनिशदों तथा व्यास भगवान के तातपर्य को भली प्रकार न समझ कर चिदानंदमय होना आत्मा की मुक्ट मानते हैं उनका मत ठीक नहीं है क्योंकि आनंद सुख रूप ही है और सुख सरवदा गे जानने योग रूप से ही भान होता है और गेयता बिना ज्यान के नहीं हो सकती तो ज्यान गेय दो पदार्थों को मानने से उसके माने हुए अध्वयतवाद की हान होगी मुक्ति प्राप्त आत्मा को सुख रूप मानना भी ठीक नहीं क्योंकि ज्यान गे ये एक नहीं हो सकते अद्वैत वादी लोग करमात्मा और परमात्मा के भेद से दो प्रकार का आत्मा मानते हैं तो जिस प्रकार से करमात्मा को सुख दुख का भोग होता है उसी रूप से यद करमात्मा के तुल परमात्मा को सुख दुख का भोगता माना जाए तो परमात्मा परिणामी और अज्यानी हो जाए आद सुतियों से परमात्मा ज्यानत सरूप ही सिद्ध होता है और जहां कहीं आनंद शब्द ब्रह्म के साथ आया है वहाँ उसको ज्यान अर्थ में लेना चाहिए और यदि सुख के अर्थ में लिया जाए तो वह अपर ब्रह्म, शबल ब्रह्म, सगुन ब्रह्म अर्थात इश्वर का बोधक होगा नकि पर ब्रह्म, शुद्ध ब्रह्म, निर्गुन ब्रह्म अर्थात परमात्मा का क्योंकि सुख प्रकृत के सत्व गुण में है और शुद्ध ब्रह्म परमात्मा प्रकृत से परे है और यदि आत्मा को साक्षात भोग नहीं होता किन्त बुद्ध द्वारा आरोपित भोग होता है अर्थात परमात्मा से प्राप्त भोगतृत को उदासीन रूप से अधिस् प्रवेश होगा आत्मा आनंद सुख रूप है यह पहले ही खंडन कर दिया और यदि आत्मा को अविद्या स्वभाव माना जाए तो स्वयंग स्वभाव शून्य होने से अर्थात अपने में किसी धर्म के न रहने से शास्त्र का अधिकारी कौन रहेगा क्योंकि सरवदा मु होने से सब शास्त्र विर्थ हो जाएंगे यदि जगत को अविद्या मैं माना जाए तो वह अविद्या किसको है यह विचार किया जाता है परमात्मा को अविद्या है यह नहीं कह सकते क्योंकि वह नित्य मुक्त है और विद्या रूप है अर्थात चैतन्य रूप है और न करमात्मा को अविद्या है क्योंकि वह अविद्या के प्रेंग सभाव शून होने से शश्विशार खरगोस के सीम के तुल होने से अर्थात कल्पना मात्र होने से अविद्या के साथ कैसे संबध्ध हो सकता है यदि यह कहा जाए कि विचार में नौ आना ही अविद्या का अव अविद्या है तो यह भी ठीक नहीं क्योंकि जो वस्त कुछ काम करती है उसे अवश्च किसी से भिन अथमा अभिन कहनी चाहिए और अविद्या का संसार रूपी कारे करना अवश्च ही स्वीकार करना पड़ेगा उस कारे के करने पर भी और निर्वचनी अविद्या को मानने से कोई भी पदार्थ निर्वचनी न रहेगा तो ब्रम्ह भी निर्वचनी न ठहरेगा अर्थात सत्य ज्यानाद रूप से उसका निरूपन न हो सकेगा इससे चैतन्य रूप अधिस्थात्रता के सिवा पुरुष का अन्य रूप सिद्ध नहीं हो सकता अर्थात वृत्य से विलक्षन सहिंग प्रकाश ज्यान स्वरूप आत्मा है आत्मत्वाद जातियों से भिन मुक्तात्मा अधिस्थान चैतन्य रूप है जो नयाईक आद गोतम मुनि और कडाद मुनि के अभिप्राय को न जानकर बुद्ध के योग से आत्मा को चैतन मानते हैं और बुद्ध को भी मन के सन्योग से उत्पन्न मानते हैं जैसे कि इच्छा ज्यान प्रयतनाद जीवात्मा के गुण विवहार दशा में अर्थार संसारा वस्था में आत्मा और मन के सन्योग से उत्पन्न होते हैं उन्हीं गुणों से आत्मा स्वयंग ज्याता करता भोगता कहा जाता है और मोक्ष दशा में तो मित्या ग्यान की निवर्त्य होने से मित्या ग्यान मूलक राग देशाद सब गुणों की भी निवर्त्य हो जाती है तो आत्मा के विशेश गुण अर्थाद ग्यान इक्षा प्रयत्न सुख दुख देश इन सबका अत्यंत नाश हो जाता है फिर आत्मा अपने स्वरूप मात्र में इस्थित होता है यह उनका पक्ष भी ठीक नहीं है क्योंकि मोक्ष दसा में नित्यत्त व्यापकत्त आदिगुनतो आकाशादिकों के भी रहते हैं इससे उनसे बिलक्षन आत्मा का चैतन्य रूप अवस्य अंगीकार करना चाहिए आत्मत जातिका संबंध ही आकाशादिकों से बिलक्षनता है यह नहीं कह सकते क्योंकि आत्मत जातिका योग तो संसारी जीवों में भी है मुक्तात्मा को संसारियों से बिलक्षन होना चाहिए इससे आत्मत वाद जातियों से भिन्नता मुक्तात्मा की अवस्य माननी और वह भिन्यता अधिस्थान चैतन्य रूप मानने से ही घड़ सकती है अन्यता नहीं आत्मा अहम प्रतीत का विशे नहीं किन्तु केवल चिद्रूप अधिस्थाता है जो मिमानसक लोग जैमिन मुन के सिद्धानत को ठीक ठीक न समझते हुए आत्मा को कर्म करता रूप मान उनका पक्ष भी ठीक नहीं है उनकी प्रतिग्या है कि अहम मैं प्रतीत ज्यान से ग्रहन के योग्य आत्मा है अहम प्रतीत में आत्मा को आश्येता संबंध से करत्रत्व और विशेता संबंध से कर्मत्व है पर यह उनका मंतब्य अयुक्त है क्योंकि प्रमात्रत रूप क कर्मत्त का विरोध है प्रमाता जानने वाला प्रमेय जानने योग्य अर्थाद जानने वाला और जानने योग्य होना ऐसे विरुद्ध धर्मों का एक काल में एक पदार्थ में समावेश नहीं हो सकता जो विरुद्ध धर्म के अधिस्ठान हैं वे एक नहीं जैसे भाव और अभाव कर्तृत्व कर्मत्व भी परसपर विरुद्ध धर्म हैं यह कहना कि कर्तृत्व और कर्मत्व का विरोध नहीं किन्तु कर्तृत्व और कर्णत्व का है ठीक नहीं क्योंकि विरोधी धर्मों का अध्या रोप दोनों स्थानों में तुल्य होने से केवल कर्तृत्व औ यह कौन कह सकता है अर्थात कोई नहीं कह सकता इससे आत्मा को अहम प्रतीत का विशे ना मानकर केवल चिद्द्रूप अधिस्थाता ही मानना चाहिए आत्मा अव्यापक शरीर तुल्य परिमाडवाला और परिणामी नहीं है जो द्रव्य बोध परियाय भेद से अर्थात न आमांतर रखकर आत्मा को और व्यापक शरीर तुल्य परिमाडवाला और परिणामी मानते हैं उनका पक्ष तो उठकर ही मरा हुआ है अर्थात बिलकुल ही निकम्मा है क्योंकि परिणामी मानने से चेतन कहा रहा वह तो जड़ रूप हो गया जो परिणामी है वह अचेतन ह यह व्यापति है जड़ मानने पर आत्मा में क्या आत्म भाव रहा इससे अधिस्ठात्रता रूप चेतन्य ही आत्मा है आत्मा में साक्षात करत्रत धर्म नहीं है कोई करता रूप ही आत्मा को मानते हैं जैसे घटाद विशेयों के समीप होने पर जो ग्यान रूप क्रिया होती है उस क्रिया का विशय संवेदन अर्थात विशयों का प्रकाश रूपी फल है उस फल में फल का स्वरूप प्रकाश रूप से भासित होता है और विशय ग्राहिय रूप से तथा आत्मा ग्राहक रूप से क्योंकि घट महम जानाम घट को मैं जानता हूं इस आकार से वह फल उत्पन्न होता है, क्रिया का कारण करता ही है, इससे कर्तृत्व और भोक्तृत्व आत्मा का ही रूप है, यह पक्ष भी युक्त युक्त नहीं, क्योंकि इन विकल्पों का उत्तर नहीं बन सकता, यह बताओ कि सम्वित्य रूप फलों का करता आत्मा एक काल में ही होता है अत्मा क्रम में एक किसी काल में सबू का करता माने तो अन्यक्षणों में करता नहीं रहेगा तो आत्मा को करता मानना ठीक नहीं और क्रम से करता होना भी एक रूप आत्मा का नहीं घड़ सकता क्योंकि यदि उसे एक रूप से ही करता माना जाए तो वह सरवदा व्यापक होन पास तो है ही सब फल भी एक रूप होने चाहिए और यद अनेक रूप में करता माना जाए तो परिडामी होने से चिद्रूप नहीं हो सकता इससे सिध्ध हुआ कि आत्मा को चैतन्य रूप मानने वालों को आत्मा में साक्षात करत्रत धर्म नहीं मानना चाहिए किन्त कूटस्थ नित्य चिद्रूप आत्मा का करता होना जैसा हमने पतिपादन किया है वही ठीक है जो ऐसा मानते हैं कि विश्यों के ग्यान अत्मा प्रकाश द्वारा आत्मा में ग्राहता शक्त प्रकट हो जाती है उनका पक्ष भी उक्त विकल्पों से खंडित जानना चाहिए आत्मा विमर्ष रूप से चेतन नहीं है कोई विमर्ष रूप से आत्मा को चेतन मानते हैं वे कहते हैं कि बिना विमर्ष विचार के आत्मा को चेतन रूप नहीं बतला सकते चैतन रूप जगत से भि विमर्ष है वह बिना अस्मिता दुतिय पाद के छे सु त्रोक्त को नहीं हो सकता क्योंकि आत्मा अंतह करण में पैदा होने वाला विमर्ष अहमेवं भूतह मैं ऐसा हूँ इस आकार से जाना जाता है और इस प्रतीति में अहम शब्द से भिन आत्म रूपी अर्थ का प्रकाश होने से विकल्प स्वरूपता अर्थात यथार्थ ज्यान से भिन्नता है सुभाव सिद्ध निश्चयात्मक ज्यान बुद्ध का धर्म है चेतन का नहीं क् कूटस्थ नित्य होने से चैतन्य सदा एक रूप रहता है चिति को नित्य होने से ही अहंकार में अंतरभाव नहीं कर सकते इससे आत्मा को विचार रूप सिद्ध करने वालों ने बुद्ध को ही आत्मा ब्रहांति से समझ लिया है प्रकाश रूप आत्मा की स्वरूप को नहीं समझा, सब दर्शनों में आत्मा का अधिस्थात्रता रूप ही और वृत्तियों के सद्रिश रूपों को छोड़कर स्वरूप में इस्थित होना ही चित्य शक्त का कईवल्य सिध्ध हो सकता है, इस प्रकार सब दर्शनों में ही अधिस्थात्रता को छोड़कर आत्मा क अन्य रूप नहीं बन सकता जड़ से भिन चैतन्य रूपता ही अधिस्थात्रता है जो चित्य रूप से अधिस्थान करता है वही बुद्धि को भोग बनाता है और जो चैतन से अधिस्थित है वह सब कामों के योग्य होता है इस प्रकार आत्मा को नित्य मानने से प्रकृत के व्यापार के निवृत्ति होने पर जो आत्मा का मोक्ष हमने वड़न किया है उसे छोड़कर अन्यमतों में कोई गत नहीं इससे यह युक्त-युक्त कहा है कि वृत्तियों के सद्रिश रूपों को जो प्रतिविंबित होते रहते हैं छोड़कर अपने स्वरूप में पास्त्रों में ऐसी ही मुक्त बन सकती है यह सिद्ध कर कईवल्य मुक्त के शरूप का निरूपन किया है उपसंगहार उक्त प्रकार से इस पाद में अन्य सिद्धियों से भिन सब सिद्धियों की मूल समाधि सिद्ध को कहकर अन्य जाति में परिणाम रूप सिद्ध की प अस्मिता मात्र से होना बतलाकर एक समय में भोग निव्रत्य के लिए बहुत से चित्तों और शरीरों की अस्मिता मात्र से उत्पत्त बतलाने वाले शब्दों के प्रामारिक होने में जो संदेह उत्पन होते हैं, उनको दिखला कर सूत्र चार की प्रसंगा नुसार व्याख्या कर पांच प्रकार की सिद्धियों से उत्पन्य हुए निर्माड चित्तों में से समाध्य जन्य चित्त को अपवर्ग का भागी बतला कर योगी के कर्मों की लोकिक कर्मों से विचित्रता को सिद्ध कर कर्म फला युक्त वासनाओं की समीपता को सिद्ध कर वासनाओं के अनन्त होने पर भी हेतु फलाद द्वारा उनका नाश बता कर भूताद इकलेसों में घटाद धर्मों की इस्थिति को उपपादन कर विज्ञानवादियों की शंकाओं को निवृत्त कर चित द्वारा पुरुष को ज्याता मानने से सब विवहारों की सिद्ध को निरूपन कर पुरुष के होने में प्रमाण दिखाकर मुक्त के नर्ड़े के लिए दस सूत्रों से क्रमों से उपयोगी अर्थों को कहकर अन्य शास्त्रों में भी ऐसी ही मुक्त बन सकती है यह सिद्ध कर मुक्त के का नड़े किया इस प्रकार पातंजल योग प्रदीप में कईवल्य नाम वाले चौथे पाद की व्याख्या समाप्त हुई इति पातंजल योग प्रदीपे कईवल्य पादह चतुर्थः ओम स्री परमात्मने नमहा